Hello students, welcome to Magnet Brains, मैं हो शिपरातिवारी, आपका इस नए वीडियो में बहुत-बहुत स्वागत है और आपके लिए good news ये है कि बहुत सारी request के बाद मैं आपके लिए जो chapter लेकी आई हूँ वो अचली second chapter नहीं है, वो है third chapter जो कि generally आप essay 2 में पढ़ा करते थे पर क्योंकि आपका जो second chapter है वो इस साल syllabus में नहीं है, इसलिए हम उसको बाद में पढ़ेंगे आपके लिए आप ही के request में chapter 3 शिरू कर रही हूँ, तो आप बिलकुल बहुत जादा खुश हो जाईए क्योंकि यह आपके syllabus में है और यह बहुत ही important chapter है, तो मैंने second chapter को skip कर दिया है, उसको मैं बाद में पढ़ाऊंगी मैं सबसे पहले आपको third chapter पढ़ाने वाली हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने comment में लिखा था कि उनके school examination होने वाले, उनके test होने वाले है तो उनको यह chapter आ रहा है, तो क्योंकि हमको बाद में पढ़ना ही है इस chapter को, तो मैंने सोचा कि इसको पहले ही पढ़ा देती हूँ, तो खुश हो जाईए और जिस प्रकार से आपने life process को बिल्कुल ध्यान से पढ़ा है, वैसे ही आपको यह chapter भी बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है आपने life process के वीडियो को बार-बार देखना है, मैंने हर वीडियो बिल्कुल detail से बना दिया है जिन बच्चों को यह doubt है कि कौन से chapter में क्या important question है, तो उसके लिए भी घबराने के जुरूत नहीं है उसके लिए भी मैं आपको जल्दी एक वीडियो बना के दूँगी जिसमें आपको important MCQs कौन-कौन से हैं वो भी बता दूँगी, तो आपका competitive exam के लिए आप free हो जाएंगे और फिर मैं आपको बता दूँगी कौन-कौन से school examination के लिए important question है वो बता दूँगी activity का एक separate video बना दूँगी और एक question answer का separate video बना दूँगी जो आपके NCIT में दिये हुए है तो ये जो 4-5 वीडियो हैं ये मैं आपको एक के बाद एक के बाद दूँगी पर क्योंकि delay हो रहा है syllabus को इसलिए हम लोग ये chapter शुरू करते हैं बीच-बीच में मैं वो वाले जो आपके video से वो देते रहूंगे तो घबराने की जरुवत बिल्कूल भी नहीं है आपने बिल्कूल एकदम sequence manner में पढ़ा है बिल्कूल अच्छी तरीके से पढ़ा है अगर उन videos को आप बिल्कूल ध्यान से देखेंगे तो कभी भी आपको answer formation में किसी भी प्रकार का कोई doubt नहीं होगा इवन आपसे कोई कुछ पूछेगा तो फट-फट जवाब भी दे सकते हैं तो प्लीज उन videos को बार-बार देखेगा Now let's come to the surprise of the day which is the reproduction So let's start, देखें, question जो है वो यही है कि how do organism reproduce How do organism reproduce पर इसके पहले आपको ऐसा नहीं लगता कि question यह होना चाहिए Why do organism reproduce, हम कैसे reproduction करते हैं वो तो बात की बात है पर सबसे पहले we need to know कि reproduction की जरूरत क्या है What is the need of reproduction, हमको यह जानना बहुत जरूरी है बजाए इसके कि सबसे पहले हम यह जाने कि कैसे करता है अब यह जानने के लिए हमको अपने ancestors में जाना पड़ेगा जब हम लोग अपने आदी मानव को देखते हैं बेटा तो हमें ऐसे लगता अरे यारी क्या जंगली आदमी है पर आप अपने को देखिए और उनको देखिए कहीं न कहीं कुछ न कुछ similarity आपको जरूर नजर आती होगी इसनिट नजर आती होगी उनकी भी दस उंगलिया आपकी भी दूआ के उनकी भी दूआ के इसका मतलब यह कि हम कहीं नोद सम्य लिए या नहीं से आपनी नहीं प्रोजी नहीं गते गए नहीं अपनी नहीं बचों को पैदा करते गये करते गए करते करते गरते बहुत साल हो गए तब हमारा जन्म हुआ हाइँ यह हम जब पैदा हुए मैं और रहा ही यह बहुत जादा ऑर्गेनाईज थे हम बहुत जादा भाषा को समझने वाले थे हम जो है बहुत ज्यादा है चाहिए बचमाने में और शायद वो भी सीख गए होते हैं आपको यहाँ यह देखना है कि आप उनके जमाने से अपने जमाने में कैसे आए क्या रीजन था यही रीजन जो है इस पूरे चैप्टर में आपको जानना है कि आदमी रीप्रोडक्शन क्यों करता है जिस प्रकार से आपकी बॉड़ी में जैसे आपका लाइफ प्रोड़ेस में आपने इतने सारी चैप्टर पढ़े एक्स्क्रीशन पढ़ा आपने रेस्पिरेशन पढ़ा आपने डाइडेशन पढ़ा आपने ये सारी जो process होती है, ये life को चलाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी organism में, अगर reproduction नहीं होगा तो वो मरेगा कभी नहीं मेरी बाद समझ रहे हैं, these process, life process जो होती है, these are essential for life अगर वो आपके life में नहीं होगी, तो उससे आपको बहुत फर्क पड़ेगा, maybe आप मर जाएं पर अगर आपके शरीर में reproduction नहीं होता, तो इससे body में कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो माडम क्यों करना है, बात ये है, कि अगर ये नहीं होगा, तो आपके आगे आने वाली generation ही नहीं आएगी और अगर आगे आने वाली generation ही नहीं आएगी, तो बाकी life process होता भी रहे तुमारे शरीर में, तो क्या फर्क पड़ेगा तो अगर आप चाते हैं कि आपकी life की continuity बनी रहे, तो हमेशा reproduction होना ही चाहिए, which makes the continuity of life और जैसे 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 आगमी एक के बाद दूसरी generation, दूसरी के बाद तीसरी generation, के बाद दसवी generation, के बाद 15 वी generation, 2000 generation में जब जाता है तो हो सकता है कि धीरे धीरे जब आप generation change करते हैं, तो थोड़े थोड़े से change होते हो, बाद में ये changes collect होते होते, कठा होते होते होते, इतने बड़े हो जाते हैं, कि अब आप आदी मानव की तरह बिलकुल नहीं दिखते हैं पर अगर आप दोनों को compare किया जाए, या हम दोनों को compare किया जाए, मुझे और आदी मानव को early man को, तो आप ये देखेंगे कि हम दोनों में difference, हम लोगों में difference बहुत जादा है पर फर्क सिर्फ इतना है, कि जैसे जैसे आप generation को change करते जाते हैं, कुछ ना कुछ development हमेशा शरीर में होता ही है और ये development बाद में चल की इतना जादा बड़ा हो जाता है, कि हम ये बोलते हैं कि हम तो उस organism को जानते ही नहीं, पर ऐसा कभी नहीं होता हर organism से related दूसरा organism होता ही है, अगर आप body के organization को देखेंगे, तो भी आपको ये समझ में आएगा, कि ये बगवान ये तो हमारे जैसे ही है, जो जो चीज़े हमारे पास हैं, वो इनके पास भी है, ये कैसे हुआ? continuously जब organism reproduce करते हैं, तो वो नई नई प्रोजनीज, नई नई संतानों को दूसरे generation में लेकर जाते हैं, उनकी संताने पैदा होती हैं, तो हमेशा पीछे वाले से थोड़ा developed होती हैं, उसके बाद जो संताने पैदा होती हैं, उनसे ज़्यादा developed होती हैं, बाद में ये development बच् समझ में ठीक है, तो ये जो life process हैं, ये जीवन को चलाने के लिए जरूरी है, पर अगर आपको जीवन को आगे बढ़ाना है, आप चाहते हैं कि आपके समाज में या आपके life में हमेशा development होता रहे, तो reproduction is the essential part of the life, आई बाद समझ में, I hope कि ये आपको समझ में आगया होगा, ठीक है, अब इवन में आपको एक और example देना चाहूंगी, अगर मैं आप अपने ममी पापा और अपने को compare करें, तो तुम्हें ये लगता हुगा कई कई बातों पे, कि हम जब इनके age में हो जाएंगे ना, तो I will be more intelligent, मैं जादा intelligent रहूंगा या रहूंगी, तो ऐसा होता है जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाते हैं, आपका जो दिमाग होता है, वो जादा intelligent और जादा काम करने लगता, पर इसका मतलब ये नहीं कि तुम अपने माबाप से जादा intelligent हो, आप अपने दिमाग को जितना जादा काम करवाएंगे, आप उतना जादा intelligent होंगे, हाँ, प अपने कुछ characteristics में बाकी में हर चीज में माबाप ही आ गए है तो development में जो बच्चा होता है वो हमेशा दो कदम आगी रहता है क्योंकि जब माबाप बच्चे को जन्म देते हैं तो हमेशा वो कुछ न कुछ चेंज ही करते हैं और चेंज हमेशा beneficial ही होता है जिस दिन चेंज को continue करने के लिए ज़रूरी है reproduction अगर नहीं करेंगे तो development नहीं होगा reproduction नहीं करेंगे तो नई प्रोजनी नहीं आएगी और reproduction नहीं करेंगे तो कभी भी आपके environment का समाज का विकास नहीं हो सकता यह याद रखेगा यह जो पीछे कुछ चीज़े चल रही है actually यह mode of reproduction महीं है यह है microscope के नीचे दिखने वाला bacteria का reproduction यह है plant के अंदर का reproduction and it is also the type of budding ठीक है budding हम लोग पढ़ेंगे वो है तो यह जो तीनो slide जो तीनो videos आपको दिख रहे हैं actually यह reproduction के ही है जो यह बताते हैं कि जैसा reproduction हमारे में हो रहा है पैसा सब में हो यह जरूरी बिल्कुल भी नहीं है so let's start कि reproduction क्या है क्यों जरूरी है कैसे होता है इसके बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं तो start करते हैं देखिए पहली slide हमारी क्या कह रही है पहली slide हमारी यह कह रही है कि reproduction जो है वो क्यों होना चाहिए ओके देखिए आजाईए so reproduction is a process by which living organism produce new individual of their own kind and maintain their existence generation after generation अब मैं आपको थोड़ा सा मैं यह कहती हूँ कि ले जाते हैं हम लोग अपने ancestors में मैं आपको अपने पूरवजों पे ले जाती हूँ या आपके पूरवजों पे ले जाती हूँ कभी आप लोग गाव गए होंगे या आप लोगों ने किसी बूढ़े वेक्ति के बाद से सुना होगा कि हमेशा वो चाहते हैं कि उनके घर के जो बच्चे हैं उनके बच्चे जल्दी हो जाए क्योंकि उनके मन में ये शक रहता है कि अगर बाद में नहीं हो पाए तो परिशानी है ये परिशानी के कारण अलग-अलग हो सकते हैं पर मैं आपको इसका एक main reason बता रही हूँ कि अगर किसी की प्रोजनी आती है तो इसका मतलब ये कि उसकी जो generation है वो आगे बढ़ रही है हमेशा किसी भी प्रोजनी को पैदा करने का main objective बच्चो यही है कि हमें अपनी generation को आगे बढ़ाना है ताकि जब हम मानत में जब मरने की सहिया में हो 100-500 साल के हो जाए तो हमें पता चले कि हमारा खांदान तो इतना बड़ा है पर हमारे बाजू में जो बच्चा खड़ा है अचली वो उस खांदान का सबसे intelligent और सबसे होशियार बच्चा है क्योंकि उसके अंदर सबसे ज़ादा changes और सबसे ज़ादा developed changes है समझ में आई बात तो अगर reproduction is a process by which living organism produce new individual of their own kind reproduction एक ऐसा process है जिसमें कोई भी organism अपने ही जैसे individual को पैदा करता है ऐसा नहीं होगा कि साप मेंड़क को पैदा करें ठीक है हमेशा human being human being के ही बच्चे को पैदा करते हैं मेंशा monkeys, monkeys अपने जैसे ही बच्चों को पैदा करते हैं तो reproduction का main objective यह है to produce their young ones और जो की बिलकुल उनके जैसे दिखाई दे ठीक है उसके बाद maintain their existence ठीक है after generation after generation वो पैदा ही इसले करते हैं कि मेरा पूरा खांदान बना रहे जितना बड़ा खांदान होगा उससे उतना proud feel होगा यह बात अलग है उस खांदान या उस generation की वजह से हमेशा development आपको दिखता रहेगा जैसे human being का development तो ठीक है जैसे monkeys develop करते जाएंगे करते जाएंगे करते जाएंगे करते जाएंगे तो में भी अंत में में आप तब तक जो है तो चले जाएं ना रहें पर हो सकता है कि बाद में कुछ सालों के बाद वो एक नई generation को पैदा करें तो reproduction is the need of life ताकि वो एक नई generation को पैदा कर सके और हमेशा वो generation maintained रहे ठीक है यह है यह है asexual mode of reproduction और दूसरा जो है वो है sexual mode of reproduction यह याद रखिएगा one is the asexual mode of reproduction and second is the sexual mode of reproduction यह जो है asexual है और दूसरा sexual है दोनों reproduction के mode के बारे में आपको पढ़ना है जिसके बारे में आपको मैं next slide में पढ़ाने वाली हूँ ठीक है अब देखिए sexual mode of reproduction के बारे में अगर मैं देखू तो इसमें दो individuals की जरूरत होती है asexual में दो individual की जरूरत नहीं होती है reproduction आप समझ गए कि क्या है reproduction यह को ऐसा process है जिसमें आप नई generation को पैदा करते हैं ताकि continuity life की बनी रहे it is essential part of life क्योंकि reproduction नहीं होगा तो आगे आने वाली generation नहीं आएगी so this is the asexual mode of reproduction this is the sexual mode of reproduction इन दोनों के बारे में मैं आपको पढ़ाऊंगी इसलिए tension आपको नहीं लेना है इस चीज में इस slide में इस diagram में जो मैं आपको समझाना चाहरी हूँ वो आप देखिए यह दो individual है यह female है और यह male है ultimately इनने एक बच्चे को जन में दिया इस female ने जिसमे दोनों के character थे male और female की इन दोनों male और female का objective क्या है जीवन का कि इन एक स्वस्त बच्चे को जन्व देना है ताकि जब यह बच्चा दुनिया में आए तो वो अपने माबाप के नाम के साथ है और बात में उनकी generation जो है और आगे बढ़े और reproduction जो है changes होते जाए और वो और तो कुल्मिला कि यह जो दो individual है वो एक नई life को जन्म ही इसले दे रहे हैं ताकि वो अपने generation को आगे बढ़ा सके Even if I am talking about the amoeba, ultimately वो एक amoeba, दो amoeba को जन्म ही इसले दे रहा है ताकि amoeba की population कभी खतम ही नहीं हो सोचो, अभी हम जवाब ढूण रहे हैं कि why organism reproducing, ठीक है क्यों reproduce कर रहा है सोचो कि अगर नहीं करें कोई organism reproduce तो इस दुनिया को खतम होने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा तो आप चाहते हैं कि आपका अर्थ का balance बना रहे तो every organism should be reproduce अगर वो नहीं करता तो कुछ समय के बाद उस वो इस धर्ती से इस अर्थ से गायब हो जाता है इसका मतलब यह कि या तो वो extinct हो जाएगा कुछ समय के बाद लोग उसे भूल जाएगा और ऐसे बहुत सारे example बहुत सारे animals के example है जो अब आपकी अर्थ में नहीं पाए जाता है यह extinct हो रहे हैं जैसे डोडो एक पक्षी है जैसे कि आपका चीता है कुछ समय के बाद यह सब जो है extinct हो जाएगा क्योंकि इनके reproduction के लिए perfect environment मिल नहीं रहा है समझ में आई बात तो इसलिए कोई extinct ना हो कोई कभी इस अर्थ से खतम ना हो that is why there is a need of process called as reproduction ओके चलिए next thing how do organism produce their own copies ठेक है अच्छा यह एक बहुत ही बड़ा question है और दूसरी बात यह question आपके NCRT में भी दिया हुआ है ओके तो यह आपको यह point आपको समझना बहुत जरूरी है do organism create their exact copy of themselves सोचो क्या तुम exactly अपने माबाप की तरह दिखते हो सोचो अपना दिमाग लगा अपनी photos देखो अपने माबाप की बच्पन की photo देखो और खुद की देखो क्या तुम बिल्कुल exactly उनका blueprint हो क्या है जवाब तुमारा नहीं पर क्या मैं बोलू क्या तुम completely उनसे different हो तुमारा जवाब है नहीं तो यह नहीं क्यों है इसका answer अब मैं आपको बताने वाली हूँ चलिए आजाएए देखी क्या है देखिएगा इधर आजाएए कि क्यों ऐसा होता है हमेशा यह यह याद रखिए मैं आपको एक process समझा रही हूँ कि उसको समझने की बहुत ज़्यादा जरूरत है आपको देखिए एक्स एक्स जो है यह है आपका female chromosome ठीक है एक्स एक्स को हम किशसे denote करते हैं female बोलते हैं हम Gibson female है XY जो है यह male ठीक है एक्स-уск जो है यह female है XY जो है वो है male ठीक है अब इसका डाइग्राम में अगर आपको दिखा हूँ तो यह आपको पहली स्लाइड में दिखाई दे रहा है या बना हुआ है आज यह देखे क्या है तो यह क्या है xx ठीक और यह क्या है xy अब xx है ध्यान से समझेए यह xx है तो इसके पास किते क्रोमोजूम है 46 46 इसके पास भी कित्ते क्रोमोजॉम है 46 आऊके यह बात मैड़म हमें समझ में आ गई 46 क्रोमोजॉम होते हैं हमारे पास चीक है 46 क्रोमोजॉम ओके ध्यान से समझेगा पर जब हम लोग इसको fertilization कराने वाले हैं तो क्या होगा इधर समझे हम क्या बता रहें आपको यह देखिए यह है xx यह xy इसके पास 46 मतलब 23 पेर क्रोमोजोम है 46 इसके पास है हाँ मैडम यह तो मैं समझ में आ गया उसके बाद क्या करेंगे ध्यान स इधर हो गया 1x इधर हो गया यह x separate हो गया यह y separate हो गया हम अडम यह भी समझ में आ गया अब इसके पास कित्ते क्रोमोजोम हो गया 23 इसके पास हो गया 23 इसके पास हो गया बच्चो 23 इसके पास हो गया 23 इसके पास हो गया यह बात हमें समझ में आ गई अब एक बात समझ यह कि हमने male का 1X ले लिया और एक female का X ले लिया ओके चलिए यह बात समझिए हमने क्या लिया? कि female का 1X ले लिया और male का X ले लिया 23 female के आ गए 23 male के आ गए तो अब क्या बनी हमारी female प्रोजनी बनी लड़की बनी ओके इसके पास chromosome किते हो गए 46 पर आपको ये बात समझनी जरूरी है कि 50% character किसके है male के और 50% character किसके है female के हाँ मैडम ये बात तो हमें समझ में आ गई अब इदर देखिए तो XX chromosome किसके पास है female के पास और XY chromosome किसके पास है male के पास X जो है इस पर किते chromosome होंगे 23 chromosome क्योंकि हमने एक ही X को लिया है हमने एक X को छोड़ दिया है हमेशा आप आधा character male से और आधा character female से लेंगे हमने 23 chromosome ले लिये इस से और 23 chromosome ले लिये हमने sperm से दोनों को fertilize करा है तो 46 chromosome वाला zygote बना और developed होकर ये क्या बनाया ये बनाया embryo तो ये समझ में आया आपको कि हम लोग किस तरीके से fertilization कर रहे है हाँ मैडम हमें ये समझ में आ गया अप ध्यान से समझिएगा हमें ये बताना है कि क्या parent progeny की तरह ही या जो भी progeny होती है क्या वो parent की तरह ही दिखती है आईए अभी ये बात समझिएगा कि क्या होता है देखिए मैंने आपको समझाया कि x x जो है वो cross करता x y से तो हम इससे कितने percent character ले रहे है 50 इससे कितने percent character ले रहे है 50 अब ये different character है ये different character है जब ये दोनों मिले तो कितने percent character बना 100 अब ध्यान से समझिएगा होता क्या है suppose that कि आपको ये बर्फ का गोला खा रहे है ठीक है बर्फ के गोले में हमने क्या किया कि ये दो कलर डलवाए एक side red डलवाया एक side green डलवाया बर्फ का गोला जैसे जैसे बर्फ पिगलती गई तो दोनों जो है color diffuse हो गए और बीच में आपको एक maroonish color मिला जो कि ना तो green color था और नहीं red color था इसका मतलब ये कि दोनों character mix हो गए और उनने एकदम नया character generate किया जो कि ना तो red color की तरह दिखता था ना तो green color की तरह दिखता था अब आपको यही बात समझनी है ठीक है होता क्या है कि जो आपकी cell होती है जो आपकी cell है बच्चो उस cell के अंदर होता है chromosome और chromosome के अंदर होते हैं DNA क्या होते हैं DNA सेल के अंदर होता है chromosome chromosome के अंदर होते हैं DNA DNA का काम होता है protein बनाना DNA का क्या है बटा protein बनाना protein क्या करता है body का formation करता है यह बात समझ में आई आपकी body किस से बनी है पूरी body protein और fat carbohydrate से ही तो बनी है में ली जो आप दिखते हैं वो किसकी वज़े से दिख रहे हैं आपका appearance किसकी वज़े से है protein की वज़े से तो आपके cell के अंदर है DNA DNA makes the protein protein makes the body अब समझना अगर इसके पास है 100% इसका खुद का protein female के पास इसके पास 100% male का protein पर इससे तो आपने सिर्फ 50% ही protein लिया और इससे भी आपने 50% protein मिला और जब नए टाइप का protein में बना दोनों का mix होकर बना तो ना तो वह female की तरह exactly दिख सकता था ना तो male की तरह exactly दिख सकता था आई बास समझ में कि सेल में होता है DNA DNA makes the protein protein makes the body so if I am taking 50% of chromosome 50% of DNA from the female and 50% of DNA from the male then it means to say that कि दो जो DNA आ रहे हैं वो अपने अलग-अलग protein बनाएंगे और दोनों जब mix होंगे तो वह एक नए type का protein बनाएगा चो कि ना तो male की तरह exactly दिख सकता है ना ही female की तरह exactly दिख सकता है तो आपको यह समझना है कि जब हम protein का formation करते हैं या दो सेल को mix करते हैं दो DNA को mix करते हैं तो एक नए type का ही protein बनता है जिसकी विज़े से हमेशा organism different दिखाई देता है अब देखिए इसको और डीटेल से पढ़ते हम लोग क्या कहना चाहता है देखिए reproduction at its basic level is involved in the making similar or dissimilar body design through the genetic material present in the chromosome of its nucleus तो आपको मैंने बताया कि cell है यह पहले point का explanation इसके अंदर यह है nucleus क्या है बच्चो nucleus cell के अंदर क्या है बेटा nucleus nucleus के अंदर क्या है chromosome के अंदर क्या है DNA फीक है यह genetic material किसका है यह genetic material ऐसे ही female का होगा ऐसे ही male का होगा समझ गए DNA is the source of information for making proteins अभी आपको मैंने बताया कि DNA से क्या बनता है protein at any change in the information lead to the production of different protein which ultimately lead to the altered body design तो अगर आप 50% DNA ले रहे हैं मा से 50% DNA ले रहे हैं पापा से दोनों को mix किया आपने उसके बाद क्या हुआ अलग टाइप का protein बनेगा कि नहीं बनेगा क्योंकि दोनों DNA क्या होगा है mix और जैसे ही protein different होगा वैसे ही body design भी क्या हो जाएगी बदल जाएगी basic event in the reproduction is the production of DNA copies in a reproducing cell process is called as DNA replication replication क्या कहलाता यह DNA replication मैं आपको बताती हूँ कि basically हम लोगों को जब बच्चे पैदा करना है या एक नई cell बनाना है तो DNA को copy करना है mechanism समझाती हूँ when the cell divides into two each gets a copy of each DNA of the chromosome along with the whole cellular apparatus आईए फर्स्ट वाले diagram में देखिए जब हम लोगों ने इसके DNA को इसके DNA से mix किया तो क्या बना जाएगोट जाएगोट ने क्या, जाएगोट के अंदर क्या है भाईया mixed DNA है क्या है DNA? mixed DNA है इस mix DNA को हमको क्या करना है? जाएगोट को हमको क्या करना है? divide बच्चो क्या करना है जाएगोट को divide जाएगोट को divide करेंगे तो क्या बनेगी? दो cell बनेगी और दो cell में बनेगे DNA इसे आप कहते हैं DNA copy क्या कहते हैं? DNA को copy करना इस से बहुत सारी और cell बनेगी और last में जाकर embryo बन जाएगा कुल मिलाके जब आपने zygot बनाया तो इसमें दोनों के character है कि क्या है दोनों के character? आप इसको बार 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 आपको replicate करके बहुत सारी cell बनानी है और बहुत सारी cells मिलके tissue बनाएंगे और फिर tissue मिलके organ बनाएगा organ मिलके organ system और फिर तुम बन जाओगे तो ये बात समझ में आई कि हमने आधा DNA इससे लिए एक पार्ट इससे लिए हमने एक new type का DNA बनाया new type का DNA अब आपके cell में है वो replicate करके दो नई cell बनाएगा दो नई cell से बहुत सारी cells बनेंगी और यही cell DNA जो है जो आपका DNA cell के अंदर वो अलग-अलग protein बनाएगा अलग-अलग protein जो बनेगा जो ना तो पूरा मा का है जो ना तो पूरा पिता जी का है तो नया protein बनेगा तो नया body design बनेगा नया body design बनेगा तो अब तुम totally different दिखाई दोगे तो यह जो DNA है basically zygote के अंदर it is a mixed DNA आधा किसका है पापा का आधा किसका है मम्मी का अब zygote के अंदर आपके पास mixed DNA है अब zygote को replicate करो उसकी दो cell बनाओगे तो उसमें एक कॉपी किसके पास है पहली cell के पास एक कॉपी किसके पास है दूसरी cell के पास यह DNA क्या बनाएंगे proteins क्या बनाएंगे proteins अब यह protein जो है धीरे धीरे करके आपका पूरा शरीर बनाएगा पर क्या यह protein मम्मी की तरह दिखेंगे नहीं क्या यह प्रोटीन पापा की तरह दिखेंगे? नहीं क्योंकि आधा पार्टी पापा का है तो कुल मिलाकर जो बॉडि बनती है वो DNA कॉपी होने की वज़े से बनती है DNA आधा मम्मी का है आधा पापा का है इसलिए जब प्रोटीन बनेगा तो वह दोनों का mixture होगा ना तो गो exactly mummy की तरह दिख सकता है और नहीं पापा की तरह दिख सकता है होडा बहुत जो है similarity हो सकती है पर आप बिलकूल सोचें कि mummy की तरह दिख रहे हैं पूरे पापा डिख रहे हैं तो ऐसा नहीं हो सकता तो यह चीज़ आपको याद रखना है Next thing Complete accuracy in DNA copying leads to the exactly identical अभ ही हम यह माने कि जब DNA बिल्कुल मम्मी का ही बिल्कुल express हो गया जो कि ऐसा कभी होता ही नहीं है हम यह माने कि यह जो है DNA replication है मैं एक बात करूँ amoeba की बात करती हूं suppose that ठीक यह एक amoeba है इसमें तो सिर्फ एक ही character है यह जो है divide हो रहा है divide हो रहा है divide हो रहा है divide होने के बाद यह दो cell दो nucleus बन गए दो nucleus होने के बाद यह दो cell बन गई यह एक ही cell है काईदे सो यह बिल्कुल identical दिखनी चाहिए पर फिर भी इन दोनों में अलग-अलग difference होता है क्योंकि जब हम एक cell से दो cell बनाते हैं तो उसका nucleus divide करते हैं nucleus divide करते हैं तो बेटा क्या divide करोगे DNA divide करोगे जब DNA divide करोगे और नई cell बनाओगे ना तो नई वाली cell में जो DNA बना वो exactly parent वाले DNA की तरह इसकी तरह नहीं हो सकता ये चीज हमेशा आपको याद रखनी है तो ये एक cell है ये parent cell है ये धीरे धीरे divide होकर इसने दो cell बनाई दो daughter cell बनाई पर इन दोनों daughter cell का DNA इस parent cell की तरह नहीं होगा इसे आप कहते हैं DNA copy में error होना ये धीरे धीरे जो changes होते हैं ये last में जाके एक नई species को जन्म देते हैं ये चीज आपको याद रखना है तो अगर complete accuracy है बिल्कुल पेरेंट की तरह ही DNA आपने divide किया पेरेंट गई पेरेंट सेल डिवाइड होकर एक नई daughter cell बनाई daughter cell में exactly वैसा ही DNA है अब तो बिल्कुल पिता की तरह देखो के जब कि ऐसा नहीं होता जब हम DNA को replicate करते हैं nucleus को दो भागों में divide करते हैं तो DNA भी divide होता है DNA जब बच्चों divide होता है और next nucleus में जाता है तो वो बिल्कुल पेरेंट की तरह exactly हो ये जरूरी नहीं है inbuilt tendency of variation during the reproduction is the basis of evolution जब हम एक cell से जैसे मालीजे A cell में A type का DNA है इससे हमने दो cell बनाई DNA replicate किया तो ये बन गई B cell और C cell पर इन दोनों का DNA A के तरह नहीं दिखाई देता क्योंकि जब हम इसका nucleus divide करते हैं तो कुछ न कुछ error हो जाता है और इनका DNA अब बिल्कुल भी parent की तरह थोड़ा बहुत दिख सकता है पर exactly ऐसा नहीं दिखेगा ये जो change cell के अंदर आया इसे ही आप कहते हैं variation क्या कहते हैं variation I hope कि ये आपको समझ में आ गया होगा Let me repeat this again कि कैसे काम होता है आधा part है female का आधा part है male का दोनों को fuse किया तो बना Aww जाइगोट को आपने रेप्लिकेट किया तो कित्जा बनी दो डॉसल बनी सबसे पहले ये बनी और ये बनी इन दोनों डॉसल में based DNA है अधा DNA मांवी का है अधा DNA पापा का है ऐसे इसने दो डॉटर सेल बनाई, इसमें भी आधा DNA मम्मी का है आधा DNA पापा का है इस तरीके से बहुत सारी सेल्ज बनी और उनने क्या बना है प्रोटीन जब बन गया तो उसने एक बच्चे का फॉर्मेशन किया पर इसमें क्योंकि दोनों का mixed DNA था इसलिए वो बच्चा जो है ना तो exactly मम्मी की तरह नहीं exactly पापा की तरह दिखाई देता है तो इसका answer यह है कि क्या exactly human being अपने progenies को exactly अपनी तरह पैदा करता है तो नहीं इसका answer है नहीं कभी भी organism अपनी exactly progenies पैदा नहीं कर सकता क्योंकि जब हम DNA को copy करते हैं DNA copying mechanism या जब हम cell को replicate करते हैं DNA को दो भागों में तोड़कर दो नई cells में पहुचाते हैं तो इसमें कुछ ना कुछ error होई जाता है जिसकी वज़े से जो cell होती हैं वो different type का protein बनाने लगती है different type का protein बनेगा तो शरीर भी different type का ही दिखेगा अगर मैं बात करें human being की तो human being में 50% character female के 50% DNA या chromosome या genetic material male का आधा 50% female का होता है जब दोनों को mix करते हैं तो ये दोनों जो mix होते हैं तो ये एक नए type का protein बनाते हैं जिसमें आधा protein मा की वज़े से हैं आधा protein पीता की वज़े से पर जब दोनों mix हो जाते हैं तो एक नए type का protein बनता है जो कि आप हैं इसलिए आप दोनों जो आप बच्चे होते हैं वो ना तो mummī की तरह दिख सकते हैं तो पापा की तरह दिख सकते हैं I hope कि ये बात आपको समझ में आई होगी DNA copy या character change होने की वज़े से shell में नए नए आपके शरी में नए नए बदलाव होते हैं उन बदलाव को आप variation कहते हैं जिसको हम next class में पढ़ेंगे अगर ये mechanism आपको समझ में नहीं आया तो please मुझे message करिये वैसे इसमें कुछ बहुत जादा tough चीज है नहीं अगर आप मुझे बताएंगे तो मैं इसको फिर आपको बार-बार समझाओंगी तो ये याद रखिएगा कि कभी भी parent exactly अपनी copy नहीं पैदा कर सकता क्योंकि DNA replication या copy होने में कुछ ना कुछ error होई जाता है तब तक के लिए thank you so much Hello students, welcome to Magnet Brains मैं हूँ शुपरातिवारी आपका इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है Last class में हमने ये सीखा कि क्या parent अपनी exactly copy blueprint प्रेड्यूस कर सकता है तो जवाब था नहीं क्योंकि हमने ये सीखा कि जब एक cell divide होकर जैसे ये एक cell का DNA है या एक cell का nucleus है nucleus जो होता है उसके अंदर क्या होता है DNA जब nucleus divide होता है तो वो दो nucleus divide हो रहा हो रहा हो रहा है ऐसे बीच में देखो बीच में एक septa type का बन गया और दो cell बन गई एक nucleus इधर चला गया गैर करते हैं तो DNA का भी division होता है तो इसमें क्या होता है DNA copy होता है DNA copy होता है payment copy होता है तो एक copies के पास चली जाती एक copies के पास चली जाती DNA copy और DNA replication कैसे होता है यह अभी आपको नहीं पढ़ना है बस आपको यह सीखना है कि जब आप nucleus को तो डिवाइट करते हैं यह आपकी पेरेंट सेल कौन सी सेल है बेटा पेरेंट सेल है जब आप पेरेंट सेल में जब आपका पेरेंट सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है उसके अंदर जो डियने है उसके अंदर जो डियने है उसकी कॉपी करते हैं क्या करते हैं कॉपी करते है यह must copy करें देखी copy हो रहा है नुकलेस डिवाइड हो तो DNA भी copy ओ रहा है एक copy अधर जारी एक copy धर जारी जैस्सक्ugen screenshot photocopi कराते है ना photocopi है ना तो अप parent है ठीक हाव क्या है parent आपके दो बच्चे ठीक है आपके दो बच्चे अब आपकी master copy किसके पास है आपके पास master copy किसके पास है आपकी पर आप चाहते कि इन दोनों बच्चों को भी which copies विलनी चाहिए तो वाट you will do you will do the photocopy ना तो आप उस Master copy की photocopy करेंगे जब matter copy के photocopy करेंगे तो एक copy किसको देंगे एक बच्चे को दूसरी copy देंगे दूसरे बच्चे को आई बास समझ में, तो ये भी ऐसे ही करता है जब nucleus divide होता है तो वो DNA को copy करता है DNA को copy करता है, तो एक copy किसको देता है एक copy किसको देता है एक cell को, दूसरी copy किसको देता है, दूसरे cell को तो देखिए, nucleus divide हुआ तो एक copy किसके पास चली गई, इस cell के पास एक copy इसके पास चली गई, यह copy है और यह दूसरी copy, अच्छा एक चीज और मैं आपको बताऊं, ध्यान से समझेगा, DNA copy जब आप करते हैं, यह DNA replicate करते हैं, ध्यान से समझेगा कि यह एक parent cell है, ठीक है, फिर से समझेगे कि यह एक parent cell ह है, parent cell के पास अपना DNA है, मेरे पास मेरा एक बच्चा है, जिसको चाहिए, एक copy, ठीक है, मेरे पास एक master copy है, यह मेरे पास एक master copy है, मैं यह चाहती हूँ कि ऐसी ही copy इसको भी मिल जानी चाहिए, then what I will do, ठीक मैं कराऊंगी photocopy, क्या कराऊंगी photocopy, मेरे पास मेरी copy रहेगी पर मैं क्या कराऊंगी photocopy, तो होगा क्या कि देखो nucleus divide हो रहा है, nucleus divide हो रहा है, तो parent ने क्या किया, कि अपना DNA का copy करके, photocopy करके, उसको nucleus में दे दिया, अपनी daughter cell की nucleus में दे दिया, तो हुआ क्या, कि जब cell divide हुई, तो एक के पास तो parent का ही DNA, दूसरे के पास नया DNA है, और नया DNA जो है, वो parent के रहा exactly नहीं हो सकता, तो जब cell divide होती है, यह DNA copy होता है, और नय टाइप का DNA बनता है, तो उसमें कुछ न कुछ error होई जाता है, अच्छा, यह जो error होता है, वो बहुत छोटा होता है, और negligible होता है, पर अगर यह error बहुत बढ़ा हो जाए, क्या हो जाए कारण यह है कि 50% character मेरे ममी से आ है, 50% character मेरे father से आ है, पर reason यह है कि उनके character जाधा express हुए, पर आधा DNA उनका है, आधा DNA उनका है, दोनों DNA mix हुए तो एक नए टाइप का DNA बना, वो नए टाइप का DNA continuously copy होते रहा, continuously copy होते रहा, नए नहीं cells में जाता रहा मेरे body के, नए टाइ protein is a mixture of my mother and father, समझ में आई बात, तो ना तो में exactly mom की तरह देख रही हूं, ना तो मेरे father की तरह देख रही हूं, कारण समझ में आया, कि दोनों का mixture हुआ, मेरे शरीर के अंदर आया, मेरे शरीर के अंदर वो मिक्स्चर जो DNA मेरे cells के अंदर आया, जो माबाप से जाइगोट क through मेरे अंदर आया, वो continuously divide होगा, अब ना तो वो पूरा father का DNA, ना तो mother का DNA, तो continuously divide होगा नए टाइप का mixture वाला DNA, तो नया protein बनेगा, नया protein बनेगा, तो ना तो में exactly किसी की तरह भी दिख सकती हूं, यह जरूरी नहीं है, ठीक है, आई बास समझ में, तो यह आपको समझ मे पर आप यह समझिए कि जब दोनों का DNA mix होकर मेरे अंदर आ रहा है, तो इन दोनों के mixture में कोई ना कोई error हो सकता है, ध्यान से समझिए, आधा type 50% DNA जब इससे ले रहे हैं, तो इन दोनों process में कुछ ना कुछ error हो सकता है, यहाँ पे, error, कुछ ना कुछ हो सकता है कि mother की character जा अधा express हो जाए, तो जब हम zygote से दो cell बनाते हैं, मैं इसको red color से ड्रोग कर रही हूँ, यह zygote क्या है, one cell है, जाइगोट क्या है, one cell, अब इस zygote को divide करके जब आप दो cell बनाते हैं, दो cell से और cell बनाते हैं, तो हो सकता है कि इसमें कुछ error हो जाए, क्या हो जाए यहाँ error, अब जब error होगा, तो यह cell क्या होंगी, slightly different होंगी, क्या होंगी, slightly different, इसलिए आप जो है, थोड़ा सा अलग दिखाई देते हैं, तो हमेशा यह याद रखिये, कि जब माबाप की तरह बच्चे नहीं देखते, तो इसका मतलब यह है, कि जब DNA copy होता है, जब DNA copy होकर दूस तो इसमें थोड़ा बहुत बदलाव होता ही है, इसलिए नहीं नहीं प्रोटीन बनाते ही, तो जो नया हो रहा है, इसे आप कहते हैं, वेरियेशन, क्या कहते हैं, वेरियेशन, ना देखिये, वेरियेशन क्या है, वेरियेशन is the change in the character of the individual which has not existed in their parent, अब जब हमने नहीं इसका मतलब यह कि जब हमने जाइगोट से DNA डिवाइड किया, कॉपी किया, बहुत सारे cells बाडी में बिनाए, तो उनके आखों के कलर की बजाए, कोई और आखों के कलर का जीन आपके बाडी में एक्स्प्रेस हो सकता है, we have so many genes, ठीक है, तो अगर वो character आपके parent में नहीं है तो यह नया character है न, इसे ही आप क्या कहते है, variation, समझ में आई बात, तो जब आप DNA को कॉपी करके दो नहीं cell बनाते हैं, तो हो सकता है कि कुछ error हो जाए, ठीक है, यह error अच्छा ही है, खराब नहीं है, और एक नया character बन जाए, यह जो नया character आया, जो आपके parent में नहीं था, इसे आप कहते है, variation, so if the DNA copy, in the mechanism of the DNA copying, there must be some error, due to this error, a new character will arrive, which is not existed into your parents, this new character called as variation, समझ में आई बात, so variation is the change in the characters of an individual which has not existed in their parent, अब हो सकता है कि तुम्हारे बच्चों में नीली आखे हो, तो यह बात आपको समझ में आई, कि कई बार ऐसा होता है, कि जब एक से दो cell बनाते हैं, DNA को copy करके दो cells में भेजते हैं, DNA को replicate करके दो cells में भेजते हैं, तो हो सकता है कि बीच में कुछ error आजाए, और वो DNA जो है कोई और ही character express करने लगे, ऐसा हो सकता है, और नया जो character बनता है, उसे आप कहते है, variation, आई बात समझ में, ध्यान से समझी है, अगला क्य cell बनती, देखिए, parent cell है यह आपकी, parent cell में कैसा DNA है, आप देखो यहाँ पर DNA replicate हो रहा है, DNA replicate हुआ तो इससे कितनी cell बनी बेटा, दो daughter cell बनी, पर इन दोनों daughter cell में जो DNA है ना, वो आपके parent cell की तरह नहीं होगा, यह याद रखिएगा, कुछ ना कुछ, slightly error होगा ही, यह आपक है, कि जब हम DNA को replicate करते हैं, तो यहाँ पर कुछ ना कुछ slight error होता है, और यही slight error जो है, वो होता है, variation का कारण, होता कए है कि एक cell से दो cell बनाते हैं, तो कुछ error होता है, दूसरी generation में गए तो थोड़ा और error हुआ, तीसरी generation में गए तो थोड़ा और error हुआ, हो सकता है कि 100 इतना एरर इकठा होकर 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 इतना बड़ा हो गया कि लास्ट में उसने एक नई स्पीशीज को ही जन्म दे दिया मेरी बात समझ में आई कि जब आप DNA को रैप्लिकेट करके दो सेल बनाते हैं तो यहां पर कुछ न कुछ थोड़ा बहुत एरर होता ही है अभी आपको समझ में नहीं आएगा थोड़े बहुत अपने माबाप की तरह दिख सकते हैं पर कंटीनेसली रिप्रोड़क्शन होने की वजह से कुछ न कुछ एरर कंटीनेसली चलता ही रहेगा हमेशा यादा कि कोई चीज़ 100% accurate नहीं होती तो जब DNA को रैप्लिकेट करके दो सेल्स में बेशते हैं तो उसमें कुछ न कुछ error होता ही है यह error अभी आपको समझ में नहीं आ रहा है पर हो सकता है कि 1000 जनरेशन के बाद वो error इतना बड़ा हो जाए कि वो एक नहीं जनरेशन या नहीं स्पीशीज को ही जन्म दे दे तिस इस वाल्ड़ेशन समझ में आई बात variation is the change the change which are not found into the parent once the change gets accumulated और गेटिंग इकठा collect होने लगता है तो इट प्रडूसे जनरेशन की वज़े से ही नई स्पीशीज आती है ओके यह meiosis है जिसमें DNA replicate हुआ DNA replicate हुआ तो इसने दो डॉटर सेल बनाई और यह जो हैं दो दो और सेल बना लिए तो meiosis से हमेशा एक से चार बनती है और माइटोसिस से हमेशा एक से दो बनती है यहार रखिए दो वी हाट टू टाइपस ऑफ सेल डिविजन वन इस मियोसिस से एक से चार माइटोसिस से एक से दो इस पूरे मेकैनिजम को आपको रटना बटना नहीं है मैं सिर्फ आपको बता थी कि DNA replicate करके दो सेल बनाता है ठीक है सेल बनाने के दुरान कुछ न कुछ error होता है यह error जो है यही variation का कारण है तो importance of variation क्या है variation ध्यान समझ यह जो दो डाइग्राम में बड़े interesting डाइग्राम है organism occupy well defined places or niches in the ecosystem using their ability to reproduce ओके आप human being है हर human being चाता है कि उसका एक घर हूँ हर Human being चाता है कि उसके एक बढ़ियां Society हो हर Human being चाता है कि उसके आचले दोस्त हो हर human being चाता है कि वो अच्छा पैसा कमा है यह उसका नीचे है नीचे यह इसको नीक कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, बहुत सारे लोग इसको नीक भी कहते हैं एक perfect ecosystem हर organism को रहने के लिए चाहिए, यह उसे उसका नीके या उसका defined place कहते हैं हर environment यह से human being है, वो land में ही रहेगा, तो land is the nike of the human being or the human species ठीक है, तो उसे उसका ecosystem कहते हैं, ताकि वो वहां रहके बढ़ियां तरीके से reproduce कर सके the consistency of the DNA copying during the reproduction is the important for the maintenance of the body design feature हमेशा यह याद रखिए कि इंसान को इंसान पैदा करने के लिए DNA को copy करना बहुत जरूरी है माबाप के DNA mix करके आपने एक cell बनाई जिसको आपने जाइगोट कहा पर अगर जाइगोट को तुम divide नहीं करोगे तो बहुत सारी cell body में नहीं बनेंगी और बहुत सारी cell नहीं बनेंगी तो tissue नहीं तो organ नहीं तो body नहीं तो हमेशा याद रखिए कि जब आप DNA को mix करते हैं तो उसको replicate करके हमेशा नहीं नहीं cell बनाते रहना है ताकि नहीं नहीं cell divide हो और नए organ बनते रहे और body बनती रहे तो हमेशा याद रखिए कि अगर आप चाहते हैं कि आपके body continuously divide करते रहे ग्रोग करती रहे और आप एक नहीं generation को पैदा करें तो आपकी cell में DNA कौपी होते रहना चाहिए और cell divide होते रहने चाहिए ताकि आप अपने body design को maintain रख सकें ओके cell divide नहीं होगी यहां कि तो part dead हो जाएगा मर जाओगे टिक इट अलाओ और गानिसम तो यूज दा पर्टिकुलर नीक नीक या इको सिस्टम हमेशा याद रखिए कि माल लीजे कि मां है और पिता है इन दोनों का बनी दो सेल नी बनी तो बच्चे का formation कैसे होगा तो particular environment में अगर आपको रहना है तो continuously DNA copy करना जरूरी है ताकि आपके बच्चे पैदा हो सके नहीं प्रोजनी आ सके variation helps in the adaptation in the environment and give them a chance of survival हमेशा यह याद रखिए suppose that कि मैं आपको एक example समझाती हूँ जिराफ का example ले लेते हैं आईए हम यह मानते हैं देखिए यह जिराफ है यह इसकी गर्दन छोटी है इसका पेड़ ऊपर है बिचारा नहीं खा पा रहा है मेरे पास एक हजार जिराफ है एक हजार जिराफ में 999 जिराफ ने ऐसा काम किया और वह सारे मर गए पर उसमें एक जिराफ ऐसा था कि उसने लटक लटक कर डाल को खाने की कोशिश की और धीरे धीरे हुआ यह कि उसके अंदर एक variation प्रडूज हुआ variation हुआ, cells में DNA copy होने के दोरान variation हुआ और उसकी गरदन permanently लंबी हो गई तो वो हजार में सारे जिराफ मर गए बस एक ही जिवीत रहा और उस एक के जिवीत रहने के कारण यह है कि उसकी गरदन लंबी हो गई गरदन इसलिए लंबी हो गई क्योंकि गरदन की cell divide होकर दो नहीं cell बनाई और उन दोनों नहीं cell के DNA के अंदर गरदन लंबी करने का character था समझ में आई बात, तो variation जो होते हैं वो हमेशा आपको adapt करने के लिए chance देते हैं, adapt करने का मौका देते हैं मैं इस कमरे में हूँ, अगर मैं गर्मी नहीं सह पा रही हूँ, तो मैं नहीं पढ़ा पा रही हूँ, तो मैं आपको नहीं पढ़ाओंगी, पर जो लोग गर्मी सह जाएंगे, अगर मैं गर्मी सह जाओंगी, तो मैं आपको बढ़ियां lecture पढ़ाओंगी, it means to say that, कि मैं adapt कर पर अगर बाट करूं कि यह जिराफ अगर वेरीएशन नहीं शोंग करता अगर इसके cels के DNA कॉपी होने में कोई वेरीएशन नहीं होता इसके गरदन रहे होता सथ यह विचारा खाई नहीं पाता हुआ देखिए क्या हुआ कि वह लंबा होता गया बाद में चलके सब वेरियेशन के ही कारण है कि जब बहुत सारे बच्चे पैदा हुए दिरे दिरे डियने कॉपी होने के दौरान हलका हलका एरर हुआ कुछ समय के बाद ऐसे बच्चे पैदा ने लगे थोड़ा बहुत जादा ए एप्लिकेट करके दो सेल्स में जाता है तो उसमें इतना कमेर होता है कि तुम जस्टिफाई नहीं कर सकते तुम जानी नहीं सकते समझ में आई बात डियने रे वेरियेशन का हमेशा आपको फर्क जो है बहुत सालों के बाद यह देखो इसमें देखो अंतर और इसमें बाता रहा मिलता रहा तो उसने एरर करके करकर के इतने बदलाव किये कि लास्ट मूसने नहीं जनरेशन को जन्म दे दिया सो वेरियेशन की वज़ए से आप कर सकते हैं अगर आपकी सेल्स में पर्टिकुलर एंवार्मेंट में अगर आप यहां रह रहे हैं और अगर आप नहीं करेंगे अपनी कोशिकाओं में सेल्स में तो आप उस जगह पर डाट नहीं कर सकते ठीक है यह पॉपुलेशन को स्टेबिलिटी देता है ठीक है भाई तुमने तुम्हारे अंदर वेरियेशन हो गया तुम जीवित रहो बाकि सब मर जाने दो तुम बहुत सारी प्रो थर्मोफिलिक बेक्टेरिया अपने डिनने के अंदर कोई चेंज ना किया हो बहुत गरम पानी है अब यहां पर एन नंबर विक्टेरिया है बच्चो अन नंबर मतलब गिन भी नहीं सकते, उसमें सारे बेक्टिरिया उमर गए, पर कुछ बेक्टिरिया ऐसे थे, जो इस गरम पानी के एंवार्मेंट को सह पा रहे तो हुआ क्या, कि एडाप्ट करने के लिए शरीर का जो DNA जब कॉपी हुआ, जब एक सेल का DNA जो है, जब वो दो सेल में आय तो इस DNA में थोड़ा सा चेंज था, क्या था? चेंज, ये जो चेंज था, इसे आप कहते हैं वेरियेशन, ये जो चेंज आपको दिखाई दिया, इसे तुमने कहा वेरियेशन, अब ये जो सेल है, जो पेरेंट सेल है, ये तो मर जाएगी, पर ये दोनों सर्वाइव क्योंकि जब पेरेंट सेल ने DNA को डिवाइड किया, तो यहां पर था थोड़ा सा एरर, क्या था थोड़ा सा एरर, ये चीज याद रखियेगा, कि जब DNA को डिवाइड किया गया, तो यहां पर था थोड़ा सा एरर, ठीक है, क्या हुआ थोड़ा सा एरर, एरर की वज़े से जब DNA divide हुआ तो ये नए character के साथ पैदा हुआ अब ये दोनों cells तो survive करेंगी पर ये parent die हो जाएगी parent क्यों die हो गया क्योंकि उसके DNA में कोई भी change नहीं था पर parent को ये समझ में आ गया कि अगर मैं अपने अंदर DNA को copy करने के दरान कोई change नहीं करूंगा तो मेरी आने वाली progeny मर जाएगी तो bacteria ने अपने DNA में बदलाव किया और जब वो replicate हुआ तो नया DNA दोनों progeny में गया तो जब उसने DNA में बदलाव किया तो उसे कहते हैं variation दो progeny जब उसने बनाई तो उसमें नया वाला DNA गया नया वाला जो DNA गया वो दोनों progeny को जीवित रखेगा पर parent जीवित नहीं रहेगा क्योंकि जन्म के बाद उसमें change हुआ उसके DNA में जन्म के बाद change हुआ जन्म से change होना बहुत ज़रूरी है तो thermophilic bacteria जो होते हैं उसमें सारे मर गए बस कुछ जीवित सिर्फ इस लिये रहे क्योंकि उन्हें समय के साथ अपने DNA में परिवर्तन कर लिया था जो कि उन्हें adapt करने में फाइदे मंद रहा सो variation का importance आपको समझ में आया आपको समझ में आया कि parent cell जो है वो कभी पोजनी की तरह नहीं होती क्योंकि जब हम DNA को replicate करते हैं तो उसमें कुछ न कुछ error हो ही जाता है फिर मैंने आपको बताया कि variation क्या होता है variation के importance क्या होते है variation आपको adapt करवाने में मदद करता है variation की वज़ है कि हमेशा जो नई वाली generation होती है वो आपसे advance होगी क्योंकि जब आप copy करेंगे male का character female का character mix करके DNA जाइगोट बनाएंगे और वो जाइगोट जब cell divide करेगा तो cell में हमेशा developed character वाला DNA आएगा आपके जैसे नहीं होगा इसलिए आपकी आगे आने वाली generation at least आप से थोड़ आप का protein बनाया नए टाइब का protein बनाया तो नए टाइब का इंसान बना नए टाइब का इंसान माबाब की तरह आप नहीं दिख रहा था तो आई होगा आपको NCIT का पहला question क्लियर हो जाएगा हो गया होगा कि क्यों parent progeny जैसा प्रोजनी अपनी exact copy blueprint नहीं प्रडूपरिंट करता जो इसका second paragraph है वो है variation variation के क्या importance है with the example मैंने आपको बता है वो भी आप explain कर सकते हैं तो NCIT का front page यही कहता है it is very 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 important for your school examination जितना मैंने explain किया उसको ध्यान से सुन लीजेगा और इसी जैसा मैंने आपको explain किया exactly भी आप वही examples के साथ अपनी copies में school में लिख सकते हैं next video में we will deal with the modes of reproduction यह part थोड़ा tough था और बिल्कुल नया था आपके लिए modes of reproduction में आपको इतनी परिशानी नहीं आएगी अगर यह part आपको समझ में नहीं आया बेटा तो मैं बार बार आपको कह रही हूं please आप मुझे बताईए अगर आप मुझे बताएंगे ने तो मुझे क को पढ़ना है modes of reproduction तो इसमें किसी प्रकार का कोई delay नहीं करेंगे और लास्ट के जो दो वीडियोस हैं उसको ध्यान से पढ़ना है क्योंकि वो NCIT में दिये हुए हैं पहले ही page पे और वो आपके examination में आते हैं तो इसको please आप पढ़िएगा ध्यान से और नहीं समझ में आए ना की reproduction क्या होता reproduction is the process by which one organism produce their progenies produce new organism तो for the continuity of the life तो में वेरिएशन भी पढ़ा है उसका importance भी पढ़ा है उसके example भी पता है सब पढ़ा दिया मैं हम सब पढ़ा देते हैं और जिनको यह लगता है कुछ बच्चों के कमेंट आ हैं कि मढ़ा हम आप NTSC के लिए पढ़ा रहीं useful for your ICXC examination, useful for CBSC examination, KVPY examination as well as for different competitive exam and specially for the CBSC school examination. So, let's start, we have two modes of reproduction, one is the sexual, second is the asexual, okay यह आप लोगो ने मेरे कहाल से class 8th में भी पढ़ा होगा, okay वो recall कर रहे हैं हम लोग, थोड़ा detail से, okay 8th में थोड़ा कम detail था, 10th में थोड़ा और detail रहेगा, 11th में बहुर जादा detail रहेगा, so we have two modes of reproduction, one is the sexual and second is the asexual. Sexual mode of reproduction में कितने involvement होंगे parent, दो, उसका भी mechanism आपको मैंने पहले वीडियो में पहला पूरा समझाया था, कि X-X chromosome, X-Y chromosome, याद करो, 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 याद करो, तो we have two modes of reproduction, बच्चो, one is the sexual, second is the asexual, okay उसके बाद asexual और sexual reproduction का अगर मैं छोटा सा डाइगराम देखू, जो कि बहुत ही little इसमें आप देखी एक ही parent है, आपके पास, एक parent धीरे-धीरे divide हो रहा है, divide हो रहा है, तो देखेगा कि nucleus divide हुआ, यह जो pink वाला है ना यह है साइटो प्लाजम बच्चो, ठीक है यह जो pink color का आपको दिखाई दे रहा है, यह है साइटो प्लाजम और यह जो आपको तो क्या डिवाइड होगा डिएने डिवाइड होगा तो इसे ही आप क्या कहते हैं डिएने कॉपी देखिए आप यहां से डिवाइड हो रहा है डिवाइड होने के बाद दो सेल बनी ना समझ में आई बात तो डिएने को यह आपकी पेरेंट सेल है कौन सी सेल है पेरेंट सेल है और बनी इससे कितनी सेल दो सेल जिने आप क्या कहते हैं डॉटर सेल तो इफ I am talking about the asexual reproduction इसमें हमेशा एक ही सेल होगी सेल के अंदर cytoplasm भी होगा और nucleus भी होगा cytoplasm और nucleus बच्चों दोनों divide होंगे cytoplasm और nucleus जब दोनों divide होंगे तो यह दो नई सेल बनाएंगे पर यह asexual reproduction का कुछ advantage भी हो मैं आपको बताऊंगी अब यह जो दो नई सेल बनी वह parent की तरह दिख जरूर रही होंगी पर आपको मैंने सिखाया था कि जब dna divide होता है dna divide होकर दो नई सेल्स में जाता है तो हमेशा हमेशा क्या होता है बच्चों होता हमेशा यह है कि copy होने के दौरान mechanism में थोड़ा बहुत error हो जाता है तो asexual reproduction में भले ही आप दिख parent की तरह रहे हो क्योंकि इसमें दो character involved नहीं है पर फिर भी dna में भले 0.00001% का error हो copy होने के दौरान error होगा जरूर तो दिखने में आप तो दिखोगे अपने parent की तरह विकॉस हमारे पास सिर्फ एक ही cell involved है एक ही organism involved है एक ही body involved है sexual के सारा ऐसा नहीं है sexual में दो body involved है एक green color की एक जो है इसको aqua green color की एक green color की तो इसमें दो involved है दोनों के बीच में मेटिंग होई मेटिंग होने के दौरान देखिए यहां पर देखिए दो मेटिंग होई तो दोनों से लापस में जुड़ी दोनों ने अपना genetic material आधा-धा एक्स्चेंज किया 50% risk का 50% risk का दोनों का genetic material mix हुआ और एक नया genetic material बना अब वो genetic material डिवाइड होगा और दो नई cells में जाएगा वो genetic material डिवाइड हो रहा है वो parent मतलब पूरा male और female की तरह दिखाई दे यह जरूरी नहीं है यह बहुत बाद पढ़ चुके हैं cell जब divide होती है तो दो modes है cell division होने के, एक meiosis और एक mitosis, mitosis से एक से कित्ती cell बनती दो और meiosis से एक से कित्ती cell बनती चार तो यह याद है ना पिछली slide में देखिएगा now difference क्या है दोनों में यह बहुत बड़ा question है जो आब आपको पढ़ना है ठीक है देखिए क्या है Asexual, A का मतलब होता है without sexual involvement and second is a sexual reproduction देखिए दोनों में involvement या difference क्या है one source of genetic material involved, two more source, two or more sources will be involved अगर मैं बात करूँ Asexual की तो उसमें एक ही parent से काम चल जाएगा, इसमें दो parent आपको नहीं चाहिए वो एक ही parent divide हो हो कर, हो हो कर नए organisms बनाता रहेगा but if I am talking about the sexual reproduction, sexual reproduction में आपको दो parent चाहिए ठीक है, एक male और एक female, जादा भी होंगे तो भी चलेगा offspring identically similar to the parent मैंने आपको बताया, क्योंकि एक ही parent है आप समझिएगा मेरे पास इतना बड़ा लड्डू है, इतना बड़ा एक kg का लड्डू है अब मेरी ममी ने बोला, इस एक kg की लड्डू को 10 और 20 लड्डू में डिवाइट कर दो, ठीक, तो क्या करूंगे, मैं उन लड्डू से 10-12 लड्डू बनाऊंगी अब मुझे पूछेगा कोई की जो है तो कौन सा लड्डू पहले बनाया, तो तुम बता पाओगे क्या, गिन पाओगे क्या, नहीं समझ पाओगे क्या, नहीं, क्योंकि वो सारे लड्डू जो है, वो एक kg की लड्डू से ही बने हैं से मैं ऐसा ही है, इसमें एक पेरेंट से बहुत सारे और अफ्सुरिंग बन जाते हैं, पर अगर तुम बोलो ना कि अंतर क्या है दोनों में, तो तुम हम कभी भी नहीं बता पाएंगे कि दोनों में exactly अंतर क्या है, क्योंकि involvement से वे की पेरेंट का है, तो एक ही character involved, एक ही type का DNA involved है, तो copy होने के जरण DNA जरूर चेंज हो सकता है, पर organism दिखने में बिल्कुल सेम रहेगा, okay, less energy and resources are required and faster, बहुत कम, मतलब तुमने कभी, अगर मैं तुम पहली slide तुम मेरा पहला वीडियो देखोगे, तो उसमें मैंने पीछे एक वीडियो चलाया था, उस वीडियो में आ 9 months, animals take 10 months, somebody takes 12 months, तो इतना लंबा टाइम लगता है, एक नई प्रोजनी को आने के लिए, पर इने में कोई टेंजन नी, एक तो इतने छोटे होते हैं कि दिखते नहीं, और दिख भी जाए, वैसा तो दिखते नहीं है, because they are single cell, और single cell को naked eyes से देख पाना is very very difficult, even they are not single cell, बहुत ज़्यादा fast होता है, और बहुत लेस एनर्जी क्योंकि जल्दी डिवाइड हो रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा लेस एनर्जी चाहिए होती है, okay, does not change genetic diversity in the species population, due to no change in the genetic material, मैंने आपको बोला था कि जब DNA copy होता, तो बहुत ही negligible होता होता, तो इन में भी है, भले ही लिखा ह चाहिने लिखा हो, तुम्हें पता होना चाहिए, ठीक है, इतना कम होता है कि इनकी species change होने में बहुत समय लग जाता है, तुम मुझे बताओ कि तुमने coronavirus इतना ज़्यादा चल रहा है, तुमने सुना है ना, coronavirus भी 2-3-4 प्रकार के बहुत सारे type के होते हैं, इसका मतलब यह ह मार दोगे, तुम्हें अपने अंदर DNA में change कर लूगा और मैं नई type का virus में convert हो जाओंगा, तो मतलब यह है ना, कि वह भी तो virus ही है, तो ऐसे bacteria virus भी अपने DNA में change कर सकते हैं, पर इनके change होने में समय बहुत जादा लगता है, उके, example, bacteria, east, corals, flatworms, sea stars, यह सारी चीज़े, च reproduction, which is a sexual mode of reproduction, इसमें दो parent involved होंगे, एक होगा male, दूसरा होगा female, इसमें दोनों parent का involvement बहुत जादा जरूरी है, बच्चों ने तो sexual change क्या करोगे, sexual का मतलब होता, contact करना, दो parent involved होंगे, बहुत सारे organism में sexual reproduction होता है, ओके, offspring, a genetic mix of the parent, genetic material, not identical, यह तो मैं आपको कब से बोल रही ह और मैं ठक गई, यही बता रही हूँ ना, कि 50% character male के, 50% character female के, दोनों के mix होते हैं, और वो offspring में जाते हैं, इसलिए कभी भी offspring महाबाप की तरह identical नहीं हो सकती, क्योंकि इसमें character mixing होती है, more energy and resources are required and slower, more energy चाहिए ना, 9 महीने तक गर्व में, वम में, वम में अपने बच्चे को मा रख रही है, continuously उसको energy provide कर रही है, जिसके लिए खाना बहुत ज्यादा खा रही है, तो उसमें ज्यादा energy पे चाहिए, क्योंकि वह एक बच्चे को grow कर रही है, अपने warm के अंदर हो यह slow है, 9 months, it takes 9 months, very big deal with that, okay, leads to the higher genetic diversity in the species, due to the new permutation, due to the new genetic material, यह permutation combination, मैं detail में नहीं बताऊ okay, so मैं आपको सिर्फ इतना बताऊंगी, कि यह just permutation combination है, जितना मैं जानती हूँ, इतना मैं आपको बता रही हूँ, कि जैसे हमारे माबाप है, ठीक है, उनको मिक्स हुआ तो अपन प्रेड्यूस हुए, हमारी शादी किसी से हुई, तो हमारा मिक्स हुआ तो हमारे बच्च हमारी तरह नहीं दिखेंगे, तो क्या है permutation combination, कि हमेशा नए नए से जो है तो sexual reproduction होता जाएगा, और नए नए permutation combination बनते जाएगा, और नए नए species आती जाएगी, नए नए, DNA mix होते रहेंगे, इसलिए हमेशा जो families होती है, वो दूसरे families में शादी करती है, ताकि नए permutation combination ब स्विश और मेरे ख्याल से यह मुझे बताने की जरूद नहीं है कि sexual के example क्या क्या होंगे, okay, so I hope कि आपको यह समझ में आ गया होगा, कि what is the asexual reproduction and the sexual reproduction, और एक चीज़ में आपको बता दूँ कि asexual reproduction से आप evolution के बारे में बहुत कम पढ़ेंगे, मैंने यह नहीं बोला कि asexual reproduction में आप evolution के बारे में कम पढ़ेंगे, पर sexual reproduction is the main cause of the variation and the evolution, okay, so let's talk about the asexual reproduction in the detail, okay, देखिये, asexual reproduction जो होता है, इसमें हमेशा हमें single parent की जरूरत होती है, okay, इसमें किसी भी प्रकार का कोई gamete, मतला male gamete, female gamete, sperm, ovise, effusion नहीं होता, यह बहुत ही simple, बहुत ही primitive type का reproduction है, बहुत simple है भहिया, तुमने बहुत fast भी होता है, तुमने वो video देखा पहले slide वाला, पहले video वाला, जो पहली slide लगी है, okay, in this type of reproduction, genetically identical to their parent, बिलकुल parent की तरह दिखाई देती है, DNA थोड़ा different होगा, पर दिखेगी ऐसी, these are the modes of asexual reproduction, I hope आप sexual reproduction के यह types है, fission, regeneration, budding, spore formation, vegetative propagation and fragmentation, vegetative propagation को हम बिलकुल detail से लेंगे, okay, तो यह जो है, यह sexual modes है, किस किस तरीके से, मैंने आपको बोला, कि sexual में तो दो gamit fuse होते है, उसके भी बहुत सारे type है, ठीक है, उसको आपको detail से नहीं पढ़ना है, पर इसको आपको बिलकुल detail से है, हर organism में एक ही प्रकार का asexual reproduction हो यह जरूरी, बिलकुल भी नहीं है, बेटा, अलग टाइप का organism, अलग टाइप का mode of reproduction, but the category will say, the category is the asexual reproduction, इन categories के बारे में हम लोग next class में detail में पढ़ेंगे, ठीक है, तब तक इन वीडियो को बिलकुल ध्यान से देखते रहे, next class में I will start with the fusion, okay, so let's continue, और तब तक के लिए, thank you so much. asexual reproduction, okay, so asexual reproduction में जो सबसे पहला टाइप है बच्चों, वो है fission, okay, fission का मतलब होता है, किसी भी चीज को दो बराबर हिस्सों में तोड़ देना, या काट देना, मैं सीरी बाशा में बात यही है, कि अगर आप किसी एक cell को दो बराबर हिस्सों में काट रहे है, तो it is called as fission it is a kind of asexual reproduction in the unicellular organisms to create new individual, ठीक है, हमेशा इसमें दो नए individual बिलते हैं, जो almost same होते हैं, यह दो प्रकार का हो सकता है, एक होता है binary fission और एक होता है multiple fission, binary fission में जो होता है, वो हमेशा एक जो cell होती है, वो दो बराबर हिस्सों में तूटती है, और जो multiple fission होता है, उसमें एक जो cell होती है, वही बहुत सारी नए cells बनाती है, mechanism क्या है वो मैं अब आपको समझाने वाली हूँ, so binary fission always one cell splits into two equal halves, example is many bacteria, protozoa, amoeba, paramecium and leishmania, leishmania is the organism जो की protozoa ही है, जो की आपको कालाजार नामकी बिमारी करता, okay, multiple fission में एक ही cell जो होती है, बहुत सारी daughter cell बनाती है, example is plasmod, best example is multiple fission का, और इसका mechanism क्या है, वो भी हम लोग पढ़ेंगे, तो tension बिल्कुल नहीं लेना है अपने को, okay, अब binary fission अपन स्टार्ट करें, तो I think आपको fission समझ में आ गया, कि जब आप एक cell से दो नहीं cells बनाते हैं, तो it is called as fission, we have two types of fission, binary fission and the multiple fission, binary fission के बारे में मैं आप आपको बताऊं, तो binary fission जो होता है, वो दो प्रकार का हो सकता है, याद नहीं भी होगा बच्चों, तो tension लेने की जबरत नहीं है, एक होता है longitude nor binary fission, और एक होता है transverse binary fission, अगर आप cell को 20 से काटते हैं, तो it is the longitude nor binary fission, और अगर ऐसा काटते हैं, तो transverse binary fission, tension नहीं लेना है, याद नहीं हुआ, तो कोई tension नहीं है, आप cell को ऐसा भी काट सकते हैं, दो equal halves में, आप cell को ऐसा भी काट सकते हैं, आप cell को ऐसा भी काट सकते हैं, दो equal halves में, ultimately binary fission is the mechanism, जिसमें एक cell दो बराबर हिस्सों में तूटती है, इसका best example amoeba, जिसको हम आपको मैं पहली slide में इस एक पेरेंट सेल जो है वो धीरे-धीरे इसमें डिवाइड करने लगी डिवाइड होने के बाद दो नूपलेस बने और दो डॉटर सेल बनकर जो है प्रडूस हुए मतलब एक जो अमीबा है उसमें एसेक्श्वल रिप्रोडक्शन हुआ मतलब फिजन हुआ और फिजन से दो नूपलेस है और यहां पर जो लिक्विड आपको दिखाई दे रहा है यह है अमीबा का साइटो प्लाजम सो वी हैव साइटो प्लाजम और नूपलेस इन दा सेल विच इस कॉल्ड एज अमीबा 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 इस दो यूनिसलल अर्गैनिजम ना वट वाट विल हैपन अब ध्यान से समझेगा कि होगा क्या होगा यह कि आपकी यह जो सेल है वो क्या होगी डिवाइड होना शुरू होगी अब जब डिवाइड होना शुरू होगी तो होगा क्या होगा यह कि डिविजन होगा साइटो प्लाजम का भी डिविजन होगा ध्यान से समझेए साइट प्लाजम भी डिवाइड होगा जब डिवाइड होंगे तो होगा क्या होगा यह कि यह जो अमीबा है उसके बीच में से द्यान समझेए उसके बीच में से ऐसी एक स्लिट गुजरेगी यह मैं कहूं कि एक दिवार बनेगी जहां से डिवाइड होना होगा अब यहां से अमीब जो है वो यहां से तूटना शुरू होगी यह कहूं कि यहां से डिवाइड होना शुरू होगी नेक्स ट्रक्चर में अगर आप देखें तो आपका जो अमीबा है वो बिल्कुल इस तरीके का आपको कुछ समय के बाद दिखाई देने लगेगा और यह दिखाई देगा कि यहां पर जो नुकलियस है वो भी 20 से डिवाइड हो रहा है अब नेक्स ट्रक्चर में अगर आप आएं तो आपका अमीबा जो है वो दो डॉटर सेल में कनवर्ट हो गया यह दिवाइड हो रहा है यहां पर और इसके पास यह नया नुकलियस यह नया नुकलियस इसके पास आ गया या इसी को आप क्या कहते हैं DNA copying mechanism ये दोनों क्या बनी ये दोनों बनी daughter cells क्या बनी daughter cells तो I hope कि ये आपको समझ में आ गया होगा ये दोनों क्या है daughter cells so we have nucleus and the cytoplasm in the amoeba कुछ समय के बाद cytoplasm and nucleus divide होना शुरू करते हैं यहाँ पर nucleus दो भागों में divide होगा जब दो भागों में देखो ऐसा फैल गया है न amoeba बतलब 20 से कटेगा nucleus जब 20 से nucleus को divide होना है तो DNA भी equal part में divide होगा cytoplasm भी equal part में divide होगा DNA को divide करना इसे आप DNA replication या DNA copy करते हैं अब यह जो दो आपकी daughter cell बनी इसका DNA आपके parent की तरह नहीं होगा क्योंकि यह unicellular है क्योंकि यह sexual reproduction है तो इसमें error के chances बिल्कुल negligible है पर यह ही अगर sexual होता न तुछ error होता ठीक है I hope कि यह आपको समझ में आ गया एक से बनाई ऐसा ही जो nest I hope की है समझ में आ गया होगा first cell divide होना शुरू ही लंबी हो गई 20 से कट गया दो daughter cell बन गई इसमें किसी भी प्रकार का बहुत special कोई science नहीं है it is very easy-beasy ओके now next thing जो अब आपको पढ़नी है वो है division आपको next example भी मैं आपको समझाती हूँ देखे कैसे हुआ यह देखे बहुत बढ़िया टाइप का diagram बना है you have to prepare this diagram for your school examination please remember this okay so we have yuglina okay yuglina is the connecting link between the plant and the animal अगर इसको light में रख देते हैं बच्चो ति यह photosynthesis करने लगता है और अगर डार्क में रख दोगे तो photosynthesis नहीं करेगा respiration कर लें लगेगा और जीवित रहेगा so it is a connecting link between the plant and animal लंबी है इसमें contractile vacuole है contractile vacuole जो wastewater होता उसको बाहर करता है nucleus जिसके अंदर DNA है nucleus देखे यह लंबा हो गया DNA copy होकर आधा DNA इधर चला गया उसके बाद दो nucleus बन गया एक यह बन गया यहाँ पर division की slit बनी धसाओ बना धसाओ बना तो देखे ध्यान से देखे न्यू फ्लैजिला भी यहाँ गया फ्लैजिला जिससे movement होता है फ्लैजिला है यह जिससे वह चलता है यहाँ पर नया फ्लैजिला भी उगना शुरू हो गया धीरे से यहाँ पर एक division slit बनी slit का मतलब धसाओ बना बीस से यह ऐसा करके कट गया अग देखे दो डॉटर यूगलीना बन गया तो आपके पस nucleus था nucleus divide होना शुरू हुआ नुकलीज डिवाइड हुआ रहोना शुरू वह मतलब DNA रप्लीकेशन जो है शुरू हो गया उसके बाद फ्लैजला भी उगना शुरू हो गया था उसके बाद जो नुकलीज है वो दो इक्वल भागों में टिवाइड हो गया यहां पर जो है आपके देखिए दो कॉंट्रेक भी बनते हैं, new flagella बने और यहां से कट कर दो यूगलीना का formation हुआ, so it is the daughter's cell of the यूगलीना, this is the papa's cell of the यूगलीना और the parent's cell of the यूगलीना, I hope की आपको समझ में आ गया है, ठीक है बच्चो, ठीक है बटा, अच्छे से समझ में आया, so मैंने आपको दो example बताए बाने डिफिजन के बच्चो, एक मैंने बताए आपको amoeba, दूसरा मैंने आपको बताए यूगलीना, amoeba में कैसे division हुआ, वो मैंने आपको बताए, process same है, बस इसकी जगह पर आपको क्या रख देना है, amoeba, ठीक है, amoeba की cell का diagram रख देना है, इसमें किसी भी प्रकार कि आपको कोई difficulty नहीं होनी चाहिए, आप अच्छे हुश्यार बच्चे हैं, इतना तो आप सीखी सकते हैं, ठीक, now next thing is multiple fission, very interesting, very very interesting, let's start, ठीक है, देखी क्या होता है multiple fission में, जब malaria, plasmodium, ठीक है, द्यान से देखी क्या होता है, malaria हुआ होगा, बहुत सारे लोगों को जितने भी viewers से, जितने भी बच्चे मुझे देख रहे होंगे, तो उनको ये पता है या वो खुछ जानते हैं कि malaria एक भूती common बिमारी है, जो almost हर तीसरे चौथे वेक्टी को होई जाती है, ठीक है, कोई tension लेने की बात नहीं है, इसमें, तो जब मच्छर काटता है तो जो plasmodium होता है वो आपके blood circulation में आ जाता है, अब वो blood circulation में होते हैं, जो plasmodium उसके मुह से निकलता है, पूरे blood में आ जाता है, अब वो सबसे पहले तुम्हें पता है कहां जाता है, वो जाता है तुम्हारे liver में, कहां जाता है, लीवर में क्यों जाता है माडम लीवर में ही क्यों जाता है क्योंकि लीवर में सबसे दिखाना पीदा होता है बच्चो इसलिए वो सबसे पहले कहां जाता है लीवर में जाता है तो मच्छर ने तुम्हें काटा तो जित्ता भी plasmodium था वो कहां चला गया लीवर में चला गया फिर वहां से घुमते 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 वो कहां चला गया वो चला गया आपके लीवर सेल में अब liver cell में जो देखिए क्या कहानी है कहानी यह है कि यह है आपकी liver cell ध्यान से समझेए कि यह क्या है आपकी liver cell है ठीक है यह है आपकी liver cell यह यह कहूं कि यह जो है आपका plasmodium है ठीक है यह जो plasmodium है किसके अंदर घुसा हुआ है यह घुसा हुआ है आपके पुरे liver cells के अंद अब प्लाज्मोडियम सेल के उपर देखो ये क्या बनी हुई है औरेंज औरेंज ये बनी हुई है सिस्ट क्यों बनी हुई है माइडम देखो बेटा जब प्लाज्मोडियम जब जाता है न तो उसको बहुत समय के लिए लीवर में रहना पड़ता है जब बहुत सारे समय के ल वोरल उसके आंदर सौधे हुआ । नूकली इरख फलाजम यह मैं ब्लैक क्या है। अब ध्यान सेच अध्य ऑन क्या होता है किस्ट तो वैसा भाइव आत तहीं हां। मैं नेट को Nim د8 में कलायıld इंरिा इंसली ए जाती हूँ कि होता क्या है कि जब हम लोग plasmodium में division करते हैं ध्यान से देखिए यहां पर मैं बना रही हूँ suppose that कि यह एक liver cell है diagram को ध्यान से देखिएगा यह मैं किसी और slide blank slide किसी में बना के दिखाती हूँ तो multiple fission के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं तो multiple fission में होता क्या है कि आपका जो plasmodium है वो liver cell के अंदर गुसा हुआ ठीक so suppose that कि मेरा यह liver cell है ओके liver cell में सबसे दिखाना होता है इसलिए plasmodium उसके अंदर गुसा हुआ रहता है अब यह जो है यह है आपका liver cell के अंदर यह है आपका cyst क्या है cyst क्या होता है it is the tough wall कह सकते it is the t-o-u-g-h tough wall है यह ठीक है आप समझेगा इसके अंदर क्या है इसका nucleus ठीक है इसके अंदर है आपका plasmodium cyst के अंदर तो यह हो गए आपका plasmodium तो अंदर जो मैंने blue बनाया है it is the plasmodium अब ध्यान से मेरी बात को समझेगा ठीक बिलकुल ध्यान से समझेगा तो जो red color की है वो है plasmodium जो बाहर blue color का दिखाई दे रहा है it is the cyst और अंदर जो दिखाई दे रहा है वो है plasmodium अब होता क्या है कि अब मैं थोड़ा सा यहाँ पर बड़ा गुनाती हूँ देखी तो यह हो गई आपकी liver cell बिलकुल ध्यान से समझेगा यह हो गई आपकी liver cell यह हो गया आपका cyst और यह हो गया है आपका plasmodium हुआ क्या यह plasmodium का nucleus यह plasmodium का क्या हुआ nucleus और चारो तरफ जो चीज़ पाई जा रही है वो है उसका cytoplasm तो यह क्या हो गया इसका cytoplasm ओके ध्यान से समझेगा यह diagram आपको स्कूल में बनाना है यह क्या हो गया cyst और यह क्या हो गया liver cell हाँ इतना तो समझ में आ गया अब इसमें होगा fission इसमें क्या होगा fission तो होता क्या है कि इसमें सबसे पहले nucleus divide होता है क्या divide होता है बच्चो Mucleus द्द्धान से दहां से देखेंगे तो घञा क्या कि इस प्रास्मो dm का निउकलियस को द्द्धासर्ण को जोगा किया कि आपके तो इस स्टेप में सबसे पहले इस स्टेप में हुआ निउकलियस का डिविजन किस का डिविजन वह बच्चो नुक्लियस डिविजन अब नुक्लियस डिविजन बस हो गया ध्यान समझे अब धीरे धीरे इसके चारो तरफ क्या बनने लगेगा धीरे धीरे इसके चारो तरफ बनने लगेगा साइटो प्लाजम क्या बनने लगेगा साइटो प्लाजम बिल्कुल ध्यान से समझते जाएग जब हम अगले step में जाएंगे ध्यान समझे जब हम लोग अगले step में जाएं जो कि मैं यहां पर बना रहे हूं सो वेन वी गो टू नेक्स टेप तो यह आपकी लीवर सेल हो गई ऑके उसके बाद यह आपका हो गया सिस्ट यह कैया हो गया इंदर यह up so many we have so many plasmo गया ठीक है क्योंकि यह Plasmo टियम डी अ क्या बना देते हूं यह अब आपको समझ में आये कि हुए क्या हो गाया कि सिस्ट के कहा क्या क्या होगा पे लोड बढ़ेगा जब दिवार पे लोड बढ़ेगा तो होगा ये कि आपकी ये जो प्लाजमोडियम जो आपका लीवर सेल है ये बस्ट हो जाएगी जब लीवर सेल बस्ट हो जाएगी तो होगा क्या लीवर सेल बस्ट हो जाएगी तो जितना प्लाजमोडियम है वो सारा plasmodium जो है वह बाहर आजाएगा देखिए next diagram में क्या होता है ये lever cell burst हो गई ठीक है ये cyst भी तूट गया जब ये cyst तूट गया तो सारे जितने plasmodium थे वह सब क्या हो गए बच्चो वह सब बाहर आ गए और फिर वो नाय सल को इंफेक्ट करना शुरू करेंगे ठीक है मेरी बात और मेरे डाइग्राम को ध्यान से समझेगा तो वी हैव ध्यान समझो वी हैव नमबर बन वी हैव प्लाजमोडियम वी हैव लिवर सेल यह रेड कलर का जो आपको दिखाई दे रहा है इसे हम कहते हैं जो रेड कलर का आपको दिखाई ध्यान से समझेगा जो रेड कलर का है उसे आप कहते हैं जो रेड कलर का है उसे आप कहते हैं लिवर सेल के अंदर बहुत सारे प्लाजमोडियम घुसे हुए है पर इसके अंदर सिस्ट बनी हुई है कि बाजू कि आ सपास का वाली частиया वी सिसको मारना दे तो शिस्ट बनाके रखा एक प्रोटेक्टिव कवरिंग हैस टाक्कि आ सपास वाली debuted सबसे पहले बहुत सारे नूकलियस बना ले ऍदल क्रणते हैं गया है तो अपने वाल साइटोप्लाजम सब बन जाए उसके बाद देखो साइटोप्लाजम बन रहा है नूक्लियस बन गया साइटोप्लाजम बना दीचे हगा दीचे ब्लाज्मोडियम के लिए फेवरेबल कईशन मिलेगी फेवरेबल कंडिशन मिलेगी तो क्योंकि लेकर प्लाज्मोडियम को पाड़ देगा जाए गया प्लास्मोडियम नई बढ़ारी देखिए झुछ कि इसके अंदर है लीवर सेल के अंदर यह निूकलियस और साइटोप्लाजम से उसके बाद और आपको समझ में आ गया होगा तो हमारे पास सिस्ट के अंदर कितना सेल था प्लास्मोडियम का एक उसके बाद क्या डिवा नुकलिस, उसके बाद क्या बना, cell membrane or cytoplasm, cyst पर लोड बडा, cyst फट गया और उसके बाद क्या फट गया आपकी lever cell, जैसे ही बहुत सारे plasmodium बाहर निकले, तो ने और भी lever cell को infect किया, so this is the multiple fission, we have only one cell, but we form so many cells inside the cyst, what is the binary fission, we have only one cell and there is ability to produce only two cells, this is the binary fission, but if I have only one cell, but I have ability to produce so many cells from the one, this is called as multiple fission, so I hope कि multiple fission आपको समझ में आगया होगा, I hope कि जो diagrams मैंने आपको बनाया, वो आपको समझ में आगया होगा, next method is the budding, next method is the budding, budding का मतलब ये है कि suppose that कि मेरे पास एक कोई ऐसा और्गानिजम है जिसको मैंने कहे दिया hydra, इसके उपर एक छोटा सा बड़ निकला, उसके बाद ये बड़ बड़ा होता गया, बड़ नीचे गिर गया और उसके बाद उसने नए hydra को जन में दिया, this is called as budding, so budding is the process जिसमे एक छोटा दे को लिखा हुआ है, एक छोटा सा आउट ग्रोथ निकलता है बच्चो, जिसको हम कहते है बड, बड जो है वो क्या करेगा जब भारी हो जाएगा ना, या पानी का बहाब आब आएगा, पानी वानी में रहने वाले और गानिसम में आता है, तो बड जो है वो नीचे गिर जाएगा, नीचे गिरेगा, फिर चिपक के वो नए और गानिसम को जनम दे देगा, so this is called as budding, best example is the yeast and hydra, इस्ट का तो डाइग्राम भी आपने देखा होगा जब आपकी मम्मियां bread बनाती है, मेरी बात ध्यान समझना, तो जो yeast डालती है वो उसका amount बहुत कम होता है, फिर yeast को क्या करते हैं, उसको आटे में डालकर कुछ समय छोड़ देते, तो होता क्या कि yeast जो है, वो budding करता है, अपने bud बनाता है, फिर bud गिरता है आटे में फिर वो नए yeast बनाते है, तो budding is the mode of reproduction जिसमें नए नए bud बन कर गिर कर फिर नए organism को जन्म देते हैं, example देख लीजे, so this is the example of the yeast, तो आपकी मम्मी ने bread में एक yeast डाला, ठीक है, DNA copying या DNA replication, बड़ कॉपी हो रहा है, देखो फिर उसके बाद क्या हुआ, एक बड़ बना, और उसके बाद दूसरे बड़ बने, पेरेंटी इस बना, एक की साथ जो चार पाच बड़ भी बन सकते हैं, यहां से nucleus divide हुआ, तो देखो एक इधर चला गया, बतलब यह nucleus divide हुआ, तो इधर चला गया, फिर इसका divide हुआ, तो इधर चला गया, तो एक बड़ में दो से चार बड़ बन सकते हैं, यह बड़ वापस से नीचे गिरे, और फिर से वही कहानी शुरू हो गई, so budding is the process budding is the process जिस में एक चोटा सा बड़ बनता है, फिर उसके बाद nucleus नुकलेस डिवाइड होता है नुकलेस डिवाइड होने के बाद आधा नुकलेस बड के पास चला जाता है बड जमीन में गिर जाता है यह जिस भी चीज में गिर जाता है फिर अटाच होकर वो एक नए और्गैनिसम को जन्म देता है ठीक है तो बडिंग में I don't think so कि इसमें क किसी भी प्रकार की कोई परिशानी नहीं होनी चाहिए बार बार वीडियो को देखके स्लाइड का स्क्रीन शॉट ले लिया करिए ठीक है ठीक है ठीक ना थर्ड मोड ऑफ रिप्रड़क्शन इस पोर फॉर्मेशन मैं इसको आपको एक डाइग्राम से बनाती हूं या समझा समझिए कि यह राइज॒पर्स का डाइगराम है ठीक है राइजॉपर्स का डाइगराम है डेन समझ होता है यह जो इसको आको दिखाई दे रहा है गौल गौस का आप डिवाइड हो कर लोड बढेता है तो इस पॉर बॉस्त हो जाते हैं और शॉर बाहर निकलकर नीचे घर जाते हैं और वो एक नए bread mold को divide बनाना शुरू करते हैं देखी क्या होता है Spore जादा microscopic asexual reproductive body यह जो spore आपको दिखाई दे रहे हैं यह एक microscopic asexual body है इनके चारों तरफ एक ठिक wall पाई जाती है जिसे आप कहते हैं sporengium क्या कहते है sporengium उसके बाद यह जो spore होते हैं sporengium के अंदर load बढ़ता है और sporengium burst हो जाता है जब sporengium burst हो जाता है तो यह spore वापस से जमीन में गिरते हैं और फिर एक ऐसा sporengio 4 या एक पेड़ का formation करते हैं मेरी बात को ध्यान से समझिएगा अब मैं क्या समझा रहे हूं spore formation का मतलब basically spore बनते हैं spore एक asexual body है जो एक से दो दो से चार में divide जाती है spore जिसके अंदर बनते हैं बच्चों उसको हम कहते है sporengium क्या कहते है sporengium ठीक है sporengium sporengium is the घर जिसके अंदर spore बनता है उसके बाद ये spore अंदर ये अंदर ये अंदर ये अंदर ये अंदर ये अंदर ये अंदर divide होते हैं उसके बाद इस sporengium मतलब दिवार पे load बढ़ता है sporengium फट जाता है ये spore नीचे गिर जाते हैं नीचे गिरने के बाद वो जमीन से attach हो जाते हैं attach होने के बाद वो फिर से उग जाते हैं नए sporyngeophore को so what is the spore? spore is the asexual body जो divide होती है और नए sporyngeophore sporyngeophore is the paid और कह सकते हैं mold sporyngeophore का निर्माण करते है what is the sporyngeum? उसके उपर का कवच या कवर आई बास समझ में sporyngeum क्या है? जो ये नए mold का निर्माण करता है नए mold का नए rhizopus का formation करता है what is the sporyngeum? जो उसके उपर कवर पाया जाता है उसी के अंदर अंदर ये अंदर divide होता है जब load बढ़ता है तो sporyngeum फट जाता है सारे spore जमीन में गिर जाते हैं और फिर वो एक नए sporyngeum 4 का निर्माण करते है sporyngeum is the cover spore नए sporyngeum 4 का formation करता है I hope कि ये आपको समझ में आ गया होगा जिस structure की help से वो जमीन में अटाच होता है उसे कहते है rhizoid क्या कहते है rhizoid यार नहीं होगा तो tension नहीं है So I hope ये समझ गए होंगे what is the sporyngeum cover होता है what is the spore ये asexual body है जो divide होती है इसी के वाज़ा से spore ये ही reproductive part है divide होता रहेगा sporyngeum में load बड़ेगा sporyngeum फट जाएगा जमीन में सारे spore गिर जाएगे और वो एक नए sporyngeo 4 का formation करेंगे किसका formation करेंगे नए sporyngeo 4 का तो ये ही लिखा हुआ है spores are the microscopic asexual reproductive body इनके उपर thick wall होती है spore जिसके अंदर बनते हैं उसको sporyngeum कहते हैं और उसके बाद ये ही spore जमीन में गिर जाते हैं और नए organism का formation करते हैं best example is the fungus which is the rhizopus and the penicillin I hope कि आपको समझ में आ गया होगा rhizopus and the penicillin asexual mode में हमने सीखा fission ठीक है उसके बाद fission के बाद हमने क्या सीखा दो टाइप सीखे binary fission फिर हमने सीखा multiple fission binary fission का example मैंने आपको paramecium, yuglena और amoeba बताया multiple fission का example मैंने plasmodium बताया फिर मैंने आपको budding पढ़ाया budding में मैंने आपको best example hydra का बताया hydra का भी diagram आपके book में बना है तो बना सकते हैं और east बताया फिर मैंने आपको spore formation बताया this diagram is very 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 important so you have to remember this diagram इस diagram में कोई problem होगी ना तो please मुझे बताइएगा तो आज हमने 3 modes of asexual reproduction पढ़े I hope कि यह आपको समझ में आ गया होगा next class में हम other modes of asexual reproduction के बारे में बात करेंगे तब तक इन videos को बिलकुल धाल से देखते रहे हैं क्योंकि यह आपने पहले पढ़ रखा और यह आपके लिए बहुत आसान है so keep it up and thank you so much Hello students, welcome to Magnet Brains मैं हूँ शिप्रा तिवारी आज के video में आपको asexual reproduction के आगे का part पढ़ाने वाली हूँ so let's start asexual reproduction के बारे में हमने last class में अच्छी तरीके से सीख लिया था I hope कि वो बात आप समझ गये होंगे मैंने आपको variation पढ़ाया था, उसके importance पढ़ाया थे मैंने आपको पढ़ाया था कि किस प्रकार से एक जो parent होता है या एक जो zygote होता है वो कैसे दो daughter cell का formation करता है ठीक है, I hope कि वो आपको समझ में आ गया होगा आज हम asexual reproduction के आगे के part के बारे में पढ़ने वाले हैं So let's start, last class में मैंने आपको spore formation, budding, अपना fission ये सारी चीज़े बता दी थी Fission के मैंने आपको types बताये थे, Fission के मैंने आपको multiple fission और binary fission बताया था Binary fission का मैंने example आपको amoeba बताया था, binary fission के भी मैंने आपको दो type बताये थे आप किसी भी cell या organism को ऐसा काट सकते हैं, अगर ऐसा काट सकते हैं तो longitudinal binary fission और अगर ऐसा काट रहे हैं तो it is called as transverse binary fission, I hope कि ये आपको याद होगा ऐसे वाला एक example मैंने आपको yuglina बताया था, longitudinal fission का example, longitudinal binary fission का example is the yuglina longitudinal transverse fission का example is paramecium और अगर हम normally binary fission के बारे में बात कर रहे हैं तो आप example amoeba का ले सकते हैं उसका एक label diagram मैंने आपको board पर समझाया था, I hope कि इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी मैंने आपको budding के बारे में बताया था कि budding is a simple process जिसमें body में एक bud बनता है, भारी होने के वज़े से वो उसके body से detach हो सकता है so budding is based on the bud, bud makes the new organism, best example is the hydra, ठीक है उसके बाद मैंने आपको spore formation के बारे में बताया था, spore formation में एका doubt भी था लोगों को spore formation में सिर्फ आपको याद रखना है कि उसकी reproductive body है आपका spore जैसे कि human में reproductive body क्या है, male में sperm, female में reproductive body क्या है ovum वैसे ही asexual reproduction में जो spore formation होता है, उसका reproductive body क्या है बच्चो spore, ओके, तो spore जिस bag like structure में बनता है, इसको हम कहते है spore engeum spore engeum के अंदर छोटे-छोटे-छोटे-छोटे spore रहते हैं, जो की आपके asexual reproduction से continuously divide होते हैं, जब load बढ़ता है, तो spore engeum फट जाता है और सारे spore जो होते हैं, जमीन पर गिर जाते हैं, गिर कर वो एक नए rhizopase या organism का formation करते हैं, अगर मैं आपको इसका diagram दिखाओ, तो आपको अच्छे से यह सारी चीज़े clear हो जाएंगी, so spore engeum it is a bag like structure, जिसमें छोटे-छोटे spore पाए जाते हैं, यह spore में continuously asexual reproduction होता रहता है, asexual reproduction का मतला है, एक से दो, दो से चार ऐसी cells बनती रहती हैं, जब spore engeum के अंदर, bag के अंदर बहुत सारी cells बन जाती हैं, तो bag के अंदर क्या बढ़ता है, load, load बढ़ने के विज़े से क्या होता है, जो bag होता है, वो फट जाता है, फटने के बाद जो सारे spores होते हैं, वो जमीन से germinate होते हैं, और फिर से नए rhizopus का formation कर लेते हैं, इसकी कहानी सिर्फ इतनी है, most of the fungus, most of the fungus जो होते हैं, वो हमेशा spore formation से ही reproduction करते हैं, so I hope कि ये diagram आपको clear हो जाये हो गया होगा, आपको बस करना क्या है, कि एक spore engeum बनाना है, स्पore engeum को आपको जमीन से attach कर देना है, इनका जो root like structure होता है, इसको हम rhizoid कहते हैं, जो कि root नहीं होता है, root जैसा होता है, उसके बाद आपको छोटे छोटे इसमें spore बना देते हैं, next structure में आपको इन spore engeum को fire देना है, क्योंकि load बढ़ गया और सारे spore को जमीन में गिरा देना है, और next structure में इनी spore को आपको germinate करता हुँ दिखा देना है, तो I don't think so कि इस structure में कोई बहुत जादा problem होगी, I hope कि आपको अब समझ में आ गया होगा, now next thing जो अब हम पढ़ने वाले हैं, वो है asexual reproduction का दूसरा पार्ट, it is the fragmentation, okay, what is the fragmentation नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा, fragmentation का best example होता है spirogyra, okay, spirogyra is not the unicellular organism, यह हमेशा याद रखेगा, कि fragmentation का best example है spirogyra, सबसे अच्छे example होता है, spirogyra जो होता ही एक algae होता है, और यह green color का इसले दिखाई दे रहा है, क्योंकि यह इसमें photosynthesis होता है, अच्छे यह जो spiral spiral आपको दिखाई दे रहे हैं, यह है spirogyra के mitochondria, ठीक है, यह देखिए, यह इस तरीके से mitochondria और nucleus जो होते हैं, इनकी body में spiral फैले होते हैं, अच्छा, इनकी body में बहुत सारे nucleus होते हैं, बहुत सारे nucleus होते हैं, और वो सारे nucleus जो होते हैं, वो spirally फैले होते हैं, ध्यान से समझेगा, कि spirogyra एक longitudinal structure है, एक लंबा structure है, Spirogyra lamba होने के साथ-साथ इसका जो nucleus होता है वो spiral manner में इस तरीके से body में फैला होता यह इस तरीके से, okay तो इनके जो nucleus होते हैं वो कुछ इस तरीके से फैले हुए रहते अब body में इतने सारे nucleus होते हैं कि body कही से भी fragmentation show करे या उनका fragment हो जाए तो उसका एक fragment पूरा body form कर सकता है let me explain this again Spirogyra is an algae it always proceeded the fragmentation process of asexual reproduction इसमें जो mitochondria होते हैं बच्चो वो हमेशा mitochondria और nucleus कह सकते हैं nucleus कहीं आप इसको so जो nucleus होते हैं वो हमेशा spiral manner में होते हैं nucleus इनके पास एक से जादा या बहुत सार हैं body का कोई भी पार्ट कहीं से भी कटे और वो कटकर जब जमीन में गिरेगा तूटकर जब जमीन में गिरेगा तो वो एक नए spirogyra का formation करते हैं इनमें बहुत ज़ादा regeneration की power होती है अब आपके मन में यह सवाल होना चीए कि मैडम ऐसा क्यों होता है कि वो कहीं से भी कटेगा तो नए बना लेगा आपको यह याद रखना चीए कि जब भी हम एक से दो cell बनाते हैं तो एक से दो cell बनाने के लिए what is the most important cell organal or the part of your cell is the nucleus तो इनके पास इतने सारे nucleus है कि अगर आप इसको यहाँ से काट देंगे तो नए स्पाइरोगारा बन जाएगा अगर आप इसको यहाँ से काट देंगे तो नए स्पाइरोगारा बन जाएगा इसको कहीं से भी आप काट देंगे तो नए स्पाइरोगारा बन जाएगा क्योंकि आपके पास इन cell में पूरी body form करने में message करके form करने में मदद कर सकता है So they have so many nucleus, कहीं से भी ये कटे They have so many nucleus, ये कहीं से भी कटे कोई भी part कटके, इतना सा भी part कटके अगर जमीन में गिरेगा तो वो एक नई spirogyra का formation कर सकता है अगर आप ये diagram देख रहे हो तो आपने देखा होगा कि इसको आपने यहां से काटा ठीक है, यहां से काटा, यहां से काटा यह कहीं यहां से काटा तो यह देखे, नया बन गया ठीक है, उसके बाद आपने यहां से काटा तो कुलमिला कि आप कहीं से भी spirogyra को काटिए आपको ultimately एक नए spirogoria का formation होता हुआ दिखाई देगा आपको करना क्या है कि इसके तीन पार्ट आप देखिए द्यान से देखिए देखिए जम क्या बोल रहा है आपने इस पार्ट को काटा तो यह बना और इसके उपर सेये fragment हुआ अब ये fragment भी जाकर एक नए spirogyra का formation कर सकता है ये fragment भी जाकर एक नए लंबे spirogyra का formation कर सकता है तो ultimately जितने fragment बने हैं उतने नए spirogyra बन सकते हैं और उनका भी और fragmentation होगा तो continuously ये बनते जाएंगे So, this is the process of an organism breaks up into two or more fragments and each fragment develop into an adult organism, example spirogyra मैंने आपको बताया ऐसा क्यों होता क्योंकि body में बहुत सारे nucleus spiral manner में attach होते हैं इसलिए body एक से जादा fragment में तूट जाती हो और वो fragment जहां भी जाकर गिरते हैं वो एक नए organism का formation करते हैं इसमें सिर्फ और सिर्फ इतनी सी कहानी है आपको इसमें कोई बहुत जादा कलाकारी करनी ही नहीं है ठीक है तो आपको सिर्फ इतना लिखना है कि spirogyra में यह पाया जाता है इस फावन इन अलगी काल spirogyra the spirogyra is a longitudinal structure or longitudinal algae spirogyra shows the fragmentation spirogyra will breaks down into the different pieces and these pieces will falling down into the surface of water or rock anything and they will develop the new organism called this algae okay so I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कारण क्या है nucleus जितने भी पार्ट टूटते हैं spirogyra के उसमें सब में nucleus होना चाहिए याद रखिएगा अगर nucleus नहीं होगा तो fragment टूटेगा भी तो नए spirogyra का formation नहीं होगा और आप देखिए इतने सारे nucleus spiral manner में attach हैं तो यह पूरे nucleus ही है इसके अंदर तो आपको यह चीज याद रखनी है तो this is the example of the fragmentation I hope कि यह आपको समझ में आ गया होगा now next thing is the regeneration regeneration अपने आप में एक पूरी कहानी है ठीक है regeneration हर किसी organism के अंदर होता है even तुमारे अंदर भी होता है जब तुम जाते हो और कहीं गिर जाते हो कहीं फिसल जाते हो then what will happen हम यह देखते हैं कि खून निकल रहा है और खून का clotting भी मैंने आपको पढ़ा दिया circulation में ओके तो जब हम लोग गिर जाते हैं तो क्या होता है बहुत सारा घाव लगता है पर हम देखते हैं कि 15-20 दिन के बाद वो अपने आप भर जाता है isn't it भरता है कि नहीं भरता है यह process fragmentation से अलग है यह किसी भी asexual reproduction से अलग है हमेशा यह याद रखिए कि fragmentation में कोई एक टुकुडा तूट कर नीचे गरता है उस टुकुडे में nucleus होता है और वो टुकुडा एक नए organism का formation करता है इसमें कहानी अलग है ठीक है इसमें हमेशा यह याद रखिए कि किसी भी चीज को regenerate करना है उसी के एक part से ठीक है देखिए कैसे होता है regeneration हर organism में पाजाता है आपने starfish का नाम सुनाई होगा starfish में 5 arms होती है पाचों arms में अगर एक arm कटके गिर भी जाए ना तो वो फिर से न इसमें देखिए क्या होता है इनकी इनकी body अगर आप काट दें तो जो कटा हुआ पार्ट है वो भी नया organism डवलप कर देगा और जिसको आपने काटा है यह जो है जिसको आपने अलग कर दिया है उसमें भी नया पार्ट डवलप हो जाएगा मतलब माल लीजे कि मेरे तीन हि है यह भी पूरा और्गानिजम बना लेगा जो बीच वाला हिस्सा यह भी पूरा और्गानिजम बना लेगा और नीचे वाला हिस्सा भी पूरा और्गानिजम बना लेगा तो अब आपको समझ मेया है वोट इसको आपने काट के अलग किया है वो भी डेवलप हो जाएगा तो जिसको आपने काट की अलग किया वो भी इतना बड़ा हो गया, तुम्हारा काट की अलग किया तो तुम भी इतना बड़ा हो गया, और थर्ड पार्ट जिसको आपने अलग किया हो, वो भी इतना बड़ा हो गया, तो this is the basic difference between the fragmentation and the regeneration, okay, regeneration का best example is the plain area, ठीक है, plain area एक फ्लाट वर्म होता है बच्चों, जो आगे पीछे से चप्टा होता है, ठीक है, आगे पीछे से चप्टा होने की वज़े से ही हम इसे फ्लाट वर्म कहते हैं, यह plain area जो होता है, यह generally लोगों के लिए खतरनाक नहीं होता, सबसे पहले, eye spot जो था न, eye spot, eyes नहीं, eye spot, मतलब जो यह बताता है कि भविश्र में चलकर, future में चलकर आपकी आखे कहां बनेंगी, वो हमको plain area से ही पता चला, तो इनके पास eye spots होते हैं, बच्चों, यह eye spots न, light के प्रती बहुत sensitive होते हैं, तो जब आप plain area को light के नीचे रखेंगे न, तो यह बहुत तिल में लाएंगे और उस जगह से भग जाएंगे, यह मैंने क्यों बता है, क्योंकि इस diagram में आपको eye spot डिख रहे होंगे, तो लोग प्लेनेरिया देख सकता है, पर प्लेनेरिया देख नहीं सकता, प्लेनेरिया के पास eye spot होते हैं, जो कि light sensitive होते हैं, इनके उपर अगर आप light डालेंगे न, तो यह तिल में लाएंगे, घबराएंगे और तिल में लाके भागना इधर उदर शुरू कर देंगे, ठीके, तो य प्लेनेरिया को इतना क्यों ऐसा मानने जाता है कि कुछ भी काट दो, कुछ भी अलग कर दो तो वह नया बन जाता है, यह एक प्लेनेरिया और गयानिजम है, जहां पर डैश डैश लगा हुआ है, मतलब वहां से आप उसे काट रहें, ध्यान से समझेगा, तो यह एक प्लेन प्लेनेरिया है, जिसका नीचे वाला हिससा भी आप काट रहें, और उपर वाला हिससा भी आप काट रहें, दो कंडीím में अबके पास, अगर आप सर रहने दी और पूरा शरीर बचा दे, तो आप नेक्स्ट में देखेंगे कि पूरा शरीर फिर से बन गया, फिर से देख terrace आपके पास एक plane area जिसका आप ऊपर का इससा काट रहे और नीचे का g ça काट त्रें बीच वाला हिस्सा रहने दे रहें दो condition इधर वाली condition बात में बतांगे और अगर आप इस plane area का सिर्फ marine अगर बोधा बोदी और बाद काड दें तो होगा क्या होगा ये कि सर की मदद से पूरा जो body organism है पूरा body develop हो जाएगी next condition में आप सिर्फ नीचे का पार्ट रहने दें ये वाला पार्ट रहने दें उपर का पार्ट उड़ा दें या उपर का पार्ट काड़ दें आलग कर दें तो next part में next generation में पूरा planaria फिर से बन गया कि नी बन गया तो आपने ये देखा कि planaria ये एक planaria है चाहे ये रहेगा तो भी पूरा बन जाएगा और चाहे ये रहेगा तो भी पूरा बन जाएगा हाँ माड़ाम हमें इत्ती बात तो समझ में आ गई now next देखिए ये वाला डाइग्राम कि अगर planaria का सिर्फ middle का हिस्सा है तो भी planaria पूरा बन सकता है तो इस condition में हमें 3 possibility दिखा देरी अगर बीच वाला हिस्सा है तो भी पूरा बन जाएगा अगर उपर वाला हिस्सा है तो भी पूरा बन जाएगा और अगर नीचे वाला हिस्सा है तो भी पूरा बन जाएगा तो ये हैं बीच वाले हिस्से से बनने वाले planaria ये हैं सर वाले हिस्से से बनने वाले planaria और ये हैं आपके नीचे वाले हिस्से से बनने वाले planaria तो आप इस planaria को किसी भी हिस्से से काट दीजिए आगे चल कर वो हमेशा नया हिस्सा बना ही लेगा और होता क्या है कि पुराने पुराने हिस्से कटते जाते हैं और नया नया हिस्सा बनता जाता है इसलिए planaria को इस अर्थ से खतम कर पाना is so difficult क्योंकि body जब मर जाती है तो उसको regenerate कर पाना is impossible आपको skin में कहीं चोट लग गया तो उसे आप regenerate कर सकते हैं ठीक है आप उसे ठीक कर सकते हैं पर आप सोचिए कि अगर आपका सर काट दिया जाए तो आप regenerate कर सकते हैं क्या नहीं पर इनके साथ ऐसा नहीं है इनको कहीं से भी काट दिजे आप तो ये कहीं से भी regenerate कर सकते हैं इसका मतलब समझे आप ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि इनके body में जो इनका body system है या इनका जो nervous system है वो पूरे body में फैला हुआ है इसलिए कहीं से भी आप काट दिजे nervous system का कोई ना कोई पार्ट उस कटे हुए पार्ट में involved होगा जो कि उसे पूरे body में develop करने में help करेगा ये बात हमेशा याद रखिएगा कि आप सर कटने पर मर इसलिए जाते हैं क्योंकि आपका nervous system आपके body से अलग हो गया है और अब आप signal देने आपकी body signal किसको देगी कैसे देगी तो body signal नहीं दे पारी है सर आपका signal नहीं दे पारा है तो body काम कैसे करेगी इसलिए body मर जाती पर इनके साथ ऐसा नहीं है तो पूरे body में nucleus हैर सेल में तो nucleus होता ही है खैर तो इनकी body में आप कहीं से भी काट दीजे nervous system सारे system पूरे body में फैले हुए तो कहीं से भी काट ये पूरी पूरी एक system की unit हर एक पार्ट में पहुँच जाएगी और वो एक नया organism डवलप करने में help करेगी So it is very मतलब it is a very drastic it is very good thing in the environment कि कोई एक organism नया body part बनाने में responsible example याद करिएगा चिपकली की पूच अगर आप चिपकली की पूच को विकाट देंगे ना तो नहीं आ जाती पर हर बर काटने से नहीं नहीं आती एक बार काटेंगे तो आईगी नहीं आती है पर इनके साथ ऐसा नहीं है इनको आपने इतना काटा तो देखिए नया बन गया ऊपर का काटा तो नया बन गया ठीक है उसके बाद आप देखिए इधर का काटा तो यहां नया बन गया फिर इधर का काटा तो यहां नया बन गया दीरे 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 होते हुए पूरा नया बन गया कि नहीं बन गया देखिए यहां से कटा तो यहां पे नहीं बन गया फिर उसके बाद यहां पे कटा हुआ था और कट गया तो यहां पे और नहीं बन गया तो धिरे-धिरे करके वह अपने आपको को रिजनरेट करते जाते हैं तो रिजनरेशन इस पावर और अबिलिटी ओफ दो प्रेजनरेट इसल्फ अपने आथ होगा किसमें किसी को कोई जोर लगाने की ज़रुवत नहीं है So it is the process of getting back into the full organism from the body part of the present individual This is called as regeneration. Regeneration is carried out by the specialized cells ठीक है? ठीक, regenerate करने के लिए कुछ specialized cells होती है प्लेनेरिया की पूरी body में वो फैली हुई होती है यह होता है प्लेनेरिया का eye spot ठीक है? यह है प्लेनेरिया का eye spot और यह एक flatworm होते हैं यह हमेशा याद रखियेगा Okay? Example is the hydra and planaria Even hydra के पास भी regenerate होने का बहुत जादा power होता है पर planaria से कम होता Hydra has very good power of the regeneration I hope कि आपको fragmentation और regeneration यह दोना चीज़े समझ में आ गई होंगी ठीक है? Now next thing जो आपको पढ़नी है वो है I hope कि asexual reproduction का यह part आपको समझ में आ गया होगा Fragmentation जिसमें बहुत सारे nucleus होते हैं longitudinally spiral shape में कहीं से भी कुछ भी काटिये तो वो एक नए और गयानिजम में develop होता है Regeneration में आपने पढ़ा कि planaria को आप कहीं से भी काट दीजे तो जिस part को आप काट के जमीन में गिराएंगे वो भी नए part में develop हो जाएगा और जिसको आपने काटा वो भी नए part में develop हो जाएगा तो मैंने आप समझी है कि आप खुद एक planaria है आपने अपने शरी को तीन भागों में develop किया तो यह पाट गया तो इसने भी नया planaria बना लिया यह पाट गया तो इसने भी नया planaria बनाया इस part को क्या क्या बनाना पड़ेगा अपना उपर सर और नीचे पैर वाला हिससा नीचे वाले को क्या बनाना पड़ेगा अपना पूरा बॉडी का पर पाथ इस वाले को क्या बनाना पड़ेगा बॉडी का नीचला पाथ तो कुल मिला के this is the mode of the reproduction जिसमें हमने regeneration और अपना पढ़ा fragmentation ये दोनों method I hope कि आपको समझ में आ गए होंगे In the next class we will deal with the vegetative propagation जो की एक separate video है इसको आप बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए तब कर के लिए thank you so much Hello students, welcome to Magnet Brains, मैं हूशे प्रातिवारी आज के नए वीडियो में आप से भी का बहुत-बहुत स्वागत है I hope you are doing well So let's start vegetative propagation Last class में हमने asexual reproduction के पूरे-पूरे modes पढ़ लिये थे आज आपको vegetative propagation के बारे में पढ़ना है It is the part of the asexual reproduction पर ये generally क्या होता है? Plants में होता है इसको हम vegetative के नाम से denote करते हैं या बोलते हैं Vegetative propagation अगर इन दोनों शब्दों के बारे में आप सोचें तो ये दोनों अलग-अलग words है और इन दोनों का word meaning भी अलग-अलग है Propagation Propagation का मतलब ये होता है कि Propagule को आपको implant करना है या जमीन पे लगाना है Then what is a propagule? आपके मन में ही सवाल होना चाहिए हम plant के किसी एक part को एक propagule मान लेते हैं Propagule is a हिस्सा मैं अगर हिंदी में कहूं तो उससे आप कह सकते हिस्सा तो मैं plant की किसी एक part को एक हिस्सा मान लेती हूं जिसे आप प्रॉपीग्यूल कहेंगे उस प्रॉपीग्यूल की मदद से आप प्लापे पूरा प्लांट बना सकते हैं से आप कहते हैं PRAUAPU GiAN ओकी I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, आपको plant का कोई एक हिस्सा propagule समझना, it may be stem, it may be root, it may be stem, root, flower, leaves, anything, इनको आपको एक part समझना है plant का, जिसे आप propagule कहते हैं, इस propagule को आप जब जमीन पे implant करेंगे, यह नई भी implant करेंगे, पर अगर वो हिस्सा एक नए plant को develop कर रहा है, तो it is called as propagation. So, we use a part of plant called as propagule, it may be stem, it may be root, it may be anything, then this propagule should be developed into the new plant, then this is called as propagation, then this process is always proceeded into the plant, that is why it is called as vegetative and the method is called as propagation. So, we developed propagule into the new plant called as propagation, because we are doing this mechanism into the plant, that is why it is called as vegetative and the method is called as propagation. is called as vegetative. So this is called as vegetative propagation. इस method में आपको सिर्फ कोई भी हिस्ता plant का यूज करना है. जैसा आपने एक sexual reproduction में किया था कि आपने एक cell को divide करके दो cell बनाई थी. एक cell को तोड़ कर दो नहीं cell बनाई थी. इसमें body का कोई एक पार्ट इस्तमाल करना है. पूरी body इस्तमाल नहीं करनी है. बोड़ी का कोई एक हिस्ता, plant का कोई एक हिस्ता आप इस्तमाल करेंगे और उससे बहुत सारे plant आप बना सकते हैं. ठीक है? तो generally जो vegetative propagation होता है वो दो प्रकार से हो सकता है. एक होता natural vegetative propagation एक होता artificial vegetative propagation. definition देखिए, यह बहुत जरूरी है. अच्छा, एक चीज में आपको और clear कर दू बच्छो, इस slide में जितनी चीजें लिखी होई हैं, वो सब आपकी copy में लिखी होई होनी चाहिए. यह सब आपका एक notes formation के रूप में ही आएगा. आप इसको school में as it is भी लिख सकते हैं. So, vegetative propagation, it is the method of asexual reproduction in the plants where the vegetative parts like root, stem, leaves used as a propagule and developed into the new plant. तो आप root का भी एक पाट इस्तमाल कर सकते हैं, आप stem का भी कोई एक हिस्ता इस्तमाल कर सकते हैं और पूरे plant की कोई एक leaf भी इस्तमाल कर सकते हैं नया plant develop करने में. तो आपका एक पूरा-पूरा plant खड़ा हुआ है, उसे sexual reproduction नहीं करना है, plant का कोई छोटा साइस से पूरा-पूरा plant develop कर दिया. So, चीए एक इंटरस्टिंग चीज है, isn't it? कि ये कितना इंटरस्टिंग है कि भाई एक रूट का कोई एक हिस्सा गया और जमीन पर गिर गया और उसने पूरा-पूरा नया plant बना लिया. So, this is called as one हिस्सा is called as propagule और जो method से आप नया plant बना रहे, it is called as vegetative propagation. So, we have two types of vegetative propagation. One is the natural vegetative propagation and second is the artificial vegetative propagation. Natural vegetative propagation का मतलब यह है कि इसमें आपको कुछ नहीं करना है, यह अपने आप ही होगा. Artificial का मतलब यह है कि इसमें human effort का involvement होगा. इसमें human effort का कोई involvement नहीं होगा. एक बार propagation शुरू हो गया, तो इसको आप होते रहने दीजे, result आपको आखरी में मिल जाएगा. इसमें बार-बार आपको ध्यान देना पड़ेगा, इस method को करवाने के लिए human का interference ज़रूरी है. इसमें होने के बाद interference हो चाहे नहीं हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इसे environment खुद बखुद आगे proceed कर सकता है. तो इसमें no human involvement, इसमें human involvement ज़रूरी है. ठीक है? चलिए. Next is, देखिए, सबसे पहले हम लोग natural method of vegetative propagation के बारे में बात कर रहे हैं, जो part मैंने आपको बताया था. देखिए, वही part, वही जो line है वो लिखी हुई है, plant reproductive reproduce without the help of human beings. अगर हम natural की बात कर रहे हैं, तो natural vegetative propagation में human का कोई involvement नहीं होता है. उसके बाद by leaves, सबसे पहले, leaves of some point produce adventitious bird on their margin, thus the birds develop into the new plants. अब मेरी बात को ध्यान से समझेगा. ये जो है, this is the leaf of the bryophyllum, it is the example, it is very important example. ये question आपके NTSC में आया हुआ है आज से 2 साल पहले, इस चीज़ को याद रखिएगा. ठीक है? अच्छा, बहुत सारे बच्चों को मैं अभी भी clear कर दूँ, कि माडम जो है कि आप किस के लिए पढ़ा रहे हैं, तो मैं सब के लिए पढ़ा रही हूँ, यही content सब के examination में आता है, 10 के लिए कोई अलग से content design नहीं है, वही से लिए बस सब को चलता है, तो आपको पूरा पढ़ना है, कोई भी इससे जी नहीं चुराएगा. So by leaves, तो मैंने आपको बताया कि पूरे plant में कोई एक leaf, एक नए plant को develop कर सकती है, कैसे develop करेगी वो मैं आपको बताती हूँ, यह एक ब्रायो फिलम की leaf होती है, ठीक है, ब्रायो फिलम की जो leaf होती है, उसमें चोटे-चोटे birds पाएजाते हैं, ऐसे दानिदार हिस्से पाएजाते हैं, और इन birds से देखो इसी leaf के उपर देखो, एक चोटे-चोटे plants हुगे हुए हैं कि नहीं हुगे हुए हैं, तो leaf acts as a propagule, जिस से, जिसमें जो चोटी-चोटी birds हैं, उनके उपर एक leaf में ही चोटे चोटे प्लांट जो है वह ग्रो हुए हुआ क्या अच्छा इसके बारे में मैं और चीजे बताती हूं जो ब्रायो फिल्म लीफ होती हैं उसमें जो बर्ड होती है और leaf के उपर इध्यान से देखे हैं कि जमीन पे गिरी है और उनमें छोटे छोटे plant leaf के margin से उगना शुडू हो जाते हैं तो कुलमिला की ये जो leaf बनी हुई है ध्यान से समझेगा ये जो leaf बनी हुई है ये जो plant हुगा हुआ है इसका root जो है वो क्या है जमीन में है पर यह ultimately जुड़ी किस से हुई है उस main leaf से आप समझना कि leaf के चारो तरफ छोटे छोटे bird है ये bird जो होते हैं ये जमीन पे गिर जाते हैं ठीक है इन bird के margin से ध्यान समझना है या जमीन पे नहीं भी गिरे तो इन bird से इन bird के से क्या होती है चोटे-चोटे plant ऊगने लगते है पर इस plant की root भी होगी कि नहीं होगी हा माडम होगी तो यह जो root होती है इनकी जो leaves होती हुआ हमेशा जमीन पास होती है तो इनकी और यह जो लीस होती है वो हमेशा जमीन के पास होती है इसलिए रूट असानी से जमीन ये स्वाइल के अंदर चली जाती है तो यह जो आपको दिखाई दे रहा है इसके चारो तरफ बढ़ पाई गई बढ़ से प्लांट बना इसकी रूट जो है वो छोटे-छोटे स्वाइल से जुड़ी हुई है So I hope कि यह आपको समझ में आ गया best example is the bryofilm bryofilm का example हमेशा आपके different examination में पूछा जाता है चाहे वो school examination हो या competitive examination हो So plant में leaves are the some point produce adventitious birds on their margin thus birds develop into the new plant तो यह जो blood birds होती है यह हमेशा new plant के को develop करती Kellenco is the second part और second example of this So I hope कि यह आपको समझ में आ गया होगा कि plant के चारो तरफ पाई जाने वाली birds Will develop into the new plant Small roots adhere into the soil और अगर नहीं भी adhere रहेंगी तो फिर भी यह leaves के उपर जूडी हुई रहेंगी थोड़े समय के बाद यह अपने आप मर जाएंगी तो यह चीज आपको याद रखनी है यह example याद रखना है कि leaves के चारो तरफ पाई जाने वाले birds जोते वो नए पौधे के formation में मदद करते हैं Next natural vegetative propagation बच्चो by the stem चनरली लोग आलू को root समझते हैं बट आलू is not a root, आलू is a stem तो आप ध्यान से समझेगा कि इसमें कैसे method होता है कि आपने कभी घर पे आलू देखा होगा तो आलू कभी भी smooth नहीं होता है कभी भी आलू चिकना नहीं होता है उसमें हमेशा छोटे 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 आपको scars दिखाई देते हैं scars मतलब धसा हुआ हिस्सा दिखाई देता है अच्छा आपको एक चीज और सिखाती हूँ उसमें क्या करना है ऌपको एक अलू लेना है अलू को कैसे हम वेजिटेटिव प्रोपरणेसन में इस्तुमल आकए आलू का जहाँ जहां पर आपको scar दिखाई दिखाई इस पाट को वहां से काट देना है और उस कटे हुए आलू को जहाँ जहाँ से स्कार था वही वहीं पर आपको कट लगा के वाला हिस्सा अलग करना है और आप देखेंगे कि बहुत सारे कट अब आपके आलू में लग गये हैं then you have to put this आलू और potato into the soil इस समय के बाद आप देखेंगे कि उससे बहुत सारे ग्रीन कलर कैसे लंबे-लंबे leaves उग गए हैं ध्यान से देखेंगे दर leaves उग गए हैं और पेड़ बन गया तो potato is a stem, potato is a stem तो आपने stem के मदद से ही बहुत सारे potato बनाए की नहीं बनाए हाँ मैडम बनाए तो आप एक stem को भी प्रॉपिग्यूल की तरह इस्तुमाल कर सकते हैं let me explain this again by the diagram द्यान से देखें अच्छा कभी-कभी आपने देखा होगा कि आप घर पर आलू लाते हैं उसको कुछ दिन तक रखे रहने देते हैं तो उससे छोटे-छोटे ग्रीन कलर के पौधे उगने लगते हैं बस बात वही है कि एक आलू is the stem जिसके उपर और बहुत सारे स्टेम उग रहे हैं बहुत समय तक अगर आप आलू को रखे रहे हैं देने 10-25 तो आप देखेंगे कि वह जो बर्ड्स होते हैं जो निकलना शुरू होता है वह बड़ा हो जाता है अच्छा उस पार्ट को आप काट के लग कर दीजे जमीन पर लगा दीजे तो आपको घाट को आपको बना सकते हैं तो ऐसा ही हुआ देखिए यहां पर स्कार अ में ता मनेखे या Spano को रख दिया यह पर विवर्डियर को रहेंगे आपको काटके सब्सीतक से तो इस बीक अच्छा न पंकिन बढ़े रहेगे तो करना किय इस पाट को काट देना है काट काटके जाहां पर प्टेटव आई रहे गी उसको काट के अलग कर देना और जमीन पर लगा देना है थोड़े समय के बाद इस यह पतेटो के जमीन के नीचे देखिए इसके उपर रूट बनने लगेगी और नया प्लांट उगने लगेगा तो कुल मिला के प्टेटो इस यह इस होना शुरू होगा तो यू यूज पटाटो स्टेम एज़ प्रॉपग्यूल बिकॉस पटाटो स्टेम उसके बाद उससे आपने बहुत सारे और पटाटो बनाए फिंव अपको समझ में आ गया होगा in व्हनी प्लांट अंडर्ग्राउट स्टेम प्रेड्यूस अच्छा पंटेटो इस दर्फ उपर आपको दिखाई नहीं देपा ओके इनमैने any plant underground stem produces aerial shoots यह जो है aerial shoot आपको दिखाई दे रहा है मतलब उसको जो पत्ता है वो बहार रहेगा बाकी का हिससा अंदर रहेगा आपके एन्वेली अंडर फेवरेबल कंडिशन चीक है एक्जाम्पल इस पटैटो जिंजर अनियन और ग्रासे ठीक है यह सारी चीजे देखिए राइजोम आप जिंजर देखिए ऐसा ही इसका भी देखिए ध्यान से जिंजर को आप देखेंगे तो जिंजर कभी भी आपको इवन नहीं दिखाई देती इधर से निकली अधर कभी भी आपको इवन जिंजर नहीं दिखाई देती तो आपको करना क्या है कि जहां जहां से यहां से आप काट दीजे जिंजर को यहां से काट दीजे यहां से काट दीजे यहां से काट दीजे यहां से काट दीजे इन सब पार्ट से अलग-अलग करके अलग-अलग जगहों पे लगा दीजे कुछ समय बाद पता है क्या होगा कुछ समय बाद यह होगा कि यह जो पार्ट आपने जमीन पे लगाया है यहां से छोटी-छोटी । वह उपनी इतनी बड़ी जिंजर का पार्ट इस्तिमाल कि अपनी इतनी बड़ी जिंजर से इतना बड़ा जिंजर का जो है स्टैम हो गया इस बरट इसmee आपने तो इतना हिससा उसको भी अगर आप लगा दे में जो जो और जोड़ानों आपको प्लांट की rka करत Death तो आपको समझ में आ गया होगा कि potato किस तरह ग्रो करता है ginger same method से ग्रो करता है कोई इसमें परिशानी की बात नहीं है adventitious root इन में फैली होती है these are the adventitious root ठीक है जो कि फैली होई रहती है तो potato में आई से नया plant बनता है ginger में bird से नया plant बनता है stem उपर की ओर रहता बाकी पाट नीचे की ओर रहता ginger is the underground stem potato is the underground stem I hope कि यह आपको समझ में आ गया होगा now next thing जो आपको vegetative propagation में देखनी है वो है by roots best example is the sweet potato sweet potato is the root ठीक है generally लोग potato और sweet potato में बहुत जादा confused हो जाते तो नहीं potato is the underground stem the half part of the stem is in the upper of the soil but the remaining part of the stem is below of the soil ठीक है जो root होती है वो आलू के चारो तरफ लगी होई रहती है वो underground stem है याद रखिएगा sweet potato इसमें क्या होती है root produces adventitious birds ठीक है जो adventitious birds होती है अच्छा इनमें क्या होता है इने भी छोटे चोटे टुकडों में काट के अगर आप लगा देंगे तो एक नया पूरा प्लांट बना देते हैं तो इनमें भी हमेशा याद रखिए कि जन्जर की भी बात कोशल में जैसे आपको मैंने पहले जिंजर बता य है तो यह जो बढ़े होते हैं जिंजर की यहां यहां इसे आपको काटकी इनको अलग करिए यह अल चरिये यह अलग करिए कुछ समय के बाद आप देखेंगे कि स्टेम पूरा उपर रहेगा और रूट नीचे रहेगी, जब पूरा सूख जाएगा तो आप यह अरा ही रहेगा तब उसे अप खाड़ेंगे तो आप देखेंगे कि इस छोटी से रूट से इतना बड़ा स्टोरेज आलू बन गया है जिसे आप स्वीट पटाटों के नाम से जानते हैं तो आपको क्या करना है यहां यहां से काटना है और जमीन पर लगा देना है ठीक है उसको आप खाद दीजिए पानी दीजिए बढ़िया दीजिए उसको न्यूट्रिशन जो चाहिए थोड़े समय के बाद आप देखेंगे आपने रूट को उसक्त मल लो यह ना आपने रूट कौ ले जाइए इस पार ने जाए और आ लगा दिजिए लगाने के बात उसस्वाथ वाद में ग्रो होगा और अना स्वneट बड़ा लेगा तो आपने क्या क्या आपने लीव से सीका अपने रूट से आपने स्टेम से सीखा तो आपने तीन सिस्टम तो सीखें, ओके ठीक है, आपको समझ में आ गया हुआ, कि नेचुरल मेथड में आपको कुछ नी करना पड़ा, हुआ कि आपने सबसे पहले प्लांट लिया, उसके बाद प्लांट में लीव्स में अपने आप बड ग्रो ही, उ इसके उपर जो रूट रहेंगी या, तो वो इसी पत्ती से चिपकी रहेंगी, क्योंकि पत्ती जमीन के एकदम पास है, तो रूट जो है, वो स्वाइल में हलकी हलकी ऐसे ऐसे जुड़ी रहेगी, पर अगर स्वाइल से नहीं भी जुड़ी है, तो इसकी रूट इनी पत्त कर जमीन पर लगा दीजी यहां से नए पौदे उगेंगे आधा पार्ट स्टेम का उपर और आधा पार्ट स्टेम का नीचे होगा सेम विद जिंजर उसके बाद मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप जो है तो स्वीट पटैटो मतलब आप इसकी रूट का इस्तमाल करके इसके रूट का इस्तमाल करके आप नएा स्वीट पटैटो का प्लांट बना सकते हैं सिर्फ आपको एक री हिस्ता इस्तमाल करना है जमीर मे लगा देना वो इस्ता डिवाइड होके हो के होगो के बहुत सारे sweet potato का formation कर लेगा जैसे देखिए यह जो sweet potato है ना यह सिर्फ एक ही जगह लगा होगा एक ही जगह पर देखिए जब इसकी root थी तो इसमें कितने सारे sweet potato बने so I hope कि natural method of vegetative propagation आपको समझ में आ गया होगा in the next class we will deal with the artificial method of the vegetative propagation with the benefit of this method तब तक के लिए इसे पढ़ते रहिए और next video का इंतजार करते रहिए thank you so much hello students welcome to magnet brains मैं हो शप्रातिवारे और आज के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है so let's start last class में हम लोगोंने क्या पढ़ा था I hope कि वो आपको याद होगा last class में हम लोगोंने vegetative propagation का natural method पढ़ लिया था जिसमें मैंने आपको यह सिखाया था कि इसमें आपके involvement की कोई जरूत नहीं है बस आपको जमीन में उसे लगा देना है या फिर आप जमीन में ना भी लगाए अगर वो गल्ती से जमीन में गिर भी जाए ठीक अगर आप पटै तो पर उसे implant कर देना अपने आप वो ग्रो होना शिडू हो जाएगा method और कलाकारी जिस method में है वो है artificial method of propagation अच्छा यह इसलिए जरूरी है कि कई बार आपने देखा होगा मतलब आपने में ना भी देखा हो आप internet पे सर्च कर सकते हैं कि एक ही plant में 2-3 तरीके के fruit आप लग कर सकते हैं तो आप जो चाहे वो कर सकते हैं तो अच्छा इसमें क्या है कि आप जो चाहे वो कर सकते हैं आपको जो मन करें, आप जैसा चाहें, जैसा कलर चाहें, रोज का वैसा उगा सकते हैं, जब चाहें कर सकते हैं, इसमें किसी भी परकार का कोई हिंड्रेंस नहीं है, मतलब कोई लिमिटेशन नहीं है, okay? So, let's start, artificial vegetative propagation में, we have to study it four, we have to study about the four things, one is the cutting, second is the grafting, third is the layering and fourth one is the tissue culture which is little bit tough but it is not so much, तो ये आपको याद रखना है, So, first is the cutting, second is the grafting, third is the layering and fourth is the tissue culture or micro propagation, तो artificial method में पहली लाइन लिखी है कि हम इसमें desirable character जो है, वो obtain कर सकते हैं, जो आप चाहें, okay? Now, next thing is, आप क्या है, artificial method में हमें सबसे पहले जो दिखाई देता है, वो होता cutting, चेक है, I think कि मुझे तो सबसे जो बढ़िया method लगता है, वो यही है, क्योंकि इसमें कोई effort हमको देना यह नहीं है, बस एक जो है, उसका stem काटिये और उसको जमीन में जाके लगा दीजे, दस-पंद्रा दिन तक उसको बढ़िया खाना पीना खिलाई है, अरे दाल चावल नहीं, बढ़िया उसको जो है, सोइल दीजे, अच्छी उसको जो है मैनियोर दीजे, और उसके बाद पानी वानी दीजे, तो आप देखेंगे, कि नया जो है प्लांट रोज का या जो भी अच्छा, इसमें human involvement का है मैडम, अगर तुम काटोगे ही नहीं, तो जमीन में लगाओगे कैसे, ये बड़ा question है ना, कि अगर आप काटेंगे ही नहीं, तो उसे जमीन में implant कैसे करेंगे, तो it is a method of human endurance, human का endurance बहुत ज़रूरी है, तो इसमें जब तक human उसे काटेगा नहीं, पर क्योंकि आपने इसी plant का एक branch काटा है, इसलिए आपने उस plant को as a propagule इस्तमाल किया, उसका एक पार्ट अपले के गए और उसको अपने जमीन में लगा दिया, ये पार्ट जो है, this is called as propagule, उसके बाद आपने इसको जमीन में लगाया, और आपने देखा कि इस plant से बहुत स प्रांचे सुखना शुरू हो गए, तो प्लांट छोटा सा था पर कुछ समय के बाद बहुत बढ़ा हो गया, हाँ मैडम हो गया, तो ये छोटा प्लांट अच्छा प्लांट लगा ही हुआ है, वो तो ग्रोष आती साथ हो रहा है, तो इस तरीके से अपने छोटी छोटी ब अपने शुगर, इवन बैम्बू, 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 बैम्बू इस बेस्ट एक्समल अपने ग्रास अपने गर्ड़न वगेर को देखा होगा, कि हमेशा वह एक ऐसे सीजर टाइप का उनका इन्स्रूमेंट होता हो, कंटिनेसल लेसे से करके काटते जाते हैं, पर करेंगे तो यहां से ग्रो हो जाएगा, ठीक है, तो आप कटिंग इसले इंपोर्टेंट होती है, कि नय नय प्लांट की ग्रोथ अच्छी होती है, दूसरा इंपोर्टेंस यह है, कि इसका आप एक पार्ट इस्तुमाल करके नया फिर से एक बड़ा ट्री बना सकते, शुग जिसको आपने बाद में लगाया, वो और बड़ा हो गया, तो कटिंग से जो है, पेरेंट प्लांट की भी ग्रोथ अच्छी होती है, क्यों होती है, वो मैं आपको कंट्रोल और कॉडिनेशन में पढ़ाऊंगी, और जिसको आपने लगाया वो तो नया ही प्लांट है, वो शुगर केन हो गया, पोटैटो हो गया, कैक्टस हो गया, यह सारे जो एक्जैम्पल है, इस एक्जैम्पल अफ दे क्टिंग, करना क्या है, बस काटके उसका एक पार्ट प्रॉपिग्यूल को इस्तिमाल करके जमीन में लगा देना है, वो अपने आप जो है, नय प्लांट म जनरली वाइवी वी डू दे ग्राफ्टिंग, अगर हम चाहते हैं कि आप हमारे स्टेम में दो डिजारेबल कैरेक्टर हो, ठीक है, हम चाहते हैं कि हमारा नीमबू के पेड में संत्रा भी उग जाए, तो हमको करना क्या है, कि एक प्लांट को नीमबू लेना है, दूसरे प करते हैं सेव प्लांट पेड नार लगा दिया जर्ली जो फैमली होना चाहिए। प्लांट की वह रिले जया ठीक है, जैसे नीमबू संत्रा मौसम भी तेक हैं इन सबको आप एक साथ लगा सकते हैं, यह सबको आप एक साथ लगा सकते हैं, पर एसा नहीं करना है कि लेमें प प्लांट को जोड़ना है अच्छा इसमें क्या होता है ग्राफ्टिंग में ग्राफ्ट करना है आपको जिससे आप दो desirable character वन प्लांट में कर सकते हैं जिस पे आप प्लांट को ग्राफ्ट कर रहे हैं उसे कहते हैं जिस प्लांट पे आप ग्राफ्ट कर रहे हैं इस इस तरीके से ग्राफ्ट होता है ध्यान समझे होता क्या है कि आपको इस तरीके से कट लगाना है जनरली आप ऐसा भी कट लगा सकते हैं ठीक है आप चाहें तो कट लगाने के भी अलग अलग तरीके हैं अगर आप चाहें तो ऐसा भी कट लगा सकते हैं लाइक दिस ओके ठीक है तो यह आपका प्लांट जो है यह गमले में लगा हुआ है पॉट में लगा हुआ है इस पर आपको ग्राफ्ट करना है पर याद रखिए कि जिसको आपको लगाना है फिर उसका भी शेप जो है वो डिफरेंट होना चाहिए ऐसा आप नहीं काट सकते तो फसेगा नहीं तो इसको आप स्की ओन को इस तरीके से काटिए ओके तो दिस इस कॉल्ड़े स्की ओन प्लीज रिमेंबर दिस आपकी कटिंग जो है वो ग्राफ्ट पर बहुत असर करती है जनरली स्टॉक को देखिए ऐसा कटा हुआ है तो स्की ओन ऐसा कटा हुआ है आप इसके बहुत सारे जी आएफ और वीडियो जो है अवेलिबल है उसके उपर आप उसे वैक स्ट्रिप से राप कर दीजे वैक स्ट्रिप से राप करने का कारण यह है कि आपको दिखता भी रहेगा कि ग्राफ्ट हुआ या नहीं हुआ उसके बाद जो है आप उसे कंटि होगा यह प्लांट जब बहुत बड़ा हो जाएगा तो आप देखेंगे कि नीचे संत्रे के पौधे रहेंगे और उपर नीबू का फल लगेगा नीचे संत्रे के लगेंगे तो ऐसे अजूबे भी वेडिटेटिव प्रोगेशन से आप कर सकते हैं कि आपने एक ही कियेगा अच्छा वेडिटेटिव प्रोगेशन में जो रैपिंग होती है यह बहुत इंपोर्टेंट है अगर वहां पर आपने गलत तरीके से राप कर दिया तो वहां से प्लांट जो है वो सड़ना भी शुरू हो जाएगा अच्छा जब आप लोग इस तरीके से वाला एरिया है वह अच्छे से निकाल देना चाहिए और फिर जब आप दोनों को जोड़ेंगे बच्चों तो होगा क्या कि दोनों के फ्लोयम और जायलम टिशू एक दूसरे के कांटेक्ट में आ जाएगे उसके बाद आपने दोनों को रैप कर दिया तो फ्लोयम और जाय थोड़ा सा आपको ट्रिम करना पड़ेगा ताकि फ्लोयम और जायलम एक्सपोस हो जाए और अब जाके इसको आप जो है स्टॉक में लगा सकते तो यह चीज हमेशा याद रखनी चाहिए कि तुरंत काटके उससे नहीं लगा सकते उसको हलका हलका ट्रिम करना पड़ता है जाकि जालम और फ्लोयम एक्सपोस हो जाए अब जब जाके आप स्टॉक में लगाएंगे तो फटाक से जो है वाटर और फूड की सप्लाई पूरे स्टेम में दोनों स्टेम में शुरू हो जाएगी तो यह चीज आपको अच्छी तरीके से याद रखनी है दिस इस प्लांट में दो डिजएरेबल कारेक्टर चाहते है सो आई होब कि यह समझ में आ गया होगा ना next thing जो आपको पढ़नी है वो है artificial method का third method क्या है वो देखे क्या है layering ठीक है? layering में layering is a very simple method बहुत सारे लोग करते हैं पर layering के साथ बच्चों limitation पता है क्या है? layering के साथ limitation यह है कि आप उसे किसी बहुत जाधा hard plant में नहीं कर सकते हैं जो है तो mango tree में great banyan tree में इन सब में नहीं कर सकते हैं। आप हमेशा उन plants में इसे करते हैं जो plants थोड़े से soft और लचीले होते हैं। जिनकी branch को आप आसानी से खीच सकते हैं। ठीक है। देखिए method क्या कहता है। method यह कहता है कि किसी एक branch को खीचिए। उस branch का आधा हिस्सा जमीन में लगा दीजे। ठीक ध्यान से समझेगा। करना क्या है कि we have one plant ऑके। अब इस plant की क्या है branch है। इस branch को यह एक branch हो गई। इस branch को खीचकर आप जमीन के नीचे दबा दीजे। ध्यान से देखते जाएगा। ये ब्रांच को खीच कर आप इसे जमीन के नीचे दबा दीजे दबी है ये दबी रहेगी ध्यान से समझे इसका कुछ पाट एक्सपोज रहने दीजे कोई टेंशन नहीं है अब होगा क्या कि कुछ समय के बाद इस ब्रांच में क्या होगे बच्चो इस ब्रांच में रूट आना शुरू हो जाएगी ठीक है ओके अब रूट आना शुरू हो जाएगी तो ये water और क्या supply होने लगेगा धीरे-धीरे क्या supply होने लगेगा food अब food और water supply होने लगेंगे तो कुछ समय के बाद आपको क्या दिखेगा कुछ समय के बाद हमें ये दिखेगा कि इसमें एक नया plant का formation हो गया है समझ में आई बात तो आपका ये parent plant तो था ही ये आपका parent plant तो था ही समझ में आई बात ये आपका parent plant है ये चीज़ आपको याद रखनी है पर साथी साथ आपने ब्रांच को खीच कर जमीन के नीच दबा दिया इसमें क्या बनने लगी root का formation हो गया root ने continuously water supply किया और phloem का भी development होने लगा जिसके वज़े से food supply हुआ बच्चो और ये देखे ध्यान से कि यहाँ पर भी एक plant बन गया then what we learned in this method we learned that कि हमेशा इस method में होता ये है कि एक ब्रांच को जमीन के नीचे ले जाना है ये ब्रांच जो है अब यहां से दीरे दीरे समें क्या बनने लगेगी root बनने लगेगी then what will happen कि ये root continuously पानी वेगरा supply करने लगेगी जो phloem हो भी develop होने लगेंगे तो होगा vascular tissues develop होने लगेंगे xylem phloem develop होने लगेंगे xylem phloem develop होने लगेंगे तो क्या होगा यहां पर भी एक नए प्लांट बन जाएगा तो ये parent plant तो है ही साथी साथ में एक और plant इसी से जुड़ा हो गया है अब करना क्या है करना यह है कि धीरे से हमें इस plant को यहां से detach कर देना है तो होगा क्या कि ये एक plant हो गया और यह क्या हो गया दूसरा प्लांट हो गया इसी तरीके से आप ब्रांच को खीच-खीच कर जमीन में जो है उसको दबाते जाएए जो पाट दबा हुआ है उसमें रूट डवलप हो जाएगी धीरे धीरे वैस्कुलर टिशू डवलप होने लगेंगे then this vascular tissue start supplying the water and the food to the plant and then the plant start growing once the plant develop their root develop their stem develop their shoot etc etc then what we will do we cut the new plant from the parent plant parent plant continuously growing and the new daughter plant start growing itself इसमें अब parent plant का कोई involvement नहीं है पर इसमें hindrance और limitation क्या थी बच्चो मैंने आपको बताया इसमें hindrance और limitation बटा यही है कि आप इसे सिर्फ उन plants में कर सकते हैं जो की चीले हो सकते हैं जिनकी branch आप खीच सकते हैं तो आपने एक parent plant से दो तीन नए parent plant layering के method से बना सकते हैं I hope कि यह आपको अभी समझ में आ गया होगा तो हमने cutting पढ़ा हमने grafting पढ़ा हमने layering पढ़ा layering jasmine देखे, jasmine और hibiscus, hibiscus rose or sinensis इसको आप कहते हैं जिसे हम china rose कह सकते हैं जिसे हम गुड़हल का पौधा या गुड़हल का फ्लार भी कहते हैं I hope कि यह आपको समझ में आ गया होगा Now next thing is diagram is very important, please take the screenshot of this slide, okay Take the screenshot of this slide, it is very important, okay Now next thing is the plant tissue culture, let's start ये जो method होता है बच्चो, इसे भी आप नया पौधा ग्रो कर सकते हैं Cutting से कर सकते हैं, grafting से दो नया पौधा को जोड़के दो नया पौधे अच्छे बना सकते हैं उसके बाद आप layering कर सकते हैं, plant tissue से भी आप कर सकते हैं इसमें पूरे plant की जरुत नहीं, इसमें कोई एक tissue आप इस्तमाल कर लीजें और उसके बाद एक नया plant बना सकते हैं It is the best method, पर ये थोड़ा सा expensive है, इसलिए लोग इसको नहीं करते हैं, ये चीज़ आप हमेशा याद रखिए थोड़ा सा क्या है, expensive है, इसलिए लोग इसे छोड़ देते हैं, जाने दो हम नहीं कर रहे है पर इसका method क्या है, ये जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये जो है, ये समझ लेंगे तो human का भी समझ में आ जाएगा आपको इसमें क्या करते हैं, धाल से समझ ये, ये suppose that कि एक plant है, मेरी बात को बिल्कुल धान से सुनिएगा क्योंकि जहां नजर हटेगी, वहीं दुरगटना घटेगी, जहां आपको नहीं आपको ये tissue culture नहीं समझ में हैगा और पूरण vegetative propagation भले समझ जाए, यहीं पर आप अठकेंगे So suppose that कि ये एक plant है बेटा, यहां से आपने scrap करके, scrap पतलब घिस कर, घिस कर, थोड़ा सा part काट के आपने क्या कर लिया ले लिया इसका example, ठीक है, उसके बाद हम इसे lab लेके गए, lab में हमने इसे petry plate में डाल दिया, पैट्री पलेट में जब आप डाला, डालेंगे, तो actually इस petry plate में है क्या, इस petry plate में वो सारी चीजें हैं जो की इस plant cell को ग्रो कराने के लिए जब और जो इस स्क्रेप करने का किया किया यहां से जुग कठ करके टिश्ग को यहां डाल लिया ठीक है इस पेट्री प्लेट में वो सारी चीजे हैं जो इस टिशू को एक पूरा प्लांट बनाने में मदद करेंगी देन देखें लिखा भी हुआ टिशू सैंपल प्लेज इन अगार ग्रोथ मीडियम है यह अगार मतलब की वो एक सॉलिडिफाइंग एजेंट होता है जिससे आपका जो पेट्री प्लेट पर भरी चीजे वो इधर दोर गिरेगी नहीं सॉलिड रहेगी ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यह मैं आपको पढ़ाओंगी टेंशन नहीं लीजेगा ऑग्जिन एक हॉर्मोन होता है यहाँ याद रखिएगा यहाँ पर मैं लिख भी दे रही हूं ठीक है तो ऑग्जिन एक हॉर्मोन होता है जो की सेल डिविजन करव टो यह सब चीजें अबें डाल दी 5 जह वर बढ़ाएं वह सारी ग्रोथ वाली बढ़ाने वाली क्रोट है उसके बाद हमने सारा प्लांट का जो भी टिशू था जो मने स्क्रेप किया था काटकर निकाला था उसको उपने प्लेट्री प्लेट में जाकर रख दिया कै उसके यहां पर जब आपने पेट्री प्लेट में सेल्स डाली तो यहां पर आपने तीन सेल्स डाली ठीक है उसके बाद हम इसमें क्या होगी बेटा इसमें होगी ग्रोथ क्या होगी ग्रोथ जब इसमें ग्रोथ हुई तो कुछ समय के बाद वाट विल हैपन यह जो सेल आपको दिखाई दे रही हैं यह कुछ समय के बाद यह देखिए इतने सारे ग्रुप्स में चेंज हो जाएंगी इतनी सारी सेल बन गहीं द्यान से समझेए अभी पेट्री प्ल इस प्लांट से आपने कितनी सेल नहीं है इस प्लांट से सिर्फ आपने कितनी सेल नहीं है तीन सेल उसके बाद इसमें क्या रखा हुआ है इसमें रखे हुए हैं बहुत सारे न्यूट्रियंट क्या रखे हुए हैं न्यूट्रियंट्स रखे हुए हैं न्यूट्रियंट्स इन ग्रूप ऑफ सेल्स को आप कहते हैं क्या कहते हैं क्या यह बात आपको समझाने की कोशिश कर रही हूं कि प्लांट से आपने तीन सेल लिए उस न्यूट्रियाट मेडिया में उसके बाद इन में ग्रोथ हुई then these cells converted into the group of cells then this group of cells is called as callus what it called as callus अब इस group of cells को आपको क्या करना है कि एक नए जो है पेट्री प्लेट में लगाना है नए पेट्री प्लेट में ये छोटे छोटे प्लांटलेट में convert हो जाएंगे और उसके बाद इस प्लांटलेट को आपको यहां पर जो है आपके नए जो भी गमले वमले उनमें लगा देना है इस तरीके से आपने सिर्फ तीन सेल्स की हेल्प से एक नए प्लांट को जन्म दिया then what is the first step प्लांट से आपने तीन सेल ली न्यूट्रियन दिया उसमें ग्रोथ हुई cell डिवाइड हुई और ग्रूप ओफ सेल्स बनाई जिनको अपने कैलस का कैलस को नए पेट्रि प्लांट में लगा दिया उसमें चोट़ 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 प्लांट उग गए लगा प्लांट के पेट्रि प्लेट वह पे इस दिवाइड होगा चोट़ चोट़ को इस तो आपको समझ में आया कि आप सर्फ तीन-चार चैल से अन्य पौधे को बना सकते हैं इसको मैं और clear लिख देती हूं callus को कि आप छोटे से मतलब आप 3-4 cells से भी एक पूरे plant का formation कर सकते हैं it is the callus ओके छोटे से plant से भी आप एक पूरे plant का formation कर सकते हैं so इसे ही आप micro propagation कहते हैं इसको तरों नहीं कहते है क्योंकि आपने पोरी leaf वे गारे कह इसतेमाल भी किया आपने उसके सिर्फ cells का इसतेमाल किया इसेलाए अपर माइक्रो प्रोपोगेशन भी कहते हैं I hope कि यह method आपको समझ में आ गया होगा क्योंकि यह method आपको हमेशा काम में आएगा, हमेशा इस्तिमाल में आएगा ओके orchids chrysanthemum, यह सारे जो plants होते हैं, orchids के बारे में तो आपने सुना होगा purple white color के flower होते हैं so I hope you understand the artificial method of the vegetative propagation, it is very accurate हमेशा जब आपको pure character चाहिए ना कि वैसा ही बिल्कुल exact plant होगे तो आप यह करेंगे, ठीक है so I hope कि यह आपको समझ में आ गया होगा now next thing is कि अब मैं आपको advantages बता दू कि क्या है देखे, advantages vegetative propagation कि यह हैं कि यह बहुत जल्दी होता है ठीक है, यह बहुत cheap है easy method है जल्द और plants के लिए disease कभी नहीं होगे क्योंकि आप चुनते ही वही हैं जिसको कोई बिमारी ना हो इसमें हमेशा flowers, पौधे, पत्तियां superior quality के बनते क्योंकि इसमें disease नहीं होती उसके बाद हमेशा जो genetically identical plant होगा सकते हैं मतलब आप चुननेंगे ही वही identical plant मतलब as it is exact वैसा ही plant होगा सकते हैं क्योंकि आप वही character लो वही पौध हो लो वैसा ही आलू लो तो ऐसी आलू बनेंगे plant raised by the vegetative propagation can be beer, flowers, food more than those produced from the seed. Generally vegetative propagation जो है उससे बहुत सारा production कर सकते हैं जो कि जनरली seeds से कम होता है seeds से उत्ता ही होता जित्ती उसकी capacity होते है vegetative से आप खुझ से करते हैं जो जित्ता बनो okay virus free plant microbes मैंने आपको बताए जब मैंने tissue culture पढ़ाया तो मैंने आपको बताए कि इसमें कभी कोई infection का chance ही नहीं है क्योंकि आप उसे पहले थोड़ा ग्रो करते हैं कैलस बनाते हैं कैले से नाई मीडिया में ट्रांस्फर करते हैं फिर छोटा प्लांटलिट बनता है फिर जाके जबीन में लगाते हैं तो इससे मतलब virus free ko infection नहीं होता और यह बिल्कुल sterile मतलब बिल्कुल जैसे आप coronavirus में अपने प्रोटेट करके कर रखते हैं वैसे ही इस method को भी बिल्कुल protection में करना पड़ता है so I hope कि यह आपको समझ में आ गया होगा now last thing is the asexual method का एक summary में आपको बताती हूँ सबसे पहले हमने asexual method में पढ़ा fission fission में हमेशा parent एक से दो या एक से बहुत सारे organism में convert हो सकता है इसके दो method होते हैं one is the binary fission second is the multiple fission binary fission में आप एक से दो में convert करते हैं multiple में एक से बहुत सारे binary का example है amoeba और multiple का example है plasmodium जिससे malaria होता है fragmentation body के बहुत अलग-अलग fragment होते हैं और यह fragment जहां भी गिरते हैं वहाँ पर एक नया organism बनाते हैं example is pyrogyra regeneration body को किसी भी हिस्से से आप काट दीजे नया body generate हो जाता है best example is the plenary and hydra budding body में एक छोटा bud बनता है और यह छोटा bud जो है वो एक नया और बढ जो है भार होके गिर जाता है और नया organism बनाने में मदद करता है vegetative propagation प्लांट का कोई हिस्सा है उसको इस्तिमाल करके पूरा नया प्लांट बनाना it is called as vegetative propagation यह दो प्रकार का हो सकता है natural और artificial जो आज हमने पढ़ा tissue culture यह मैंने आपको समझा है कि एक छोटे से tissue से एक नया प्लांट बनाना spore formation मतलब यह है कि एक छोटे से स्पोर जो है इस पोरेंजियम में स्पोर बनेंगे इस पोरेंजियम फटेगा सारे स्पोर जमीन में गिर जाएंगे और वह एक नया organism राइजो पस्प में पैनेसिलियम इन सबको बनाने में मदद करेगा तो स्पोर इस दा reproductive body गिर के germinate होगा और नया organism बनाएगा So this is the asexual reproduction की summary Please take the screenshot of this slide जब आपको कुछ न समझ में आए तो ये पढ़िये और इन वीडियोस को ध्यान से देखते रहिए I think कि ये आपको समझ में आ गया होगा In the next class we will deal with the sexual reproduction अगर कोई भी doubt हो तो please ask me तब तक के लिए इसे ध्यान से पढ़िये और हमारे साथ बने रहिए Thank you so much Hello students, welcome to Magnet Brains मैं हूँ शिपरा तिवारी आज के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है So let's start आज आपको पढ़ना है sexual reproduction Last class में हम लोगों ने Asexual Modes के सारे reproduction टाइप्स पढ़ लिए है Last में हमने जिस topic पे complete किया था वो था Vegetative Propagation I hope कि वो आपको समझ में अच्छी तरीके से आ गया होगा हमने दो method पढ़े थे Vegetative Propagation के Artificial और Natural Natural में मैंने आपको roots, stem, leaves इन सारे चीजों से Vegetative Propagation पढ़ाया था Root में मैंने आपको एक्जामपल बताया था Sweet Potato Sweet Potato को कुछ नहीं करना वो खुद एक root है तो उसके चोटे-चोटे टुकुडे काटी है जमीन में लगा दीजेए नए बहुत सारे sweet potato बन जाएंगे उसका एक piece जो है as a propagule इस्तमाल किया जिससे आपको बहुत सारे sweet potato निकले या बनाएं आपने So I hope कि आपको यह समझ में आ गया होगा इसमें किसी भी प्रकार का कोई confusion नहीं होगा और अगर कोई confusion है तो आप please मुझे बताइए So let's start the new topic और new method of the reproduction called as sexual reproduction मैंने आपको हर chapter में बताया है कि अगर आप कोई भी chapter deal कर रहे है तो आपको दोनों चीजों के बारे में पढ़ना है चाहे वो plant हो चाहे वो animal हो A sexual reproduction में भी आपने दोनों चीजे पढ़ी vegetative propagation भी पढ़ा और बाकी methods भी बढ़े So sexual में सबसे पहले हम तो यह जानते कि है क्या बाद में देखेंगे कि plant क्या हो और animal में कैसे होता So let's start what is the sexual reproduction It is the method of the combination इसमें हमको क्या करना है दो gametes का fusion करना What is the sexual method of the reproduction In this method we fuses the two gametes इसमें हमेशा दो gametes का fusion होता है एक male होता है और एक female होता है ठीक है इसमें हमेशा दो gametes का fusion होता है एक male होता है दूसरा female होता है और उसके बाद fusion करके वो अपने बच्चे का formation या निर्मान करते हैं उसे जन्म देते हैं So the fusion of two gametes for the formation of their young ones called as sexual reproduction इसमें हमेशा दो parents का involvement होता है Please आप इसे कभी भी मत भूलियेगा So it is a type of reproduction in which two different sexes male and female are involved जो कि मैंने आपको भी बताया It involves the fusion of gametes from two different parents One is male and second one is the female and the results in the formation of new organism it is genetically different from the parent और ये कारण मैंने आपको बताया था कि क्यों वो parents की इसे different दिखता है Hope कि आपको याद होगा एक बार मैं आपको revise करवा देती हूँ एक part DNA का किस्से आया? ममी से एक part DNA का किस्से आया? पापा से दोनों मिल गए और एक नया DNA बनाया उसके बाद होता क्या है? कि DNA क्या होता है? Divide होता है DNA Divide होता है तो एक part DNA का किदर चले जाता है? एक cell में दूसरा part किदर चले जाता है? दूसरे cell में अब ये जो DNA दोनों cells में जा रहा है ये जो DNA वो actually किसका mixture है? ममी और पापा दोनों का तो अब इन mixture जो DNA इन दोनों cells में है इससे नया protein बनेगा पर वो protein exactly दोनों father ये मदर की तरह नहीं दिख सकता क्योंकि वो तो mixture है ये मैंने आपको समझाया भी ये मैंने इसको आपको पहले समझाया था तो sexual reproduction में हमेशा जो progeny होती है वो माबाप की तरह नहीं दिख सकती क्योंकि वो दोनों का mixture है ठीक है? अब इसमें दो parent involved होते है one is the mother and second one is the father one is male और second one is the female ठीक है? उसके बाद देखिए यही हो रहा है it is the egg, it is the sperm दोनों का fuse हुआ देखिए इसके पास एक पार्ट है DNA का इसके पास दूसरा DNA दोनों का एक एक पार्ट हमने ले लिया जाइगोट बनाया जाइगोट डिवाइड हुआ तो चार सल बनाया एंब्रियो और एंब्रियो से बेबी बन गया it is the story about the human being never forget that कि यह जो पूरी story पूरी कहानी मैंने आपको सनाई यह कहानी है human being की पर ऐसी कहानी आपके plant में हो यह ज़रूरी नहीं है बेटा हमेशा यह चीज आप याद रखिएगा कि जैसी कहानी plant में चल रही हो वैसी हम में हो यह ज़रूरी नहीं जैसी हम में है वैसी उनमें चल रही हो ऐसा ज़रूरी नहीं पर एक चीज बिलकुल कॉमन है कि उनमें भी male और female है, हम में भी male और female है, अगर वो sexual reproduction को follow करना है तो उनमें भी male और female gametes का fusion होगा और अगर हम follow कर रहे हैं, जो कि हम करते ही हैं, हम में भी male और female gametes का fusion होगा So never forget that, please remember the concept, so this is called as sexual reproduction, now let's move on the second slide हम लोगों ने asexual reproduction के बारे में पूरा पढ़ लिया, हम sexual reproduction में entry ले रहे हैं तो first we should know what is the difference between the sexual and asexual reproduction हमेशा यार रखिये कि कितने parent involved होते है, sexual में कितना parent involved है, सिर्फ एक, एक ही से बहुत सारे बने sexual में, asexual में कितना involved है, एक, sexual में कितना involved है parent, दो, one is male, second is female resemblance with the parent, resemblance मतलब कितनी समानता है, कितना एक जैसे आप दिखते हैं, okay so, अगर हम बात करें asexual reproduction तो इसमें आप कभी भी कोई variation या अलग सी चीज नहीं देख सकते हैं क्योंकि सिर्फ एक ही character involved है, इसमें आप भर-भर की character अलग-अलग देख सकते हैं क्योंकि इसमें आधा character मम्मी का और आधा character पापा का है, okay so, organism do not resemble exactly with the parent, but resembles certain features with the parent क्योंकि आधा-धार मम्मी पापा का है, तो कुछ ने कुछ तो दिखे हो गई types of cell division, amitotic और mitotic, mitotic और meiotic amitotic क्या होता है, जब आप एक से दो cell बना रहे हैं, it is called as mitotic अगर आप एक से meiosis क्या होता है, meiotic division, जब एक से आप चार cell बनाते हैं, तो it is called as meiosis, ये question किसी का doubt भी था, so generally asexual reproduction जो होता है, उसमें amitotic मतलब ज़्यादा division नहीं भी होगा, तो चलेगा, या myiotic, आपको myiotic ही या रखना है, myiotic या meiosis इसको भी कहते हैं, तो myiotic division में हमेशा 1-2 cell बनती है, और meiotic division में 1-4 cell बनती है, ये question किसी का doubt भी था, तो मैं बार-बार बोल रही हूँ कि 1-2 बन रही है, तो myiotic और अगर 1-4 बन रही है, तो meiosis, please remember this carefully, okay? Now next thing is the time duration for multiplication, asexual reproduction में बिलकुल समय नहीं लगता, even मैं तो कहूँ, कुछ seconds में जो bacteria होते हैं, वो multiply हो जाते, पर अगर मैं sexual reproduction की बात करो, तो तुम खुद human being का reproduction एक example मन में रख सकते हो, कि 9 months is take 980 days, जो कि एक बहुत बड़ा figure है, okay? Variation, आप asexual reproduction में variation नहीं देख सकते हैं, जो कि मैंने पहले बताया तक क्योंकि सिर्फ एक character involved है, इसमें variation बहुत सारे देख सकते हैं, adaptability, asexual reproduction में adaptability नहीं है जादा, क्योंकि एक तो यह बहुत छोटे हैं, और बहुत सारे character नहीं है, adaption करने का power नहीं, क्योंकि एक ही parent involved है, जब दो parent से बच्चा बनता है, तो उसमें दोनों का character आता है, उसमें बहुत ज़ादा adaptability power हो जाती है, क्योंकि इसमें दोनों के character है, और क्योंकि multi-cellular है, क्योंकि multi-cellular है, तो बहुत सारी cells हैं, जो से रोगों से लडने और बाकी environment में ढालने में मदद करती है, ठीक है, example, fission, birding, vegetative propagation, यह मैंने आपको पढ़ा है, आपको समझ में आ गया, human beings higher plant system में sexual reproduction होता है, तो please take the screenshot of this slide, it is very important, it is a difference of the asexual and sexual reproduction, so I hope you got this, now next thing, जो अब आपको पढ़नी है, वो क्या है, चलिए आगे कि और चलते हैं हम लोग, आजाएए, okay, मैंने आपको पढ़ाया, या मैंने आपको बताया, कि अगर हम sexual reproduction के बारे में पढ़ रहे हैं, तो सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए, सबसे पहले हम लोगों को plant के बारे में पता होना चाहिए, मैडम उसका हम से अलग होता, क्या रहे क्यों नहीं अलग होता, तुम्हारे जैसे वो बहेव करते हैं, है नहीं तो क्या तुम्हारे जैसे reproduction कर सकते हैं नहीं पर क्योंकि sexual reproduction की category में है it means कि इनके में gamit fusion तो होता ही होगा male or female okay so सबसे पहले हम लोग बात करते हैं sexual reproduction में plant के बारे में और plant में कौन-कौन से parts होते हैं क्योंकि हर part के बारे में आपको पढ़ना जरूर ही है अगर हम human के बारे में बात करें तो human का सारा part आपने पढ़ लिया तब reproduction में पहुचे हो अच्छा नर्वस नहीं पढ़ा है वो पढ़ना है sexual reproduction takes place through the agency of the flowers or the angiosperms ठीक है यह 9th class में बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है ठीक है इंडियो स्पर्म होते हैं जिनके बीच के ऊपर cover होता है और जो flower बनाते हैं okay flower is the specialized condensed reproductive shoot of the flowering plant on which the essential reproductive parts are inserted यह वो हिस्सा है जहां पर आपके reproductive part inserted होते हैं so it is a well labeled diagram of the flower इसे हम कभसे पढ़ते आ रहे हैं वो तो हमें खुद भी नहीं आ रहे है madam हम 7,6,7,8 इन सब में फ्लार का डाइग्राम पढ़ा है अपने even हमने 9th class के आपका जो higher plants में जो अपन इंडियो स्पर्म पढ़ते हैं उन में भी पढ़ा होगा पर क्योंकि reproduction पढ़ रहे हैं और इन सब का part का इस्तिमाल होना इसले इन की बारे में पढ़ना बहुत ज़रूरी है so let's start चली देखिए क्या होता है सबसे पहले हम लोग बात करेंगे आजाई इधर मैं आपको एक एक करके बताती हूँ ठीक है जखिए यह पार्ट है पेडिसल ठीक है इससे आप फ्लार को पकड़ते हैं इसी पार्ट से जो प्लार होता है वो स्टेम से जुड़ा होता है ठीक है second part is a sepal यह जो पार्ट है it is called as sepal ठीक है सेपल जो होते हैं यह जनरली ग्रीन कलर के होते है और इसका काम होता है पूरे प्लांट को अच्छे से पकड़ के रखो getting my point कि पेडिसल जिहां से आप प्लांट को पकड़ते हैं सेपल जो होता है वो पूरे पार्ट को पकड़े हुए रहता है सेपल हमेशा ग्रीन कलर का होता है यह क्या कर दो जितना भी नीचे रिप्रोड़क्टिव पार्ट होता है इसके चारो तरफ पाया जाता है जो उन्हें पंखोडियां दिखती है जो फ्लार में इस कॉल्ड इस पैटल अलग अलग जितनी कलर की पंखोडियां होंगी पैटल होंगे उतना ज्यादा इंसेक्ट एट्राक्ट होगा पॉलिनेशन के लिए ठीक है आपको अब मेल पार्ट पर पढ़ाती हूँ इसमें दो पार्ट है आपका एक है मेल पार्ट दूसरा है स्टेमेल पार्ट चलिए आए मेल पार्ट के बारे में देखे इस एंथर, इस एंथर के अंदर भड़े होते हैं pollen grains, अब ध्यान समझेगा, यह जो bilobd structure दिखाई दे रहा है, it is called as एंथर, और इसके एंथर के अंदर छोटे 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 structure भड़े रहते हैं, जिन्हें आप कहते है pollen grains, अब यह जो एंथर है, जिस structure से नीचे से कहते है filament, एंथर और फिलामेंट इन दोनों को एक साथ आप कहते हैं stamen, I hope यह आपको समझ में आ गया होगा, so male part contains two हिस्सा और two parts, ठीक है, one is the एंथर, second is the filament, एंथर और फिलामेंट में एक वाट, stamen, ठीक है, I hope समझ में आया, now next talk about the female part of the flower, called as pistil, ठीक है, इसके तीन हिस्से हैं, तीन हिस्सों में सबसे पहला है stigma, stigma receive करता है pollen grains को, यह जो pollen grains होते हैं, वो यहीं से एंट्री लेते, it is called as stigma, stigma चिपका भी लेता है pollen grain को, जब इंसेक्ट आता है, तो अपने पैरों में pollen grains को चिपका के लाता है, stigma में बैढ़ जाता है, पूरा pollen grain छोड़ देता है, ठीक है next is style, style is the passage जहां से pollen grain आपका पास होगा and third is the ovary जिसके पास होते है ovule और इसी से जाकर आपका pollen grain fuse करेगा, ठीक है, receptical वो एरिया है जहां पर चीजे रिसीव होती ही, मतलब fertilization वेगरा होता है, so I hope कि यह part flower का आपको समझ में आ गया होगा, यह diagram बहुत easy-beasy है और यह बहुत जादा आप बहुत समय से आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, flower का डागराम आप बहुत समय से पढ़ रहे हैं, इसमें आपको कोई confusion जो है नहीं होना चाहिए, ओक है, now next thing is, calyx और corolla, ठीक है, calyx और corolla is a sepul, petal, यह सारी चीज़े जो होती है, यह non-essential part है, ठीक है, इसका आपको, मतलब, reproduction में कोई help नहीं होता, but if I am talking about the androsium, androsium is the male part and gynosium is the female part, ठीक, यह जो है, यह दोरो reproductive part है और हमेशा यह reproduction में help करते हैं, तो यह essential part होते हैं, बाकि sapple, petal, यह सारी चीज़े जो होती हैं, यह non-essential part है, ठीक, यह सब चीज़े आपको reproduction में help नहीं करते हैं, पर androsium और gynosium मतलब, अगर आपका pollen grain और ovary नहीं होगी, तो I hope की, आपका reproduction, I hope क्या होगा ही नहीं, कैना, next thing, अब मैं थोड़ डीटेल लोंगी, कैलेक्स क्या होता है, it consists the outermost role consisting sapples, sapples are the green leaf-like structure, कैलेक्स protect the flower bud before it open, तो sapples को हम क्या कह सकते हैं, कैलेक्स भी कह सकते, तो it is the role, जो की green color का होता है, it protect, यह protection देने का काम करता है, reproductive body को, ठीक है, यह यार रखियेगा, और यह leaf-like structure होता है, देखा, आपने छुट-छुटे leaf-like structure होता है, and it protect the flower bud before it open, मतलब आपने देखा होगा कि पौधों की जो कलियां होती है, पहले वो बहुत छोटी-छोटी होती है, और यह जो green color का हिस्सा रहता है, यह काफी बड़ा रहता है, और यह green color का हिस्से में, छोटे-छोटे है, इसे margin, पत्ती जैसा निकले रहता है, तो नीचे जो green हस्सा रहता है, इसको आप कैलिक्स करते है, जो कि protection में help करता है, जो कि मैंने आपको पहले मताया है, जो पंखोडिया, जहान से देखिए, आपको पहले है, इसको पहले है इसको पहले है, तो यह पहले ही संजारे हूं, ध्यान से देखिएगा, first is the calyx called as sepals, second is the corolla called as petals, third is the male part called as androsium, fourth role और fourth part is the gynosium जो की है female part, अब हम लोग देखते हैं कि androsium क्या होता, male part क्या है, इसको आप साथ में stamen भी कहते हैं, stamen क्यों कहते हैं, वो आपको अभी मैंने बताया, anther जो होता है, it is the bilobed structure और यह जिस structure से जुड़ा रहता है, इसे कहते हैं filament, ठीक है, so this is called as anther and this one is called as filament, ठीक है, anther के अंदर भरे होते हैं pollen grains, ठीक है, this is called as pollen grains, ठीक है, यह pollen grains fertilization में help करते हैं, उसके बाद each stamen has two part, filament and anther मैंने आपको बता दिया, anther is the lobed structure जो की मैंने आपको बता हैं यह चीज़ याद रखिएगा, anther जो है, इसके कितरे लोब होते हैं, one, two, तो it is the bilobed structure, okay, it is the bilobed structure, okay, each anther has pollen sacs, ठीक है, अब ध्यान से समझे जो मैं बता रही हूं, okay, नहीं तो फिर आप बोलेंगे कि समझ में नहीं आया, ठीक, ध्यान से देखिएगा, okay, कि each anther has the pollen, each anther has the sacs, ध्यान से समझो, कि each, हर anther में आपका pollen sac होता है, मैं इधर बना रही हूं, ध्यान से देखिए, यह देखिए, okay, यह देखिए, structure देखिए, okay, तो हर anther में, ध्यान से देखिए, यह आपका anther का diagram है, ठीक है, इस anther में होते हैं pollen sac, क्या होते हैं pollen sac, और इस pollen sac में क्या भरा होता है बच्चो, pollen grain तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि आपका जो एंथर होता है वो bilobd structure है bilobd मतलब एक लोब यह हो गया और दूसरा लोब यह हो गया ठीक, एक लोब यह और दूसरा लोब यह इस एंथर के अंदर होते हैं सैक मतलब कटोरी जैसी संरशनाई या स्ट्रक्चर जिसके अंदर पोलें ग्रेंड भरा हुआ होता है स्वाइब समझ में आ गया कि एंथर जो होता है वो एक बाई लोब्ड स्ट्रक्चर है इसके उपर जो पूछ होती इसको फिलामेंट कहते हैं एंथर फिलायर में बाई लोब्ड होता है मतलब दो लोब होते हैं इसमें छोटे चोटे सैख मतलब बाउल लाइ इस ड्यों ब्रेवे रहते हैं उक्यशहं में रह स्टनुक्ट्ट व्हलों ईह इक स्टनुक्ट्ट streets आपको दिखाई दे रहा है its red structure को हम कहते है pollen grain क्या कहते है pollen grain diagram बनाते जाएगा यह pollen grain को micro spore भी कहा जाता है क्या कहा जाता है micro spore भी कहा जाता है pollen grain को हम micro spore भी कहते है so this is the pollen sack this is the enter enter is bio-rob structure 1 and 2 this pollen sack के अंदर क्या बन रहे pollen grain बन रहे pollen grain को हम micro spore भी कह सकते और सैक जिसके अंदर बन रहा है उसको माइक्रोस्पोरिंजिया इच पोलन ग्रेन प्रेडूसेश टू मेल गैमीट एक पोलन ग्रेन में दो मेल गैमीट होते हैं ठीक है यह इन्हें ही आप यह अगर मैं मालू यह पोलन ग्रेन है आपका P.G is a पोलन ग्रेन हैं so I hope you got it or not यह बहुत आसान चीज यह मैड़ा हम यह तो समझ गए तो यह यार रखिएगा सैक लाइक है दो लोब है अंतर के लोब के अंदर कटोरी-like बाउलएक structure है कॉले अधुलेंज सैक जिसके अंदर पोलन ग्रेन बनता है पोलन ग्रेन को microspore भी कहते हैं और एक pollen grain के अंदर दो germ cells होती है यह दो male gamete होते हैं यह बहुत important है इसको star लगा लिजेगा बड़ा important है okay so I hope you got this point now next thing जो अब आपको plant या flower में पढ़ना है वो है gynosium ठीक है आपने देखा होगा अगर आपने china rose का structure देखा हो तो आपको समझ में आएगा कि it is the very distant part अलग से दिखाए देता है उपर से आपको ऐसे velvety structure 4 दिखाई देंगे आपको दियान से देखिएगा इस फ्लार को ठीक है कारपल जो है it is center of the flower ठीक है ovary style stigma इन तीनों को कारपल कहते हैं और filament और enter को आप stamen कहते हैं नीचे जो भूला हुआ हिससा उसको ovary कहते हैं ovary के अंदर embryo sac होता है और embryo sac के अंदर आपका haploid egg होता है अगर मैं एक छोटा सा diagram ड्रॉ कर हूँ इसका तो आपको और समझ में आएगा कि यह जो है ovary है ठीक है this one is your ovary or the yours नहीं it is the plant's ovary okay ठीक अब ovary is a solenist हिससा है यह ठीक है अब इसके अंदर क्या होता है suppose that कि यह आपका embryo sac है यह क्या हो गया है आपका यह है आपका style ठीक यह क्या है आपका stigma ओके यह क्या है आपका embryo sac यह इस य 우意 अंडर क्या बने है एग्स इसके अंदर क्या है eggs और eggकीů है heploid haploid or diploid का मतलब समझते है heploid का मतलब होता है single-n अभ्हिए heploid का मतलब होता है single set of chromosome haploid کا मतलब है single set of chromosome यह याद रखिएगा single set of chromosome ठेक, so what is the haploid, जैसे माल लीजे कि fertilization होना है male और female का, तो male से कितने chromosome आ रहा है 23, female से कितने आ रहा है 23, तो दोनों कितने होगे 46, तो 23 is a single set of chromosome, तो यह haploid है, female से कितना है 23, तो कितना है single set of chromosome, single end, अब दोनों जुड़ गए, तो क्या होगे, double set होगे, तो वो होगे, 2N मतलब deployed, तो haploid मतलब single set of chromosome, तो इनके पास जो egg होते हैं, वो होते हैं, haploid मतलब single end, single end क्यों होते हैं, क्योंकि single set of chromosome होगे, जब pollen grain से fuse करेंगे, style is the middle part, जो की आपका ऊपर ये जो आपको दिखरा है, ये आपको pollen grain को passes देता है, और carpal जो होता है, stigma इस अपर पार जिसमें pollen grain गिरते हैं और fertilization में help करते हैं, so I hope कि मैंने आपको पूरा detail से flower पढ़ा दिया है, I hope कि मैंने पढ़ाई दिया, इस से जाला आपको पढ़ने की ज़रूत नहीं है, next class में मैं आपको pollination बताऊंगे और उसके बाद मैं आपको fertilization बताऊंगे, तब तक इन वीडियो के साथ बने रही है, और इन्हें ध्यान से पढ़िए और जो कुछ भी doubt हो, प्लीज मुझसे पूछिएगा, तब तक के लिए, thank you so much. Hello students, welcome to Magnet Brains, मैं हुशे प्रतिवहरी और आज के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है. So last class में हम लोगोंने plant में flower के बारे में पढ़ना शुरू किया था, plant reproduction में, plant reproduction में flower के मैंने आपको पूरे पार्ट बता दिये थे, जिसमें मैंने आपको corolla, calyx, endosium, gynosium बता दिया था, calyx, corolla इन सब के बारे में, I hope आपने अच्छे तरीके से slide से पढ़ा होगा, endosium और gynosium, endosium is the male part, gynosium is the female part, इसके बारे में भी मैंने आपको detail से बता दिया था, अगर किसी को कोई doubt है, तो please मुझे बता दिये, बताईएगा, spirogyra में किसी को कोई problem है, तो सिर्फ उसमें से इतना याद रखना है, कि उनका जो nucleus होता है, वो spiral shape का होता है, कहीं से भी वो टूटेड नए spirogyra का formation कर लेते हैं, क्योंकि उनके पास हर पार्ट में बहुत सारे nucleus होते हैं, और nucleus अगर है, तो आप कुछ भी बना सकते हैं, ओके, now next thing, जो आज आपको पढ़नी है, वो है pollination, पॉलिनेशन जब तक नहीं होगा, तब तब प्लांट में reproduction नहीं हो सकता, क्योंकि जो होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं, प्लांट चल फिर नहीं सकते हैं, इनका male और female पाट चल फिर नहीं सकता, तो pollination होना बहुत ज़रूरी है, और pollination मतलब की pollen grains को female तक आना, female के stigma तक आना बहुत ज़रूरी है, बाट आपको याद होना चाहिए, तो pollen grains भले ही stigma के बाजू में ही क्यों नहीं हो, पर वो अपने से नहीं आ सकते, तो क्या-क्या कारण हैं, कैसे वो आते हैं, और किस तरीके से आते हैं, और किस किस तरीके का pollination होता है, वो मैं आज आपको पढ़ाने वाली हूँ, तो let's start, देखें, ये एक plant है, और ये दूसरा flower है, ये एक flower है, ये दूसरा flower है, यहाँ पर ये बैठा, उसके बाद, यहाँ पर जब ये pollen grain पर बैठा, त्यान से देखें, ये गया, ये pollen grain पर बैठा, इसने जो आपकी तितली है, जो आपकी butterfly है, उनके पैरों पर वो चिपक गए, pollen grain, और उसके बाद ये आकर, इनने stigma पर क्या किया, stigma पर अपने pollen grains को छोड़ दिया, और fertilization होगा, ठीक है, ये बहुते simple सा diagram था, now next thing क्या होता है, pollination is the process in which the pollen grains are transferred from the ripe anther to the stigma, ripe anther इसलिए हम लोग कह रहे हैं, क्योंकि जब तक, anther में मैंने आपको बताया था, अगर आपको याद होगा, anther में मैंने आपको बताया था, कि anther एक lobed structure होता है, anther में इस तरीके से lobed structure है, anther में sack होते हैं, जिसके अंदर pollen grains होते हैं, जब तक sack या anther develop नहीं होगा, तब तक pollen grains डवलप नहीं होगे, और जब तक pollen grain अच्छे से mature नहीं हो जाते, तब तक वो female part में transfer नहीं होगे, so pollination is the story of the transfer of pollen grain from anther to stigma, that is it, okay, now there are two types of pollination, दो प्रकार का pollination होता है, एक होता है self-pollination, एक होता है cross-pollination, होते तो बहुत type के हैं, self-cross-pollination के भी, पर उस वो आपको 10th class में नहीं होगा, नहीं पढ़ाना, आपको 11th class में मैं पढ़ाऊंगी, self-pollination में देखिए, इनके पास ये एंther है, ये डाग्राफ हमने पहले भी पढ़ा था, ये इनके पास एंther है, एंther से pollen grain आये, pollen grain आया, pollen grain आकर यहाँ पे गिर गया, उसके बाद ये चला गया, तो इसका मतलब ये कि खुद के प्लांट का pollen grain खुद के प्लांट के stigma में ही गिर के जा रहा है, किसी दूसरे प्लांट के फ्लार में नहीं जा रहा है, खुद के ही फ्लार के male part अपना pollen grain खुद के ही female part को दे रहा है, this is called as self-pollination, बड़ी हवा चल रही है, तो हवा से एंथर का pollen grain उड़ा, और उड़कर खुद के फ्लार के stigma में चला गया, this is called as self-pollination, human में self-reproduction का कोई chance नहीं है, ये सिर्फ ऐसी कहानी जो है, इतनी अजूबी कहानी सिर्फ प्लांट में ही हो सकती है, so self-pollination is the story, जिसमें खुद का ही एंथर produce करेगा pollen grain, transfer of pollen grains from one and third to the stigma of the same plant, या same plant की जगा, same flower लिखोगे, तो और बेटर है, if it is in the same flower, it is called as autogammy, छीक है, it is called as autogammy, अगर same flower में हो रहा है, it is called as autogammy, best example is a P, I hope कि ये आप समझ में आगया होगा, auto का मतलब होता है, खुद और gammy का मतलब gamete fusion, okay, now next thing is the cross-pollination, क्या होता है cross-pollination, इसमें आपको pollen grains को एक flower से दूसरे flower में transfer करना है, it is called as cross-pollination, it is the transfer of one pollen grain from one and third to the stigma of different plant of the same species, suppose that कि आपके दो गुलाब के पौधे लगे हुए हैं, तो एक गुलाब के पौधे का pollen grain उठकर, दूसरे गुलाब के पौधे में या दूसरे गुलाब के फूल में उस दूसरे plant के चला जाए, मतलब same plant में नहीं होना चाहिए, तो एक ये गुलाब का पौधा इसमें गुलाब लगा हुआ है, एक इसका पदा इसमें रोज लगा हुआ है, यहां से पोलिन ग्रेन उठे और दूसरे फलार में चला जाए दूसरे प्लांट के जो चीज समझने वाली यह है कि कौन-कौन तरीके हैं जिससे एक बहुत दूर में रहने वाले प्लांट का पॉलिनेशन एक बहुत दूर में रहने वाले प्लांट के फ्लांट से हो गया जैसे की हवा हो गया जैसे की पानी हो गया जैसे की एनिमल्स हो गया इंसेक्ट हो गया बर्ड्स हो गया यह सब के माध्यम से यह सब के हेल्फ से एक जगह से जो आपका पॉलिन ग्रेन होता है वो उड़कर दूसरे जगह पर चला जाता अच्छा पॉलिन ग्रेन जो होते हैं बहुत लाइट वेट के होते हैं और वो आपको दिखाई भी नहीं देंगे तो उनका ट्रावलिंग हवा के मादम से पानी के हेल्प से बहुत जाड़ा दूर दूर तक हो सकता है इवेन पोलें ग्रेन एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो बहुत सालों तक 100-200 सालों तक नस्ट नहीं होगा जो है तो डैमेज कभी नहीं होगा क्योंकि इसके उपर की कोटिंग जो है बहुत स्ट्रॉंग होती भले दिखे नहीं तो क्या हुआ तो एजानसीस और नहीं जो स्ट्रॉंग होगा अगर कोई living thing पोलेंग को एक जगा से दूसरे जगा रहे है तो इसस पॉलल एस बायोटिक एजानसी गर ञेंग है ठीक है, अगर bat transfer कर रहे हैं, तो it is called as Chiropterephily, ठीक है, या Chiroptera is the family जो इसके अंदर bat आते हैं, ठीक है Birds Ornithophily, ठीक है, Ornithology is the study of bird, तो bird के through अगर आप pollen grain transfer कर रहे हैं, तो it is called as Ornithophily, insect entomology is the branch जिसमें आप insect पढ़ते हैं यह याद नहीं होगा तो अभी ठीक है पर आपको थोड़ा बहुत entomophily वगएरा के बारे में आना चाहिए इतना आप 10th class में इतना तो आपको बनना चाहिए so entomophily जब आप insect से pollen देन एक जगा से दूसरे जगा ट्रांसफर करते हैं तो biological agent में पढ़े जिसमें पढ़ चीरूप्टेरोफिली पढ़े हैं चीरूप्टेरोफिली मतलब चीरूप्टेरा इस धा ब्रांच जिसमें हम क्या पढ़ते हैं बैट्स मतलब ट्रांसफर करना powinाट्स और बॉर्ड्स औरमीहि предлагे entomophily okay abiotic agencies मतलब की चो कोई living thing नहीं है हवा हो गई पानी हो गई sparks हो गई तो इन सब की मदद से अगर आपका pollen grain transfer हो रहा है तो it is called as abiotic agencies water is a hydrophil event is the anemophily ये चीज़ आपको याद रखना है तो क्या कै पड़ा हमने bird के थ्रू, bat के थ्रू, insects के थ्रू bird is the chirrupterophily, bat is chirrupterophily, bird is the ornithophily, insect is the entomophily, water is the hydrophily, wind is the anemophily I hope कि ये समझ में आगया कि abiotic agent वो होते हैं जिन में living thing का को involvement नहीं है हावा से उडते हुए pollen grain आया और female pat में गिर गया, water से बहते हुए आया और जब पानी के आप पानी से सिचाएगी तो pollen grain उस पे गिर गया तो pollen grain को मारना असान नहीं है, अगर आप ये सोचें कि pollen grain जो है मर जाएगा तो बहुत जादा आग लग जाएगी तब ही मरेगा इन सब छोटी मोटी चीजों से वो नहीं मरता, बहुत सारे लोगों को इसलिए pollen grain की allergy होती है क्योंकि वो दिखते ही नहीं है सास लेंगे वो चले जाएगे और irritation पैदा करेंगे ठीक है तो pollen grain की allergy बहुत सारे लोगों को होती है पर ये बहुत important part है for the reproduction of the plant I hope कि आज की class में आपको pollination के बारे में समझ में आ गया होगा In the next class we will deal with the fertilization in the plant जो की सबसे important part है क्योंकि आपने pollination के बारे में भी पहले पढ़ रखा है और plant के part के बारे में पहले पढ़ रखा है जो नहीं चीज़े थी endrosium, gynosium इसके बारे में मैंने आपको detail से बता है जो सबसे important part है plant में वो है fertilization जिसके बारे में हम next class में पढ़ेंगे और next class के वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखिएगा तब तक के लिए thank you so much Hello student, a very good morning to all of you Welcome to Magnet Brains, मैं हुर्शे प्रातिवारी So let's start with the new topic called as fertilization Last class में हम लोगों ने pollination के बारे में पढ़ा था उसके पहले के कुछ lectures में हम लोगों ने क्या होते हैं आपके female part of the plant और फ्लार कौन होता है male part यह सारी चीज़े आप लोगों ने पढ़ ली थी ठीक है गाइनोशियम को हम female part कहते हैं अंडोशियम को हम male part कहते हैं फिर last class में हम लोगों ने pollination के बारे में पढ़ा था pollination में मैंने आपको different agencies बताई थी कि किस तरीके से आपका pollen grain जो होता है वो transfer होता है female part में यह सारी चीज़े हम लोगों ने पढ़ी थी now let's start with a new topic called as fertilization it is little bit tricky ठीक है तो यह plant में जितना कुछ अभी तक आपने पढ़ा it is so easy busy बहुत असान था पर अब जो आप पढ़ने वाले ही यह इतना असान नहीं है इसलिए इस चीज़ को आपको बिल्कुल ध्यान से देखना है अगर मैं बात करूँ fertilization की तो fertilization plant और animal दोनों में एक साही होता है बात बिल्कुल सही है पर fertilization का मतलब क्या होता है fusion of the gametes male gamet का female gametes fusion is called as fertilization तो male gametes जो है वो इनसानों में भी होते हैं और male gametes flowers में べोते हैं female gametes इनसानों में भी होते हैं वैसे फ्लार्ज में होते हैं तो इसी प्रेकार से अगर हम fusion कर रहे हैं चाहे plant ये इनिमल में गैमिट अलग-अलग हैं तो क्या हुआ ठीक है दोनों का fusion होता ही है method भले ही अलग-अलग हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता पर दोनों को हम fertilization ही कहते हैं इस चीज को अपने दिमाग में रखिएगा ओके नाओ लेट स्टार्ट इट इस प्रॉसेस ऑफ फ्यूजन ऑफ फीमेल गामिट जो कि मैंने आपको बताया अभी in the embryo sac present in the ovule ठीक है ये देखिए मैंने आपके लिए एक छोटा सा डाइग्राम ड्रॉ करके रखा है ये जो डाइग्राम है ये है embryo sac का डाइग्राम ये कहा होता है ये मैं भी आपको थोड़ी देर पहले समझाने वाली हूँ ठीक है embryo sac जो होता है इसके अंदर present होती है आपकी अग cell कौन सी एक cell female पार्ट होता है एग और जो pollen grain होता है ये प्यों पार्ट तो Sack के अंदर आपको यह यलो कलर की egg cell दिखाई दे रही होगी और यह जो आपका red color का it is pollen tube जिसके अंदर आपके दो male gamit हैं जो की pollen grain के अंदर होते हैं और यह male gamit जाके ultimately egg cell fuse करेंगे इस diagram को बनाने का सिर्फ और सिर्फ मेरा objective यह है कि मैं आपको यह बता सकू कि ultimately यह जो egg cell है वो इन दो male gamit एक male gamit के साथ fuse करेंगी दूसरी का क्या होगा वो मैं बाद में बताऊंगी ठीक है तो main objective is definition को explain करने के लिए बनाया गया है कि यह जो embryo sac के अंदर egg cell आपको दिखाई दे रही है इस egg cell का fusion इस में एक male gamit के साथ होगा जब इन दोनों का fusion हो जाएगा then this process is called as fertilization बाकी यह पूरी कहानी क्या है इसको मैं आपको थोड़ी देर में बताने वाली हूँ ठीक है आपका जो stigma होता है वो कौन सा पार्ट है female पार्ट है आप समझ येगा ध्यान से जो मैं आपको समझाने वाली हूँ ध्यान से देखिए मैं आपको डाइग्राम से समझाती हूँ ये देखिए आजाईए इधर आयोप की वाला डाइग्राम समझ में आ गया होगा मैं इसको रब कर रही हूँ देखिए फर्टिलाइजेशन को पढ़ने से पहले आपको दो चीजों के बारे में पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है मैंने आपको बोला कि stigma इस फीमेल पार्ट होता है stigma स्टिगमा के उपर जब पोलिन ग्रेन गिरते हैं तो किस तरीके से वो आपके style और जो आपका ovary होता है किस तरीके से पहुशते हैं इसकी बहुत बड़ी कहानी है उसको बताने से पहले मैं आपको दो structures के बारे मैं बताना चाहूंगी एक होता है ovule और दूसरा होता है आपका pollen grain तो इन दोनों structures को पहले आप पढ़िए उसके बाद आपको पूरी mechanism में अच्छी तरीके से समझाती हूं देखिए सबसे पहले let's start with the structure of ovule ठीक है ovule जो होता है ये किस के अंदर पाया जा रहा है ovary के अंदर ठीक है ovary कौन सा पार्ट है female पार्ट है नीचे का जो जो solen area होता है flower में उसको हम लोग क्या कहते है उसको हम लोग कहते है ovary okay ovary में क्या present होता है ovule बहुत सारे ovule present होते हैं अब मैं एक ovule के बारे में आपको बता रही हूं ठीक है ये जो ovule है जो जो labeling आपके लिए जरूर है वो मैं आपको सबसे पहले बताती हूं देखिए इस ovule के अंदर आपको ये जो area दिखाई दे रहा है it is called as embryo sack ठीक है देखिए इस area को आप क्या कहते embryo sack embryo sack के अंदर क्या sack का मतलब होता it is a chamber okay एक ovule किसके अंदर present ovule ovary के अंदर ovule के अंदर क्या present embryo sack embryo sack के अंदर क्या present है egg जिससे क्या fuse होगा pollen grain okay to embryo sack is the chamber it is a room जहां की embryo का formation होता है embryo का formation कैसे होता है जब male और female gamet आपस में fuse हो जाते है so it is the embryo sack embryo sack के अंदर present होते है कुछ nucleus क्या present होते हैं कुछ nucleus या कह सकते हैं कुछ cells ठीक है हम इसको simple भासवा में क्या कहें cells ठीक है तो आपके embryo sack के अंदर कुछ cells होती है उन cells के बारे में आपको जानना जरूरी है okay so सबसे पहले आपके embryo sack में present होती है यह जो उपर की तीन सेल यह होती है antipodal cell कौन से सेल होती है बच्चो antipodal cell इन antipodal cell का fertilization में कोई रोल नहीं है okay इनका fertilization में कोई रोल नहीं है यह बात आपको याद रखना है तो नीचे आजाईए नीचे आजाईए नीचे नीचे आजाईए नीचे आजाईए नीचे आज़ाएंगे तो इस पहले से यह बारे में आपको पढ़ाऊंगी तो इन antipodal cell का fertilization में तो कोई रोल नहीं है यह चीज आपको याद रखना है इंब्रियो सेक के अंदर पहली cells है antipodal cell जो की सबसे उपर होती है और इनका fertilization में कोई रोल नहीं होता अब नीचे आजाईए नीचे आपको तीन cell दिखाई दे रही होगी जिसमें बीच वाली cell आपको थोड़ी बड़ी दिखाई दे रही होगी और बाजू की दो cells आपको थोड़ी छोटी दिखाई दे रही होगी बाजू की जो दो cells है उनको आप कहते है synergids क्या कहते है synergids it always provide the protection and nutrition to the egg cell जो की middle में present है लेट में explain this again उपर जो है तीन cell present is called as antipodal cell नीचे तीन cell present है जिनमें से आजू बाजू की दो cells को आप कहते है synergids synergids जो होती है यह हमेशे egg cell को nutrition देने का काम करती है कई बार बच्चे जब fertilization के बारे में पूछा जाता है तो वह उपर के antipodal cells के बारे में भूल जाते है और आजू-बाजू की synergid cells के बारे में भूल जाते है तो अगर भूल भी गए तो इसमें कोई बहुत बड़ा जो है तो scene नहीं है आप उपर diagram जरूर ड्रौ करिए कि तीन cell उपर बनी हुई है और जब आप इन lectures को बार बार देखते हैं तो ultimately धीरे धीरे वह खुद बखोद याद हो जाता है तो इसमें जादा बहुत जादा tension लेने की ज़रूत नहीं है अब बेरी बात को ध्यान से समझेगा embryo sac के अंदर जो बीच में present है इसको हम polar nuclei कहते हैं क्या कहते हैं बच्चो polar nuclei अब इसको secondary nucleus भी कहते हैं इसको explain करने के लिए मैं आप इसे कह देती हूं polar nuclei अब इसके बारे में मैं आपको समझाती हूं कि polar nuclei क्या होता है polar nuclei basically क्या है देखिए ऐसा structure polar nuclei ऐसा structure है actually होता क्या है कि यह N है यह N है N मैंने आपको last class में बताया था कि single set of chromosome अगर 23 मम्मी से आ रहे है 23 pair पापा से आ रहे है तो 23 pair is the haploid बतला अभी single set है क्योंकि 46 होते है तो आपने सिर्फ single set ही लिया 23 लिये 23 पापा से लिये तो अगर आप single set ले रहे है तो इस कॉल्ड as single N और इस कॉल्ड as haploid ओके तो अगर मैं single N कहीं पर लिख रही हूँ it means to say that बच्चों कि यह haploid cell है पर हम लोग हमेशा इसे 2N क्यों कहते हैं कहते हैं और 2N से denote करते हैं 2N से denote करने का मतलब समझ में आया कि actually यह cell जो है न यह दो है पर division के दौरान यह divide नहीं हो पाई अच्छे से तो अलग अलग नहीं हो पाई ultimately division के दौरान जब यह divide नहीं हो पाई तो यह ऐसे जुड़ी रह गई तो एक cell का N यह है दूसरे cell का N यह है क्योंकि आपस में जुड़ी हुई है इसले हम इकठा इसे 2N कह देते हैं तो polar nuclei is the 2N structure 2N structure मतलब की देखिए कि यह एक cell का N है यह दूसरे cell का N है पर क्योंकि division के दौरान यह divide नहीं हो पाई that is why यह हमेशा 2N से denote की जाती है एग को हम हमेशा N से denote करते N मतलब अभी इसके पास single set of chromosome है तो मैडम दूसरा set कहा से आएगा पोलन ग्रेन से आएगा यह चीज आपको हमेशा याद रखनी है तो important points मैंने आपको इसमें बता दिये एग जो है उसके पास single set of chromosome है हम किसी भी ovule की बात करें बटा किसी भी ovule की बात करें ठीक है सब में एक जैसे हर फ्लार में क्रोमोजोम एक जैसे होई ज़रूरी नहीं है न पर कोई भी एक सेल किसी भी ovule का जो एग होता है चाहे वो किसी भी फ्लार का हो उसमें हमेशा single set of chromosome ही होगा उसका दूसरा set जो है वो कहां से आएगा pollen grain से तो single set है मतलब haploid है haploid है मतलब single N है दूसरा N कहां से मिलेगा pollen grain से ठीक है तो यह चीज़ याद रखिएगा तो secondary nucleus को हम polar nuclei भी कहते हैं जो कि 2N structure है actually यह दोनों cell अलग-अलग है पर division के दौरान यह cell अलग नहीं हो पाई इसलिए यह दोनों cell जो है यह आपस में जुड़ी हुई रहती है इसलिए हम इसे 2N structure के नाम से जानते हैं जबकि यह दोनों अलग-अलग N है पर क्योंकि जुड़े हैं आपस में इसलिए हम इसे 2N कह देते ओके तो आफोप यह समझ में आ गया होगा ने लेट स्टाउक अपॉट इंटेग्युमेंट और इंटेग्युमेंट इंटेग्युमेंट का मतलब होता है कपड़ा कवर ओके तो जैसे आप अपने आपको प्रोटेट करने के लिए कपड़े पहनते हैं न वैसे ही जो एंब्रियो सेख होता है उसके चारों तरफ प्रोटेक्शन के लिए क्या पाया जाता है इंटेग्यूमेंट इंटेग्यूमेंट is the cover around the ovule याद नहीं होगा तो tension मत लीजे इसमें दो चीज़े जो सबसे जादा याद करने वाली है बच्चो एक है एक सेल और दूसरा है polar nuclei एक सेल के पास कितना सेट ओफ क्रोमोजोम है बेटा एक सेट मतलब सिंगल एंड polar nuclei के पास कितने सेट ओफ क्रोमोजोम है दो सेट है मतलब 2N ठीक है यह दोनों से अलग-अलग है पर जुड़ी हुई है क्योंकि यह दिवाइड अच्छे से नहीं हो पाई तो polar nuclei और secondary nucleus is the 2N structure and egg is the single haploid structure ओके नाव नेक्स इंग इस दा माइक्रोपाइल यहां से आपकी pollen tube entry लेती है यह यादा कियेगा है one is the nucleus of the polar nuclei and second is the nucleus of the egg cell that is it let me explain and revise this again so first one chalazal end is the end क्योंकि बहुत सारे pollen tube chalazal end से भी entry ले सकते हैं okay so first is the antipodal cell पहली है antipodal cell जो कि endosperm protection देने का काम करेगी बात में बीच में polar nuclei जिसके पास 2N structure है and third one is the synergid जो की egg cell के आजू-बाजू होते हैं जो की उसे nutrition and protection देते हैं micro pillar end इस end से आपका pollen tube entry लेगा placenta जो की fertilization होने के बाद जो है embryo को किस से जोड़ेगा placenta के थू आपका view होता है वो ovary से जुड़ा हुआ रहता है तो कुल मिला के ovary continuously nutrition देती है developing embryo को ओके तो कुल मिला के आपको I think यह समझ में आ गया कि polar nuclei is the center 2N structure and the egg cell is the heploid single end structure यह बार बार बताने का मेरा reason यह है क्योंकि अभी आप fertilization पढ़ने वाले हैं जिसमें इसका स्तुमाल होगा तो I hope कि यह आप समझ गए होंगे और नहीं समझ में आये सिर्व आपको दो चीज़े याद होनी चाहिए embryo sac के अंदर आपको polar nuclei याद होना चाहिए और दूसरा egg cell याद होना चाहिए integument चारो तरफ का cover है, micro-pillar से polar tube entry लेती है और आपका जो synergid होते हैं वो एक्सेल को nutrition देते हैं and antipodal बाद में embryo sac बनाने का काम करते हैं तो यह समझ में आ गया now let's talk about the structure of the pollen grain, pollen grain का structure बहुत जादा important नहीं है और वो NCIT में भी नहीं दिया हुआ है नहीं भी पढ़ेंगे तो चलेगा पर मैं आपको एक brief दिखा देती हूं यह समझा देती हूं, pollen grain के चारो तरफ एक बहुत hard covering होती है इसलिए pollen grain को मार पाना environment में is impossible ठीक है जो बाहर की covering होती है it is exine और उसके अंदर की covering होती है intime दो चीज़े जो आपको याद रखनी है वो है इनके पास दो nucleus होते है एक होता है generative nucleus और एक होता है vegetative nucleus रखस पास और यह इख ऐसके नूगलेस करेगा यह यार्ख्व कि हर pollen grain के पास कितने nucleus होते हैं दो nucleus हमें इनको दो जर्म सेल भी कहते हैं तो एक germ cell मतलब जो generative nucleus है वो किसके साथ fuse करेगा? एक cell के साथ और दूसरा किसके साथ fuse करेगा? Let me explain it later, okay? So, pollen grain is a very hard structure जो की बहुत hard covering से cover रहता है एक होता है exine, बाहर वाला covering, एक होता है intine, जो की होती ही अंदर वाली covering ये दोनों जो है pollen grain को कभी भी nusht होने, degenerate होने, damage होने नहीं देती हर pollen grain के अंदर we have two nucleus या two germ cells कह सकते हैं इनको एक होता है generative, एक होता है vegetative, generative वाला जो generate करेगा, नया बनाएगा वो fuse करेगा x cell के साथ, और x cell जो है वो नीचे पाई जाती है antipodal cell उपर और polar nuclei बीच में polar nuclei कितना structure है, deployed, 2N, x cell कितना structure है, single N, generative nucleus भी कितना structure है, single set तो एक single set ये हो गया, एक single set x cell के साथ हो गया, दोनों fuse हुए, तो आपका deployed structure बना की नहीं बना, बन गया इसकी पूरी explanation में आपको अभी देने वाली हूँ, तो I think ये आपको समझ में आ गया होगा, कि we have a protective covering called as antinexine, we have two nucleus called as generative vegetative, generative will fuse with the x cell, that is it, इस diagram में आपको सिर्फ और सिर्फ इतनी ही चीज़े पढ़नी है, I hope you got the point, what I am trying to say, कि ये है structure of ovule और ये है structure of pollen grain, इन structure को पढ़ाने का मतलब मेरा सिर्फ और सिर्फ इतना था, कि जब मैं आपको fertilization पढ़ाऊं, तो आप इन चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से समझ जाए, I hope कि आपको ये समझ में आ गया है, कि structure of ovule और structure of pollen grain क्या होते, In the next class, we will deal with the total description about the fertilization, तब तक इन वीडियो को ध्यान से देखते रहिए, Thank you so much. Sovule के बारे में मैं आपको बताया था, कि इसके अंदर embryo sac होते हैं, embryo sac जो होता है, वो total, जो है, उपर जो इसकी 3 cell होती है, इनको आप antipodal कहते हैं, नीचे 3 cell होती है, जिसमें बीच वाली को XL कहते हैं, आजू-आजू-वाली को synergid कहते हैं, जो XL होती है, वो heploid होती है मतलब single set of chromosome होती है, और जो secondary nucleus होता है, वो two end structure है, ये कुछ इस तरीके का दिखाई देता है, cell जो होती है, इनमें अलग-अलग नहीं हो पाती, division proper नहीं हो पाता, इसलिए जो होते हैं, ये जुड़े रहते हैं, इनको आप polar nuclei भी कहते हैं, ठीक है, ये two end structure है, integument is the cover around the embryo sac, उ I hope कि ये चीज़े आपको समझ में आ गई होंगी, बाकी सारी चीज़े में आपको fertilization में समझाओंगी, pollen grain का structure इतना important नहीं है, पर मैंने आपको बताया, ताकि आपको हमेशा पतर है, कि pollen grain की covering is the, जिस material से बनी होती, वो earth का सबसे hardest material होता, नेम is sporopolenin, यार नहीं रहे, तो covering मनी रहती है, वो earth का सबसे hard material है, तो इसके अंदर दो nucleus होते है, एक होता है generative, एक होता है vegetative, generative से आपको excel को fuse कराना है, vegetative का क्या करना है, ये आपके लिए surprise है, जो कि आपको आगे की lecture में पता चलेगा, तो मैंने आपको fertilization के बारे में बताया था, कि ये fusion होता है gamete का, ज जिसमें किसी भी method से जो आपके polaring rain होते हैं, फीमेल पार्ट में आके गिर जाते हैं, ठीक है, अब होता क्या है, ध्यान से समझेगा, एकदम ध्यान से समझेगा, अब मैं आपको इसकी process समझाने वाली में इदर आईए, fertilization की process देखिए क्या है, देखिए, so we have how many cells in the embryo sack, count क देखिएगा, embryo sack में हमारे पास कितनी cell हैं, बिल्कुल ध्यान से समझेगा, यह embryo sack है, जो कि ovule के अंदर था, हमारे पास cell है, एक यह, जिसे आपने कहा, एक cell, आजू बाजू में दो cells हैं, जिनको आपने कहा, synergid, we have how many cells in the upper part, three cells, how many part in the upper part, how many in the upper part, three cells called as antipodal, how many cells in the middle, it is one, it is one, क्योंकि यह divide नहीं हुई है, यह चीज़ आपको याद रखना है, यह divide नहीं हुई है, तो हम इसे consider एक ही करेंगे, ओके, so one, this is one cell, this is two cell, this is three cell, collectively this is four cell, this is five, six, seven, तो एक embryo sac में कितनी cells होती हैं, how many cells बच्चों, एक embryo sac में कितनी cells होती हैं, एक embryo sac में माड़ा हम होती हैं, seven cells, कितनी cells होती हैं, seven cells, ठीक है, गिन लीजे आप, तीन होती हैं नीचे की एक cell और दो synergid उपर की तीन होती हैं, जिसे आप antipodal cell कहते हैं, तो कितनी हो गई, total यह 6, बीच में जो polar nuclei यह secondary nucleus होता है, इसको हम एक ही consider करेंगे, क्योंकि इनका division नहीं हुआ है, इनको आप collectively एक ही मानेंगे, तो यह हो गई four, तो तीन उपर, तीन नीचे छे, और बीच की एक हो गई seven, so how many cells in the embryo sac, we have seven cells, then count how many nucleus we have, ठीक है, कितने nucleus हैं आपके पास, ध्यान से देखिए, count करिए, तो इनके पास दो nucleus है, तब ही तो यह two N structure है, दो nucleus, तो दो nucleus यह हो गई, तीन nucleus antipodal cell के हो गई, तो यह दो nucleus synergid के हो गई, और एक nucleus हो गई, आपका एक cell का, ठीक है, तो तीन nucleus इसके हो गई, दो nucleus इसके हो गई, तीन nucleus इसके हो गई, तो nucleus कितने हो गई अपने पास, nucleus हो गई seven, तो embryo sac कैसा structure है बच्चों, embryo sac जो होता है, ध्यान से समझेगा, embryo sac जो होता है, वो seven cell, eight nucleus structure है, समझ में आई बात, तो embryo sac is the seven cell, eight nucleus structure, यह याद रखियेगा, कि embryo sac में हमेशा साथ cell और उसके अंदर आठ nucleus होते हैं, बीच वाली जो है, वो एक ही cell है, पर उसमें दो nucleus है, please remember this always, okay, so I hope कि यह कहानी अभी आपको समझ में आ गई होगी, मैंने आपको और मेंगनीफाई करके embryo sac के बारे में पढ़ाया, now next thing जो आपको पढ़नी है, वो यह है कि बहुत सारे pollen grain, pollen grain का structure हम लोगों ने पढ़ रखा है, बहुत सारे pollen grain जो होते हैं, वो आपके stigma पे गिरे, ध्यान से समझेगा, बहुत सारे pollen grain जो होते हैं, वो stigma पे गिरे, done, और यह जो pollen tube, देखें, यह pollen tube आ रही है ना, यह pollen tube जो है, अब वो जाकर आपके ovule में entry लेती है, micro pilar end से जो मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है, अब आपकी जो pollen tube है, आप वो ध्यान से देखिए कि कहां entry ले रही है, वो entry ले रही है आपके ovule में, एक pollen grain में कितने nucleus होते है, दो, ओके, एक pollen grain में कितने nucleus है, दो, अब यह जो दो nucleus है, उसमें से एक है generative, दूसरा है vegetative, ध्यान से देखिए कि इनको आप sperm cells या germ cells भी कह सकते हैं, एक यह हो गया और दूसरा यह हो गया, यह चीज़ ध्यान से समझेगा, ठीक है, तो एक यह हो यह और दूसरा हो गया यह यह समझ में आया आपको आयोग की समझ में आ गया होगा ओके अब ध्यान से समझना यह कि यह जो दो सेल्स हैं वो किससे किससे फ्यूज करेंगी एक सेल है यह और देखिए यहां से यह पूरा पार्ट जो है यह फीमेल का पार्ट कहला था यहां से आपकी पोलन ट्यूब एंट्री ले रही है पोलन ट्यूब के पास कितने न्यूखलेस है दो ठीक, कितने nucleus है, 2 जब मैंने आपको पहले lecture पढ़ाया तो उसके सब से starting में मैंने ये diagram बनाया भी था तो pollen tube के पास कितने nucleus है, 2 ठीक है, आपके embryo sac में कितनी cell है, 7 कितनी nucleus है, 8 पर अब हमें इनको किसे किसे fuse कराना है ये जानना बहुत जरूरी है I hope कि ये structure आपको समझ में आ गया होगा It is very, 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 very important ठीक है, ये समझ में आया तो ये हो गया stigma और ये हो गया style और ये हो गया आपकी ovary ठीक है, ये समझ में आया है आपको ovary के अंदर क्या present होता है आपका ovule, ठीक है ovary के अंदर present होता है ovule ovule के अंदर pollen tube ने entry लिया pollen tube के पास कितने nucleus है दो nucleus है, एक vegetative और एक generative vegetative का काम क्या है generative जो है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगे पहले generative का सुनिए generative will fuse with the egg cell ठीक है, जो आपका एक nucleus है वो egg cell के साथ fuse करेगा दूसरा जो है, वो polar nuclei के साथ fuse करेगा now let's start with the mechanism कि कौन सा nucleus किस के साथ fuse किया let's start, देखे होता कैसे है देखे ध्यान से, structure को बिल्कुल ध्यान से देखे so how many cells we have ध्यान से देखेगा पहले मैं आपको इसका एक flow chart बताती हूँ कैसे होता, देखे तो आपकी pollen tube में अगर मैं बोलू तो pollen tube में कितने nucleus है दो, ठीक ये आपकी क्या है pollen tube, ठीक ये pollen tube कहां entry ले रही है ये madam entry ले रही है ovule में, pollen tube के पास कितने nucleus है, pollen tube के पास दो nucleus है ठीक, pollen tube के पास कितने nucleus है दो nucleus है अब ध्यान से समझेगा, मैं आपको इसके पहले डाइग्रम में लेके चलूं, तो पहला जो नुकलियस है, वो किस के साथ फ्यूस करेगा? एक सेल के साथ, और दूसरा जो नुकलियस है, वो फ्यूस करेगा पोलर नुकलियाई के साथ. We have how many nucleus in the pollen tube? 2. 2 नुकलियस कैसे आए? क्योंकि एक pollen grain में 2 नुकलियस होते हैं. एक नुकलियस किस के साथ फ्यूस करेगा? एक सेल के साथ. तो दूसरा नुकलियस किस के साथ फ्यूस करेगा बच्चो? पोलर नुकलियाई के साथ. अब देखिए कैसे होता है. आब वन मेल गैमीट. ठीक, ये कैसा है सिंगल एंड? सिंगल एंड का मतलब क्या होता है? सिंगल एंड का मतलब होता है सिंगल सेट ओफ क्रोमोजोम. सिंगल एंड का मतलब क्या होता है? सिंगल सेट ओफ क्रोमोजोम. हाँ मैडम, ये तो हमें समझ में आ गया. अच्छा, एगसेल भी क्या है, सिंगल N तो पहला जो male gamete है, जो male nucleus है वो किसके साथ fuse करेगा, एगसेल के साथ सिन गैमी का मतलब होता है, fusion of gametes fusion of gametes, यह याद रखिएगा, सिन गैमी का मतलब होता है fusion of gametes, और क्या बन गए जाइगोट अब जाइगोट कैसा structure है, 2N मेरी बात समझ में आए, कि आपके one male gamete के पास कितना N है, one दूसरे egg cell के पास कितने N है, single N है अब one male gamete के पास single N क्योंगे है, क्योंकि इसके पास single set of chromosome है, अभी वो fuse नहीं हुआ, fuse होगा तब double होगा, अब egg cell के पास भी कितने set of chromosome है एक, ठीक है, जैसे male के पास 23 होता है, एक set और female के पास होता है 23, एक set जब दोनों fuse होते हैं, तब बनता है double set जो कि जाइगोट में जाता है, मतलब 46 तो जब single set आ रहा है, मतलब single N होगा इधर से single set आ रहा है, मतलब single N होगा जब दोनों fuse कर लेंगे, fertilize कर लेंगे तो double N बनेगा, जिसको हम कहते है, deployed ठीक है, तो fusion of gamete होगा sin gamete का मतलब होता है fusion of gamete यह याद रखिएगा आप लोग, sin का मतलब होता है fusion और gamete का मतलब होता है gamete fusion होकर इनने बनाया 2N क्या बनाया 2N, मतलब यह कौन सा structure है deployed, कौन सा structure है deployed, it is the deployed structure ठीक है, deployed समझ में आए, क्योंकि 2N है haploid structure है, this is the haploid structure मैं एक एक चीज बोड में लिखकर उसे समझा कर बता रही हूँ इसके बाद भी अगर किसी को doubt है तो please मुझे बताना, okay next है, यह समझ में आए कि पहले male gamete का क्या हुआ तो I hope आप समझ गए होंगे कि पहला वाला जो male gamete है वो जाके egg cell से fuse हुआ और उसने zygote का formation किया now next thing is, आप जो second male gamete है वो उसके पास भी single N है single set of chromosome पर polar nucleus कितने हैं अपने पास N structure ही याद रखिएगा ठीक है, one, two, दियान से देखिए polar nucleus दो हैं, एक और दो ठीक है, I hope कि आपको समझ में आया polar nucleus जो है, यह दो क्यों होते हैं यह cell तो एक ही है पर nucleus इसके पास दो हैं क्योंकि यह cell दो भागों में divide नहीं हो पाई इसलिए embryos X7 cell structure है, पर nucleus कितने होते हैं आठ, बीच वाली cell दो भागों में divide ही नहीं हो पाई, तो इसके पास कितने nucleus है, 2N male gamete के पास कितने gamete है कितने set of chromosome है, 1 polar nucleus के पास 2 set of chromosome क्यों है, क्योंकि एक ही cell में कितना nucleus है, 2 तो एक nucleus के पास 1 set दूसरे nucleus के पास 2 set अब यह दोनों जो हैं, जब यह fuse होंगे जब इनके बीच में fusion होगा तो यह कैसा structure बनाएंगे triploid, तो diploid मतलब 2N haploid मतलब single N और triploid मतलब 3N structure ठेक, और इस 3N structure को आप कहते हैं endosperm, क्या कहते हैं endosperm, diploid structure को आपने क्या कहा, zygote पर triploid structure को तुमने क्या कहा triploid structure को हमने कहा endosperm, I hope कि यह आपको समझ में आ गया होगा so endosperm is the triploid structure ठीक है, आई बात समझ में आप ध्यान से समझेगा जो मैं अब आपको बताने वाली हूँ तो दियान से समझेगे कि यह हो गया आपका zygote zygote is the 2N structure ठीक, और इसके चारो तरफ होता है endosperm, ठीक है यह दियान से देखिए यह हो गया endosperm, इस बात को याद रखिएगा ठीक, तो endosperm कितना structure है? 3N, पर zygote कितना structure है? 2N, ओके? zygote is the diploid structure पर 10, endosperm is the triploid structure जो कि zygote के चारो तरफ पाया जाता है तो इसका मतलब आपको समझ में आया? इसका मतलब यह है कि zygote के चारो तरफ endosperm पाया जाता है जो से continuously nutrition protection यह से प्रवाइट करता है अब देखिएगा ध्यान से तो आपने इस प्रोसेस में ध्यान समझिए आपने इस पूरे प्रोसेस में कितने नुकलियस को फ्यूस कराया? सोचिए इस पूरे प्रोसेस में आपने embryo sac के कितने नुकलियस को फ्यूस कराया? हमने embryo sac के एक egg cell को फ्यूस कराया और दो polar nuclei को फ्यूस कराया, ओके? समझ में आई बात तो अगर आपने 3 nucleus को fuse कराया तो ये कितना fusion है बच्चों ये है triple fusion ये क्या है? triple fusion ओके धान समझेगा So how many cells we fuse in the process? We fuse 3 nucleus 1 from the egg cell and 2 from the polar nuclei जो के center पे थे इसे हम triple fusion कहते हैं अच्छ ठीक है माड़म ये हमें समझ में आगए 3 nucleus fuse कराया हमने embryo sac के इसलिए हम triple fusion कहते हैं पर आपने fertilization कितने बार कराया? हमने fertilization कितने बार कराया? सिर्फ 2 बार एक कराया हमने egg cell से male gamete का और दूसरा हमने कराया polar nuclei से एक male gamete का दोनों polar nuclei के साथ तो इसे हम कहते double fertilization तो हमने embryo sac के कितने nucleus fuse कराया? 3 एक fuse कराया हमने egg cell का और दो fuse कराया हमने polar nuclei के that is why it is called as fusion और triple fusion और हमने कितने बार fertilization कराया? क्योंकि हमारे पास सिर्फ 2 male nucleus है 2 male gamete है इसलिए हमने एक को fuse करा दिया egg cell के साथ और एक को fuse करा दिया हमने आपके polar nuclei के साथ तो कितना fertilization हो गया? बच्चों यह हो गया double fertilization तो यह पूरी process को आप double fertilization triple fusion कहते हैं इस पूरी process को हम double fertilization और triple fusion कहते हैं क्योंकि एक fertilization हमने egg cell के साथ कराया और दूसरा fertilization हम इन दोनों polar nuclei के साथ कराये इसलिए double fertilization एक nucleus egg cell का है और दो nucleus polar nuclei के हैं तो यह triple fusion कहलाता है यह चीज आपको याद रखनी है तो ट्रिपल फ्यूजन डबल फर्टिलाइजेशन डबल फर्टिलाइजेशन ट्रिपल फ्यूजन यह बात आपको समझ में अच्छी तरीके से आनी चाहिए इसके बाद भी अगर कोई डाउट है तो प्लीज मुझे बताईएगा ऑके आई होब की यह बात आपको समझ में आ गई होगी इस वाली कहानी जो मैंने आपको समझाई वो क्लियर हो गई होगी अभी ताथ यह डाईगराम है ध्यान समझेए तो यह उपर की कौन सी सेल होती हैं एकी सेल में उसके बाद यहाँ से देखो पोलेंट ट्यूब एंट्री यह जिसमें दो नीले नीले कलर के क्या है mail gamete यह रेको mail gamete है यह यह अपने mail gamete हो गए ठीक है अब यही प्रासेस पुरा डाइग्राम में है अब यह जो दो mail gamete है पहला किस से fuse करेगा एकसेल के साथ यह क्या है आपकी XL ठीक है दूसरा किसके साथ fuse करेगा polar nuclei के साथ हां मैडम यह हमें अच्छी से समझ में आ गया polar nuclei में कितने nuclei nucleus है दो और XL के परस कितना nucleus है single मतलब single n ओके ये किसी को नहीं समझ मैंगा तो बता ना कि एन और 2N कैसे आता है n मतलब single set of chromosome 2n मतलब double set ओके अब देखो एक male gamete हो गया तो में एक male gamete इसके साथ polar nucleus के साथ fuse हो गया तो 3N structure बना 2N plus N equals to 3N 2N किसका है polar nuclei का और single N किसका है male gamete का ठीक इसलिए किते structure बन गया यह बन गया triploid structure जिसको तुमने क्या कहा endosperm और zygote zygote is the deployed structure यह देखो ध्यान से जाइगोट बन गया अब यह जाइगोट डिवाइट होगा और यह बनाएगा embryo क्या बनाएगा embryo और यह हो किसके अंदर रहा है embryo sack के अंदर किसके अंदर हो रहा है बेटा embryo sack के अंदर यह चीज याद रखना so we fuses 3 nucleus 1 2 & 3 that is why it is called as triple fusion we fertilize two male gamete from one from with the polar nuclei and one with the axel that is why it is called as double fertilization so I hope you got the double fertilization and the triple fusion process इस diagram को ध्यान से देखिये और अगर इसमें भी भी कुछ समझ में नहीं आया हो तो please मुझे message करियेगा it is very easy busy process बस इन lectures को ध्यान से सुनियेगा बाकी की आगे की process मैं आपको next lecture में समझाओंगे तब तक इन lectures के साथ बने रहे है क्योंकि थोड़ा सा यह difficult process है इसले इसमें आपको थोड़ी सी दिक्कत जा सकती है पर कुछ भी नामुमकिन नहीं है यह इस चीज को हमेशा याद रखिएगा ठीक है इसको पढ़ते रही है और कुछ डाउट होगा तो मुझे बताईए तब तक के लिए thank you so much Hello students, very good morning to all of you and welcome to Magnet Brains मैं हो शिप्रातिवारी आज के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Last class में हमने जो critical चीज पढ़ी थी I hope कि अभी तक आपने वो पढ़ लिया होगा और अगर नहीं पढ़ा है तो please उसे जल्दी से पढ़िए Now last class में जो चीजे पढ़ी थी उनकी slides के बारे में मैं आपको फिर से quick revision देती हूँ और fertilization की ये जो slides मैंने आपको छोड़कर समझाना शुरू कर गया था तो I hope कि मैं आपके दिमाग तक hit कर गई होंगी आपको मैंने अच्छे से समझा दिया होगा So let's start, pollen grain जो है वो germinate करते हैं stigma पे और stigma के पे germinate करके वो pollen tube बनाते हैं मैंने आपको बताया है उसके बाद pollen tube में जो होते हैं how many nucleus, two nucleus, pollen grain जो होता है उसके अंदर दो nucleus होते हैं The pollen tube divided into two male gametes, the pollen tube penetrate the stigma, penetrate करेगी stigma को और उसके बाद style से होते हुए वो micropilar end से गुश जाएगी Micropilar end याद है ना कि भूल गए, नहीं माडम नहीं भूलें, this is the micropilar end, ठीक है यहां से जो है आपकी pollen tube गुश जाएगी अब यह जो pollen tube है, यहां से micropilar end से, यहां से pollen tube गुश रही है कि नहीं गुश रही है, हाँ मैं गुश तो रही है अब next thing जो आपको देखनी है वो है कि micropilar end से आपकी pollen tube गुश जाएगी उसके बाद वो embryo sac में दोनों male gamits को release कर देगी, दोनों male gamit में एक male gamit किस से fuse होगा एक cell से, और दूसरा male gamit किस से fuse होगा, polar nuclei से, polar nuclei, polar cell में कितने nucleus हैं, दो और XL में कितने nucleus है, एक, तो XL जो है वो एक nucleus और दूसरा हो गया male gamit का तो एक male gamit, एक cell के साथ fuse करेगा, तो zygote बनाएगा, जो कि एक diploid structure है दूसरा male gamit, दो polar nuclei के साथ fuse करेंगे, ये दो N है क्योंकि दो nucleus है, ये single N है क्योंकि single nucleus है और उसके बाद triploid structure बनाएगे, जिसे हम क्या कहते हैं, endosperm तो यहां पर होता है, zygote, z मतलब zygote और इसके चारो तरफ होता है endosperm इसका मतलब ये के endosperm वो structure होता है, जो की zygote को nutrition provide करता है, उसके बाद how many nucleus we fuse in the triple fusion, 3, 2 from polar nuclei, 1 from XL, how many fertilization we have done, how many, 2, 1 from the male gamete to the XL, first fertilization and 1 from the male gamete to the 2 polar nuclei, that is why how many nucleus we fuse, 3, that is why the process is called as triple fusion, how many fertilization we have done, 2, that is why it is called as double fertilization. so this process is called as double fertilization triple fusion, I hope कि आपको ये चीज़े समझ में आ गई होंगी, ये diagram समझ में आ गया होगा, ना, next is the post fertilization event, ठीक है, हमने ये समझ में आया, कि ये जो है ये तो हो गया zygote, ठीक है, हाँ मैडम ये हो गया अपना zygote, ओके, zygote कैसा structure है, double N, double set of chromosome है इसमें, इसके चारों तरफ हम क्या बनाते हैं, इसके चारों तरफ हम बनाते हैं endosperm, क्या बनाते हैं endosperm, ठीक है, तो endosperm कैसा structure है? triploid और zygote कैसा structure है? diploid ठीक है? तो endosperm जो होता है वो zygote के चारो तरफ पाया जाता है endosperm को हम कह सकते हैं जैसे की मटर होता है जो मटर का छिलका होता है आपने देखा होगा मटर के उपर एक spine सा एक cover होता एक छिलका होता वो उसका endosperm होता और अंदर उसका क्या है? embryo या सी को सीड कहते हैं तो zygote के चारो तरफ होता है embryo अब समझना है आपको कि हमने zygote बना लिया, हमने endosperm बना लिया अब क्या-क्या events होगे? यह अपने को जानना बहुत ज़रा ज़रूरी है नाव, post-fertilization event में हमें क्या समझना है? वो ध्यान समझिये this includes the endosperm and embryo development अब समझिये, जब हमने zygote बनाया और उसके चारो तरफ एक बहुत पतला सा endosperm बनाया पर जैसे-जैसे क्या होगा, बेटा, development मैं इसको छोड़ा सा छोटा ड्रॉ करती हूँ ताकि आपको development मैं और अच्छे से समझा पाऊ तो समझियेगा कि जैसे कि यह zygote है ठीक है, this is your zygote, z मतलब zygote, ओके and this is your endosperm, ठीक है हाँ मैडम, यह हमें समझ में आ गया this is our endosperm, ठीक है, यह हो गया endosperm हुआ, तो हुआ क्या मुझे बताओ, जब यह और डेवलप हुए तो जो zygote है, वो किस में convert हो गया, it will convert into the embryo, zygote किस में convert हो गया, embryo और जो आपका endosperm था, वो और बड़ा हो गया जो endosperm था, वो क्या हो गया, और बड़ा हो गया ताकि continuously वो उसे nutrition देता रहे, समझ में आई बात, अब मेरी बात ध्यान से समझना, it is just a general knowledge कि बहुत सारे ऐसे embryo रहते हैं, जो endosperm का पूरा nutrition खीच लेते हैं, तो उनका endosperm ने बहुत पतला रहता है, बहुत पतला, जैसे मटर, जैसे जो पीज होते हैं, उनके उपर जो छिलका रहता है, कैसा रहता है, बच्चों, बहुत पतला रहता है, इसका मतला भी ही कि endosperm में जितना nutrition था, वो सब उनने खीच लिया, पर अगर मैं दूसरे अपने इसकी बात करूँ, दूसरे फ्रूट की बात करूँ, दूसरे प्लांट की बात करूँ, तो उसमें अगर बहुत फ्लेशी उपर का दिख रहा है पार्ट, तो जैसे कि नारियल, नारियल के उपर जो आपको ब्राउन कलर का दिखाई देता है, आच्चली वो उसका endosperm ही है, तो जिन endosperm का nutrition हम पूरा यूटिलाइस कर लेता है, embryo पूरा यूटिलाइस कर लेता है, वो endosperm हमेशा पतला थेन रहता है, पर जिन endosperm में उपर जैसे कि टामरिंड, इमली, इमली का उपर का endosperm आपने देखा है कितना मोटा रहता है, क्योंकि उसका embryo रहता है, वो पूरा nutrition नहीं खीच पाता है, इसलिए उसका उपर का cover हमेशा मोटा रहता है, तो I hope कि यह आपको समझ में आ गया होगा, अब maturation of ovule into the seed, ठीक है, maturation of ovule into the seed and ovule into the fruit, ठीक है, अब यह जो embryo बना आपका, यह develop होकर क्या बनाएगा, यह develop होकर बनाएगा seed, और उसके चारो तरफ जो चीजे पर present हैं, जैसे ovule है, ovule के इंदर अपनने आपका seed, center पर जो present होता है, वो क्या है, seed, अगर मैं पिछले diagrams में लेके चलूँ, अगर मैं आपको ovule के diagram में लेके चलूँ, तो आपको समझ में आएगा, कि यह जो पार्ट है, जो embryo है, यह है seed, और इसके चारो तरफ जो चीजे present है, वो है fruit, तो ovary is the ribed ovary, जो आपकी ribed हो जाती है, जो पक जाती है, so the ribed ovary is the fruit, but the ovule और the embryo is the seed, यह चीज़ आपको यार रखनी है, अब endosperm, endosperm के बारे में मैं आपको बता दिया न, it is the triploid tissue, कैसा tissue है, triploid tissue, हमेशा जाइगोट के चारो तर खाना, बहुत सारी nutritive elements होते हैं, जो की हमेशा embryo को देने पड़ते हैं, अब embryo तुमारा बहुत जादा भूका है, तो पूरा ले लेगा, और अगर उसको कम चाहिए, उसको काम चल जाता है, तो endosperm से पूरा nutrition नहीं खीचता, इसलिए उसके चारो तरफ का endosperm मोटा रहत है, और जिनका बहुत जादा जो है, तो बहुत जादा यूटिलाइज कर लेता है, उनका हमेशा कैसा होता है, उनका हमेशा कैसा होता है, उनका हमेशा पतला रहता है, जैसे मतर का छिलका पतला रहता है, तो छिलका is the embryo, छिलका महला पॉर्ड मत समझना, मतर के ऊपर भी ए Embryo क्या है इस बिप्लोइड जाइगोट डेवलप इंटव तूधा Embryo और इसे आप जाइगोट जो होता है वो किसमें डवलप हो जाता है Embryo में डवलप हो जाता है यह चीज आपको यार रखनी है ठीक है जाइगोट भी टेवलप इंटू दा Embryo तो ओके भेट अब इट फॉलो अच्छा ध्यान समझिए जो आपका जैसे-जैसे जाईगोट डिवाइड होता है जैसे जाईगोट डिवाइड होकर क्या बनता है Embryo तो जैसे जैसे Embryo बड़ा होते जाता है वैसे वैसे endosperm भी आपने आपको इंडोसपर्म उसके चारों तरफ किया बनेगा इंडोसपर्म tappingande उसके चानों तरफ का कवड को क्या ते है, एक male gamete का fusion, दो polar nuclei से, तो क्या बनता है endosperm, zygote कैसे बनाया, zygote हमने बनाया, एक male gamete का fusion, एक X-cell से, तो यह क्या बन गया, zygote, ठीक है, तो zygote के चारो तरफ क्या बनता है endosperm, जिसकी वज़ा से continuously beach जो होता है, जो embryo होता है, उसे nutrition मिलता है, now, जो fruit होता है, what is a fruit, मैंने आपको बताया, कि center में होता है embryo, center में क्या होता है embryo, embryo के चारो तरफ जितनी भी चीज़े हैं, वो सब fruit है, जैसे कि मैं example लेती हूँ mango, इस समय बहुत season में है mango, चीक है, अच्छा, मैं आप ध्यान से समय ना, कि जब आप आम को ऊपर का खा लेते हैं, तो इस फ्रूट, ठीक, उसके बाद जब आपन आम की जो उसकी अंदर की जो सीज रहती है, उसकी जो गुटली रहती है, जब आप उसको फोडते हैं, तो आप देखते हैं कि बीच तो अंदर है, तो उपर क्या है, उपर है इंडोस्पर्म, ठीक, आम को ध्यान में रखी है अपने, तो जब mango का जो फ्लेशी एरिया रहता है, वो है उसका fruit, ओके, जब आपने बीच के पाट को फोड़ा, कभी उसको तोड़ कर देखिएगा आज, इसमें बड़ा सीजन में हैं, उसको फोड़ कर देखेंगे, तो जो चीज फूट गई, जो चीज तूट गई, तो ब्रोक डाउन करेंगे, तो बीच से अंदर से एक छोटी सी चीज निकले अज़से कि वो है उसका यम्ःव्यों, जिसे आप बीच कहतें, और ऊपर जो हाड जा सा है वो है उसका एंडोस्पर्म, आईवास समझ में? तो जो सीड की उपर के चारो तरफ होता है आपका उसका फूट, तो सीड एज दडे इंडी उसके चारो तरफ होता है आपका फ्र उसके बाद endosperm उसके बाद seed ठीक है उसके बाद जो है तो fruit आप खाली जे मतलब आपने ovary खाली बचा क्या endosperm endosperm को तोड़िये फेक दीजे बचा क्या seed अब seed को वापस से जमीन पे लगा दीजे so embryo is the seed and ovary is the fruit okay fruit को खालेंगे तो बचेगा seed पर seed भी किसके अंदर होता है endosperm के अंदर तो आम का जो बीज होता है वो अंदर रहता उपर का जो cover रहता हो fruit उसके बाद होता है आपका endosperm ये चीज़ आद रखिएगा ठीक है so I hope कि आपको समझ में आ गया होगा और हमेशा ये जरूरी नहीं है कि ripe ovary को ही हम fruit कहें पर क्योंकि तुम 10th class में हो इसलिए हम ovary को fruit कह सकते हैं अलग-अलग method हैं अलग-अलग type के part को हम fruit कहते हैं पर आपको ये सीख रहा है कि जो ovary होती है वो है fruit अंदर जो चीज प्रेजन्ट है वो है seed, seed की ऊपर seed coat क्या है endosperm जिसका endosperm सब यूटिलाइज कर लिया embryo को वो soft होता है जिसका नहीं उटिलाइज कर पाए वो hard होता है जैसे की आपका mustard, mustard की ऊपर जो काला कवर रहता है जो आप जिसको आप राई कहते है mustard की ऊपर जो काला कवर रहता है वो उसका endosperm है mustard तो yellow होती है जो की उसका seed है now next thing is की fruit is developed from the ovary, formation of fruit and seed is simultaneous जैसे embryo develop होता है वैसे endosperm और ovary भी develop होती है तो दोनों एक साथ होते है fruit और seed ये दोनों result है fertilization के तो अगर fertilization नहीं होगा तो ना तो seed बनेगा और नहीं fruit बनेगा ये चीज़ याद रखना है तो ध्यान से देखेगा कि अंदर क्या है अब देखिए ये जो seed मैंने आपको बताया it is very very important और इससे आपको पूरी कहानी समझ में आ जाएगी ठीक है ये एक corn seed है corn seed मतलब समझ गए मक्का बुट्टा जिसको आप कहते है जनरली आजकल बड़ा trend में है वो तो इसके center पर जो part आपको दिखाई दे रहा है ये है इसका beach ठीक है जिससे आप embryo कहते हैं और embryo ही बाद में चलके बनता है seed ठीक है आप समझना ये जो seed है इसके just ऊपर का covering होता है endosperm अगर आप अपने corn के दानों को खाएं तो दाना अंदर होता है उसके उपर एक yellow color का cover होता है जिसको आप कहते है endosperm तो सबसे पहले हो गया embryo जिससे आप बाद में चलके क्या बनेगा seed इसके just ऊपर क्या बन गया endosperm और endosperm के होता है के ऊपर होता है seed coat okay समझ में आई बात so I hope कि यह चीज आपको समझ में आ गई होगी कि seed क्या होता है उसके ऊपर endosperm क्या होता है इसी तरीके से जैसे इसके ऊपर endosperm है यह पूरा पार्ट जो है reserve food material है इसी को collectively बहुत सारे लोग fruit भी कह देते हैं पर actually fruit is the covering और it is the ovary, mature ovary ठीक है So I hope कि आपको समझ में आ गया होगा what is double fertilization, triple fusion, कौन ovary, कौन fruit बनता है, कौन seed बनता है तो mature ovary is the fruit and mature embryo is the seed, seed की ऊपर जो covering है वो है endosperm जो continuously इसको nutrition supply करता है So this is all about the plant fertilization और reproduction in the plants इतने पूरे lecture में अभी भी मैं बोल रही हूं कि किसी को कोई भी परेशानी हो तो please let me know, I am with you तब तक के लिए इन वीडियो के साथ बने रहे है, in the next class we will deal with the reproduction in the human beings तब तक के लिए thank you so much Hello students, welcome to Magnet Brains, मैं हो शिप्रातिवारे और आज के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है So last class में हम लोगों नहीं ये पड़ा कि किस तरीके से plant में reproduction होता है, I hope कि वो आपको समझ में आ गया होगा और अगर नहीं समझ में आया तो please मुझे continuously message करती रहे है कुछ लोगों का doubt था कि अभी भी हमें ये समझ में नहीं आया कि ovule क्या है Ovule is the part of the ovary, ovule के अंदर embryo sack होता है जिसके अंदर बहुत सारे nucleus होते हैं और इसके से fertilize होता है आपका pollen grain का nucleus So ये बहुत जादा कोई difficult चीज नहीं थी, plant का reproduction अब बहुत असान है उसमें थोड़ा सा tricky part है double fertilization and triple fusion पर उस video में मैंने बार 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 वो चीजे बोली है तो I hope कि वो आपको समझ में आ गया होगा Now next thing जो आज आपको पढ़ना है वो है plant का जो आपने पढ़ लिया था, next thing जो आज आपको पढ़नी है वो है human being का reproduction यह अपने आप में पूरा पूरा एक chapter है, 12th class में हमने यह chapter पढ़ना है या जो लोग biology लेने वाले हैं उनको यह chapter आएगा So आज जो हम chapter पढ़ेंगे वो है male reproductive system, it is the second part of the reproduction, it is little bit difficult but not so difficult आज जो chapter हम पढ़ने वाले हैं उसमें male reproduction हम पहले पढ़ेंगे, उसके बाद female reproduction पढ़ेंगे Male reproduction जो होता है वो थोड़ा अलग होता है female reproduction में पर कहानी वही है जैसे आपने plant में पढ़ा था कि आपको fusion करना है male से female gamut का वैसे ही इसमें भी human beings में भी male और female gamut का fusion होता है प्रेसाइज होता है और थोड़ा ज्यादा time लेता है, plant का reproduction में इतना ज्यादा time नहीं लगता है और उतना ज्यादा precise हो यह ज़रूरी नहीं है pollen grain कहीं से भी आ सकते हैं पर इनके में perfect method होता है जिससे sperm will delivered into the female body then it will fuses with the ova ठीक है तो fertilization का basic concept वही है बस method of delivery of the sperm और the male gamut in the plant as well as in the human being will be different ठीक है तो लेट स्टार्ट कि क्या है reproduction system कहानी वही है बस method अलग है ठीक है so let's start देखे क्या है reproduction sexual reproduction plants में जैसा था वैसा ही animal में होता है जैसे plant में fusion of gametes होता है वैसी male में भी fusion of gametes होता है इसे ही आप sexual reproduction कहते हैं जैसे कि इसमें लिखा भी हुआ है reproduction resulting from the fusion of male gamete and the female gamete is called as sexual reproduction ठीक है अब human beings जो होते हैं इनमें दो separate sexes होते हैं that is why they are called as bisexual male और female इनमें अलग-अलग पाए जाते हैं male अलग होता है female अलग होता है they are distinguished in nature ठीक है individual of the two sexes so distinctive feature जैसा कि मैंने अभी आपको एक second पहले यही बताया था called as secondary sexual characteristics हमेशा याद रखिये कि कि किसी भी अगर आप human beings की बात कर रहे हैं तो किसी भी male या female को पहचानने का तरीका उसकी characters ही है ठीक है जो बाहर से आपको दिखाई देते हैं ठीक है आपको बाहर से क्या दिखाई देता है बाहर से यह दिखाई देता है कि अगर high pitch voice है अगर आवाज में थोड़ी सी पतली आवाज है तो वो लड़की होगी ठीक है अगर आप देखते हैं कि पेल्विक गर्डल कमर का हिस्सा चोड़ा है तो वो लड़की होगी अगर आप कंधा चोड़ा देखते हैं तो वो लड़का होगा तो कुल मिला कि यह जो physical appearance आपको दिखाई देते हैं बाहर यह होते हैं secondary sexual characteristics तो what is the primary sexual characteristics? Primary sexual characteristics आपको दिखाई नहीं देते क्योंकि यह होते हैं testis and ovary जिन मनुशियों के पास, जिन human beings के पास testis होता है वो उनका primary लक्षण है, primary character है, primary sexual character है और इन्हें हम male कहते हैं जिन human beings के पास ovary रहती है उन्हें हम females कहते हैं, these are the primary sexual characteristics जो आपको दिखाई नहीं देंगे बट secondary sexual characteristics जो male और female को distinguish करते हैं उन्हें अलग-अलग करते हैं वो आपको दिखाई देते हैं और आप दूर से देखके पैचान जाएंगे कि it is a female and it is a male okay, now next thing, such distinguished feature present in all the animals, even मैं तो कहुँ human beings की बात आप छोड़ दीजे, even आप गाय, भैस, इन सब में भी देखेंगे ना तो आपको male और female के बीच में perfect अंतर पता चल जाएगा तो जो भी multi-cellular मतलब जो भी ऐसे बड़े-बड़े organisms होते हैं, जो animals होते हैं, इन में आप male और female को आसानी से distinguish कर सकते हैं, क्योंकि आप human being है, इसलिए आपको human being को distinguish करना, अलग करना सबसे अच्छा आएगा दूसरी बात, एक समय ऐसा होता है, आप समझेंगे, जब एक छोटा बच्चा होता है, तो generally अगर हम देखें कि छोटे बच्चे में बहुत जादा अगर आप दूर से देखें, तो उनमें आप बहुत जादा कोई अंतर नहीं समझ पाएंगे, जब तक वो बोल नहीं पाते आपको लड़का लड़की जो हैं जब तक दूर से देखेंगे तो वो एक जैसे ही दिखाए देंगे, पर जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं, वैसे वैसे उनके शरीर में बहुत सारे बदलाव होते हैं, और ये बदलाव जो हैं, नहीं ही आप secondary sexual characteristics कहते हैं, और ये बदला से 13 जो एज हैं, यहां से changes जो होते हैं, वो शरीर में शुरू हो जाते हैं, जब ये change आपके शरीर में शुरू हो जाते हैं, तो it is called as puberty, it is called as what, puberty, हर organism में, either it is male और it is female, सब में ये changes आपको दिखाए देंगे, कुछ में ये pubertal age जो होती है, वो जल्दी आ जाती हैं, और क कोई animal हैं, तो उन में ऐसे changes आपको दिखाए देंगे, these changes are called as pubertal changes and the age when these changes will arrive in the body called as pubertal age, okay, so when these character will arrive, this is called as puberty and these character always arrives after the puberty, okay, now what is the definition of the puberty, let me tell you this, at the age at which the gametes and the sex hormone to be produced and the boy and girl become the sexually mature is called as puberty, हमेशा ये याद रखिए कि primary sexual characteristics जो होते हैं, ध्यान से समझीए जो मैं बोल रही हूं, क्योंकि आज जो मैं आपको बोलने जा रही हूं, इसमें आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको कुछ रटा विकेशन नहीं करना है, और जो है new education method है, उसमें हमेशा आपको जो रटने वाला concept है इसको reduce करना है, तो जितना जादा आप सुनेंगे, उतना जादा जो है आपको याद होगा, हमने content को बिल्कुल smart बना दिया है, और इसी आपको बहुत जादा रटने की जरूरत नहीं, अपने आप चीज़े समझ में मिले होते हैं, पर secondary sexual characteristics तब arise होते हैं, तब generate होते हैं, तब बनते हैं, जब शरीर में ये ovary और testis कुछ hormone निकालते हैं, इन hormones की वज़े से शरीर में कुछ ना कुछ बदलाव दिखता है, और इसी बदलाव को आप secondary sexual characteristics कहते हैं, इसका मतलब ये कि जब तक आपके body में testis क्या ovary से hormone, sexual hormones नहीं निकलेंगे, तब तक आपकी body में किसी भी प्रकार का दूसरा बदलाव नहीं आएगा, और जब तक दूसरा बदलाव नहीं आएगा, तब तक हम ये मान रहे हैं कि उस शरीर में puberty अभी नहीं arise हुई है, तो इस शरीर में puberty अभी नहीं अराइस हुई or the symptoms are called as secondary sexual characteristics, why it is called as symptom, it is not symptom, it is a character, okay, generally the female pubertal age is the 10 to 12 years, ठीक है, मैंने 11 to 13 बताया है, but it may be vary, okay, तो pubertal age जो female की है, वो है 10 से 12 साल और जो male होता है, उसकी age है 13 से 14 साल, it may vary from body to body, okay, so, next thing is the, कौन-कौन से secondary sexual characteristics हैं, जो की female में दिखाई देते हैं, जब उसकी ovary जो होती है, जब वो hormones निकालने लगती है, ध्यान से समझेगा, तो ovary तो बच्चे में जो female girl है, उसमें तो हमेशा सही है, ठीक है, हमेशा सही है, पर pubertal age जो है, वो तब आएगी जब ये ovary जो है, progesteron, estrogen, जो male hormones होते हैं, वो निकालना शुरू करती है, ठीक है, अच्छा, ये hormone क्या करते हैं, कि blood में घुल जाते हैं, और blood के माध्यम से, blood के help से, पूरे body में transport होते हैं, और जहां-जहां, blood के help से transport हो रहे हैं, मतलब body के हर पार्ट में जाएंगे, और body में अलग-अलग changes show करेंगे, So, it is the female, जो कि ये बता रही ही कि इसमें कौन-कौन से secondary sexual characteristics हैं, So, let me explain this, Generally, ये जो परेशानी है न, ये हर जो है, आप, even आप लोगों में शायद ये जो है, कुछ परेशानी शुरू हो भी रही होगी, Because you are at the gate of the puberty, ओके, First, जो आपको character दिखेगा, the skin becomes more oilier, ठीक है, जो आपका skin है, उसमें बहुत सारे pimple होगा, अच्छा, skin जिनकी dry है, उनमें कोई pimple नहीं होगा, but skin जिनका थोड़ा oily feel होता है, उनकी में और ज़्यादा oil secret होगा, and they start become so many pimples into your skin, जिसकी विजए से skin आपकी बहुत ज़्यादा oily दिखेगी और बहुत pimples भी दिखाए देंगे, So, जब यह आपका start होने लगे, it means you are the urge of the puberty, Now, next thing, the hair, जो है आपके पूरे body में, अंडराम से सारे hair, जो है, वो सारे sexual organs में hair की growth चिडू हो जाएगी, Now, next thing is the hip bone is the wider, it is the difference between the male and the female, okay, Male जो होता है उसका hip bone होमेशा जो है चोड़ा कम होता है, जब की female का hip bone जो होता है, वो हमेशा जादा होता है, The weight gain on the hips, the hips become wider because of the weight gain or fat deposition into the hips, that is why the hip bone or the hip area become larger, okay, the leg muscle get bigger and the stronger, you saw that the area of the lower abdomen, abdomen is the area of the below the diaphragm or the pate वाला जो area, it is called as abdomen, इसके नीचे का जितना भी area होता है, इसे हम कहते हैं below abdomen, below abdomen में hip का area आता है और पैर का area आता है, तो आपको पैर मोटे दिखाई देंगे और hip जो है वो चौड़ी दिखाई देगी, Now, next thing is the, मैंने आपको बताया कि body में, पूरे body में hair growth होने लेगे, जिसमें sexual organs भी है, वहाँ पर भी, body becomes more curvier, ठीक है, body becomes more curvier का मतलब यह है कि your sexual organ become large, ठीक है, उसके बाद hip bone become broad, तो इसलिए body जो है वो आपको कर्व वाली जादा दिखाई देगी, So, these are the some sexual characteristics of the female, ठीक है, कुछ characteristics है female कि और मैं आपको बताती हूँ कि कौन-कौन से होते हैं, ठीक है, widening of the pelvis, pelvis का मतलब कमर होता है, ओके, high pitch voice, it is the one of the character of the distinguish करने के लिए male और female को कैसे आप अलग करते हैं, high pitch voice, ठीक है, female की जो होती हो high pitch voice होती, high pitch voice का मतलब होता है, पतली आवाज, और थोड़ा सा आवाज में कन-कनाहट होगी, ठीक है, वो सुरीली होगी, बट थोड़ा से एक आवाज में कन-कनाहट आपको फील होगी, it is called as high pitch voice, ओके, तो जब आपको कन-कन-कन ऐसी तेज आवाज, तीखी आवाज आए, it is called as high pitch voice, जो की लड़कियों में होती है, और समय के साथ ही और ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, growth of the hair armpits are around the pubic area, pubic area is the area of the sexual organ, ठीक है, initiation of the menstruation cycle, ठीक है, यह आपको पढ़ाऊंगी में, growth of the memory glands of the breast, यह भी secondary sexual characteristics है, darkening in the area of the genital area, sexual area or the sexual organ become dark, maturation of the secondary sexual organ like the fallopian tube and the uterus, uterus में भी enlargement होने लगता है, क्योंकि बड़े होकर uterus अगर बड़ा नहीं हुआ, तो बच्चे को hold कर पाना is very difficult, so these are the secondary sexual characteristics of the female, और यह characters जिन में भी होते हैं, वो distinguish करते हैं उन्हें male से, उन्हें distinguish करते हैं male से, so these are the characters, now let's talk about the secondary sexual characteristics in the male, female we discussed, just opposite होगा male का, ठीक है, skin become oilier, लड़कों में भी यह परिशानी हमेशा बड़ी रहेगी, तो अगर आपका skin oily लगता है, मतलब secondary sexual characteristics, मतलब आपके testis से testohistoron hormone निकलने लगा है, और वो आपके body में secondary sexual characteristics को develop कर रहा है, shoulder become wider, अच्छा, shoulder जो होता है, लड़कियों का कम हो जाता है, पर लड़कों का चौड़ा हो जाता है, facial hair, beard आने लगेगी आपकी, beard and mustache, hair under the arm, same thing, उसके बाद pubic hair, same with the genital organ में hair growth होगी, चैक है, उसके बाद chest, neck, leg, muscle, यह सब चीज़े strong हो जाएगी, तो यह सब जो है, same है with the female, पर अगर मैं बात करूँगी, आवास की, अगर मैं किस की बात करूँ, आवास की, तो आवास जो होती है, वो भारी हो जाती है, फीमेल की कैसी हो जाती है, पतली हो जाती है, पर लड़कों की क्या हो जाती है, भारी हो जाती है ठीक है डीपनिंग ओफ वाइस जिसे आप कहते हैं डीपनिंग मतलब बहुत भारी आवाज आएगी आपको तो यह जो टेस्टीस का डवलपमेंट होता है इंक्रीज आक्टिविटी ओस्वेट एंड सिबेशियस सिबेशियस ग्लैंट वह ग्लैंट होती हैं बच्चों जो आइल निकलती हैं तो पसीना भी बहुत ज़ादा आता है और ओली पिंपल्स बहुत ज़ादा हो जाते हैं और जनाइटल ओर्रगन्स जो होते हैं वह भी डाक में हो तो लोगों का प्लग एज बहुत पीछे चला जाता है हम 11 से 13 साल 10 से 13 साल 10 से 12 साल जो है फीमेल की मान रहें और 13 से 14 साल 15 साल हम मेल की मान रहें यह एज जो है डिपेंड करती है कि आप कितना जल्दी मैच्वर हो रहे हैं अगर आपका शरीर का मैच्वरेशन टेस्टोस्टेडोन हॉर्मोन जिससे से केंडे सेक्शुल कारेक्रेस्टिक जल्दी आएंगे सेम विद फीमेल अगर ओवरी जल्दी हो गई तो ओवरी से निकलने वाले हॉर्मोन जल्दी निकलेंगे जिससे से केंडे सेक्शुल कारेक्रेस्टिक जल्दी आएंगे यह बत आपके NCRT में दी हुई है और यह बाकी various examinations के लिए बहुत important है So in the next class we will deal with the male reproductive system So it is the introductory part of the reproductive system I hope you got it Next class में इसके आगे के details के बारे में पढ़ेंगे कि बहुत जादा कोई tough part नहीं है क्योंकि you are at the urge of the puberty So you very well known about these characters So I don't think so कि इसमें कोई confusion होगा तब तक के लिए videos को देखते रहे Next class में हम next video के साथ मिलेंगे Thank you so much Hello students, welcome to Magnet Brains मैं हो शिप्रातिवारी और आज के इस video में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है So last class में हम लोगोंने reproductive system human beings में शुरू कर लिया था उसमें मैंने आपको पढ़ा दिया था कि कौन-कौन से secondary sexual characteristics होते और मैंने आपको बताया था कि primary sexual characteristics कौन-कौन से होते हैं It means अगर मैं इसका quick revision दू तो development of testis and the ovary is the primary sexual characteristics जो की आपको बजपन से ही मिले होते हैं And development of various characters at the certain age, at after the certain age is called secondary sexual characteristics The pubertal age of the female is 10 to 12 or 13 years and 13 to 15 years is the male pubertal age इस age को आप कहते हैं pubertal age, यहाँ से secondary sexual characteristics शुरू हो जाते हैं और इस age को या इस stage को आप कहते हैं puberty So let's start with a separate video of the male reproductive system अब हम अलग-अलग पढ़ेंगे कि male reproductive system में कौन से part होते हैं, वो कैसे क्या काम करते हैं और उनका क्या function है So let's start reproductive system चाहे हम किसी की भी बात करें, चाहे male की बात करें, चाहे female की बात करें इनमें होता है primary reproductive system और एक होता है accessory reproductive system Now let me explain what is the primary reproductive system या primary reproductive organ So primary reproductive organ की बारे में अगर मैं बात करूँ तो primary reproductive organ होता है ovary ठेक in the female और testis in the male पर क्योंकि हम अभी किसकी बात कर रहे है male की तो यह हो गया है आपका testis ठेक तो primary sexual organ या primary reproductive system या primary reproductive organ in the male is the testis अगर मैं बात करूँ accessory की ठेक या इसी को अब secondary भी कह सकते हैं secondary reproductive organ तो accessory is the part of the male reproductive system जो primary को help करता है primary को help कौन कौन करता है जैसे कि उसकी जितनी भी ducts होती ducts मतलब क्या होता है बच्चो ducts मतलब pipe तो जितना भी pipe वगरा उसके चारो तरफ जितनी भी glands वगरा सब present होती है उसकी चारो तरफ उन सब को हम accessory reproductive part कहते हैं ठीक है जैसे कि अगर मैं बात करूँ epididymus हो गया ये part जैसे वासा इफ्रेंशिया हो गया जैसे कि वासा डिफ्रेंशिया हो गया जैसे कि आपकी glands हो गई जैसे से minor vesicle prostate ये सब जो होते हैं ये सब accessory part होते हैं reproductive system के इसका मतलब ये कि primary होना तो जरूरी ही है अगर primary नहीं होगा तो accessory हो भी जाए तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो first step of the male reproductive system is the development of the testis which is followed by the function of the accessory reproductive organ ठीक है तो accessory में थोड़ा उपर नीचे हो जाएगा तो चलेगा पर अगर primary में किसी भी प्रकार का damage हुआ तो इससे accessory को फर्क पड़ेगा और accessory भी काम करना बन कर देगा या वो काम भी करेगा तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा ओके so I think you got the you got my point so primary is the essential part accessory is the supporting part accessory will support the primary part or the testis or the ovary okay so I think you got my point what I am trying to say now let's start the part of the male reproductive system जिसमे सबसे पहले हम लो primary reproductive organ पड़ेंगे जो कि है testis ठीक है ध्यान से देखिएगा तो देखिए यह है आपकी human beings में यह होते है testis ठीक है यह जो आपको दिखाई दे रहे हैं this is called as testis ठीक है testis जो होते हैं it is a oval shape structure ठीक पहले मैं आपको समझा देती हूँ testis is the oval shape structure अगर मैं color का जो आपको दिखाई दे रहा it is a testis we human beings or the male reproductive system has two testis oval in shape okay इसके ऊपर यह एक जो आपको यह दिखाई दे रहा it is called as scrotum scrotum is a sack like it is a packet of the testis जिसमे testis held down करता है now let's talk about our point कि हम testis के बारे में बात कर रहे है what is it ठीक है तो human beings के पास दो testis होते हैं oval होते हैं यह male sex organ है अब मेरी बात को ध्यान से समझिएगा ठीक है अब यह होते है't होते हैं below the abdominal cavity यह आपको याज रखना है तो यह present होते हैं below the abdominal cavity abdominal cavity के नीचे ठीक है ठीक है अब यह जो head on करते हैं abdominal cavity के नीचे अब ध्यान से समझेगा अब आपके जो testis होता है उसमें ध्यान से देखिए it is a diagram of the testis ध्यान से समझेगा यह जो आपको दिख रहा है इस पार्ट को छोड़ दीजे अभी इस पार्ट को छोड़ दीजे अभी I am talking about only this part ठीक अब यह जो आपको दिखाई दे रहे हैं chamber जैसे देखिए यह जो आपको chamber दिखाई दे रहे हैं इनको आप कहते हैं lobule क्या कहते हैं lobule ओके तो आपके testis में होते हैं chamber क्या होते हैं chamber तो testis has the chamber and these chambers are called as lobules ओके lobules कहलाते हैं यह lobules करीब 15 से 20 हो सकते हैं so testis is the oval shape structure यह diagram को आपको ध्यान से देखना है कि testis एक oval shape structure होता है जिसके अंदर यह compartment जैसे segment यह compartment जैसे box present होते हैं in compartment जैसे box को हम लोग से कहते हैं lobules that is it क्या कहते हैं lobules यह होते हैं करीब 15 से 20 अब इतनी बात आपको समझ में आई ओके यह तो समझ में आ गया होगा इसमें कोई confusion नहीं है तो testis is the oval shape structure जिसमें करीब 15 से 20 compartment like structure present होते हैं जिनने हम lobules कहते हैं अब इन lobules में देखिए ऐसे round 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 tubes आपको दिखाई दे रही है हां मेडम दिखाई दे रही है तो यह जो tubes होती है इन्हें हम कहते हैं बच्चों जो semi-farious tubule ठीक है क्या कहते है semi-farious tubule अच्छा यह याद नहीं हो तो tubule याद रख लेना ठीक semi-farious tubule होती है 3 से 4 ठीक एक lobule में 3 से 4 semi-farious tubules होती हैं ध्यान से समझिएगा तो अगर मैं यह बात करूँ ध्यान से समझिए तो यह जो compartment आपको दिखाई दे रहे हैं इन compartment में present होती है tubes तो यह जो हो गया semi-farious lobule और lobule के अंदर होती है semi-farious tubule ठीक है ध्यान से समझिए इस बात को कि testis is the oval shape structure उसमें ऐसे compartment बने रहते हैं इन compartment को हम lobule यह semi-farious lobule कह सकते हैं इनके अंदर छोटी-छोटी tubes होती है lobule कितने 15 to 20 और हर lobule में 3-4 tubes हैं बहुत पतली-पतली tubes हैं जिने हम semi-farious tubule कहते हैं एक lobule में 3-4 semi-farious tubule present होती हैं why it is called as semi-farious tubule क्योंकि यह sperms बनाती हैं these tubules are responsible for the formation of sperms इस चीज को याद रखियेगा so consist of semi-farious tubule where the sperms are produced semi-farious tubule कहां है semi-farious lobule में why it is called as semi-farious tubule because it is responsible for the formation of sperms okay now next thing testes जो होता है बिलकुल ध्यान से समझेगा मैं आपको एक-एक चीज समझा रही हूँ इसमें यह आपको समझ में आ गया होगा so lobule और tubule आपको समझ में आया ठीक है तो यह हो गया semi-farious tubules अंदर वाला यह हो गया lobule tubules, lobule है 15-20 और उसके अंदर जो tubes हैं पतली-पतली वो है 3-4 हाँ मैडम इत्ती बार तो हमें समझ में आ गई now next thing is कि यह जो semi-farious tubules होते हैं यह जो आपको दिख रहा है ध्यान से समझेगा यह जो आपको lobule दिख रहा है इसमें छोटी-छोटी ऐसे cells present होती है ठीक यह देखिए छोटी-छोटी cells present होती है यह जो lobule है क्या है lobule जो compartment है इस compartment में छोटी-छोटी cells present होती है बच्चो इन cells को हम कहते लेडिक cells क्या कहते हैं लेडिक cells very important for the competitive examination इसे हम कहते हैं लेडिक cells यह लेडिक cells जो होती है बटा वो निकालती है टेस्टोस्टिरोन क्या निकालती है टेस्टोस्टिरोन यह male hormone होता है सिर्व एक ही male hormone जो होता है वो male body निकालती है मतलब testes निकालता है अगर आप से कभी कोई ये question पूछे कि कौन सी cell testosterone निकालती है तो ledic cell निकालती है ledic cell कहां present होती है lobule में present होती है तो testes एक oval shape structure है जिसमें compartment present होते है इन compartment को हम seminiferous lobule कहते है इसके अंदर fine fine tubes होती है जिने हम seminiferous tubule कहते है tubes मतलब tubule department के इन छोटी-छोटी cells होती है इन cells को हम ledic cells कहते है ledic cells कहते है और ये ledic cell testosterone hormone निकालती है testosterone hormone male body से निकलने वाला सिर्फ एक single hormone होता है ठीक है आई बात समझ में नाव नेक्स तिंग इस ये रखिए यहां पर लिखा हुआ है the male sex hormone is called as testosterone this hormone produces by the ledic cell which brings about the changes and appearance of the boy at the puberty यही testosterone testis को भी develop कराता है sperm भी बनाता है और male में सारे characters बनाने के लिए appear करवाने के लिए responsible है तो I hope यह आपको समझ में आ गया होगा इसमें कोई बहुत बड़ा science रही है oval shape का structure है छोटे-छोटे compartment बनाना मैं बना के भी सिखाती भी हूँ तो घबराना नहीं है इन tubes को आप कहते है seminiferous tubule इन में जो छोटी-छोटी cells lobule के अंदर नोट tube के अंदर ठीक उसे कहते है ledic cell जो कि testosterone का secretion करती है ठीक है यह समझ में आई बात इसमें I don't think so कि कोई परिशानी होगी take the screenshot of this slide this is all about the testis okay testis जो होता है जन्म के पहले वो होता है abdominal cavity में ठीक है जन्म के पहले इस प्रेजन इन इन तो the abdominal cavity पर जैसे ही जन्म होता है वैसे ही the testis will descend down descend down का मतलब नीचे आजाता है into the sack or the pouch like structure called as scrotum okay so the testis will descend down into the pouch like structure called as scrotum this will provide the perfect environment for the development of sperms ठीक है तो ये आपको समझ में आया पहले वो abdominal cavity में रहता है पर जन्म होने वाला रहता है तो वो descend down होका scrotum में आजाता है मादम scrotum क्या है ये मैं अभी आपको बताने वाली हूँ ठीक है तो उनको operate करके हम scrotum sack में ला सकते हैं इसमें कोई बहुत बड़ी परेशानी नहीं है ठीक है So I hope you got this point testis is responsible main काम इसका ये है कि testosterone निकालो और इन सेमेनी फेरस टीबूल में sperms को बनवाओ ठीक है सेमेनी फेरस ट्यूब्स के अंदर ही सेमेनी फेरस ट्यूब्स के अंदर ये ऐसा होता है ठीक है जो मेल होते है जैसे मेल बूल्स होते है जिन से खेती करवानी होती है उनका जो testis होता है उसको crush कर देते है क्योंकि testosterone निकलेगा देविल एनर्जाइज एन देविल रिलीज और ये इनर्जी इन्ट वेरियस प्रोसेश प्रोसेश तो वह अपना खेतवेत में काम नहीं कर पाएंगे तो पीपल विल क्रश्ट टेस्टीस अंदर प्रोसेश काल्ड अस केस्ट्रेशन केस्ट्रेशन कहलाता है ये ताकि testosterone निकले ही ने ताकि वो पूरे दिन सिर्फ काम ही करते रहें तो ये वेरियस फैक्ट्स हैं अबाउट टेस्टीस I hope कि ये आपको समझ में आ गया होगा ठीक है एक जो चीज में अब आपको ये आपने स्क्रीन शॉट ले लिया होगा अब जो चीज में आपको बता रही हूँ वो ध्यान से समझेगा कि testosterone जो है वो क्या बनाता है ठीक है testosterone is responsible for the formation of sperm ठीक है क्या बनवाता है ये formation of sperm ठीक है अच्छा ये formation of sperm हम बोल रहे हैं तो क्यों ना हम इसे एक नया term दे दे ठीक है इस term को हम आज से कहेंगे बिटा स्पर मैटो जैनेसिस क्या कहेंगे हम इस आज से स्पर मैटोजैनेसिस का मतलब होता है बनाना और पर मैटो का मतलब स्पर को ठीक है तो formation of sperm इताहिंवाइ donor सच है स्परमेटोजनेसिस बहुल दो तो अब मैं आपको एक और आपको बता देती हूं कि मैंने क्या पढ़ाया टेस्टीज इदा ओवल शेप स्ट्रक्चर उसमें कमपार्टमेंट ट्रेजेंट होते हैं कमपार्टमेंट को अब सेमेनिफेरस लोबियूल कहते हैं लोबियूल 15 से 20 होते हैं लेडिंग सेल टेस्टोस्टेरोन का सिक्रीशन करती हैं और उसी के इंफ्लुएंस में टेस्टोस्टेरोन निकलता है और वो जाके समेनिफेरस टुबूल को बोलता है चलो स्परम बनाना शुरू करो ये एक कंटीनियस प्रोसेस है जो कंटीनिव चलती रहती है जिससे टेस्टी में कंटीनियस स्परम का फॉर्मेशन होता रहता है So I hope you got my point टेस्टी आपको समझ में आ गया होगा अब हम आगे की और चलते हैं कि next part क्या है ध्यान से देखिएगा स्क्रॉटम ठीक है This part is called as scrotum ठीक है यह जो आपको यह ऐसा part दिखाई दे रहा It is called as scrotum ठीक है तो आपको जो टेस्टी जो होता है वो abdominal cavity के बाहर जो है hold on करता है held on करता है वो एक pouch like structure में रहता है जिसे हम कहते है scrotum scrotum is a pouch ठीक है That is it It is also called as scrotal sack ठीक है तो it is also called as scrotal sack भी कहा जा सकता है It is present on the outside अच्छा है Normally body का temperature हम यह मानते हैं कि 37 degree centigrade होता है पर हमेशा यह चीज़ याद रखना कि जो है testis scrotal sack में body के बाहर रही इस लिए रहा है अगर मैं इस diagram को देखू कि testis जो है वो हमेशा This is your body यह हमेशा body के बाहर रही इस लिए रहा है क्योंकि sperm के formation के लिए हमेशा body temperature से 2 से 3 degree कम चाहिए Getting my point कि if you want to make the sperm the temperature should be 2 to 3 degree lower than the body temperature otherwise the sperm will not formed तो अगर scrotal sack में testis will held down due to for the formation of sperm it always maintains the temperature for it the temperature of the scrotal sack is always been 2 to 3 degree lower than the body temperature okay it always adjusts the position of the testis it will shrink during the cold thick it will this part will shrink during the cold and it will expand in the summer तो यह जो होता है यह आपके आपको testis को proper environment भी देता है और उसे position भी देता है तो यहां पर लिखा है it is present outside the abdominal cavity as a sperm formed here this requires a lower temperature how much lower 2 to 3 degree ठीक 2 to 3 degree centigrade lower than the normal body temperature I hope you got my point ठीक है कि scrotal sack जो है वो क्या होता है pouch like structure होता है testis इसके अंदर ही पाया जाता है ठीक तो आप यह समझ गए होंगे ठीक है इसमें किसी भी प्रकार की कोई परिशानी नहीं होनी चाहिए अब structure को ध्यान से देखिएगा फिर से now ध्यान से देखिए इधर आजाईए अब आपकी जितनी भी seminiferous tubule हैं यहां पर जाकर इकठा हो रही है ध्यान से देखो जितनी भी seminiferous tubule हैं वो सब यहां पर जाकर इकठा हो रही है हाँ मैडम यहां पर समझ में आया और उसके बाद ध्यान से देखो उसके बाद जाकर यह बाहर निकल रही है इस yellow-yellow tube में let me draw this from the different color why I am always using this blue color ठीक so you people always think कि इनको blue color बड़ा पसंदे पर ऐसा नहीं है ठीक है चलो आजाओ तो यह देखो यह सारी जो seminiferous tubule है वो इस जगह पर जाकर इकठा हो गई यह देखो इकठा हो गई नहीं यहां पर यह वाला पार्ट देखो इस पार्ट पर जाके कठा हो गई नहीं सारी seminiferous tubule हाँ मैड़म यह समझ में आ गया कि यहां पर कठा हो गई उसके बाद हर seminiferous tubule देखो yellow color के yellow color से जो है बाहर खुल रही है ठीक yellow color से बाहर खुल रही है देखो yellow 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 दिख रहा है आपको बाहर खुल रही है, तो this is called as efferent ductules यह इसी को आप कहते है वासा efferentia, ठीक है, so all the seminiferous tubules are collected at this area, इसको आप rated testis कहते हैं, नहीं याद करना है, काम का नहीं है, so all the seminiferous tubules will collected into this area, यह देखो सारी seminiferous tubules क्या है, जहां पर sperm बनता है, सब इस area पर collect हो जाएंगी और collect होकर वो बाहर निकलेंगी, तो collect होकर बाहर निकलेंगी, तो 1-1 seminiferous tubules बाहर निकलेंगी, वो सब 2-4-5, 1-1 में join होकर बाहर निकलेंगी, और जब joining होकर बाहर निकली, तो इस join को आप कहते हैं, वासा efferentia, so we have 5-6 वासा efferentia, which will exit out from the testis and take the sperm from the testis and go outside, ठीक है, तो फिर से मेरी बात को जिएगा कि मैं क्या कह रही हूँ, जितना भी seminiferous tubules, सब seminiferous tubules ने sperm बना लिया है, ठीक है, अब ये क्या करेंगी, सब 1-1-1-1 में join हो जाएंगी, ठीक, पूरी एक साथ join होकर वासा efferentia बनाएंगी, तो वासा efferentia एक नहीं है, वासा efferentia 4-5 है, पर वो है क्या joining of all the seminiferous tub will join into 4-5 वासा efferentia, getting my point, all the seminiferous tubule will join into the 4-5 वासा efferentia and take the sperm outside, okay, getting my point, take the sperm outside, okay, so this yellow area is called as वासा efferentia, we have 5-6, so 4-5 वासा efferentia, which will take the sperm from the testes and goes outside, okay, तो यहाँ पर सारी seminiferous tubules जो है, वो है कथा हो गई और फिर वो 4-5 वासा efferentia में सारा sperms को डोनेट कर दिया, so I think you got my point, what is the वासा efferentia, वासा efferentia will take the sperm outside from testes, okay, चलिए देखिए, the seminiferous, देखिए, वासा efferentia is 10-12, it may vary, it may 5-12 or 5-15 also, ठीक है, तो मैंने आपको 5-10 बताया, 4 से पाच बताया, it may vary, okay, vary कर सकता ही, so from the seminiferous tubule, the sperm are passed into the network, ठीक है, मैं आपको यहाँ पर एक डायराम भी बताती हूँ बना के, so suppose that this is your testes, okay, now this is the compartment like structure, okay, this is the compartment like structure, okay, हाँ माडम यह समझ में आया हमें, this is the compartment like structure called as seminiferous lobule, ठीक, this is seminiferous lobule, हाँ यह समझ में आ गया, seminiferous lobule के अंदर क्या present होते हैं, छोटे-छोटे tube like structure called as seminiferous tubules, अब इसके अंदर में yellow color का क्या बना रही हूँ, seminiferous tubules, ठीक है, यह हो गए, seminiferous tubules, okay, these are the seminiferous tubules, all the seminiferous tubules, ठीक है, all the seminiferous tubules will open into, all the seminiferous tubules will open into this area, all the seminiferous tubules will open into this area, getting my point, this area, ठीक, all the seminiferous tubules will open into this area, ठीक, उसके बाद यहां से क्या निकलेगी, यहां से निकलेगी, करीब 10 से बारा, छोटी-छोटी-छोटी pipes, नियांस समझे, 10 से बारा, छोटी-छोटी-छोटी pipe, there is no so much, there is no much space, okay, So, I can draw 10 to 12 because यह बहुत जादा हो जाएगा. ठीक, this is called as vasa efferentia. This is called as vasa efferentia या vasa efferents भी कह सकते हैं. ठीक, so this is lobule, this is seminiferous lobule. ठीक, this is seminiferous tubule. ठीक है, okay. ठीक, this is your scrotal sac. This is your scrotal sac. समझ में आ रहा है न, scrotal sac, okay. This is rated testis, जहां पर सारी चीजे कलेक्ट हो रही हैं. सारी seminiferous tubule और यह आपकी vasa efferentia. अब यह जाएगी epididymus में. So, I hope यह कितनी होती हैं? 10 से 12. ठीक, it may vary, यह vary कर सकती हैं. So, I hope you got my point. This is the diagram. I hope you got this. से आपको समझ में आ गया होगा. ठीक, so, आज हमने vasa efferentia सी का, हमने testis सी का, हमने scrotum सी का. I hope कि इतना पार्ट आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा. In the next class, we will deal with the other part of the male reproductive system. यह बहुत जादा बड़ा नहीं बना रहे हैं, ताकि आपको एक पार्ट में थोड़ा-थोड़ा समझ में आता जाए. ठीक है? Next class में इसके आगे के बारे में बात करेंगे. तब तक आप इन वीडियो के साथ बने रहे हैं. Thank you so much. Hello students, welcome to Magnet Brains. आप सभी का इस वीडियो में फिर से एक बार स्वागत है. Last class में हम लोगों ने क्या पढ़ा था? Last class में हम लोगों ने पढ़ा था पूरा male reproductive system में वासा इफ्रेंशिया तक. I hope कि वो पार्ट आपको समझ में आ गया होगा. आज हम एपीडीडाइमस के बारे में पढ़ रहे हैं. पर एपीडीडाइमस को भी पढ़ाने से पहले मैं आपको एक डाइग्राम से ही इसको समझाओंगी. तो घबराना नहीं है. हर चीज का solution होता है. Okay? So, testis के shape का होता है? Testis होता है madam, oval shape का. चलो, oval shape का बना लो. जैसे-जैसे जो-जो मैं बोलते जा रही हूँ, वही-वही मैं ड्रॉ कर रही हूँ. कुछ भी अलग से मैंने ने ड्रॉ किया. So, we have compartments in the testis called as lobules. देखो, मैंने lobules बना दे. जिसको आप seminiferous lobules कहते हैं. हम इसे seminiferous lobule क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें sperm बनते हैं. ठीक है? Lobules मतलब घर. उसके बाद इनमें tubes होती हैं. देखो, ऐसे करके tubes बना दी. मैंने इसको आपने कहा seminiferous tubule. देखो, मैं बनाने का तरीका बता रही हूँ. ठीक? So, this is the lobule, this is the tubule. ये बात मैंने आपको अच्छे से समझा दी थी. ठीक है? उसके बाद ये सारी जो tubules हैं, वो इस जगह पर जाकर खुलेंगी. ठीक है? ये देखो, इस जगह पर जाकर खुलेंगी. इस जगह को rated testis कहते हैं, याद नहीं होगा, तो कोई tension नहीं है. ठीक है? तो इस जगह को तुमने क्या कह दिया? तुमने इस जगह को कहा rated testis, याद नहीं है, तो कोई tension नहीं है. ये माडम ने बता दिया, ठीक है, चलो. उसके बाद से यहाँ से 10 से 12 tubes निकलती हैं. ठीक है? इन 10 से 12 tubes को हम वासाई फ्रेंशिया कहते हैं, ठीक है? ठीक है? अब ध्यान से मैं लेबलिंग कर रही हूं, उसको ध्यान से समझेगा, लेबलिंग क्या कर रही हूं? ठीक, या इसी को आप फ्रेंस भी कह सकते हैं, हाँ मैडम कह तो सकते हैं, ठीक, ठीक, थोड़ा मोटे कलर से लिखते हैं, नहीं तो फिर कुछ लोग बोलने लगेंगे कि दिखा ही नहीं हमें ओके यह वासा इफ्रेंशिया कहां जाकर open हो रही है यह जाकर open हो रही है एक structure में जिसे हम कहते हैं epididymus क्या कहते हैं epididymus ओके this is called as epididymus ओके डन यह समझ में आया तो जितने भी sperm है जो की अभी mature नहीं हुए है वो सब कहां जा रहे हैS epididymus में यह समझ में आया आपको हा nevertheless समझ में आ गया अब epididymus के भी तीन हिससे हैं जैसे कि यह वाला हिस्सा होता है head एक यह वाला हिस्सा होता है body और यह वाला हिस्सा होता तेल थेक आई होप कि आपको समझ में आ गया को जो मैंने बोला वही मैंने बना है टेस्टीज इस दोवल शेप स्ट्ट्चर जिसमें कमपार्टमेंट होते हैं बनाने के बाद सारा संफप वासाई इस नहीं एसे आपड़िवयम्स को दियुते हैं वह इस पासे इन्टो थे पाइंट्यू तोत देखो क्यार्ट कोली तुबा पार्ट होता है Epididymus जो है वो एक औरगन है जो की Testis के back में Back मतला भी देखो पीछे वाला हिस्सा है Testis के back में उपर से नीचे की और फैला होता है हाँ मैडम फैला हुआ है Testis में उपर से नीचे की और फैला हुआ होता है ठेक अब उपर से नीचे फैला होने के साथ-साथ अब तेंप्रेरी स्टॉरब करताय इस ओप को भूалा डाइग्राम आपको बनाने में समझ में आ गया होगा आप अपने शैसे कर सकते हैं कोई टेंशन की बात नहीं है यहा नेक्स तेंग इसको मैं आपको पहले वाले डाइग्राम से और समझाती हू 기 क्या है देखिएगा तो यह इतनी भी वासाई फ्रेंशिया है वह सब किस में कुली एपिडी डाइमस में कुली एपिडी डाइमस देखो यह देखो यह वाला हिस्सा यह एक टुबिलर पार्ट है कि नहीं है ऐसा ही बनाया था मैंने बस थोड़ी तीम ले बनाई थी तो ऐसे ऐसे पार्ट होता है जो कि आपका टेस्टी उससे उपर से लेकर नीचे तक फैला होता है जितना भी वासाई वासाई फ्रेंशिया स्पर्म देरी होती वह सब एपिडी डाइमस में जाता है तेंपरेरी स्टोर करता है और से परफेक्ट एंवार्मेंट देता है ताकि वह देखो कोईल निकल रही है ट्यूब इस कोयल ट्यूब इस वासाई डिफरेंशिया या वासाई डिफरेंश वासाई दिफरेंश को हम स्पर्म डख्क के नाम से भी जानते हैं तो आइधिंग यू गॉत मैं पॉइंट कि मैंने कहा क्या कि आपकी जो एपिडी डाइमस है सप देखो ऐसी बनाया है और इस एपिडी डाइमस से निकलेगी आपकी क्या वासाई डिफरेंश या तो इस यूर वासाई डिफरेंश या डिफरेंश या कुछ भी कह सकते हैं तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा तो इस वासाई डिफरेंश या वासाई डिफरेंश यह sperm duct भी कहते हैं इसमें कोई बहुत ज़्यादा कलाकारी नहीं बड़ा ही simple diagram है इसमें कुछ भी याद नहीं करना है तो छोड़ देना कुछ याद नहीं करना है समझा दिया बस इतना काफी है ओके नव नेक्स थिंग वासा डिफरेंशिया देखिए यह sperm duct होती है जो कि epididymus से निकलती है और इसे हम sperm duct कहते हैं और यह sperm को लेकर बाहर की ओर जाती है नव sperm duct will open into the male urethra इस male penis इसमें एरेक्टाइल टिशू होते हैं जो कि highly rich blood supply होती है male urethra is the male penis is the main common outlet for the urine as well as the sperm so the sperm duct will open into the urethra how it will open into the urethra I will tell you later so male urethra is the connection of both urine as well as the sperm the sperm duct will go on to the urethra mechanism I will tell you it later जहे के so but it never carries both them in the same time दोनो एक साथ नही निकल सक्ते it contain the erectile tissues they have rich blood supply once the blood vessels are vacant then it means the urethra or the male reproductive organ or the male urethra will lose once the blood will fill into these tissue it will erectile and it will ready for the sexual activity okay so I think you got this point what is the male urethra and male penis it is called as तो आपने male reproductive system में क्या क्या पढ़ा वो मैं आब आपको समझाती हूं ठेक है ध्यान से देखेगा okay so we have testes how many testes two testes take a round structure it will covered by the sac like structure called as scrotum okay the testes will cover this folded structure testes have the compartment like have the compartment like structure called as seminiferous libule seminiferous libule contains some small small tubules called as seminiferous tubules seminiferous tubules are responsible for the spermatogenesis spermatogenesis is the process in which we get form the sperms so many small cells present outside the seminiferous tubules called as leading cells leading cells are responsible for the secretion of testosterone testosterone is the only male hormone which are responsible for the primary and secondary sexual characteristics then all the sperm which are formed into the seminiferous tubule will open into the vasifrentia vasifrentia we have 10 to 12 vasifrentia into our male reproductive system all the vasifrentia will open into this tube like structure this tubular folded like structure called as epididymus epididymus is the folded structure which lays down into back side of the testes from upper to lower side it provides the perfect temperature it provides the perfect environment for the storage of sperm so that the sperm get developed then after the development of sperm there is one pipe called as vasifrentia will open from the epididymus all the sperm will went into the vasifrentia not efferentia efferentia will deliver the sperm from testes to epididymus okay then vasifrentia will take the sperm and open into the of the male urethra male urethra is the opening of the urine as well as the sperm it has the erectile tissue when it is vacant it is loose but when it is filled with the blood it will erect and start or ready for the sexual activity so this is all about the male reproductive system that is all about the male reproductive system मैंने आपको जितने भी पार्ट थे male reproductive system में सब कुछ बता दिया next part में मैं आपको glands बताऊंगी कि male part में कौन सी glands होती है और उनका function क्या होता है इसमें भी अगर आपको कोई confusion हो जो कि मैंने दो-तीन बार revise भी करवा दिया है अगर कोई confusion हो तो please let me know तब तक आप इन वीडियो के साथ बने रहिए और next class में फिर मिलेंगे Thank you so much Hello students, welcome to all of you in the Magnet Brain channel I am Shipra Tiwari तो आज आपको क्या पढ़ना है यह आप बहुत अच्छे से जानते हैं Sunday का दिन है तो आपको पढ़ने की इक्षा नहीं हो रही होगी पर आपको यह lecture पढ़ना बड़ा ज़रूरी है मुझे पता है कि यह थोड़ा आपके लिए वो देखना है last class में मैंने आपको reproductive system male reproductive system की पूरी कहानी सिखा दीती मैं आपको quick revision देती हूँ कि last class में हम लोगोंने पढ़ा क्या था मैं आपको उसको slide से समझाती हूँ so अगर आप देखें कि testis का diagram देखें यह आपको मैंने पढ़ाया था कि suppose that this is your testis testis is an oval shape structure ठीक है यह मैंने आपको पढ़ाया था testis में compartment like structure होते जिनको आप seminiferous lobules कहते हैं इन compartment का number 15 to 20 हो सकता है इनके अंदर छोटे छोटे fine tubes होते हैं जिनको आप tubules कहते हैं यह seminiferous tubules कहते हैं I hope कि यह आपको याद होगा last lecture पढ़िएगा आप अब उसके बाद यह जो tubes हैं यह एक जगह पर खुलते हैं यह देखो सारे एक जगह पर collect हो गए और सारे एक जगह पर collect होने के बाद यहां से करीब आपकी 10 से 12 pipes निकलती हैं जिनको आप वासा इफरेंशिया कहते हैं compartment, tibules, वासा इफरेंशिया यह जो वासा इफरेंशिया होती हैं यह एक highly tubular structure में खुलती हैं यह जो highly tubular structure में खुलती हैं और इस highly tubular structure का नाम है epididymus आई होप कि यह आपको याद होगा epididymus जो होता है वो आपके sperm को maturation जो है efficiency देता है mature करने के लिए perfect environment देता है perfect nutrition देता है ताकि जितने भी sperms यहाँ पर आये हैं वो अच्छी तरीके से mature हो जाएं उसके बाद epididymus से आपके लिए एक pipe निकलेगी जिसे आप कहते है वासा इफरेंशिया I hope कि यह diagram आपको अच्छी तरीके से याद होगा अगर आपको याद नहीं है तो उन diagrams को बार-बार पढ़िए because यह बहुत ज़्यादा जरूरी है ठीक है तो आलस छोड़ दीजे और इस diagram को अच्छे से पढ़िए अब हम लोग बात करते हैं यह कहानी तो पूरी male reproductive system की हो गई इस male reproductive system में और भी बहुत सारी चीजे हैं जिनका बहुत बड़ा importance है और वो हैं आपके male reproductive system में पाए जाने वाली glands ठीक है तो let's start कि इनमें कौन कौन सी glands होती है ठीक है बहुत tough नहीं है तो बिल्कुल ध्यान से देखते रही है ठीक है चलिए glands देखते हैं कौन कौन सी glands होती है glands को दिखाने से पहले मैं आपको इसका एक डियाग्राम दिखाती हूँ देखे male reproductive system के पहले के उसमें जाएंगे पहले के यह देखे यह है male reproductive system अब ध्यान से समझेगा यह कहानी तो आपको समझ में आगे scrotum sex क्या होता है आपको testis क्या होता है epididymus क्या होता है अब यह blue color का structure सब लोग ध्यान से देखेंगे इधर उदर बातचीत करने में नहीं लगे रहेंगे तो यह जो blue color की pipe आपको दिखाई दे रही है इसको आप क्या कहते है वासा डिफ्रेंशिया वासा डिफ्रेंशिया को हम sperm duct भी कहते है अगर आपको याद होगा तो यह sperm को लेकर बाहर आती अब ध्यान से सब लोग सुनेंगे विल्कुल ध्यान से अब यह जो है यह यूरेनरी ब्लैडर यह जो आपको बीच का सेंटर का एरिया दिख रहा है बटा यह है आपका यूरेनरी ब्लैडर यह चीज़ याद रखिएगा अब यह जो देखिए आपकी क्या जा रही है यह जा रही है वासा डिफ्रेंशिया और ये urinary bladder के उपर से होते हुए ये देखिए यहाँ पे रुकी कि नहीं रुकी तो आपकी जो वासा डिफरेंशिया है वो आपके scrotal sac से निकल कर abdomen में जारी है कहां जारी है abdomen में abdomen मतलब आपका पेट जो जो है अभी राष्टा राष्टा करके भरा हुआ है तो आपके पेट की ओर जा रही है और आपके पेट के एरिया में है urinary bladder urinary bladder के उपर से होते हुए ध्यान से देखिएगा ये है वासा डिफरेंशिया abdominal cavity में जा रही है और देखिए urinary bladder के उपर से होते हुए आ रही है उपर से होते हुए ध्यान से देखिएगा ये blue color की जो lining है आपको अच्छी तरीके से दिखाई दे रही होगी let me draw this from the yellow color क्योंकि दोनों नीले नीले हो गए हैं तो आपको दिखाई नहीं देंगे तो ये देखिए यहाँ से होते हुए यहाँ पर आई की नहीं आई हाँ माडम आ गई तो हमको ये समझना है कि टेस्टीस से जो वासा डिफ्रेंशे निकली वो पेट के एरिया में गई और यूरेनरी ब्लैडर की उपर से गों गई बिल्कुल डाइग्राम में आपको देखना है कुछ भी जो है इसमें आपको अकल नहीं लगानी ये बिल्कुल दिया हुआ है बिल्कुल वही समझ रहे हैं अपन तो ये देखिए अपन नहीं सक्या उसके बाद क्या होगा उसके बाद होगा ये कि जो आपको ब्लू ब्लू इस टाइप का स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है हाँ दिख रहा है मैडम हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं और हमें बहुत अच्छे से दिख रहा है ये जो स्ट्रक्चर है इसको हम कहते हैं सेमाइनल वेजाइकल क्या कहते हैं seminal vesicle structure देखो यह आपके NCRT में डाइगराम बना हुआ है इसको आपको पढ़ना पढ़ेगा यह जो seminal vesicle है देखो इससे एक blue color की pipe बाहर आ रही है कि नहीं आ रही है हाँ मैडम blue color की pipe तो बाहर आ ही रही है यह जो blue color की pipe बाहर आ रही है जिसे हम कहते है seminal duct वो वासा डिफरेंशिया से जुड़ जाएगी लेट मी एक्स्प्लेइन दिस अगें यह जो है आपकी वासा डिफरेंशिया abdomen मतलब पेट में गई urinary bladder के चारो तरफ घूम गई घूम कर जब वो नीचे की ओर आ रही है तो वो आपके seminal vesicle की pipe से जुड़ गई वही seminal vesicle में क्या भरा है वो आपको बात में बता रहे है पर यह समझना है कि यह seminal vesicle है और उपर से आपकी क्या आ रही है उपर से आ रही हिवासा डिफरेंशिया और दोनों एक दूसरे के साथ जुड़ गई ठीक है जुड़ना क्यों जरूरी है यह भी बताएंगे ठीक तो यह समझ में आया हाँ समझ में आ गया अब आपको समझना अब यह दोनों gland जो है यह देखो यहां से खुल रही है और बीच में gland पाई जारी जिसे आप कहते है prostate gland क्या कहते है प्रोस्टेट gland और फिर देखो यह जाकर रेड कलर की हो गई और यहां जाकर यह आपके मेल यूर्थरा में खुल गई ओके तो अब आपको क्या समझना है वह आप मेरी बात ध्यान से समझिए आपका जो वासा डिफ्रेंशिया है वो वासा डिफ्रेंशिया abdominal cavity से होते हुए urinary bladder के चारो तरफ घूब जाता है यहां पर आकर रुग गया यह उसके बाद यह जो seminal vesicle है इसकी pipe से आकर यहां पर जुड गया यह देखिए यह वासा डिफ्रेंशिया आ रही है और यह है आपकी seminal vesicle का pipe ठीक यह दोनों आकर आपस में जुड गई उसके बाद दोनों जुड कर यह देखिए यह यहां पर ध्यान से देखेंगे ठीक है अब मैं आपको एक डाग्रेमाटिक रिप्रेजेंटेशन समझाती हूँ तो यह हो गया आपकी वासा डिफ्रेंशिया सपोस्टाइट की यह आपकी क्या है वासा डिफ्रेंशिया वीडी मतला वासा डिफ्रेंशिया आज कल शॉर्ट फॉर्म का यह जमाना है बाई यह आद रखना तो वासा डिफरेंशिया हो गई और यह है आपकी सेमाइनल वेजाइकल यह क्या है आपकी सेमाइनल वेजाइकल इस में से क्या निकल रही आपकी सेमाइनल ड़ा तो यह बार बता चुके हैं अब यह जो समयनल डक्ट है यह अल्टीमेटली किस से जोईन हो जाएगी यह समयनल डक्ट अल्टीमेटली जोईन हो जाएगी वासा डिफरेंट्शिया से अब यहां से मैं एक रेड कलर की पाइप ड्रॉ कर रही हूँ तो अब आपको समझना है कि इसका पाइप इका है हमला बीच में पाई जाती है क्या प्रोश्टेट गृइंट तो प्रोश्टेट ग्लैंट भी अपना सीरीशन यहीं पर देती है पी जैडी मतलब अओ्फ जूँड़ यह अपना सिक्रीशन दे रही है समाईनल डक्ट जो है अपन सिक्रीशन दे रही है और अपना वासा डिफरेंशिया क्या लेकि आ रहा है स्परम लेके आ रहा है और बीच में उसी में क्या जूढ़ कोई obtH दे रही है तो यह जु दक टाँ ब्लूरा डफ़ील को पता है क्या केते एजक्षिए टरिच्ट क्या कहती है इस यह जादा टेंशन लेने की बात नहीं है तो इसक्यूलेटरी डक्त जैसे यह है ना यह आपकी यह है आपकी इसक्यूलेटरी डक्त में हां पर लिख दे रहे हूं तो अब आपको समझ में आया, फिर से समझेे, वासा डिफ्रेंशिया निकली, अब्डॉमिल कैविटी में गई, यूरिनरी ब्लादर से होते हुए नीचे आ रही है, नीचे आ रही है, तो यहां से समाइनल डक्त है, समाइनल डक्त किस से जुड़ी हुई है, किस से निकल रही है, समाइनल वेजाइकल, मतलब कटोरी, ठीक बाउल, ठीक तो बोल से निकल रही है, समाइनल डक्त जुड़ गई यहां पर, अब जो कॉमन डक्त निकलेगी, उसको में इसकुलेटरी डक्त कहते हैं, उस इसकुलेट हुँ ठीक है तो इस बात को ध्यान से समझना है ओके बिल्कुल अपनी आखे इस बोर्ट पर गाल लीजे और बिल्कुल ध्यान से देखी कि मैं समझा कहा रही हूँ तो यह देखी यह जा रहा है यूरेनरी ब्लैडर से होते हुए घूमा यहां से समाइनल डक्त आई दोनों जॉइन हो गए इनने बनाई इस आकुलेटरी डक्त जो है वो देखी आपको रेड कलर की दिखाई दे रही होगी यह जो रेड कलर का एरिया इस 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 आकुलेटरी में भर दिया और फिर वो जाकर यूरित्रा में खुल गई आई हो कि यह बात आपको समझ में आ गई होगी बड़े हुश्यार और इंटेलिजन बच्चे है आप आपको सब बिलकुल असानी से समझ में आ जाता है ओके तो यह पूरे कहानी में जो आपको समझाना तो मैंने स आपको आपको समझ में आ गया होगा बार बार इन वीडियो को देखेंगे ना तो आपको पार्ट भी रट जाएगा तो इसमें आपको याद क्या करना इस एकुलेटरी ड़क्त वोट इस अपनेशन अफ दिफ्रेंशिया एंड दे समाइनल ड़क्त वोट इस समाइनल ड़क आपको ठीक है ओके गर्मी दिमाग पे तो निचड़ गई है तो द्यान से देखते रहेगा इसको ठीक है चलिए ना नेक्स तिंग जो आपको देखनी है वो यह डाग्राम समझा दिया मैंने इसका डाग्राम समझाओंगी मैं सपर्म का तो घबराना नहीं है कि यह देखिए कि पूरे रिप्रोड़क्टिव सिस्टम में मेल रिप्रोड़क्टिव सिस्टम में वी हाव तू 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 थ्री ग्लाइड जो की रिप्रोड़क्शन में हेल्प करते हैं ठीक है यह एसेसरी पार्ट है मतलब एसेसरी का मतलब आपको स्टार्टिंग में समझाया तो यह एक पेर होती है और यह जो होती है यह कहां होती है यूरिनरी ब्लैडर के पीछे याद आया ब्लू कलर का यूरिनरी ब्लैडर के पीछे बनाया हुआ है वो डाइग्राम याद नहीं आ रहा है तो खट से जो है आप देख सकते हैं अगर आपने स्क्रीन शॉट लिया होगा तो इससे क्या निकलती देखो उपर से कुल मिला के यह कहना यह चाती है ध्यान से समझो कि वासा डिफरेंशिया से समाइनल डक्ट जुड़ी होती है यह दोनों डक्ट आपस में जुड़कर इजैकुलेटरी डक्ट बनाती हैं समाइनल वैजाइकल समाइनल फ्लूइड निकालता है जो की अल्टिमेटली है देखो द्यान से तो यह क्या है आपकी वासा डिफरेंशिया देखो यही एक ही एक ही डाइग्राम उससे बार बार बनवाते हो और फिर भी बोलते हो कि समझ में नहीं आ रहा है तो ऐसा नहीं चलेगा भाई ठीक तो यह हो गई आपकी वासा डिफरेंशिया और यह हो कहां से आ रही है बच्चो समाइनल डग्ट आ रही है आपकी समाइनल वेजाइकल से ओके समाइनल डग्ट कहां से आ रही है समाइनल वेजाइकल से यह देख लो समाइनल वेजाइकल से यह डाइग्राम सब लोग बैठे बैठे ड्रॉ करते जाएंगे मेरे साथ ओके और यह कह है इसे क्यूल्त क्या बश्योत और को अब आ सरे डिफेंचिया मी वारे व्यासा गारे व में स्परन वारे वें स्पर्म संगा वें कर दो समाइनल ड्क्ट में भरा हुआ है अब इचयमाइनल catalog में समाइनल होते हैं और होता है सेमाइनल फ्लूइड सेमाइनल फ्लूइड कहां से आया से माइनल वेजाइकल से ओके यह बात आपको समझ में आई यह डाइग्राम आपको कॉपी में ड्रॉ करना है ठीक है जो नहीं समझ में आए दो तीन मर वीडियो फिर से देखना है तो हमारे पास एक पेर समाइनल ग्लैंड है, समाइनल वेजाईकल है, जो आपका वासा डिफरेंशिय है, उसके आजु बाजु प्रेजेंट होती है, इसका मतलब यह कि जो एजाकुलेटरी डख्त दोनों के कॉम्बिनेशन से बनी, उसमें आपका स्परम भी है, और seminal fluid भी है यह चीज आपको याद रखना है हाँ मैडम इत्ती बात तो समझ में आ गई हमें अब मैं आपको बताती हूँ कि seminal fluid की जरूरत क्या है देखो जब sperm जो है जब वो female body में deposit होता है जब copulation के दोरान उसे female body में निकाला जाता है तो सिर्फ उसमें sperm नहीं होता है बच्चो उसमें seminal fluid भी होता है seminal fluid में बहुत सारे nutrient होते है sugar होता है amino acid होता है और बहुत सारे minerals होते हैं यह क्या करता है यह sperm को continuously mortality देता है कि तुम जाओ जो है बहुत तेजी से भागो और जाके ओवा तक जो है सो penetrate कर दो तो इतना energy कैसे मिले sperm के पास थोड़ी है वो तो एक बहुती छोटी cell है तो यह चीज याद रखना तो यह पूरी energy कौन दे रहा है seminal vesicle का seminal fluid समझ में आई बात तो जो आपका exaculation process के दोराद जो चीज बाहर निकलती है वो है semen semen में sperm plus seminal fluid equals to semen तो यह याद रखिएगा कि exaculation process से मेल की body से जो बाहर निकलता है वो होता है semen semen में sperm होते हैं और seminal fluid होता है seminal fluid कहां से आया यह मैंने आपको बता दिया ठीक है तो याद रखिए each sperm duct has the seminal vesicle of its side secreting fluid into the common exaculatory duct तो VASA differentiator ने exaculatory duct को क्या दिया sperm और seminal duct seminal duct में क्या दिया है seminal fluid किसको दिया exaculatory duct को what is exaculatory duct it is a combination of VASA differentiator and the seminal duct अब exaculatory duct में दोनों चीज़ है आपका seminal fluid भी और sperm भी है इन दोनों को एक साथ आप कहते है सीमन तो देख लिजे यह लास्ट लाइन भी भी लिखी है जो मैंने आपको समझा है न भी लिखा भी हुआ है कि this is a fluid along with the sperm it is called as semen it is a milky fluid तो exaculation process के दोरान male body में जो बहर आता है वो होता है सीमन ठीक है सीमन is the secretion of seminal vesicle and from the vasa differentia I hope you got my point मैंने आपको जितना आसान करके बता सकती थी उतना मैंने बताया ठीक है इसको ध्यान से पढ़िएगा now next thing जो आप तो पहली gland आपको समझ में आई seminal vesicle क्या होती है urinary bladder के पीछे होती है क्या निकालती है seminal fluid निकालती है किस से निकालती है seminal duct से यह duct किस से join होती है vasa differentia से दोनों duct join होकर vasa differentia और seminal duct join होकर क्या बनाती is aculatory okay done चलो next thing जो आपको पढ़नी है next gland है चलो इसको मिटा रहे तो बड़ा ही आप तो ऐसा लग रहा prostate gland में यह कछड़ा क्या भरा हुआ है चलो मिटाते चेक prostate gland देखिए आपको बताया मैंने इस एकुलेट्री duct जो आरी उसी से क्या जूड़ी होती है नीचे की और prostate gland तो इसी इस एकुलेट्री duct में क्या क्या भरा है वेटा स्पॉर्म भी भरा है इसी इस एकुलेट्री duct में क्या भरा है आपका seminal fluid भी भरा और इसी duct में क्या भरा हुआ है नीचे की और देखो आप लास्ट डाज़ां में मैंने आपको दिखाया भी ता brown color की prostate gland भी जुड़ी होती है prostate gland जो होती है देखो it is the bilobed gland ऐसी बनी होती brown color की it is the bilobed gland कहाँ पर होती है near the opening of urethra मैं आपको दिखाती हूँ कहाँ पर है prostate gland जो होती है ये भी अपना secretion urethra को देती है और ये alkaline होती है मतलब semen के साथ mix होकर ये alkaline बनाती है चलो diagram देखें कैसा है बायो पढ़ रहा हो ना तो diagram से जी नहीं चुरा ना अपने को तो देखो isaculatory duct आ रही है इस से क्या जुड़ गई आपकी देखो bilobe, एक lobe ये है, एक lobe ये है इससे कहते है prostate gland prostate gland भी अपना secretion किसको देखती है isaculatory duct को ताकि semen कैसा हो जाए alkaline कैसा हो जाए alkaline, अब मैडम alkaline क्या है, भाई chemistry ध्यान से पढ़ा करो alkaline मतलब pH साथ से थोड़ा सा जादा होगा ठीक है, अब pH क्या होता है, वो आप chemistry में अच्छे से पढ़ेंगे तो आपकी prostate gland जो होती है वो भी अपना secretion जो है किसको दे देती है वो अपना secretion दे देती है किसको, isaculatory duct को अब isaculatory duct में वेटा तीन चीज़े हैं एक है seminal fluid, एक है sperm और तीसरा है prostate gland का secretion prostate gland सीमेन को alkaline बनाने का काम करती है ठीक है, जो last है वो है सबसे important gland जो की diagram में में भी नहीं बनी हो पर ये बहुत important है ये क्या करती है वो ध्यान समझे इसका isaculatory duct से कोई लेना देना नहीं है prostate तो आपने देखा कि isaculatory duct में ही अपना secretion देती है पर copper gland जो होती है वो male erythra में individually present होती है जो किसी से कोई लेना देना नहीं है ठीक है जैसे कुछ बच्चे होते हैं जो अभी अपना lecture बढिया देखने में लगे हुए है उनको कोई मतलब निकितनी गर्मी है उनको कोई मतलब निकितनी ठंडी है वो बस पढ़ने में लगे हुए है वैसे ही copper gland भी होती है ये male इरिथरा में पाई जाती है और अकेले present होती है तो किसी से कोले ना देना नहीं है ये transparent whitish fluid निकालती है बच्चो जो during the copulation जो sexual movement होता है उसे असान बना देता है ताकि किसी भी प्रकार का कोई damage दोनों sexual organs को ना हो ठीक है तो ध्यान से देखिए they are pair of small ovoid gland ova shape की होती है ये एक lubricating fluid निकालती है तो जब यूरिथरा को जब यूरिथरा को exaculation करना exaculation वो process होता है जिससे semen को बाहर निकालती है ठीक है तो exaculation होने वाला होता है या फिर मेरी उरिथरा जो है वो get entered into the female vagina तो इसमें एक lubricating fluid निकालता है ताकि जो frictionless movement हो सके ठीक है इस this secretion of those gland make the sluggish sperm more active and help the passage of sperm through the duct system and then in the exaculation इसका मतलब यह है कि the secretion of those gland make the sluggish sperm more active इस line का मतलब यह है कि इसके secretion से जो sperm delay डाले है उसने भी activity मिलती वो भी तेज होने लगते है और इसकी help से sperm को एक passage मिलता है क्योंकि lubrication होने लगता है पूरा जो female का passage है वो lubricated हो जाता है इसके secretion से तो आसानी से sperm move करके female body में उपर की और जाने लगते हैं तो cool मिला के अगर मैं इसको summarize करूँ तो मैं सिर्फ एक line कहूँगे इसके लिए कि ये male urethra male penis में पाई जाने वाली ऐसी gland है जिसको किसी से कोई मतलब नहीं है ये एक fluid निकालती है जो passage को lubricating बना देता है passage को किसका passage female reproductive system का passage lubricating बना देता है smooth बना देता है ताकि जो sperm active नहीं है वो भी आसानी से lubricate होकर fissile fissile कर lubricate होकर आसानी से female body में उपर की और जा सके ठीक है तो आई होब की मेरी बात आपको यह समझ में आ गई होगी यह मैंने आपके लिए डागराम इसलिए लगाया है ताकि जो चीज मैंने आपको समझाई actually आप उसकी position नहीं सके ठीक है ध्यान से समझेगा तो बिल्कुल आजाए यह दर तो यह है आपकी समे नफे सब कुछ बनाया है इसमें द्यान से देखिए यह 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 क्या है समेनी फेरस टीब्यूल पर यह किसके अंदर है compartment के अंदर है जिनके हम क्या कहते है समेनी फेरस लोबूल उसके बाद ध्यान से देखिए orange उरेंग कि आयोब क्या आपको दिखराए यह औरेंग अब जहां से देखो वासाड डिफरेंशिया जो है इधर आजाए आप लोग यह ब्लैडर है ऑपका ठीक है इस योर्य प्लैडर यू.ड़ी अरे शॉर्ट फाम का जमाना है भाई ठीक तो यह आपकी वासाड डिफरेंशिया गई देखो उपर से घूमते हुए आगई ठीक है इसको में ब्लू कलर से कि लाल-लाल बहुत जादा हो जाएगा ठीक है तो यह आपकी ब्लू कलर से आ रही है वासा डिफरेंट्शी है और इधर से देखो सेमाइनल वेजाइकल दोनों आपस में जुड़ गई की नहीं जुड़ गई हां जुड़ गई क्या बनाई इस एकुले इस एकुलेटरी डक्ट और इस एकुलेटरी डक्ट विल ओपन इंटू दा मेल यूरेथ्रा ओके और इसी डक्ट में क्या निकल जाता है इसी डक्ट में निकल जाता है प्रोस्टेट ग्लाइंड का सिक्रीशन I hope कि ये बात आपको समझ में आ गई होगी ठीक है तो आज हमने क्या सीखा आज हमने सीखा कि किस तरीके से male reproductive system में glands काम करती है So how many glands we have बच्चो We have three glands Seminal Vesical Gland इसको gland क्यों कहते हैं क्योंकि ये अपना एक fluid निकाल रही है We have Seminal Vesical Gland We have Prostate Gland And we have Cowper Gland ठीक है What is Prostate Gland? ये यूरिनरी ब्लाडर के पास प्रेजन होती है जो अपना सेक्रेशन जो है male urethra ये इसकोलेटरी डक्त को देती है What is इसकोलेटरी डक्त? It is the combination of seminal duct and the Vasa differentia इसका what is semen? Semen is the combination of seminal fluid and the sperm Okay What is the role of semen? Semen provide the nutrition, perfect environment and ions, minerals to the developing sperm ठीक है Cowper Gland का भी आपको role समझ में आ गया होगा I hope कि इतनी चीज़े आप समझ में आ गई आपको Prostate Gland में बार-बार बोल रही हूँ ये बाई-लोप्ड Gland होती है यूरित्रा के पास प्रेजन होती है और अपना सिक्रीशन जो है continuously provide करती है exaculate reduct को exaculate reduct जब exaculation से process से बाहर निकलती है या exaculation करती है तो उससे Prostate Gland का भी fluid बाहर निकलता है इतनी चीज़े आपको समझ में आ गई होगी It is important मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ा दिया है इसको आप बार-बार देखिएगा तब तक हम इस चीज़ को और पढ़ाएंगे और आगे बढ़ाएंगे ठीक है तो next class में आपको female reproductive system के साथ मैं मिलूँगी तब तक आपको male complete हो जाना चाहिए यह आपका target होना चाहिए और जिन बच्चों को यह शिकायत है कि life process जो है उसका question solve नहीं करा है इस वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो last class में हम लोगों ने क्या पढ़ा था I hope कि वो आपको अच्छी तरीके से याद होगा last class में हम लोगों ने male reproductive system की glance पढ़ी थी जिल लोगों को बहुत गर्मी लग लगी थे वह सीमें क्या होता है it is the combination or the mixture of sperm with the seminal fluid sperm कहां से आता है vasa differentia से seminal fluid कहां से आता है seminal duct से seminal duct कहां होती है seminal fluid seminal duct से बहार आता है वो कहां होती है seminal vesicle seminal जिसके अंदर fluid भर रहता है यह होती है urinary bladder के पीछे vasa differentia आ रही है आपके टेस्टीस से होते हुए वासा डिफरेंशिया से आपने क्या जोड़ा सेमाइनल ड़क्त आपने क्या बनाया इजाकुलेटरी ड़क्त जब निकली तो उसमें जब निकली बाहर तो उसमें क्या भरा उसमें भरा गया प्रोस्टेट ग्लाइन का फ्लूइड प्रोस्टे पूरा सीमें जो है बॉडी से बाहर हो जाएगा यह प्रोसेस कंटिनेस चलने वाली प्रोसेस है जब तक मेल की जब तक मेल पीबटी स्टार्ट होती है और जब तक पीबटी खतम होती है या कह सकते हैं जब तक ले अब अब बिलिटी तो प्रड़ूज या यंग वन्स तब exaculation होता ही रहता है now next thing जो कि male तो बहुत आसान था male तो बहुत ही आसान था ठीक है पर जो चीज टफ है ना वो है ये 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 चीज आपको यार रखना है इस चमतकारी बोर्ड में जो पीछे गी और चल रहा है actually ये है female reproductive system female reproductive system little little थोड़ा थोड़ा कठें है थोड़ा थोड़ा difficult है पर इतना difficult नहीं है कि वो आपको ना समझ में है क्योंकि आप बहुत intelligent है आप बहुत हुषियार है so let's start let's take a look about the female reproductive system ये जो कहानी आपको दिख रही है ये बहुत ही प्यारा सा एक GIF एक वीडियो हमने लगाया है जो आपको पूरी कहानी थोड़े देर में ही कह देगा let's take a detail about this जब ये detail हम खतम करेंगे ना उसके बाद जब मैं आपको GIF दिखाऊंगे तो बोलेंगे अच्छा इसका मतलब तो ये था चलो so let's take a look female reproductive system female reproductive system में भी दो पार्ट होते हैं बच्चो एक होता है necessary part और एक होता है necessary part ठीक है आपको अगर ये चीज़ याद नहीं है तो मैंने आपको male reproductive system में ये चीज़ बताई थी तो necessary reproductive part क्या होता है necessary reproductive वो पार्ट होते है reproductive system के जो reproduction में help करते हैं ठीक है पर नेसेसरी वो पार्ट होता है रिप्रोडक्शन का जो की में काम करता है अगर वो किनी कारण वर्ष किसी रीजन से अगर वो डामेज हो जाए तो एसे सरी होंगे भी तो कोई फर्ट नहीं पड़ता है जैसे कि तुम हूँ सब्सक्राइब तुम्हें टेंथ का एक्जाम लिखना है तो तुम्हारे मम्मी पापा भाई भाई भेंडे और एसेसरी सपोर्ट सेस्टम यू आर नेसेसरी पार्ट फॉर्ट एक्जामिनेशन इफ यू आदामेज अगर तुम्हें चोट लग गई तो ए तरीन हो जाएगा टीक तो अब आपको समझ में आवड इस ए सइसरी पार्ट फॉर्ट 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 आपनेशन slide the female reproductive system consists of a pair of ovaries ठीक है हमेशा एक चीज़ बायो में याद रखना है कि मैं यह slide पता है क्यों बना रही हूं ताक कि तुम्हें एक्जाइम में लिखने में असानी हो there is no need of slide for me ठीक है मेरे लिए कोई जरूरत नहीं है मैं नहीं भी लिखूंगे तो भी चलेगा मैं सब पढ़ा दूंगे पर बात यह है कि यह slide में सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे लिए लगा रही हूं it is only for you इसकी बिलकुल आपको या तो नोट्स बनाते जाएं साथ ही साथ पॉस करकर करके जब आपको वीडियो डाउनलोड करके इसको पॉस करकर करके देखिए और अगर नहीं देख रहे हैं तो टेक स्क्रीन शॉट अफ इट ओके so female reproductive system consists of a pair of ovaries a pair of oviduct uterus vagina and vulva अब यह क्या है अब आप सर तो नहीं पोड रहे हैं कहीं कि यह क्या चीज है अब यह चीज क्या है वो मैं आपको बताऊंगी ना कित्ती सारी चीज तुमने बायो में नहीं सेखी अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे 80% ही तो नया था अरे नह 80% नया नहीं था अब पुराना यह तुम नहीं हो तुम नहीं वस्तों पुराना एकबससे चल आ रहा है ठीक है तो मैंने आपको सबकों सिखा दिया आपको बहुत नहीं झाल हूँ ए thankful पढ़ा दूंकि तो बिल्कुल आसान हो जाएगा उंगलियों में चलेगा ठीक है सो फीमेल रिप्रड़क्टिव सिस्टम कंसिस्ट ऑफ पेर ऑफ ओवरीज हमारे पास एक पेर ओवरीज है एक पेर ओवीडक्ट है यह क्या है बता रही हूं वी है वन यूटरेस वन वेजईना और वन वल्वा ठीक है यह पूरा है पाट फीमेल रिप्रड़क्टिव सिस्टम का जिसमें ओवरीज जो है यह होती है नेसेसरी पाट ऑफ दे रिप्रड़क्टिव सिस्टम ठीक है ओवरीज जो होती है यह necessary part है reproductive system के और बाकी जितने हैं वो सब necessary part है ठीक है main function क्या है female reproductive system का produce egg to fertilize with the sperm ओके तो को यह लिखा ही हुआ है main function है reproductive system का egg बनाओ sperm को receive करो और body में site of fertilization दो कि जब sperm और फर्टिलाइज होगा है तो रहेंगे कहा तो female reproductive system provide the site यह बहुत बड़ा काम है यह ठीक है male का काम जो sperm जो है जाकुलेट कर दो main काम कौन कर रहा है female कर रही है ओके तो it is a site of fertilization implantation के लिए site देती है कि अगर fertilize हो गया है fertilization हो गया हमने जगह provide कर दी तो implant होकर कहां रहेगा बच्चा ठीक तो यह बहुत बड़ा system है it is a big sacrifice of a woman यह हमेशा यार रखना है अपने को ठीक implantation of the growing embryo and development of the fetus ठीक यह site देती है female तो female ने क्या किया female ने sperm को receive किया ओवा को produce किया दोनों को fertilization के लिए जगा दी implantation के लिए जगा दी और फिक grow करकर के उसने पूरे बच्चे को अपने गर्भ में अपने वंब में नौ महीने तक रखा और उसके बाद उसकी delivery भी की तो इसका मतलब यह कि female reproductive system provide और female reproductive system perform this much of function ठीक है अब आप दोनों को compare कर सकते हैं दोनों reproductive system को कौन सा more complex है ठीक है now next thing is it also produces hormone to complete to control the various stages of the ovulation and maintenance of the pregnancy अबसी हमेशा यह यह याद रखिए कि female reproductive system बहुत सारे जैसे मेल का से वेखी hormone था ना female के साथ ऐसा नहीं होता female के पास दो तीन चार hormones होते हैं जो अलग-अलग stages of life में निकलते पीबर्टी के लिए अलग hormone है तो हर्मोन का भी बहुत बड़ा रोल है निटी से complex logic इतना डीटेल में अमको इसके बारे में पढ़ना नहीं है ठीक है 11th class में 12th class में पढ़ना है reproduction is in the 12th class तो यह चीज़ याद रखना है कि hormone भी नहीं कालते इतने सारे काम करती है मैंना बिल्कुल वही तो मैं आपको समझा रही थी कि इतना सारा काम है female reproductive system का लोग यह तो female को बोलते हैं कि क्या किया तो किया यह कि पूरी body उनका इतना सारा काम कर रही हो के कि मैंने जो आपको लिस्ट बताई थी ना उसका थोड़ा थोड़ा डीटेल पढ़ते हैं चलिए मैंने थोड़ा डीटेल क्यों बोला है पता है क्योंकि बहुत सारा डीटेल इतना सारा आपको नहीं पढ़ना है ठीक है तो लेट्स टार्ट वी हैव वन पेर ओवरी यह देखिए एक यह दिख रही है ठीक है कि शेप की होती है ओवल शेप की होती है अब कोई जो है मुझसे पूछ रहता है कि कि इंटेस्टाइन के पीछे कि इंटेस्टाइन के आगे है तुम्हें बोल दिया है कि बॉड़ी में बैक साइड है मतलब पीछे की हो रहे इतना अकल नहीं लगाना है अपने को ठीक है उसके बाद पेर्ड होती है ओवरीज ओव बहुत सारी चीजें बताती हूं देखिए फीमेल बॉड़ी जो है जब इसका जन्म होता है ठीक है डांस समझते जाएगा फीमेल बॉड़ी जब एक लड़की का जन्म होता है तो इसके पास अल्रेडी ये दोनों ओवरीज होती है ये दोनों ओवरीज के पास मिलियंस ऑफ एग्जों घूरा हिसे जह नहीं होता है तो उसकी ओवरी में मिलियंस ऑफ एग्जों जाता है जब जन्म हो जाता है और जन्म होने से लेकर puberty तक, puberty is the area जब वो adult हो जाते हैं और menstruation स्टार्ट हो जाता, ठीक तो जन्म होने से लेकर puberty तक, they have millions of eggs, ठीक है, अब मेरी बात को ध्यान से समाझना, male body में continuously जो sperms होते हैं वो बनते रहते हैं, बनते रहते हैं, बनते रहते हैं एक बार female का जन्म हो गया तो female contain millions of eggs in their ovaries जन्म से लेकर puberty आने तक, in millions of eggs में, सिर्फ egg में कमी आएगी egg में कोई बढ़ोतरी या कोई increment नहीं आएगा हमेशा in millions of eggs का number कम होते जाएगा, egg मरते जाएगे ठीक है, puberty आने तक, in egg का number बहुत कम हो जाएगा, ठीक है ये बात समझना, कि we have millions of egg during the birth but continuous death of the egg is occurring into your ovary, continuously death होती ही रह रही है, होती ही रही है, उसके बाद जब puberty में आया और जब menstruation स्टार्ट हुआ तो we have less eggs, millions of अब नहीं हैं कुछ हजार eggs ही सिर्फ आपके ovary में बच जाते हैं तो ovary में कोई नया egg आप add नहीं कर सकते, जो है वही रहेगा, वो सिर्फ खतम होते जाएंगे, मतलब death होती जाएगी उसमें नये eggs को आप add नहीं कर सकते ये चीज़ आपको याद रखना है तो जो लोगों के दिमाग में ये चल रहा है कि हर महीने menstruation periods के दोरान एक नया अंडा, नया egg ovary में develop होता है तो ऐसा नहीं है वो egg already उनके ovary में है वो सिर्फ mature होकर बाहर निकल रहा है इस तरीके से धीरे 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 जब menstruation होगा हर महीने एक एक बाहर निकलेगा तो एक समय ऐसा भी आएगा कि ovary में सारे eggs खतम हो जाएंगे क्योंकि we have only thousands of eggs after the puberty तो एक समय ऐसा भी आएगा कि जब सारे eggs खतम हो जाएंगे अब जो एक खतम हो गए आपकी ovary खाली हो गए तो menstruation भी बंद हो जाएगा अब यह क्या है अब आप समझ जिएगा तो concept समझ में आए कि कुछी भी नया add नहीं कर सकते आप ओके तो पर यह समझ में आए कि कहां होती है प्रेड्यूस थाउजन्ट ओव और एक सेल्ट ओवरी मेच्योर वन एग एग एट टाइम इन एवरी अब मैं इसके बारे में इस पॉइंट को समझा रही हूँ क्या ही हर जो ओवरी रहती है उसमें जो थाउजन्ट ओव एक बचे जब प्यूबर्टी आई और मेंस्टुएशन स्टार्ट हुआ तो मेंस्टुएशन स्टार्ट होने के दौरान we have two ovaries, one is the right and one is in the left तो अगर पहले मन्थ में right ovary ने एक ovary को mature करके बाहर निकाला I am not talking about किसने नया बना है वो already था ovary में, वो सिर्फ क्या हुआ mature हुआ अब mature होकर वो क्या हुआ बाहर निकला तो दूसरे मन्थ में left side की ovary mature करेगी तो every alternate month में आपकी जो ovaries होती है वो अपना ovary mature करकर के menstruation से बाहर करती जाती है तो ये भी role है, ओके Now next thing कि ये बहुत सारे hormones निकालती है जैसे estrogen, progesterone estrogen जो होता है वो female में secondary sexual characteristics को develop करने में बहुत ज़ादा important है ये नहीं होगा तो female में development नहीं हो सकता and progesterone is the second hormone which is very necessary जो कि pregnancy को maintain करता है बच्चो तो ये चीज आपको याद रखना है कि जो female pregnant है अगर उसे 9 महने तक अपने बच्चे को warm में रखना है अपने गर्व में रखना है तो there should be secretion of progesterone अगर ये नहीं secret होगा then the baby gets aborted ये चीज आपको याद रखनी है तो I hope इतने points आपको समझ में आ गए होंगे तो अभी में सिर्फ इतनी बात कर रही हूँ ovaries की ठीक I think you got my point की ovaries क्या है कैसा हुआ कहानी ओके now next thing जो आपको देखनी है वो है oviduct oviduct देखिए क्या चीज होती है Oviduct में देखिए अभी मैं पहले वाले डियागरम में आपको लेके जाती हूँ ये जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है बच्चो this one ये ठीक इसे आप कहते है oviduct ठीक इसे आप क्या कहते है oviduct ठीक अब सिर्फ आप structure देखिए ये theory सिर्फ तुम्हारे लिए लिखी है मेरा काम है मैं तुम्हारे दिमाग में ऐसी चीजे भर दू कि अब जीवन में कभी भी इन्हें ना भूले ठीक है बविश में आज से 20 साल बाद जो है तुम मुझे याद करोगे कि वाह आज तक हमें ये चीजे याद है तो आप ये area देख रहे हैं से finger like दिख रहा है ने ये ऐसा लग रहा है कि ये ovary को पकड़ा हुआ है ये चीज याद रखना तो फैलोपियन ट्यूब है ये आपकी ये oviduct है इदे को duct दो है ना राइट के लिए एक है और लेफ्ट के लिए एक है चलो आगे देखते हैं अब क्या है देखिए so oviduct are a pair of tube around 12 cm in the length oviduct एक होती है इधर की और सेम चीज उधर की हो रहे ठीक है तो कितने cm length की है बच्चो it is about 12 cm length ठीक है it has the funnel shape opening ठीक यह देखो funnel shape का लेख़ा है funnel shape का लेख़े आए अब में बी बात को ध्यांसे समलना वरे जो है यह क्या निकालेगी OVA ठीक पर इन दोनों के बीच में आपको gap लेख लेख लेगी क हनने दहार धिक रहे है in तो यह जो वरे निखला है इसको इसके अंदर जाना है, ठीक, अब क्या करो, suppose that कि ये क्या है आपका fallopian tube and this is your ova, ठीक, this is your ova, it is not the round structure, ये लंबा ही ova है, माल लो आभी के लिए, तो अभी ये दूर है, पर अगर मेरी उंगलिया नहीं होती, तो इस ova को यहां तक जाना पड़ता, पर मेरी उंगलिया है ठीक है, I have fingers, तो मैं इसको खटाक से पकड़ कर अंदर ले लूँगी ना, हाँ, तो बस यही कानी है, कि इस ova को अंदर जाने के लिए, यहां पर देखो finger-like projections हैं, इससे आप कहते हैं fimbry, क्या कहते हैं fimbry, यार नहीं होगा कोई tension नहीं, मैं समझा रही हूँ, तो आपकी जो फैलोपियन ट्यूब है, उसमें ऐसे finger-like projection होता है, जो ova को खीचने का काम करता है, समझ में आई बात, ठीक है, तो यह जो funnel shape की opening होती है, इसमें finger-like projections होते हैं, जिसे आप कहते हैं fimbry, fimbry catches the ova, जल्दी से वो catch कर लेता ova को, जितना भी ova होता है, वो आपके फैलोपि यह 10th class में नहीं है, मुझे जो बताना था, वो था fimbry, so we have finger-like projections, यह finger-like projections ova को catch करने का काम करते हैं, ova पतलब ovary और a fallopian tube के बीच में जो gap है, वो gap थोड़ा सा होता है, इसका मतलब है कि अगर आपको ova को उठाना, so you have to catch the ova simultaneously or very speedily, okay, now next thing जो आपको देखनी है, इट carries ova और eggs from the ovary to the uterus, ठीक है, यही fallopian tube अगर आपको वह पिछले diagram में लेके चलू, तो अगर माल लीजे कि ova आ गया है, ध्यान से समझेगा, अगर ova आपके fallopian tube में आ गया है, क्योंकि fallopian tube red color की है, तो let me take the blue color, okay, तो इस ova को ले जाने के लिए भी fallopian tube का ही काम है, तो fallopian tube अगर ova को किधर की और ले जाती है, uterus की और ले जाती है, तो यह यह चीज़ याद रखना है, कि पहला काम तो उसका यह है, कि it catches the ova, ova कहां से आया, ovary से आया, तो यह catch करता है, because उसके end पर finger like projections होते है, जैसे उंगलिया होती है, catch करने का काम नहीं होती है, suppose that उंगलिया तो क्या catch करते है, कड़ी नहीं पाते है, कुछ चीज गिर जाता, तो ऐसे ही fallopian tube का end होता है, वो funnel shape का होता है, जिसमें finger like projections पाय जाते है, यह ova को catch करने का काम करते है, फटा-फट से, फटा-फट से, मतलब एक बार में एक ही निकलेगा, तो जादा नहीं catch करेगा, उसके ब कि fallopian tube का दूसरा काम यह है, कि जो sperm entry ले रहे हैं आपके reproductive system में, उनको यह fertilization की site provide करती है, तो इधर से यह आ रहा है ova और इधर से यह आ रहा है sperm, इस जगह पे fertilization होता है, चलिए अगले diagram में देखिए, तो यह जो जगह आपको दिखाई देरी है, this area, this is the area of the fertilization, तो इधर स क्या आ रहा है sperm, और इधर से क्या आ रहा है ova, यह दोनों चीज़े इस जगह पे fertilization show करेंगी, it means की fertilization का area है आपका क्या, fallopian tube, तो आयोब आपको यह समझ में आया, इसके तीन function समझ में आया, कि यह egg को catch करता है, उसके बादी fertilization की site provide करता है, fertilization हुआ चाहे नहीं हुआ, य ओवा को fertilized ova, चाहे unfertilized ova, यह उसको कहां पहुचाता है, uterus में पहुचाता है, हाँ मैं अम इतना समझ में आ गया, देखो, अगली लाइन भी लिखिये, देखो, कितनी magical हुँ है ना, मुझे पता था कि अगली लाइन क्या है, तो इट इस a site of the fertilization, it opens into the uterus from the both the site, next, पिछ दोनों जो होती है, fallopian tube, यह आपकी ultimately uterus में ही खुलती है, तो यह समझ में आया, कि ovary क्या है, और fallopian tube क्या है, बड़ा ही आसान है, बड़ा ही easy busy है, इन दोनों चीज़ों में कोई भी doubt होगा, तो please पूछिएगा, continuously पूछते रहें, क्योंकि जब तक आप पूछों गे नहीं तब तब मुझे यह नहीं समझ मेंगा, कि आपको यह समझ में अच्छे से आया, कि नहीं आया, और पूछते रहें, doubt पूछिए, और इनका भी revision में आपको दूँगी, तो collectively हम एक lecture बनाएंगे, जिसमें पूरा reproduction भी खतम करेंगे, ठीक है, तो इन वीडियो के साथ बने रह है, next class में मैं आपको पूरे और parts के बारे में पढ़ाऊंगी, सारे parts एक lecture में include इसलिए नहीं किये, क्योंकि जब एक साथ पढ़ा देते हैं, तो खिजडी बन जाती है, तो next class में मिलेंगे, तब तक के लिए, thank you so much. Hello students, welcome to Magnet Brains, मैं हुशे प्रतिवारी, आज आपके इस नए वीडियो में बहुत-बहुत स्वागत है, so let's start, last class में हम लोगोंने क्या पढ़ा था, I hope कि वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा, last class में हम लोगोंने fallopian tube के बारे में पढ़ा था, last class में हम लोगों आपको समझ में आ गई होगी, next part जो अब हम लोग female reproductive system का लेने वाले हैं, वो है uterus, ठीक है, अब पीछे देखने से पहले आप मेरी बात को बिल्कुल ध्यान से समझ जीए, कि what is a uterus, ठीक है, uterus जो होता है, वो inverted peer shape का होता है, आपने peers अपने देखे होंगे, बड़े season में है आपने खाई भी होंगे, ठीक है, बहुत ही बड़ियां फल है, टेस्टी भी लगता है, अब फल को छोड़कर uterus में आई है, अगर आप peer को invert करेंगे, तो inverted peer shape का structure होता है uterus, ठीक है, इसको हिंदी में लो गर्भाशे कहते हैं, आप बोलो मैडम आज तक तो आपने किसी word का म बच्चर, uterus जो होता है, वो तीन लेयर्स का बना होता है, जो कि मैं आपको बताने वाली हूँ, uterus का का काम होता है, कि वो 9 मंस अग बच्चे को अच्छी तरीके से होल्ड करके रखे, ताकि जो बच्चा होता है, वो बाहर ना निकल पाए, प्रीमेचर डिलिवरी ना हो ज बात समझ में आई, कि uterus जो होता है, वो expand हो सकता है, क्योंकि इसकी जो layer होती है, वो होती है muscular, muscular होने की वज़ा से यह आसानी से expand होकर बढ़ा हो सकता है, ओके, that is why जो female होती है, उनका secondary sexual characteristics होता है, उनका pelvic girdle बढ़ा होता है, कारण यही है, कि pelvic girdle बढ़ा होने की वज़ा से, जो pelvic girdle बढ़ा ही इसले होता है, क्योंकि it will provide the area to the uterus, ताकि जब uterus बढ़ा हो तो body को perfect family के लिए उसे जगा मिल सके, that is why the pelvic girdle area of the back और कमर का जो area रहता है, वो हमेशा females का चोड़ा होता है, now let's come to the detail, uterus is the inverted pear shape structure, inverted pear not pear okay, inverted pear shape का structure, it is broad and the upper, inverted pear का होगा, तभी तो ऐसा broad और ऐसा ह होगा, ठीक है, तो it is a inverted pear shape structure, okay, inverted pear shape का structure है, उपर से चोड़ा होता है और नीचे से बहुत पतला होता है, lower end पर, ठीक है, अब आपको मैं diagram दिखाती हूं, ध्यान समझेगा, okay, चलिए आजाए सब लोग, okay, देखिए, this is the uterus, okay, यह जो area है, इसको आप कहते हैं uterus, यह वाला जो area है, इसे आप कहते हैं uterus, अब बिलकुल से, बिलकुल ध्यान से मेरी बात समझते जाएगा, इस uterus की total 3 layer है, 1, 2 और 3, ठीक, इस uterus की 3 layer होती है, uterus is the inverted pear shape structure, जो उपर से चोड़ा और नीचे से पतला होता है, uterus में total 3 layer है, काम आपको सिर्फ 2 से, uterus की जो बीच वाली layer हो इस पर बहुत सारी muscles होती है, जिसकी uterus असानी से फैल सकता है, जाए बच्चा कितना भी भारी हो, कितना मत्तब 25-30 kg का नहीं, पर फिर भी एक limited 4-5 kg, 4-5 kg तक के बच्चे को ये hold कर सकती है, ठीक है, उसके बार uterus की जो सबसे पहली layer होती है, if you look this layer, ये जो layer होती है, ये implantation म बहुत जादा मदद करती है, तो बीच वाली layer uterus को expand करती है, पर पहली वाली layer जो होती है, वो बच्चे को पकड के रखने में बहुत जादा मदद करती है, और वही पकड के रखती है, ठीक है, so uterus is the site of implantation, please always remember this, ठीक है, तो uterus होता है, it is the site of the implantation, यहीं पर बच्चे का implantation ह होता है, यहाँ पर मैं आपको एक point add भी कर देती हूँ, it is the site of the implantation, यह implantation की site होती है, अगर यह नहीं होगा, तो बच्चा implant नहीं हो पाएगा, ठीक है, तो uterus is the main site of the implantation, अब uterus जिस structure में खुलता है, उसे हम कहते है, cervix, okay, this area is called as, जैसे uterus देके narrow हुआ, और इस area को आप कहत है, cervix, ठीक है, इसे आप कहते है, cervix, और cervix जिस area में खुलता है, उसे आप कहते है, vagina, now let's take the, take a look on the cervix, so upper part end into the body of the uterus and lower end is called as cervix, चलिए, इस point का मतलब क्या है, ध्यान समझे, इस part को आप कहते है, uterus की body, ठीक है, upper part को आप क्या कहते है, body, पर lower part को आप क्या कहते है, cervix, तो यही बोलना चाहरा है, कि uterus का जो upper part होता है, उसे कहते हैं body, पर जो सबसे नीचे वाला part होता है, उसे कहते हैं हम लोग cervix, now take a look on the cervix, at the upper end it receives the oviduct of the either side, whereas the lower end the cervix open into the vaginal canal that opens into the outside, now अब आपको समझना है, मैं आपको डाइग्राम से ही समझाऊंगी, क्योंकि पूरी कहानी का hero जो है अपना वो डाइग्रामी है, ओके तो suppose that कि इस जगह पर जाकर क्या हो गया है बच्चो, fertilization, इस जगह पर क्या हो गया है बच्चो, fertilization, ठीक है, हाँ बाड़ाम यह समझ में आ गया, कि अगर इस जगह पर जाकर fertilization हो गया है, तो अब जो आपका zygote होगा, then what is the zygote, zyg is a fusion of two gametes, it is a result of fusion of two gametes, ठीक है, तो male और female जब fuse होते हैं, तो यह zygote बनाते हैं, अब zygote जो है, वो जाकर uterus में implant हो जाएगा, getting my point, कि जो आपका zygote है, वो uterus पे जाकर implant हो जाएगा, तो it is a site of implantation, it always receives the two side of the fallopian tube, यह fallopian tube के दोनों साइट को receive करता है, यह चीज़ आपको य जाद रखनी है, ठीक है, तो alternate month पे over and over release करती ही कि नहीं, आपको पढ़ाया, तो अगर right area से आ रहा है, fertilized over, तो यह भी receive कर लेगी, और अगर left area से आ रहा है, fertilized over, तो भी receive कर लेगी, तो it receives the both end of the fallopian tube, the upper part of the uterus is called as body, this part is called as body, body and the lower end is called as cervix, ठीक है, then the cervix is open into the vagina, जाइना, cervix is very very sensitive part of the female reproductive system, please remember this always, ठीक है, बहुत sensitive part होता है, बहुत सारे infection female reproductive system में यहीं पर हो सकते हैं, ठीक है, तो यह slide में I hope कि आपको पूरे points अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे, पहला point क्या है, दूसरा point क्या है, तीसरा point क्या है, ठीक है, तो यह मैंने आपके ल समझ में आएगा, तो प्लीज पूछना मुझसे, ठीक है, अच्छा, जिनको female reproductive system में, gland वाले में problem होगा ना, प्लीज लेट मी नो, ओके, ना, next thing is, ओके, धियान से देखिए, यह भी बहुत बढ़ीना डाइग्राम है, ठीक, देखो, कितना प्यारा दिख रहा है, ओके, तो यूटराइन वाल, we have how much wall in the uterus, how many wall, not much, how many wall in the uterus, we have three wall in the uterus, जो पहली वाली होती है, वो बच्चे को पकड़ने में मदद करती है, जो दूसरी वाली होती ही, मसल होते हैं, उसमें, तो uterus को expand करती है, तीसरी वाली जो होती हो, वो support or protection देती है, तो यह जो होती है, आपको त clean layer नहीं आता है, तो कुछ कोई बात नहीं है, बस अपने दिमाग में ये रखो कि uterus में बहुत सारी मसल होती है, जो uterus को expand करने में मदद करती है, ताकि जब बच्चा है, तो जैसे जैसे उसकी growth हो, तो uterus भी expand होता जाए, that is why the pelvic girdle of the female is always broad, okay, now next thing is the uterine tube, यहां से देखिए fallopian tube जा रही है, this is the uterine wall, तो it is very easy-peasy diagram, आप इसको अपने examination में भी बना सकते हैं, बड़ा ही सरल और असान है, now next thing is the cervix, देखिए क्या है, it is a lower and narrower portion of the uterus, मैंने पहले ही आपको बता दिया है, कोई tension नहीं है, इसमें, दो लाइन है, पर आप इसमें 20 लाइन भी अपने से यह एक point है, जो आपको समझना है, अगर मैं पिछले diagram में देखूं, तो यह देखिएगा, cervix जो है, बहुत ही narrow हो गया, uterus जब cervix में खुला, तो cervix बहुत narrow हो गया, तो it means कि cervix ऐसा बंद रहता है, जब तक mother जो है pregnant होती है, इसका मतलब यह कि अगर cervix की muscle उसे loose कर देंगे then the cervix become relaxed, और जैसे relax होगा, तो बच्चा जो है वो नीचे आने के chances रहते है, तो cervix जो होता है, वो हमेशा close रहता है, और close रहने की वज़ए से अगर mother जो है pregnant है, तो बच्चा नीचे नहीं आ सकता, once it gets relaxed, तो आसानी से delivery हो सकते है, and it is very sensitive part, बार बार कहरी, it is very sensitive part, infection बहुत prone ह होता है यहां पर, okay, now next thing is the vagina, अब मैं इस के बारे में आपको सिखाने वाली हूँ, ध्यान समझेगा, जब आपने सीमन, जो है, सीमन, what is the semen, it is the combination of sperm and the seminal fluid, okay, सीमन का pH होता है, alkaline, pH is the alkaline, जो की होता है, 7.1, 7.2 के असपास होता है, but अगर मैं बात करूँ वजाइना की, तो वजाइनल environment is very acidic, वहाँ पर lactobacillus होते हैं, जो की symbiote bacteria होते हैं, वजाइनलेक environment को highly acidic बनाते हैं, इसलिए जब exaculation male करता है, जब sperm को female vagina में deliver करता है, तो सबसे पहले cowper gland का secretion निकलता है, cowper gland male urethra में present होती है, और यह alkaline fluid निकालती है, जिससे lubrication असान हो जाता है, तो पहले cowper gland जाती है, वजाइनल के पूरे environment को alkaline बनाती है, क्योंकि अगर cowper gland नहीं होगी, और अगर आपने semen directly वजाइनल में deliver कर दिया, तो पूरे sperm वहीं पे मर जाएंगे, क्योंकि environment is highly acidic, तो अब समझ में आए कि what is the role of the cowper gland, it is present into the male urethra, तो जब copulation होने वाला होता है, तो सबस से पहले वजाइना में cowper gland का secretion निकलता है, यह secretion वजाइनल environment को पूरे alkaline बना देता है, ताकि जब semen exaculation से निकले, तो वहाँ पर उसकी death ना हो, okay, समझ में आया, बड़ा ही असान था, okay, now vagina is 9 cm long, it receives the sperm from the male partner, environment is so acidic, it serves as a birth के राल, यहीं से बच्चे का बर्थ होता है, तो acidic environment क्यों है, आपके lactobacillus की presence की वजासे, ठीक है, acidic environment की जरुवत किया हो है, ताकि कोई infection नहीं हो, ठीक है, alkaline environment कैसे बनेगा, पहले cowper gland अपना secretion दे के, पहले environment को पूरा वहाँ पर alkaline बना देगी, उसके बाद जो सीमन को exaculate करेगा, male female body के अंदर, ठीक है, तो I hope कि आपको male reproductive system के सारे पार्ट समझ में आ गए होंगे, ये बड़े ही आइसान थे, आपको सिर्व और सिर्व डाइग्राम बनाना आना चाहिए, very important diagram जो आपके examination के लिए बहुत जादा important है, exam में आ सकता है, ठीक, तो next class में हम लोग बात करेंगे कि fertilization कैसे होता है, तब तक इन वीडियो उसको ध्यान से देखते रहिए, next class में मिलते हैं, thank you so much. Let's start, what is the fertilization? Fertilization is the fusion of the gamete, fusion of the male sperm with the female ova, so अगर आप इसे आप sin gamete का fusion कर रहे हैं, fertilization कर सकते हैं, fertilization में male sperm का female ova से fusion होता है, now इसके जो steps है, यह मैंने बहुत जादा detail में लिखे नहीं है, पर मैं आपको एक एक point का detail से मतलब समझाने वाली हूँ, First thing, what is the copulation? ठीक है, तो पहला जो heading है, वो है copulation, what is the copulation? Fertilization अगर आपको करना है, तो पहला step is the copulation, copulation क्या होता है, सुन्ये ध्यान से, अगर the male reproductive part will insert it into the female reproductive part, then he releases the semen into the female vagina, the semen is the combination of the sperm and the seminal fluid, once the male get deposited semen into the female vagina, then the sperm start travelling upper side of the female reproductive system, but copulation is the only process, copulation is the process, जिसमें male body अपना reproductive part, मतलम, male penis, male urethra, जो है वो female body में इंसर्ट करता है और सारा female body को दे देता है, so this is called as copulation, copulation is the insertion of male reproductive part into the female so that he can release his sperm to the female vagina, now next thing, once the semen get releases into the female vagina, once the semen get releases into the female vagina, then what will happen, tell me, क्या होगा, अब जो है sperm को motility मिलीगी, कौन दे गया, what is semen, semen is the combination of sperm with the seminal fluid, isn't it, तो होगा क्या, कि semen में जो seminal fluid है, वो इसको क्या देगा, nutrition देगा, energy देगा, और lashing movement, what is the lashing movement, this is the lashing movement, ठीक है, जैसे तुम ऐसे ऐसे चलते हो ना, तो lashing movement क्या होता ये, तो इस movement से जो sperm होगा, वो female reproductive system में उपर की और बढ़ेगा, ठीक है, अगर मैं आपको पिछले वीडियो के diagram में ले चलू, तो यहाँ पर sperm entry ले चुका है, अब lashing movement से इस तरीके से आपका जो sperm है, वो entry लेगा उपर की और, ठीक है, अब मेरी बात को ओर ध्यान सुनना, मैंने आपको सिखाया था कि uterus की जो दिवारे होती है, वो क्या होती है, muscular, तो जैसे ही sperm अंदर entry लेगा, वैसे ही जो uterus की दिवारे होंगे ना बच्चो, वो दबेंगी, वो क्या करेंगी, contract होंगे अंदर की ओर, तो sperm में दबाव बढ़ेगा, और sperm, millions of sperms होते है, 5.5 million से भी उपर होते है, एक isaculation में, तो millions of sperm को जो है, uterus क्या करेगा, दबाएगा, जैसे इसको press करेगा, क्योंकि muscular wall is uterus, तो ऐसे करके दबाएगा, तो sperm का movement और ज्यादा fast और accurate हो जाएगा, तो getting my point, what is the sperm movement, sperm जो है, it is the lashing, it shows the lashing movement, lashing movement is like this, millions of sperm will release into the one, isaculation, uterus gets contracted to inner side, अंदर की ओर contract होगा, ताक स्पर्म पर दबाबढ़े और असानी से स्पर्म को उपर की ओर बेजा जा सके, ठीक है, तो first step आपको समझ में आया है, which is the copulation, ठीक, second आपको समझ में आया है, कि sperm movement कैसा होता है, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ, sperm कैसा movement शो करते हैं, वच्चो sperm शो करते हैं, lashing movement, ठीक है, lashing movement, जो, यह just a general English, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, now next thing is the penetration, ठीक है, penetration क्या होता है, यह देखो, lashing movement, जे बहुत सारे sperm होगा कि और भाग रहे हैं, they don't have legs, तुम्हारे जितना तेज, तुम्हारे जितना तेज तो भाग सकते हैं, पर तुम्हारे जितना तेज तो बहुत सारे sperm होते हैं, वो female body में release किया जाते पर सारे जीवीत रहे जिंदा रहे यह जरूरी नहीं है तो कुछ तो रास्ते में ही मर जाते बिचारे कमजोर होते पर बहुत सारे sperm जो है वो competition करते हैं सारे लोगों ने competition किया जीता कौन ही है वाला तो sperm जो है lashing movement से किस की और बढ़ रहा है तो ओवा की और बढ़ रहा है तो ओवा की और बढ़ा और यहां जाकि यह टच करेगा ड़न अब मैं आपको डागरम बना के समझाती हूं यहां से समझेगा देखे अब suppose that कि यह है आपका ओवा ठीक ओके यह है ओवा की outer layer और यह है inner layer मैं आपका outer layer के बारे में नहीं बता रही हूं क्योंकि 10th class में आपको जानना ही नहीं है ठीक तो यह हो गई outer layer ओके और यह हो गई बच्चों आपकी कौन से layer? Inner layer So one is the outer layer and second is the inner layer और यह डाइगरम किसका है? ओवा का है इसके अंदर क्या भरा हुआ है? साइटो प्लाजम ठीक तो यह ओवा का क्या हो गया बच्चों? साइटो प्लाजम क्योंकि ओवा खुद तो एक cell ही है ना आप समझना अब इसके चारो तरफ बहुत सारे sperms चिपके हुए हैं ध्यान समझना इसके चारो तरफ बहुत सारे sperms चिपके हुए हैं अगर मैं sperm के डियाग्राम के बारे में देखूं तो this is the sperm head ठीक and this is the sperm tail जब ओवा के चारो तरफ बहुत सारे sperms चिपक जाते हैं तो उसमें से सिर्फ एंट्री कौन लेता है? tail will सा बाहर रह जाती है ठीक अब इस head के पास क्या है? अब इसको यह penetrate करेगा क्या करेगा? penetrate penetrate का मतलब होता है छेदना penetrate का मतलब होता है peer करना ठीक है? तो जैसे ही ये करेंगे ये छेत कर जो है इसका head जो है वो अंदर आ जाएगा head में क्या है present beta nucleus blue color cyanide इस चमतकारी board में इतने सारे color है कुछ तो use करें चीक है तो आपका जो head का nucleus है वो क्या हो जाएगा बाहर आ जाएगा जो tail है वो बाहर ही रह जाएगी सिर्व आपका entry क्या लिया head head के अंदर क्या है nucleus ये nucleus किसका है ओवा का nucleus है अब दोनों के nucleus जो है वो पहुझ गए है तो ये बात अब आपको समझनी जरूरी है कि मैडम अगर एक sperm entry ले रहा है तो दो तीन भी तो ले सकते है नहीं अगर एक sperm ने entry ले ली है तो ये पूरा area जो है ये freeze हो जाएगा ठीक है अगर एक sperm ने entry ले ली तो बाकी बाहर का जितना दो membrane है ना outer और inner तो ये दोनों membrane का space freeze हो जाएगा अब दूसरा sperm entry ले ही नहीं सकता तो अब sperm चिपका हुआ है head उसका entry ले लिया क्योंकि head के पास nucleus है अब दोनों nucleus हो गए अब यह दोनों fusion करेंगे प्रेजेंट है उसका खुद का nucleus ठीक है ओवा के पास क्या प्रेजेंट है उसका खुद का nucleus ठीक है और टेल क्या रह जाएगी बाहर एक बाहर रह गई तो यह पूरा area क्या होगा यह पूरा area जो है बच्चों वह freeze हो जाएगा अब दूसरा स्पप उस पर entry ने ले सकता बिल्कुल ने ले सकता हो सकता है बहुत सारी rare condition है जिसमें यह भी हो सकता है पर वो तुमको अभी क्यों जानना है अभी थोड़ी तुम्हें जो है तुरण scientist बनना है तो जितना जरूरी जरूरी होता जानो तो आयोब की यह बात आपको समझ में आ गई होगी penetration मतलब छेदना स्पम जो होता है वह ओवा की वॉल को छेद कर अंदर लेगा पर टेल बाहर रह जाएगी सिर्फ हैड एंट्री लेगा क्योंकि हैड के पास क्या होता है nucleus okay now next thing में दोनो nucleus को आपको क्या करना है fertilization क्या करना है fertilization अब दोनों heploid heploid मतलब single set of chromosome य बेर बता बता कि मूझे बुखार आ गया है ठीक है तो दोनो nucleus को क्या करना है fertilization करना दोनो nucleus को fuse करना इस method को है understood how we came करने में लगे हैं और फिर बोलेंगे समझ में नहीं आया ठीक अब ये nucleus कैसा हो गया deployed और इसी को हमने क्या कहा बेटा zygote क्या कहा zygote zygote में क्या होगा बच्चो cell division zygote में क्या होगा cell division then the zygote will convert it into the embryo ठीक है बड़ा ही आसान है यह तो बहुत ही आसान है ठीक तो यह समझ में आया कि पूरी steps क्या हो रही है दस copulation क्या हुआ sperm movement lashing होता है penetration मतला penetrate करके अंदर sperm घुसना चाहरा है सिर्फ head घुसा टेल रहे गई दोनो nucleus fuse हुए और fuse होकर उनने क्या बनाया zygote zygote में cell division हुआ उसने क्या बनाया embryo अब होगा implantation क्या होगा implantation आयोब कि इत्ती बाते आप समझ में आ गई होगी फिर है इसको आप screenshot ले लिजे ठीक है अब आप को यह नहीं बोलेगा संड़ के दिन इत्ती पड़ाई क्यों करनी है संड़ है तो fund है भाई ठीक है अब यहां पर हम लोगों ने ध्यान से समझना है कि यहां पर हम लोगों ने अपना embryo बना लिया है यहां पर क्या बना लिया है बेटा हम लोगों ने embryo इस embryo को यहां से ले जाते हुए इस जगा पर implant कर देना है जिसे हम कहते हैं uterus क्या कहते है uterus ठीक है तो जो embryo आपने बनाए है वो fallopian tube से लेके आओ uterus में implant कर दो implant कैसे करोगे वो मैं अब आपको बताती हूं uterus में मैंने आपको परत बताई थी layers बताई थी कि भूल गये सब ठीक है तो अंदर वाली layer जो होती है वो uterus को uterus की जो अंदर वाली layer होती वो embryo को पकड़ के रखेगी आप अच्छे सो पकड़ के रखेगी बिल्कुल ऐसा पक developing embryo uterus is the site of implantation as we know that ठीक तो यह पूरी कहानी समझ में आई ठीक टाइम वेस्ट नहीं करिया और ध्यान सपड़ते जाए ठीक शाम को घुमने चले जाएगा वैसे lockdown है तो कोई घुमने का कोई मतलब भी नहीं है ओके नाव नेक्स दिंग इस fertilization and post fertilization ठीक है अब क्या हुआ अब यह implantation हो गया ठीक है यूट्रेस में जाके developing embryo क्या है फस गया पर अभी तो क्या है embryo जो है छोटा है यूट्रेस में फसा हुआ है तो यूट्रेस और embryo एकदम contact चिपके हुए है तो continuously uterus embryo को nutrition देता जाएगा देता जाएगा देता जाएगा देता जाएगा देता जाएगा इसेंट दे दिया पर जब embryo बड़ा हो जाता है तो अब suppose that कि मैं यह मानती हूँ आयोग क्या आपको यहां से दिख रहा होगा तो मालो कि यह तुम्हारा है uterus मैं डाग्रेमाटिक रिप्रेजेंटेशन बता रहे हूँ ठीक है और यह है तुम्हारा embryo मैं लिग भी देती हूँ नहीं तो आधे लोगों को यही नहीं समझ में आएगा कि रेड कलर का बना क्या है दस दिन बात देखेंगे वीडियो तब समझ में आएगा यह आपका embryo ठीक आप समझना अब यूटरेस की जो वाल है सबसे इंटर्नल वाल है यूटरेस की वाल और embryo के बीच में जब छोटा था यूटरेस तो जब छोटा था embryo तो यूटरेस से चिपका हुआ था यूटरेस कंटिनेसली embryo को nutrition दे रहता पर जैसे जैसे बड़ा होता है ना कहानी बदल जाएगी तो embryo एंड यूटरेस के बीच में connection बन जाएगा वेटा जिसे आप कहते है प्लेसेंटा क्या कहते है प्लेसेंटा ठीक है तो प्लेसेंटा वो टिशू होता है प्लेसेंटा प्लेसेंटा वो टिशू होता है जो बच्चे को यूटरेस मतलब गरभाशे से connect करके रखता है अब मा जो भी खाना खाती है ना वो सब खाना जो है दर-दर ब्लड में supply हो रहा है अब इस प्लेसेंटा की हेल्प से बच्चे को यह डिलिवर होगा अच्छा मैडम दाल क्यों चले जाएगा दाल चावल जो है डाइडेस्ट करके उसका न्यूट्रिशन तुमारे न्यूट्रियंट तुमारे ब्लड में बह रहे है ना उसके न्यूट्रियंट बच्चे को डिलिवर होंगे समझ में आई बात तो ऐसा नहीं होगा कि जो बच्चा डिलिवर हुआ दाल चावल रोटी सब्जी लगी हुई है ऐसा नहीं होता हम लोगों ने डाइडेशन में पूरा खाने को पचा कर उसके न्यूट्रियंट ब्लेड में ले गाए थे ना तो आब ये पूरा न्यूट्रियंट ब्लेड के चारो तरफ घूम रहे हैं और वो प्लेसेंटा की हे अब से मा के पास तो है तो प्लेसेंटा से होते हुए बच्चे को डिलिवर हो जाएंगे देखो वही बताया मैंने तो कुल मिला के इस प्लेसेंटा को बनाने के लिए जो एंब्रियो होता है वो क्या होता है दोनों के बीच में कनेक्शन कैसे बनेगा तो यह जो एंब्रियो होता है इस एंब्रियो के पास ऐसे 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 विलाईज होते हैं जो की यूट्रेस की वॉल में जाके धस जाते हैं और इसी को बाद में आप लेसेंटा कहते हैं ठीक है तो यूट्रेस प्लेसेंटा कौन बनाता है पता है तुम्हें बच्चा वो ही हो सकते हैं, ciliated epithelium कहीं भी हो सकता है, तो यह finger-like projection uterus की wall में जाकर ऐसे घुछ जाएंगे, अब दोनों की बीच में connection हो गया, यह finger-like projection कहां पर है, यह है embryo में, तो यह embryo है, यह finger-like projection है और यह uterus, दोनों घुछ गए, अभी इन finger-like projection की मदद से मा जो है बच्चे को खाना द गी और इसी को तुम कहते हो प्लेसेंटा ओके डवलपिंग एंब्रियो है जुनरेट दावे सबस्टेंट से देट कैन बी रिमूब बाइद रांस्फरिक देम इंटो दे मदर ब्लड थूद प्लेसेंटा तो जैसे माँ बच्चे को निउट्रियंट देती है थूद प्लेसेंटा वैसे ही बच्चा वेस्ट भी निकालता है तो वेस्ट भी प्लेसेंटा के माध्यम से यूट्रेस की वाल पर आता है वाल से ब्लेड में चला जाता है और फिर ब्लेड से माँ उसको रिमूब करती है यह चीज़ generous time it is a very good time but very painful time तो यह चीज हमेशा आपको याद रखने चाहिए कभी बोलना ने चाहिए smooth rhythmic muscular contraction in the uterus causes a child birth ठीक तो याद रखिएगा आप 9 मेने का बच्चा हो गया तो अब uterus में दबाब बढ़ेगा cervix relax होगा और बच्चा deliver होकर बाहर आ जाएगा ठीक है चाहे fertilization egg से हो या नी हो ultimately वो जो egg ovary ने निकाल दिया है fallopian tube को उसे आपको बाहर करना ही पड़ेगा चाहे वो fertilize हो या ना हो इसे बाहर निकालने के लिए uterus अपना दबाब बढ़ाता है cervix relax होता और egg बाहर हो जाता है तो I hope कितनी बात आपको समझ में आ गई होगी आज मैंने आपको fertilization के steps बताया आज मैंने आपको placenta के बारे में बताया यह बहुत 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 interesting lecture है इसे आपको बार बार देखना है ताकि at least आप समझने पढ़ने के साथ साथ लाइफ में कैसे आप आए यह आप जान सके ठीक आपको समझना बहुत जादा बढ़ा देता है तो आई होगी आपको समझ में आगा नेक्स क्लास में हम में मेंस्टुरेशन साइकल के बारे में बात करेंगे तब तक इन वीडियो को देखते रहे है थैंक यू सो मच हेलो स्टूरेंट्स वेलकम तो मैंगनेट ब्रेंस मैं हो शप्रातिवारी सो लेट स्टार्ट आज आपके लिए एक नया सप्राइज यह है कि हम एक नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं लास्ट क्लास में मैंने आपको स्टेप्स अप द फूर जितनी चीजे थी सब कुछ बत बना एंब्रियोजा के इंप्लांट हुआ फिर उसके बाद इंप्लांट होने के बाद नाइन मंस में डेवलप्मेंट हुआ और बच्चे की डिलिवरी हो गई पूरा पढ़ लिया था आयोब कि आपको अच्छी तरीके से यह चीज याद होंगी अब जो चीज आपको पढ लोपियन ट्यूब में अंट्री लेता कि नहीं बेटा ठीक है जैसे मालो की रजैसे मालो लेफ्ट वाली ओवरी है जैसको मैं तुमको डायराम से समझाती हूं देखो क्या होता है कि मालो की यह वाली ओवरी ने अपना ओवर डवलप्म किया है अब यह ओवर कहां पहुच यहां पर पहुझ गया तो को पता है कि यहां पर ओवा थो दोनों आप मर जाएंगे उनको कोई मतलब ना ही नहीं कि वहां पर ओवा आता है अब ध्यांस समझेंगे तो हमने तो यह पढ़ा कि अगर फर्टिलाइजेशन हो गया देन दा इत्विल मेक जाइगोट जाइगोट विल डिवाइड एंट विल मेक दा इंब्रीयों एंब्रीयों के इंप्लांटेड इंटु दा यूटिरेस यह पढ़ लिया पर वॉट अब आपको यह समझना कि हर अ आपकी ओवरी होती है वो एक ओवर निकालती है अगर लेप्ट निकाल रही दस नक्समत में राइट निकालेगी अब ओवाफ एलोपियन ट्यूपे पड़ा हुआ है अब अगर स्पर्म आ गया तो फर्टिलाइजेशन हो जाएगा ठीक है जो एग का जो आपका सेल्फ लेगी और अगर नहीं मिला तब क्या होगा आप समझेए इन दा फीमेस दा ओवरी रिलीजेश दा ओवम और एग एग एवरी वन्स एवरी 28 डे फ्रम दा एज ओव देर पिबर्टी ठीक है चलिए समझे क्या होता है पिबर्टी होने के बाद हर महीने जो फीमेल होती है वो अल्टरनेट मन्त पे एक ओवरी से एक ओवा को बाहर निकालती है पिबर्टी होने के बाद ठीक अब इसी कहानी को आप समझेगा क्या चीज में बता रही हूं ठीक है दे यूट्रेस प्रिपेर इट्सेल एवरी मन्स तो रिसीव अ फॉर्टिलाइज एग तस इस लाइने अब मेरी बात समझेगा हर महीने ये कहानी है हर महीने ओवरी जो होती है वो अपना ओवा फैलोपियन ट्यूब को देती है ध्यान समझे हर महीने जो ओवरी होती है वो अपना ओवा फैलोपियन ट्यूब को देती है जब ये फैलोपियन ट्यूब को दे रही है तब ये यू स्पॉंजी और तयार कर रहा है ताकि वो एग को रिसीव कर सके स्पॉंजी कैसे बना रहा है उसमें ब्लड सप्लाई बढ़ा रहा है उसमें टिशू का फॉर्मेशन कर रहा है माल लोग कि अगर एग फॉर्टिलाईज नहीं हुआ और एग यहां पर आ गया तो अब यूट्रेस तो प्रिपेर ही ना बचो इसमें नए नए टिशूज नए नए ब्लड वैसल सब कुछ बनी चुकी है अब यह क्या सोचेगा कि यह फॉर्टिलाईज एग ही है उसे पकड़ने के लिए वह कंट्राक्ट होगा पर क्योंकि वह फॉर्टिलाईज नहीं है इसलिए यह ओवा भी बाहर निकलेगा और जितना नया नया चीज उसके यूट्रेस में बना हुआ है यह सब बॉट वैसल सप्लाई जैसे कि टिसू यह सब शेड़ाओ हो कर बाहर हो जाएंगे in the form of bleed and this is called as menstruation period and the process is called as menstruation and the cycle is called as menstruation cycle so let me explain this again if the egg is not fertilized it will removed out from your body in the form of bleed this is called as menstruation cycle okay if the egg is not fertilized it will removed from the body in the form of bleed this is called as menstruation cycle okay the bleed is coming from the uterus because uterus is ready for the implantation but as we know that the egg is not fertilized it will remove from the body and the new tissue which are formed or ready for the implantation they are they also removed from the body क्योंकि fertilized egg तो था ही नहीं implantation तो हुआ ही नहीं समझ में आई बात नहीं next देखिए क्या कहना चाहरे हैं हम लोग आ जाईए इधर देखिए अब so uterus prepare itself every month हर month वो अपने आपको prepare करता है to receive the fertilize egg fertilize egg को receive करने के लिए और वो बहुत थिक हो जाता है थिक क्यों जाता है क्योंकि उसमें night issue बन गए ठीक है और spongy blood supply होना शुरू हो गई if the egg is not fertilized अगर egg fertilize हुआ ही नहीं तो क्या हो गया एक ही दिन में अगर fertilize नहीं हुआ तो फट से वो एक दिन में बाहर हो जाएगा और उसके साथ-साथ uterus में जो जो चीज़े भी नहीं बनी होंगी वो भी बाहर होंगी in the form of bleed ठीक है bleed क्यों होंगी क्योंकि uterus के चरव तरह blood supply हाई थी ठीक है वो भी पूरा जितना भी नया tissue विशू था वो सब tissues वेगरा बाहर होंगे जो है blood के तुरू बाहर होंगे now next thing is after what this lining of the uterus is no longer required अब अगर egg ही बाहर हो गया तो उस uterus की नई वाली lining की जरूरत है क्या पहले दिन ही जब egg बाहर होगा उसके साथ ही uterus जड़ना जो है uterus की नई चीज़े नई linings है नई जो एंदर वाली lining होती उसी में सब कुछ prepare होता है वो सब कुछ shed out होकर बाहर निकलना शुरू हो जाएगा and the menstruation occur क्योंकि egg fertilized नहीं हुआ इसले उस uterus की नई preparation की जरूरत भी नहीं है तो वो भी बाहर हो जाएगा menstruation is the time of uterine bleeding यह आपकी हो गई definition ठीक है menstruation is the time of uterine bleeding uterus में जो भी नहीं चीज़ है वो सब bleeding की फार में बाहर होगी in which an unfertilized egg and the thick uterine lining will shed out from your body ठीक है तो आई hoop कि यह समझ में आया है आपको ठीक है तो हर alternate month पे आपकी overi-e версalica को बाहर निकालती है ठीक है? ध्यान से सुनना इधर उधर मत देखो ध्यान से सुनो तो हर महिने में आपकी overi-ova को निकालती है ठीक है? ओवरी ओवा को निकाल के क्या फेक देती है धरगर नहीं बच्चो उसे फैलोपीन ट्यूप को देती है अब अगर 48 आर्च में स्पर्म आ गया तब तो फर्टिलाइस कर लेगी पर अगर नहीं आया तो क्या हुआ उसको रखे रहोगे वो और infection नहीं कर देगा उसके बाद उस ओवा को हमें बाहर निकालना है तो जब बाहर निकालोगे तो पहले दिन तो ओवा बाहर निकल गया अब जो बीचारे यूट्रेस ने प्रिपेर किया था कि फर्टिलाइस आएगा और हम उसे पकड़ देंगे वो तो आया है नहीं अब अगर नहीं आया तो यूट्रेस कॉंट्राक्ट होगा जितनी भी नई प्रिपरेशन उसने की थी ब्लड वैसल के अच्छी सप्लाई शुरू कर दीती टिशूस बना लीते वो साब जड जुड कर शेड आउट होकर बाहर हो जाएगा इस इस कॉल देंस मेंस्ट्रूएशन साइकल so every month the bleed of the body is called as menstruation cycle or menstruation period हाट 28 days में यह repeat होता है यह चीज हमें याद रखनी है चलिए इसका diagram देखते हैं क्या है आजाएए आओ देखो सब लोग तो यह है आपका ध्यान से समझेए यहाँ पर egg develop हो रहा है ठीक है इसको हम कहते follicular phase याद नहीं होगा तो कोई टेंशन नहीं है follicle बन रहा है follicle मतलब egg ठीक है तो यहाँ पर egg बन रहा है okay done ठीक है अब यह एग developile को diagram को ध्यान से देखें कोई भी दर उदर नहीं देखेगा ठीक है इस चमतकारी board में बहुत बढ़ियां सब कुछ देखता है इसलिए आप के लिए लगवाया गया है तो ओवरी में ओवा देखो egg mature ओवा कॉल्ड ऐज एग तो यह आधे लोग तो ओवा और एग में क्या difference होता है को difference नहीं होता है तो ओवा जो है यह ओवा mature हो रहा है इसको हम follicular phase इसलिए कर रहे है क्योंकि egg and sperm are the follicle ठीक है एग mature हुआ दूसरे में देखो ovulation हुआ ovulation का मतलब होता है ovule को या egg को बाहर निकाल दो कहा निकाल दो fallopian tube में ovulation phase में देखो white color का egg बाहर आ गया next अब यह luteal phase है luteal phase का मतलब यह है कि अभी ovary खाली हो गई है और egg जो है आपका uterus की area में पहुच गया ठीक इस अभी ovary खाली है जब तक यह ओवा यहां से बाहर नहीं निकल जाता next वाली ovary अपना egg डवलप नहीं करेगी तो अभी पूरी कहानी टिकी हुई है जब तक यह एक बाहर नहीं हो जाता it is called as luteal phase egg आ गया next में is the menstrual phase luteal phase समझ में आया luteal phase जिस ovary से आपने ovary को निकाला है भी वो विचारी वैसी ही है वो वैसी ही रहेगी जब तक की ovary बाहर निकल ना जाए और next वाली ovary में कुछ कर भी नहीं सकते जैसे ही वो बाहर निकलेगा अब वो वाली रिपेर होना शुरू हो जाएगा और यह वाली रेडी होगी अपना एक मेच्यूर करना this is called as luteal phase पहले है फॉलिकुलर phase जिसमें एक बनाया stages याद नहीं है जाए टेंशन मतलो बस steps याद होने ची कि पहला क्या हुआ पहले एक मेच्यूर रूओ फिर एक फैलोपियन ट्वे में आया एक फैलोपियन ट्वे में आया फिर वो यूट्रेस में आया अगर वो फटिलाइज नहीं है तो यूट्रेस की इस देखो यहां पर यूट्रेस की लाइनिंग ठिक हो गई पूरी रेड दिखाई दे रही है वाई दा यूट्रेस लाइनिंग इस लुकिंग रेड बिकार ब्लॉट सप्लाइज वेरी हाई यहां से एक बाहर हो गया अब यूट्रेस को तो पता है न कि अब हमारा कुछ नहीं नहीं प्रेपरेशन करेंगे फिर यूट्रेस जो है पूरी लाइनिंग पूरी बलड वैसल वगैरा शेड आउट करके पूरी जो आपका ब्रड होता है वो सब शेड आउट करके बाहर कर देगा Now next month में फिर से ये ovary ready होगी, ये वाली repair होगी और ये वाली repair के होगी क्योंकि उसने पहले मन्थ में अपना एग निकाला था ना तो अब ये वाली अपना एग मैचे और करना शुरू करेगी So I hope you got this diagram, it is very very important आप इसको diagrammatic representation जिस शो भी कर सकते अपने school में It is very easy-beasy, ये diagram तो आपको समझ में आई गया होगा इसको बना लेना 3-4 और लेबलिंग कर देना फटा फट This is all about the menstruation cycle So every month the unfertilized ova will release out from the body in the form of bleed This is called as menstruation cycle ये बहुत ही आसान process है, body में continuously regeneration चलता रहना चाहिए This ovary से ova को निकाला गया, आप next month में वो repair होगी और next month में ये repair होगी और ये वाली फिर से ready हो जाएगी ova को बाहर निकालने के लिए I hope कि ये process आपको समझ में आ गया होगा Next thing, ध्यान से समझेगा कि क्या-क्या बाहर आता है हर 28 days में ये चीज़े repeat होती है 28 days का cycle होता है और जो bleed होता है वो 2-8 days तक कुछ रोगों को चल सकता है नॉर्मली 5 days तक इसमें वेजाइना से blood और mucus बहार आता है क्योंकि यूट्रेस के चारों तरफ बहुत ही जादा high blood supply थी टिशूज को blood supply हो रही थी तो क्योंकि टिशूज shed out होकर बहार हो रहे हैं तो blood भी बहार हो रहा है अब ये points को यार रखिएगा ये NTSC के point of view से बहुत बहुत important है जिस age में menstruation start होता है वो होती है 1113 और इसे कहते है मिनार्च और 50 साल की age तक menstruation stop हो जाता है जिसे कहते है menopause तो मैंने आप पहले के वीडियो में देखेगा मैंने आपको सिखाया था कि ovary में कोई नया egg add नहीं हो सकता puberty आने तक we have some thousands of egg पर एक समय के बाद एक मेने पिये निकाल रही है दूसरे मेने पिये निकाल रही है तो एक समय ऐसा आएगा ना कि सारे ओवा खतम हो जाएंगे ठीक तो जब सारे ओवा खतम हो जाएंगे तो menstruation नहीं होगा और इस कारणी को आप कहते है menopause I hope कि यह lecture आपको अची तरीके से समझ में आया होगा यह बहुत इंट्रस्टिंग लेक्चर था और बहुत यूस्मूल लेक्चर था इसे ध्यान से देखते रहें नेक्स्ट क्लास में हम आगे के बारे में पढ़ेंगे तब तक यह थांक्यू सो मच Hello students, welcome to Magnet Brains, मैं हो शप्रातिवारी आज के इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है बहुत सारे बच्चे आज सुबह से वेट कर रहे होंगे कि आज माडम सुबह ही पढ़ाएंगी दो दिन से पढ़ा रही थी तो तो आज आपके लिए शाम को ये वीडियो लेके आया जा रहा है तो चलिए इसके बारे में हम लोग अच्छे से पढ़ते हैं लास्ट क्लास में आप लोगों को मैंने Sexual Reproduction in the Human Beings के बारे में सब कुछ बता दिया था लास्ट टॉपिक जिस पे हम लोगों ने अपना वीडियो स्टॉप किया था खतम किया था वो था Menstruation Cycle उसमें मुझे बहुत चारे कमेंट मिले और जिसमें दो चार्ज जो डाउट थे वो मैं अभी आपको क्लियर कर देना चाहती हूँ मैंने आपको ये समझाया था कि जो ओवरी होती है उसमें मिलियन्स ओफ ओवा हमारे पास होते हैं जर्म के दोरान पर जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है वैसे वैसे ओवा की डेथ शुडू होती है ये मैंने आपको समझाया था अब बहुत सारे लोगों का ये क्वेशन था कि माडम जब ओवा जो दिन की डेथ होती उनका क्या होता है हमेशा ये यार रखिए कि अगर human body है और कहीं भी blood की supply है तो blood contain the WBC आप भूल गए क्या आपको ये भूलना नहीं है तो जैसे जैसे ओवा खतम होता जाता है मरता जाता है वैसे वैसे उनकी जो WBC आसपास चारों तरफ ब्लड में रहती है वह सब उसे इंजस्ट करते रहती है इंगल्फ करते रहती, खाती रहती हैं, तो इस तरीके से कभी भी infection नहीं होता, अगर WBC नहीं होती और अगर वो ओवा आपके ovary में, dead ओवा आपकी ovary में फैलता जाता, तो आपको infection होने के chances होते, पर WBC will prevent you from the infection, ओके, ये question एक था, दूसरा question जो था, वो ये था, कि जो urination pathway हो होता है, जो urethra होता है, male का, उसमें urine और sperm दोनों एक साथ आ सकते हैं, क्या, ऐसा नहीं होता, जब exaculation होता है, तब urination नहीं होता, और जब urination होता है, तब exaculation नहीं होता, हाँ हो सकता है कि आपकी urine में trace amount, मतलब बहुत कम amount के sperm आपको दिखाई दे, और ये वो sperm होते हैं, जो male urethra में चिपके हुए रहते हैं, बाकी कुछ भी नहीं होता, ठीक है, ये question हो गया, दूसरा ये question हो था, कि madam अगर alternative month में एक एक over develop होते जाएंगे, तो एक समय ऐसा आएगा कि सारे over खतम हो जाएंगे, definitely हो जाएंगे ना, तब भी थो हम लोग इसको कहते है menopause, है था मैंने आपको कि हर female में एक समय ऐसा आता है कि उसके पूरे over खतम हो जाते हैं, और इस stage को हम लोग क्या कहते हैं, menopause, अब आपको menstruation cycle जो है वो नहीं होगा, तो ये जो चारपास doubt थे, जो बच्चे अगर वो मुझे देख रहे हैं, या नहीं भी देख रहे हैं, तो ये वीडियो अच्छे से देखेंगे आप लोग ठीक है, तो आई होप कि मैंने सब के जो है तो doubts क्लियर कर दिये, जिनके नहीं क्लियर हो पाई, I'm so sorry, मैं आप फित से comment करिएगा, मैं आपको next video में बता दूगी, now next thing जो आपको पढ़नी है, पूरे चीज़े हम लोगों ने पढ़ दी थी, last class में मैंने आपको menstruation cycle के बारे में बताया था, menstruation cycle में मैंने आपको बताया था कि ovary अपने आपको prepare करती है, ova जो है mature करती है, बनाती तो वह पहले सही था उसके पास, तो ova को उसने mature किया, fallopian tube को दिया, अब अगर वो fertilized नहीं हुआ, तो uterus continuously अपने आपक वो prepare कर रहा है, ताकि वो fertilized ova को पकड़ सके, पर क्योंकि over fertilized नहीं है, इसलिए जो भी नई preparation है, वो bleed के form में शरीर से बाहर हो जाएगी, with the unfertilized ova, जिसे हम menstruation cycle कहते हैं, इसके बारे में, इसके phases के बारे में, हम लोगों ने बहुत बहुत अच्छे से पढ़ लिया है, इ प्यारे बच्चों की significance क्या है, भाई हम लोग sexual reproduction follow करते हैं, but what is the significance of the sexual reproduction, यह हमें पता लगाना बड़ा जरूरी है, क्या जरूरत है sexual reproduction करने के, अच्छा यह मैं आपको नहीं भी पढ़ाती न, तो आप लोग इसके 10-10, 20-20 point तो अपने से ही लिख लेते, क्योंकि आपको मैं इतनी सारी चीज़ा पढ़ा दिया है, कि जब आप पूरे lecture को एक साथ देखेंगे न, तो आप अपने से खुद बखुद answer form कर सकते हैं, तो चलिए सबसे पहले हम लोग significance देखते हैं, कि क्या है, sexual reproduction का बच्चों सबसे पहला जो significance है, वो यह है कि इसमें दो DNA combined होते हैं, तो घबराईएगा मत, ठीक है, तो इसमें जब हम sexual reproduction की बात कर रहे हैं, बच्चों, तो इसमें दो DNA combine होते हैं, एक DNA एक पार्ट किसका है, मदर का, और एक पार्ट किसका है, फादर का, दोनों का जब combination होता है, तो हमेशा क्या बनता है, नए DNA बनता है, जिसमें दोनों के characteristics ह होते हैं, तो हमेशा इस तरीके से sexual reproduction होता रहेगा, तो हमें नए नए possibilities combination के मिलते रहेंगे, आई बात समझ में, जैसे कि माल लीजे कि आप कोई बर्फ का गोला खाने जाते हैं, जो आइस गोला आता वो खाने जाते हैं, उसमें 100 types के color रखे हुए हैं, पर आप चाहते हैं, इसकी color में हमें 3 color का combination चाहिए, या 2 color का combination चाहिए, तो उन दोनों colors को आप अपने eyes गोला में जो है, तो डलवा देते हैं, और थोड़ी देर बाद देखते हैं, कि दोनों color mix हो गए, और इससे आपको एक नया color मिला, जो कि वो 100 colors की तरह नहीं था, तो बस ऐसा ही तो है ये, ठीक है, कि sexual reproduction में हमेशा दो नई character, mother and father के mix होते हैं, जिससे एक नया character बनता है, और ये नया character next generation में express होता है, next generation बिलकुल अलग दिखाई देती हैं, ना तो वो exactly mother की तरह दिखती हैं, ना तो exactly father की तरह दिखती हैं, इसका मतलब आप सोचिए, आप बलब दिमाग लगाई है कि आपके world में, आपके पूरे earth में कितने सारे लोग रहते हैं, और वो सारे लोग एक दूसरे से अलग-अलग रहते हैं, अब कोच लोग बोलेंगे, हमने तो movie में देखा था कि दुनिया में 10 लोग एक जैसे रहते हैं, अरे ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है, ऐसा कुछ नही नहीं होता, हर combination जो होता है, वो अलग-अलग होता, यह याद रखिएगा, तो sexual reproduction से हमें हमेशा नए नए इंसान देखने के लिए मिलते हैं, नए नए combinations देखने के लिए मिलते हैं, तो यहीं बोल रहा है, the sexual mode of the reproduction involves the process of combining DNA from two different individual, two different individual मतब गाय और भैस नहीं, इंसान और इंसा over the cellular apparatus, इसका मतलब यह है कि DNA का control ऐसा नहीं होगा कि body में कुछ cell नहीं बने, कोई organ नहीं बने, बढ़ियां पूरे organ बनेंगे, बस cell जो body आपकी दिखरियें बहुत होड़ी सी अलग होगी, ओके, now next thing, it results in the re-establishment of the number of chromosome and the DNA contained in the new generation, यह point यह बताना जा रहा है, कि जब हम लोग sexual reproduction करते हैं, तो नहीं नहीं combination of the chromosome, नहीं नहीं combination of the DNA, next generation में established होते हैं, now next thing, it leads to the new combination of the gene in the gamut, due to this reshuffling of the genetic variation, यह reshuffling आप समझते हैं, जैसे कि आप class में बैठे हो, अच्छा, आप बहुत class को miss कर रहे होंगे, I am so sorry कि मैंने अब आपको याद दिला दिया, पर याद दिला दि तो हम आपकी मैडम जो है, वो या आपके जो सर होंगे, वो कंटिनियसली बहीने में एकार बार reshuffle करते हैं, reshuffle करने की वज़े से आपको अभेशा जो है, में भी आपका जो benchmate है, जो आपका बैठा हुआ हो सकता है, कि वो हर बार दूसरा हो जाए, तो इससे क्या होता है, नए नए combination आपको देखने के लिए मिलते हैं, कि नहीं मिलते हैं, नए नए combination दिखेंगे, तो आपको इन नया दोस्त बनेगा, जिससे नए character जो है, नए मस्ती explore होगी, same condition with this, जब नए नए character next generation में जाते हैं, तो थोड़ा बहुत variation तो होता ही है, ठीक है, variation क्या है, बदला जब दो DNA आपस में mix होते हैं और वो next generation में जाते हैं, तो वो हमेशा अपने parent DNA से अलग होता है, इस अलग शब्द को या इस difference को आप कहते हैं, variation, क्या कहते हैं, variation, तो आपको हमेशा नए नए, अच्छा वो जो बच्चा हुआ, उसकी शादी किसी और लड़की से होगी, फि तो कि बहुत अच्छी बात है, यह यह बता रही है कि continuously आपके में development हो रहा है, if the variation is not found into your generation, if variation is not found into your community, or if the variation is not found into your species, it means you are in the urge of degeneration or the extinction, ठीक, आप extinct होने वाले हो, आप जो है मरने वाले हो, आपकी species ही खतम होने वाली है, तो यह बहुत अच्छी बात है, कि human being जो है बहुत active है वो हमेशा नई-नई species को जन्म देता है, और नई-नई species आती है, तो नई-नई combination आते हैं, नई-नई change आता है, जिसे हम variation कहते हैं, और हमेशा आप development की ओर बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है, reshuffling होती जारी character की, ठीक, it promotes the diversity of the trait and character in the new generation, देखिए, इसमें हमेशा, जब next generation में आप जाएंगे तो हमेशा आपको new generation में new character देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है, अब मैं आपको ना कुछ चीजे समझाती हूँ, मैं आपको दो के बीच में comparison बताती हूँ, जब हम लोग early man थे, हम लोग नहीं, हमारे पूरवज early man थे, तो उनके शरीर में बहुत बाल हुआ करते ठीक है, बट अब आप देखते हैं कि आपके शरीर में उतने बाल नहीं होते हैं, हम यह मानते हैं कि वो लोगों को बाल की जरौवत, hair growth की जरौवत इसलिए हैं क्योंकि उनको अपने शरीर का protection करना है, पर तुम्हारे साथ ऐसा नहीं है, तुम्हारे साथ protection के लिए you have clothes, ठ अच्छोई, this is called as ear pinna, यह बहुत बड़ा बड़ा हुआ करता था, ठीक, यह ear pinna बड़ा होने का कारण बड़े होने का वज़ा यह है, कि उनको दूर से आवाज को सुनना पड़ता था, ठीक है, कि उनका जो है शिकार आ रहा है, तो अच्छे से सुनें और दोड़ते भाग अच्छोटे हो गए, what is this, this is the variation, हमेशा नए character develop होते ही रहते हैं, जैसे हम लोग speech है, तो पहले जो early man था, वो बिचारा बोल नहीं पार था, अब तुम देखो, कैसा दना दन बोलते जाते हो, तो यह सब क्या है variation, जैसे जैसे नए combination आते जाएंगे, ने combination आते जाएंगे, next यह देखो कि क्या है, इसको कुछ नहीं आता है, पर हमेशा याद रखो कि तुम उसी का resultant हो, बस जैसे जैसे वो आगे बढ़ते गया, उनमें development होता गया, और आज उनका product तुम हो, ठीक है, तो I hope कि sexual reproduction का आप significance समझ गए होंगे, कि क्या जरूरत है, अगर यह सब नहीं तो environment में सीधी सची बात यह है विटा, कि क्या है कि change कभी नहीं आएगा, और अगर change नहीं आया, तो फिर सोच लो कि आप जो है, आपकी प्रजाती ही खतम होने वाली है, okay, so I hope you got this point, जो मैं आपको समझाना चाहा रही थी, this is all about the sexual reproduction in the human beings, इस chapter में यह वाला part अब खतम हुआ Now next thing जो अब आपको पढ़नी है, वो है diseases, अब कोई बच्चा मुझसे पूछ रहा था कि कितने lecture बाकी है, lecture की चिंता मत करिए, जितने मैं बना रही हूँ, उसको ध्यान से देखते जाए, ठीक है, अब आपको पढ़ना है, कि जब कोई human being sexual reproduction करता है, ठीक है, तो क्या-क्या problem आ सकती है, ठीक है, हमने ये पढ़ लिया कि वो क्या होता है, पर अभी हमको ये पढ़ना है कि अगर वो करता है, तो उससे क्या-क्या problems आ सकती है, now let's start कि क्या होता है, देखिये, चलिये, आजाये, so this is called as reproductive health, very, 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 इतने बार very बोलने का मतलब ये है, कि it is very important for your school examination, this part is very much important for your competitive examination and this is very much important for your daily life too, ठीक है, ये हमेशा याद रखिये कि ये बहुत काम आने वाला, ये बहुत important part है, इसका एक भी वीडियो किसी भी बच्चे को मिस नहीं करना है, चलिये, what is the good reproductive health, अगर मैं किसी से पूछू, अच्छा कैसे पूछू अभी तो मैं camera में हूँ, पर अगर आप सोचें, ठीक है, सोच लो कि कोई भी एक good reproductive health का इंसान क्या होता है, ठीक हम ये सोचते है मैडम जो अच्छे तरीके से बच्चे पैदा कर ले किया, वही reproductively good है, या किसी भी चीज, किसी भी organism को हम healthy कप कहते हैं, क्या वो सिर्फ किसी young one को produce करना ही health है, नाई, किसी भी organism क अगर आप healthy कह रहे हैं, अगर वो बोले कि बड़ा ही स्वस्त है, तो हम कहेंगे कि वो social, physical और mental इन तीनों अवस्था, तीनों stages में अच्छा होना चाहिए, social, सबसे पहले तो मैं यही बात करूंगी, ठीक है, आपको social science पढ़ाया ही इसले जाता है, ताकि जब आप खड़े अच्छा होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि सामने आया तो उसको मारना ही शुरू कर दिया, ऐसा behavior नहीं होना चाहिए, it is very bad, तो this is called a socially fit animal, we are animal, we are social animal, इसले हम लोग जो है man is the social animal, यह हमेशा याद रखना, कि अगर आप समाज में बढ़ियां behavior करते हैं, तो हमेशा चार लोग आ काम याद रखेंगे, अगर आप ऐसा नहीं करते, तो फिर यह सब पढ़ने का कोई फाइदा नहीं है, तो socially you should be fit, mentally तो आपको होना ही पड़ेगा, आप socially तभी fit हो पाएंगे, जब आप mentally fit रहेंगे, mentally fit का मतलब यह है कि आप से कोई बात कर रहा है, तो आपका दिमाग उसक प्रणायाम करना चाहिए, आपको mentally fit रहने के लिए, तो अगर आप healthy हैं, तो सबसे पहले आपको socially fit रहना पड़ेगा, जब लोगों से अच्छा behavior करना पड़ेगा, अगर आप चाहते हैं कि आप लोगों से अच्छा behavior करें, तो आपका दिमाग अच्छा रहना चाहिए, ठी अच्छी चीज़े सुनें या देखें, ठीक है, ना third and most important thing कि ये दोनों चीज़ coordinated होती हैं, ये और in your physical health, ठीक है, भाई आप बोले मैडम आज हमको 104 डिगरी बुखा रहे हैं और आप बोल रहे हैं, तो ये बात सही है, जब तक आपका शरीर ही साथ नहीं देगा, तो इन द mentally fit, automatically you are socially fit, तो physical health is one of the most important part, आपका शरीर physically स्वस्त रहना चाहिए, बढ़िया खाना खाना चाहिए, स्वस्त खाना खाना चाहिए, ताक कि आप healthy रहें, तो if I am talking about the good health state, we should be physically, mentally and socially fit, अगर आप ऐसा करते हैं, तो automatically आपका reproductive health अच्छा रहेगा, ठीक है, हमेशा ये कहते हैं, कि pregnant women's को हमेशा अच्छा सोचना चाहिए, ठीक है, अगर वो अच्छा नहीं सोचती, ये continuously चिड़ाती है, मुझ बनाती है, तो लोग कहते हैं, कि तुम्हारा बच्चा भी वैसी होगा, तो बात यही है, कि pregnancy के दौरान, the mother should be physically, mentally and socially healthy, अगर वो खुश नहीं है, तो आने वाला हैं कि good reproductive health की, तो male and female दोना फिट होना बहुत जरूरी है, ऐसा नहीं है कि mother के warm में नौ मैंने तक बच्चे को रखना है, तो उसे फिट रखो, भाई donation किसका है, donation तो father का ही है, sperm donate, तो father ही कर रहा है, if the father is in the stress, तो automatically sperm is in the condition of stress, तो जब फर्टिलाइशन होगा, तो वो मेई भी कोई गड़बड हो जाए, DNA damage हो जाए, तो कुछ भी ऐसा हो सकता है, तो if I am talking about the reproductive health बच्चो, तो मैं बात कर रही हूँ कि mother भी स्वस्थ होनी चाहिए, और father भी तीनों condition fulfill अच्छी तरीके से कर रहे हो, ठीक है, समझ में आया, now next thing, good reproductive health provide both male and female with, ठीक है, डान से समझ यह, awareness, अ अगर दोनों लोग healthy हैं, तो क्या-क्या वो समझ सकते हैं, देखी यह जो point है, यह कहना चाहरा है, कि अगर male और female दोनों healthy हैं, अगर वो mentally fit हैं, अगर उनके दो बच्चे हो गए हैं, तो वो जानते हैं कि अगर वो तीसरा बच्चा करेंगे, तीसरा बच्चा पैदा करेंग और mentally वो दोनों लोग stressed रहेंगे और बच्चा भी stressed out रहेगा, तो इसलिए हमें जो तीनों अवस्था हैं, जो तीनों stages हैं, वो mother और father दोनों में फुल्फिल होनी चाहिए, अगर यह दोनों चीज़ें फुल्फिल हैं, तो उन्हें पता होगा कि the fertility control method कौन कौन से हैं, हम किस तरीके से fertility को control कर सकते, fertility is the characteristics, जिससे जो जितना fertile होगा, वो अतना जादा बच्चे को पैदा कर सकता है, बच्चा जो है produce कर सकता है, ठीक है, अब उनको पता है कि अगर वो दोनों fit है, तो fertility control method क्या है, they all know, ठीक है, they all know, अभी हम और इसके बारें पढ़ेंगे, they have awareness how to limit their family size, मैंने आपको कहा ना, कि अगर आप बात कर रहे हैं, कि अगर आप fit हैं, तो आपको पता है कि अगर आपने दूसरे से तीसरा बच्चा किया, तो कितना जादा आज के जमाने में लोड बढ़ जाएगा, तो अगर आप तीनों स्टेट फुल्फिल कर रहे हैं, अगर आप कि fertility को कंट्रोल करने के methods क्या हैं, क्योंकि आप इतने होश्यार हैं कि आप पढ़ लिख सकते हैं, आप मीडिया में देख सकते हैं, आप इतने जादा अवेर हैं कि माल लिजे कि इव दा फीमेल हाज थे सेक्श्वली ट्रांस्मिटेड डिजीज और एनी टाइप अप डिजीज इन देर प्राइविट पार्ट तो अभी जो है तो सेक्श्वली इन्वॉल्फ होना इस नॉट नेसेसरी, तो और अगर हो भी है तो दे नो हाँ टू टू ट्रीट, दे नो कि अब हमें डॉक्टर के पास विजट करना पड़ेगा, पर अगर हम किसी गाउवाले से बात करें, अगर वो पढ़ा लिखा नहीं, अगर वो सिक्षित है, लिटरेट है, तो क्या होगा बेटा, वो डॉक्टर के पास नहीं ज पैदा करना है, और उन्हें पता है कि अगर उन्हें sexually transmitted disease हो जाएं, तो उसे prevent कैसे करना है, ठीक है, आई बात समझ में, fertility control method के बारे में भी हम लोग ये पढ़ेंगे, awareness मैंने आपको बताया कि ये mental level पे डिपेंड करती है, बहुत सारे लोग आज तीन बच्चे भी पैदा कर इस से जादा नहीं, और थर्ड जो चीज है वो है sexually transmitted disease से prevention, तो आपको सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि what is the sexually transmitted diseases, ठीक है, चलिए देखें, sexually transmitted disease कि अगर आप prevent कर रहे हैं, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, कि sexually transmitted diseases होती क्या है, ठीक है, चलिए देखें, अगर female reproductive track में बिल्कु ध्यान से सुनना ना, बिल्कु ध्यान से सुनना, इसमें कोई भी हिचकी चानना की बात नहीं है, it is just a general knowledge, ठीक है, तो अगर मैं बात कर रहे हूं sexually transmitted diseases की, then what is it, अगर male या female दोनों के private part में कोई ऐसे symptoms हो, ठीक है, जैसे की फफोले, रॉट्स जिसको आप कहते हैं, ठीक है, एक पंजन सी smell आने लगे, कोई secretion अलग सा होने लगे, तो ऐसे में sexually involved होना is not good, if male or female involving such process, the disease or the symptom will transfer to their partner or the disease transfer to their partner, this is called as sexually transmitted diseases, okay, देखिये, there are many infectious disease which are spread by the sexual contact, मैंने आपको बताया, कि अगर किसी भी एक partner को है infection, तो दूसरे के साथ उसे involved नहीं होना चाहिए, और अगर हो रहे हैं, तो यह transmit हो जाएगी, जिसे हम कहते हैं, sexually transmitted diseases, one of the most biggest sexually transmitted diseases is the AIDS, this is the sign of the world AIDS, देखा, यह sign होता है, हम लोग AIDS का, जब हम लोग दोरा निकालते हैं, कि लोगो को AIDS से prevent करवाना है, तो हम लोग यही red ribbon से, यह sign होता है, ठीक है, okay, STD occur mostly in the individual who are involved in the sexual activities with the many partners, ऐसा भी होता है, कि माल लिजे आपके partners को नहीं हैं, but if you are involved in the multiple partners, that अगर किसी एक को भी हुआ और तुम्हें हो गया, तो तुम सब को फैलाना शुरू करोगे, यह चीज याद रखन कि if one partner do not have any type of sexual transmitted disease, but if he or she is involved with the many partner, if one is suffering from that particular disease, then it is transferred to the to you और जिससे हो रहा है उसको और जब क्योंकि वो multiple partners involved है, इसलिए वो सब को फैला देगा, इस तरीके से तो यह डिजे यह फैलती जाएगी, यह कितने type की होती है, देखो sexually transmitted disease, STD awareness, month, ठीक है, यह World AIDS Day में जब हम लोग aware करते हैं लोग को, तो हम लोग red ribbon जो है, generally doctors यहाँ पर लगाते हैं, आप भी लगा सकते को attention नहीं है, ठीक है, so I hope कि इतनी बाते, it is a chapter of awareness, ठीक है, that is it, school में भी बहुत सारे अच्छा school, I am sorry, I am literally sorry, मैं school की बारे में बार बात कर रही तो में भी लोग आपको aware करने आए, उससे पहले ही मैं आपको इतना aware कर दूँगे, कि आपको इतनी ज़्यादा सीखने की ज़रूद नहीं है, तो next class में हम लोग sexually transmitted disease किसे किसे होती है, उसके बारे में बात करेंगे, इस वीडियो को skip नहीं करना है, बिलकुल देखना है, it is very very important, मैं बार बार बतारीं, ठीक है, तब तक next वीडियो का इंतजार करिए, thank you so much. definitions की बारे में बताया था, मैंने आपको बताया था कि one partner is infected and it involved in the sexual activity with the another partner, it will transmitted the symptom or that viruses or the bacteria to the second partner, so that the second partner will infect it, this is called a sexually transmitted disease, HIV or the AIDS is the very common sexually transmitted disease, 1st December, ये यार रखना कि World AIDS Day 1st December को मनाया जाता है, जिसमें हम लोगों को aware करते हैं कि ये ये काम मत करो, नहीं तो तुम्हें HIV हो जाएगा, और अगर तुम्हें HIV से infect हो गए, तो फिर वापस से ये कभी ठीक नहीं हो सकता, क्योंकि इसका कोई cure नहीं है, ठीक है, तो 1st December बच्चो, ये यार रखना कि ये है World AIDS Day जिसमें हम AIDS Awareness Programs चलाते हैं, Done, ठीक है, I think आपको ये समझ में आ गया होगा, अब sexually transmitted disease अलग अलग organism से फैल सकती है, it may be bacterial organism और it may be viral organism, ठीक है, सबसे पहले, देखिया, 10th class में आपको सिर्फ 2 दिये गएंगे, इसलिए मैं सिर्फ 2 ही पढ़ा रही हूं, ठीक है, जादा नहीं पढ़ा रही हूं, तो सबसे पहला sexually transmitted disease हम शुरू करेंगे bacteria से, हम इसमें दो infection ले रहे हैं, एक है gonorrhea और दूसरा है syphilis, ठीक है, gonorrhea और syphilis, इसमें मैं ये बताऊंगी कि ये बिमारिया किस से फैलती है, इसके क्या-क्या symptom है और इसके क्या-क्या cure है, ठीक है, symptom जो दिखते हैं कि हमको ये फलाना बिमारी हो चुकी, फलाना मतलब STD, ठीक है, चलिए, इधर उधर महीं देखना, आपने को यही पढ़ना है सिधा, So, let's start, कि bacterial infection, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, bacterial infection, कि कौन-कौन से bacteria sexually transmitted disease करते हैं, जो की ऐसी disease करते हैं, जो sexually transmitted होती है, सबसे पहले होती है, gonorrhea, मैं टेमी कैसा अजूबा सा नाम है, तो भाईया, biology पढ़ रहे हो न, कुछ तो अजूबा सुन लो, बाकी चीज़े तो तुम्हें असान करके पढ़ा दी हमने, अब bacteria का नाम बेटा मैं नहीं change कर सकती, यह मेरे साथ भी endurance है और यह तुम्हारे हमारी है, यह जिस बेक्टीरिया से फैलती है, वो है निजीरिया, ठीक है, और नाइजीरिया में नाइजीरिया से आ जखिएगा, नाइजीरिया या निसीरिया इसको आप कहते हैं, तो नाइजीरिया की spelling में जी आ जाता है, इनके में डबल S-E-R-I-A आ जाता है, और निज नाइजीरिया नहीं, निजीरिया गोनोरिया से ये इंफेक्शन फैलता है, विमारी का नाम क्या है, बच्चों, विमारी का नाम है गोनोरिया, समझ में आया, ठीक है, अब देखते हैं कि ये फैलती कैसे है, ठीक है, हमेशा unprotected sexual involvement से ये फैल जाती है, ठीक है, unprotection protection अगर नहीं लेंगे तो ये बिमारी एक परसन से दूसरे परसन में फैल जाती है even not for the gonorrhea it is for every bacterial sexually transmitted disease during the sexual involvement अगर एक partner protection जो है use नहीं करेगा then the bacteria will transmit to the another partner ठीक है it is also passed by an infected mother to the developing fetus ये कैसे madam placenta पढ़ाया था याद है अप लोगों को placenta में क्या होता था बच्चा will connected with the mother through the placenta ठीक तो if the mother is infected bacteria transmit हो सकता है bacteria और virus दोनों placenta से बच्चे को transmit होकर मिल सकते हैं तो if the mother is infected with the gonorrhea तो ये placenta से होते हुए ये bacteria बच्चे को भी infect कर सकता है तो बड़ा ही protection जो है बड़ा ही जरूरी है इस प्रिमारी में ओके it infects the ureter in the man and cervix in the woman ठेक है ureter क्या होता है तुम्हें पता है न इस अब किसको इंफेक्शन सबसे जल्दी होगा कौन से पार्ट को यूरेटर को बटए इफ आम तो बड़ा पिक्चला लेक्ट्स याद आया तो आपको हर लेक्ट्र मेरा सब देखना है अगर आप लेक्ट्र नहीं देखेंगे तो फिर आपको वहीं फस जाएंगे मैंने आपको last class में जब cervix पढ़ाया था तब मैं बार बार एक line बोल रही थी ना कि cervix is the very sensitive part, very sensitive part क्यों बोल रही थी अब समझ में आया क्योंकि gonorrhea जैसे खतरनाक infection cervix में जाकर attack करते हैं और अगर cervix में infection हो गया तो उपर uterus में जाकर ovary में भी आ सकता है और नीचे पूरा vagina भी infect हो सकता है, so cervix is the attacking part जहां पर gonorrhea attack करता है, ठीक है, now what is the symptom of gonorrhea, ठीक है, हमेशा याद रखिये कि कोई भी sexually transmitted disease हो रही है, चाहे वो male partner को हो, चाहे female partner को होगा, जो pain है वो भीशन होगा, अब ये भीशन क्यों बोला, मतलब extensive, बहुत pain होगा, unbearable pain होगा, सहन कर पाना मुश्किल होगा, अच्छा तुम्हें एक चीज मैं और बताती हूँ, जो गाउं की ओरते होती है और जनरली जिनको ये बिमारी हो जाती है, और वो डॉक्टर के पास नहीं जाती है, वो उनको इतना pain होता है कि दर से मर जाती है, तुम सोचो, सोचो को कि इतना दर्द होता है, ठीक है, क्योंकि infection हो गया, अंदर फोडे पड़ गए है, तो क्या होता है, यूरीनेशन के दौरान, contraction होता है, जिससे फोडे जो होते है, जिससे पस आना शुरू हो जाता है, ठीक है, अब आपको लग रहा होगा कि माडम इतना फरीली क्यों पड़ा देती है, क्योंकि ये सब चीजे जनरली जो है, जब भी मैं होस्पिटल वगेरा जाती हूँ, तो ये सब चीजे मैं देख लेती हूँ, क्योंकि मैं खुद एख हेल्थ केर वर कर हूँ, तो the pus will removed out or came out from the genital part, ठीक है, ना next thing, the burning sensation in the urination, it is the common for any UTI infection, urinary tract में किसी का भी infection हो रहा हो बेटा, किसी का अभी infection हो रहा, अभी तुम छोटे-छोटे बच्चे हो, ठीक, no, no, you are not छोटे-छोटे बच्चा, I am really sorry, ठीक, तुम बड़े-बड़े थोड़े-बड़े बच्चे हो, ये infection अभी तुमें नहीं होगा, जब थोड़े तुम और बड़े हो जाओगे, तब ये जनरली infection होता चोटे बच्चों को भी हो सकता है, तुमारे जित्ते को भी हो सकता है, पर possibility 1-2-3%, इससे जादा लोगों को नहीं हो सकता है, तो इसमें क्या होता है, कि अगर urinary tract या reproductive tract में कभी भी infection होता है, तो जलन बहुत जादा होती, बहुत burning sensation, ऐसे लगता आग लगी होई है, तो का secretion होने लगता है, from the vagina and the male penis, ठीक है, तो यह समझ में आया कि bacterial infection में मैंने पहला bacteria आपको बताया, गो नोरिया, कौन सा रिया, गो नोरिया, किस से वहला, नीजीरिया, ठीक है, तो गो नोरिया किस से वहला, नीजीरिया, ठीक है, spelling is M-E-I-S-E-R-I-A, ठीक है, नीजीरिया नाम के bacteria cephala, क्या, गो नोरिया, ठीक है, यह समझ में आ गया होगा, so it is a very, not very dangerous, it is curable, अगर आप antibiotic patient को दे देंगे, तो वह असानी से यह bacteria मर जाएगा और आप बढ़ी हां स्वस्त हो जाएगे, ठीक है, so I hope कि आपको पहला bacteria, bacterial sexually transmitted disease समझ में आ गया होगा, now next जो bacterial transmitted disease है, वो ह syphilis, ठीक है, infection ही, bacterial, किस से infection हो रहा है, bacteria से, so syphilis एक बिमारी है, जो कि tryponema palladium नाम के एक bacteria से होती है, अब यह कैसा जीब सा नाम है मैडम हमें तो याद नहीं होता, पूरा मत याद करो, उस gonoria का निजीरिया याद कर लो, इसका tryponema याद कर लो, नहीं याद होता तो छोड़ दो, जब दो चार बार हम लोग वीडियो देखते हैं तो अपने आप ही याद हो जाता है, तो जिन क्यांचन मतले ना, ठीक है, तो causative agent है, tryponema palladium, ठीक है, इसको आप tryponema कह सकते हैं, सिफलिस भी अपने आप में बहुत ही खतरनाक बिमारी है, ठीक है, देखे कैसे होती है, क्योंकि sexually transmitted disease है, तो कैसे फैलती है, पहला sexual context से फैलेगी, दूसरा, यह direct context से भी फैलती है, यह जो जैसे माल लोग की बिचारे का पक गया, यहां पर पस बन गया, और वो किसी भी चीज़ पर गिरेगा, और वो object किसी दूसरे person के contact में आएगा, तो उसको भी यह बिमारी हो जाएगी, तो यह चीज़ यार रखना, कि इस बिमारी और इस disease will transmitted directly from the body to body contact, ठीक, तो इस वेरी dangerous, gon gonorrhea में ऐसा नहीं था, gonorrhea is the only sexually transmitted disease, यह छूने से फैलती नहीं है, but syphilis is the बिमारी, जो किसी को हो जाए तो वो छूने से भी फैल सकती है, तो अगर किसी के होट के किनारे rots दिखते हैं, बड़े-बड़े फफोले-फोडे जैसे दिखते हैं, तो उनसे थोड़ा दूर रह करो, ठीक है, next is कि पहला मैने आपको बताया कि sexually transmitted disease है, तो sexual involvement से होगी, दूसरी मैने आपको बताया कि, direct contact से होगी, टीसरी मैने आपको बताया कि external genitalias में होती है, external genitalias का मतलब यह है, कि male का external genitalia उसमें होगा, और female का external genitalia है, उसमें यह rots, मतलब फोले दिखाई देंगे, उसके बाद ये body में किसी भी reproductive part में फैल सकते हैं, it may be cervix, it may be vagina, it may be male erythra, it may be annus 2, ठीक है तो देखिए vagina, annus, rectum, ये कहीं भी जा सकते हैं, अभी तक तो gonorrhea में आपने क्या पढ़ा, कि ये external genitalia में होते हैं, पर अब आप ये देखेंगे कि ये annus मतलब कि intestinal tract में भी ये bacteria फैल सकता है, ठीक है, अब देखिए, syphilis can be transmitted during the, किसी भी type के sexual contact, उसे ये फैल सकता है, pregnant woman with the disease can be passed to the unborn child, this is the main risk factor, किसी हम मुझे हो गया, किसी दूसरे person को हो गया, किसी तीसरे person को हो गया, ठीक है, वो ठीक हो जाएगा, पर what about the unborn child, उसे क्योर कर पाना is very difficult, इसलिए mother को हर infection से बचाते हैं, क्योंकि उस समय पर pregnancy के दौरान, mother का immunity is very less, तो infection होने के chances ज़्यादा होते हैं, और बच्चे को फैलने के बहुत ज़्यादा चांसे होते हैं, gonorrhea भी फैलता है, unborn child को, और syphilis भी फैलता है, gonorrhea और syphilis में क्या अंतर है, कि gonorrhea direct contact से नहीं फैलता, syphilis फैल सकता है, gonorrhea सिर्फ sexual part में ही infect करता है, पर यह किसी भी part में infect कर सकता है, anis, rectum, इन सारी चीज़ों से, ठीक है, it can be cured by the antibiotic, even gonorrhea can be cured by the antibiotic, please always remember this, ठीक है, यह infection जो होते हैं, यह दर्ध परिशानी बहुत देते हैं, पर एक से में के बाद बढ़ी आंटीब्याटिक दी जाती ही doctors के तरू, तो यह cure हो जाते हैं, okay, symptoms of the syphilis, ठीक है, यह तो क्या क्या कैसे कैसे फैलता है, how it gets transmitted from one to another person, symptom क्या है, body में source हो जाते हैं, source का मतलब समझते हैं, source का मतलब होता है, फफोले, ठीक है, source का मतलब होता है, ऐसे छोटे-छोटे फोडे हो जाते हैं, उन्हें source कहते हैं, ठीक है, ulcers, मतलब बादी में छाले हो जाते हैं, जब भी आप ऐसे देखेंगे, किसी person को बार-बार बुखार आ रहा है, उसके होट के चारो तरफ ऐसे फोले जैसा दिख रहा है, उससे प्लीज दूर रहना, क्योंकि हो सकता है, उससे सिफलिस हो, ठीक है, ठीक है, फीवर हो जाता है, छाले पढ़ जाते हैं, फोडे पढ़ जाते हैं, फोडे पढ़ जाते हैं, शोर्स इस दा फोडा, जो आपके शरीर में कभी भी पढ़ सकता है, अलसर अर्द छाले, ठीक है, उसके बाद बादी में इनीमिया, मतलब खून की कमी हो सकती है, और की डिजीज हो सकती है गोनोरिया तो इससे ठीकी थी ना गोनोरिया में ज्यादा सिंटम तो नहीं थे अब तुम सिफलिस में देखो कैसे कैसे लीवर भी इंफेक्ट हो रहा है बाड़ी में फोड़े भी पड़ रहे हैं खून की कमी भी हो रही है ठीक है उसके बाद यह धीरे करना है हमें की देरे देरे कम हो जाएगी आपको एंटिबाइटिक लेना बहुत जरूरी है स्वाइब कि आपको मैंने डोनों डिजीज बहुत बढ़ियां तरीके से समझाई होंगी बहला है बेक्टिरियल इंफेक्शन जिसमें पड़ा गोनोरिया अब आपको यह गोनोरि इस ब्रस्ट बैक्टिरियल इंफेक्शिंट गोनों में अंतर के यह समझाया कैसे फैलते हैं यह समझाया क्या के सिम्टम है और क्यों दोनों के एक ही एंटिबाइटिक ठीक है तो इन चीजों का प्रेवेंशन हमें रखना है मुल्टीपल पार्टनर्स नहीं होने चाहिए आपको यह लग रहा हो कि मैडम आपनी इसी में क्यों नहीं पढ़ा दिया क्योंकि वाइरस के बारे में आपको थोड़ा और अच्छे से पढ़ना है तब तक अपना ध्यान रखें और घर पर सुरक्षित रहें थांक यू सो मच Hello students, welcome to Magnet Drains, let's start मैं हूँ शिप्रा तिवारी, आज के इस वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है बार-बार मैं अपना ही नाम बता-बता कितना थक जाती हूँ मुझे ऐसा लगता है कहीं आप मुझे भूल तो नहीं गए पर मैं आपको भूलने नहीं दूंगी और आज आपको नया वीडियो पढ़ाने वाली हूँ जिसमें हमको पढ़ना है वाइरल ट्रांस्मिटेड डिजीर विच ट्रांस्मिटेड फ्रॉम वाइरल पर्संट थू दा वाइरस ठीक है तो through the viruses मना through the sexual contact by the viruses ठीक है नाउ next thing bacterial में हमने कौन कौन सी पढ़ी थी हमने पढ़ी थी दो पहली कौन सी पढ़ी थी gonorrhia किसे फैलती है निजीरिया से दूसरी कौन सी पढ़ी थी syphilis किसे फैलती है ट्रिपोनिमस है ठीक है sexual part में infection करता है पर जो syphilis होता है जो tripanema होता है वो body के अलग-अलग parts में infect कर सकता है तो I hope कि last video आपको समझ में आया होगा इसलिए मैंने bacterial और viral दोनों video अलग-अलग बनाए हैं ताकि आप दोनों के बीच में differentiate कर पाएं और एक साथ देखने के चक्कर में खिचडी न बन जाएं ठीक है समझ में आई बात now let's come to the Chamatkari board क्या कहता है यह यह कह रहा है कि सबसे पहला viral infection है AIDS हां हमने अभी तक चितने भी sexually transmitted diseases पढ़ी उसमें हमने यह पढ़ा कि AIDS जो है हम जोनरली जो कहते sexually transmitted disease होगी तो AIDS ही होगा अरे भीया AIDS नहीं है बहुत सारे और भी है ठीक है पर हमें क्या पढ़ना है बच्चो हमें पढ़ना है viral में सबसे पहला AIDS ठीक AIDS जिस virus से फैलता है उसे आप कहते है HIV human immunodeficiency virus अब इतनी कहानी में मैं तुम्हें पूरा HIV समझा दूंगी और तुम बोलोगे वाह क्या बात है ठीक सो लेट स्टार्ट की AIDS का फुल्फर्म होता है acquired immunodeficiency syndrome एक एक करके inward का मतलब समझते हैं हम लोग बच्चो acquired, acquired का मतलब होता है after the birth ठीक है आई बास समझ में acquired का मतलब क्या होता है बच्चो acquired का मतलब होता है after the birth ठीक तो acquired का मतलब है after the birth ठीक चलो लिख देते हैं पिंग कलर से लिखा है बहुत अच्छा कलर होता है कि नहीं होता चलो so acquired immunodeficiency syndrome the first word is acquired acquired का मतलब होता है जो जन्म के बाद हो ठीक चलो immune जो की defense system होता है deficiency मतलब कमी deficiency का मतलब क्या होता है कमी syndrome cluster of symptoms syndrome का मतलब क्या होता है cluster cluster ना लिखू ये फिर बोलेगा कोई cluster क्या होता है मैडम ये क्या होता है चलो फिर तुम्हें लिख देती हूँ उसको group of symptoms ठीक है देखो ध्यान से नहीं तो नजर इदर उठेगी आटेगी तो समझ में नहीं आएगा so acquired immuno deficiency syndrome ये पूरा word अपने आप में ही एक नई कहानी कहता है acquired जन्म के बाद immune जो आपका immune system है रोगों से लड़ने की जो आपकी power है जो आपका power होता है उससे आप कहते है immune deficiency कमी आ जाएगी group of symptoms के through तो अब इसको define करूं मैं आपकी body में कुछ जन्म के बाद कुछ हैसे group of symptoms होते हैं जिससे आपके immune system में deficiency हो जाती है इसे हम HIV या AIDS कहते हैं देख लो तो आपके body में after the birth कुछ group of symptoms हो जाते हैं जिससे आपकी immune system में कमी आ जाती है इसे हम AIDS कहते हैं देख लो जित्ता लिका मैंने पूरी definition बना दी कि ने बना दी हाँ बना तो दिया आपने चलो यह जिस वाइरस से होता है उसे हम कहते हैं HIV human immunodeficiency virus यह वो वाइरस है जो आपके immune system को तोड़ देता है बिल्कुल तस तहस नहस कर देता है आपके पास आखरी में कोई option ही नहीं बचेगा क्योंकि इसका कोई treatment ही नहीं है ठीक है चलो देखो incurable and fatal as it suppress the immune system of the body it can be transferred चलिए सबसे पहला है incurable अच्छा पहले मैं बताओं कि यह होता क्या है HIV जो होता है basically आपकी body को defense कौन देता है आपकी body को defense देती है आपकी WBC ठीक है आपकी जो white blood cells होती है generally आपकी body उससे आपकी body को रोगों से वो बचाती है अब तुम सोचे कुछ हैसे viruses के बारे में जो WBC के अंदर ही गुझ जाए अगर ऐसे viruses WBC के अंदर गुझ जाए बिटा तो कौन लड़ेगा बस यही तो कहानी है कि यह जो virus होता है यह WBC के अंदर ही गुझ जाता है इसलिए आपकी body में defense ही नहीं हो पाता दीरे दीरे वो WBC को मारने लगता है आपकी body में WBC की कमी हो जाती और आपका immune system गिर जाता है और आपको पता है कि इंसान भले HIV से ना मरे वो बाकी रोगों से मर जाता है जो लोग HIV से मरते हैं तो माल लेना कि उनका immune system बहुत strong रहा होगा तो वो HIV से मर गए पर normally लोग HIV से मरेंगे ही नहीं क्योंकि उनका immune system इतना गिर जाएगा कि वो HIV के इलावा जितनी बीमारिया होती है उनको सब हो जाएंगी और वो मर जाएगा समझ में आई बात क्योंकि जब immune system गिरता है जब तुम खुद बिमार होते है तो तुम देखते हो कि आज पेड़ भी दर्द हो रहा है बुखार भी हो रहा है जमें सब हो रहा है पर दूसरी बीमारियों से मर जाएगा अब ध्यान सुनना इसका कोई क्योर नहीं है इसको ठीक नहीं कर सकते इसलिए लोग इससे बचाव करते हैं समझ में आई बात लोग कहते हैं गोनोरिया हो जाए सिपलिस हो जाए टाइफवाइड हो जाए तो टीवी हो जाए सब का ट्रीटमेंट है पर यह ना हो किसी को क्योंकि इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है बाडी के immune system को यह पूरी तरीके से suppress कर देता और sexually transmit हो सकता है from one partner to another during the sexual intercourse with an infected person यह transfer हो सकता है दूसरी बात आजकल जैसे कि अभी तो नहीं होता है सा पर आप लोग आज अपने ममी बापा से पूछेगा कि जब वो लोग injection लगवाने बहुत पहले जाया करते थे तो glass की syringe आती थे उसको लोग boil करते थे और उस glass की syringe को reuse करते थे पर आजकल ऐसा नहीं होता आजकल हम disposable syringe use करते हैं disposable syringe मतलब निकाले अपना injection लगाया और उसको dispose कर दिये फेक दिये तो अगर किसी एक का इंफेक्ट जैसे blood का contact अगर किसी भी body fluid का infected person का body fluid अगर दूसरे infected person के body fluid से contact में आएगा तो definitely बिमारी होगी तो बोलो मैडम तो उसमें तो यह लिखा था कि जो है तो थूक से तो नहीं फैलती है तो नहीं फैलती बिकॉस जो आपका जो spit होता है जो not in the contact of the blood ठीक है तो थूक से नहीं फैलता यह फैलता है किसी body के secretion से जैसे की sperms हो गया अभी sperms में चारो तरफ से blood की supply होगी याद समझना है यह बात को it is the body secretion जो body fluid है यह तो यह blood के थूफ फैल सकता है body में plasma के थूफ फैल सकता है body में जो है तो semen के थूफ फैल सकता है तो semen अगर एक male partner से female partner में जाएगा और male infected तो female be infected हो जाएगी without any delay मतलब उसको होगा उसको पता नहीं चलेगा दस साल बाद उसको पता चलेगा कि उसको बिमारी थी ठीक है तो sharing needles and transfusion of unscreened blood इसका मतलब यह है कि अगर किसी को HIV है उसका तुमने ब्लेड नहीं देखा कि उसको HIV है कि नहीं इवन मैं आपको बताओ कि तुम किसी surgery को जिसे हमारे hospital में जब हमारे इहां कोई patient आता है तो उसकी surgery होती है तो सबसे पहले उसका HIV टेस्ट कराया जाता है तुम पहले HIV करा क्या हो क्योंकि अगर तुम्हें HIV हुआ और during the operation अगर कहीं से हमें cut लग गया scalpel वगेरा से तो और तुम्हारा blood हमारे contact में आया तो तुम्हें तो HIV था हमें और हो जाएगा तो इसलिए अगर हम लोग blood transfusion कराते हैं किसी दूसरे से blood लएते हैं तो सबसे पहले hepatitis और HIV का टेस्ट कराना ही चाहिए नहीं तो आपको भी हो जाएगा उसके बाद किसी की यूज सीरिंज यूज नहीं करने चाहिए इंजक्शन लगा लिए और आप अपने दस रुपे बचाने के लिए उसकी सीरिंज इस्तमाल कर ले तो याद रखना कि आपसे मूर्ख व्यक्ति यह उसको फेक देना चाहिए नहीं जो है दस रुपे खर्च कर लो से क्या होता है ठेक फ्राम दा मदर तो चाइल्ड वाया प्लेसेंटा दूरिंद प्रेगनेंसी ठीक है बड़ा मा आपने तो बोला था कि आफ्टर दा बर्थ होगा आरे वह यह यार रखो कि अगर मदर को है तो वह प्लेसेंटा के तुरू बच्चे में चले जाएगी पर उसका जो सिम्टम है वह जन्व के बाद ही दिखेगा समझ में आई बार तो अन्प्रोटेक्टेटेट सेक्स नहीं होना चाहिए उसके बाद अगर जो है यूजड सीरिंज नहीं उसकरनी चाहिए तीसरा हो फैल सकते तो मा को नहीं होना चीए जो मा प्रेगनेंट होने वाली अगर उसको हैचाईव है तो उससे कभी भीए कंसीव नहीं करना चीए की बच्चे को डेफिनितली होगा तो चिके नाओ अब इसका इलाज किया है कोई इलाज नहीं है इसका सिम्टम हम दूर कर सकते हैं जैसे कि जिस दिन से हमको ये पता चिले कि किसी को HIV है तो उसको हमेशा filtered environment में रखना चाहिए, filtered मतलब यह नहीं कि उसके चालो तरफ चाह चनिया लगा देना चाहिए, ऐसा नहीं है पर हाँ ये है क्योंकि उसका धीरे-धीरे immune system क्या होगा, बच्चो गिरना शुरू हो जाएगा इसलिए हमेशा उसको ऐसे environment में रहना चाहिए, जहांसे दूसरे कोई infection ना है क्योंकि आपको पता है कि जिसको HIV रहता है, उसको सबसे पहले TB हो जाता है, tuberculosis तो आदमी TV से मर गया, typhoid हो गया, ठीक है, और कोई cancer हो गया, तो आदमी HIV चाहतों 10-20 साल बाद मरेगा, उसके पहले इतनी बिमारी हो जाएगी कि वो मर जाएगा, तो ये चीज़ याद रखना कि किस तरीके से हम HIV से बाड़ी को प्रटेट करते हैं तो ये एट समझ में आया, इसका कोई क्योर नहीं है, थोड़ा सा अपने आपका बचाव करने के लिए आपको एंटिबाटिक खा सकते हैं, पर उससे बाड़ी को बहुत जादा कोई फ़र्थ नहीं पड़ेगा, अगर हो गया है, तो मैंने सिम्टम बताया है, सिम्टम क्या होगा, आपको बुखार आने लगेगा, उल्टिया होने लगेंगी, मतलब सबसीक्वेंटली बार बार आपको दस्थ होगा, आपको बुखार चड़ेगा, आपको समझ में नहीं आएगा कि बॉड़ी में हो क्या रहा है, जब डॉक्टर क्याने जाएंगे, सबसे पहले हैं आपको बार बार हो रहे थे, तो यह चीज आपको याद रखना है, ठीक है, नाव नेक्स्थ इंग इस अप्लोमा वारेस, HPV, पूरा नाम याद मत करिएगा, HPV, human papilloma वारेस, HPV, बड़ा ट्रेंड में है, जनाइटल वार्ट्स, वार्स का मतलब फोडे, वार्स का मतलब मै मैंने आपको बताया तो ना फोडे, फफोले जिसको आप कहते हैं, इसमें कुछ-कुछ लेप लगाई जाते हैं जनाइटल वार्स में, जिसकी वज़ासी ठीक हो जाता है, तो वार्स में मैंने आपको दो बिमारी पढ़ाई, जिसमें अगर आपको HPV याद नहीं भी होगा जिससे आप जनाइटल वाइटस कहते हैं, जनाइटल एरिया में फोडे पढ़ना, क्योर तो दोनों का नहीं है, ठीक और दोनों फैल सकती हैं, क्योर दोनों का नहीं है? Papilloma Virus को आप ठीक कर सकते हैं पर HIV को ठीक नहीं कर सकते हैं इसलिए Papilloma Virus में यह है बच्चों कि यह जो होता है ना यह skin में भी हो सकता है और सामने वाला पता चला आपके आया contact में आ गया और आपको भी हो गया तो Human Papilloma Virus डारेट कॉंटेक्ट से भी फैल सकता है पर HIV डारेट कॉंटेक्ट से नहीं फैलता है इसमें body fluid का कॉंटेक्ट होना बहुत जरूर है So when I worked in my hospital I always take precaution कि जब भी मैं कुछ भी काम करूं तो किसी का भी blood मेरे कॉंटेक्ट में ना आए ठीक है क्योंकि किसी भी तरीके से अगर सिरिंज का blood मेरे कॉंटेक्ट में आएगा तो within a second the virus will enter into the blood and it start entered into your WBCs और WBC पर अटक करना शुडू करेगा 2-4-10 साल आपको पता नहीं चलेगा यह हो सकता है कि मेरी immune system कमजोर हो तो मुझे 1-2 साल में पता चलने लगे पर तुरंत नहीं पता चलता जब पता चलेगा तो बहुत देर हो गई होगी और फिर उस पर जो है तो काम करना यह test करवाना कोई फर्क नहीं पड़ेगा ठीक है So I hope you got my point what is the viral infection मैंने बहुत अच्छे से बताया आपको मैंने आपको सारी चीजे समझा दी जिन बच्चों को स्क्रीन शॉट लेना है वह स्लाइड का ले सकते हैं इसमें इतना पढ़ना वेल इनफ है आपको जो पढ़ना है वह एड्स का फुल फॉर्म आपको 1st December World AIDS Day याद रखना है कि 1st December को HIV Day या World AIDS Day बनाया जाता है कमेंट मैंने आपको बताए कि इसमें क्या क्या होता है ठीक है समझ में आई बाती तो भड़ी ही असान चीज थी पर अक्चली असान नहीं है वच्चों जिनको होता है उनको इसका दर्द पता होता है ठीक है तो इन सब बिमारियों से बचने का एकी तरीका प्रिकॉशन क्योंकि प्रिवेंशन नहीं है इसका आप इसे प्रिवेंट नहीं कर सकते बस प्रिकॉशन ले सकते हैं कि आपको ना हो ओके method of prevention of STD क्यों ठीक है कैसे prevent करेंगे people should be educated about the various STD आपको पता है कि मैं खुल के आपसे बात क्यों करती हूँ तुम 10th class के ही बच्चे हो ना और नहीं भी हो 9th के होगे जादा सादा 11th 12th के होगे इससे जादा तो नहीं होगे मैं इतना खुल के बात इसले करती हूँ क्योंकि awareness is very important if you are not about if you are not aware about the sexually transmitted disease क्या पता कल के दिन हो जाए आप इसको कोई और बिमारी समझते रहे यह blood में आजाए इसके bacteria virus blood में आजाए और आप मर जाए क्योंकि आपको पता ही नहीं चलेगा ठीक है मैंने बताया ना गाओं के ओरते दर्द से मर जाती है उनको पज़ते नहीं रहता कि उनको क्या है वो डॉक्टर के पास जाती ही नहीं है मर गहीं पिर क्या हुआ कुछ नहीं हुआ फिर उपर चलेगी वगवान के पास ठीक है extra marital relation should be avoided और इंडिया में जादा होता भी नहीं है वी आर नोट सो मच एक्जोटिक सभेता वाले तो extra marital relationship बहुत जादा होते नहीं है क्योंकि जिनके साथ extra marital relationship है उनको क्या है वो हमें पता नहीं है तो यह इंडिया में होता भी नहीं और इट शुट भी अवाइड ठीक है नाव नेक्स तिंग इस दी विदाउट प्रॉपर प्रकॉर्शन आपको sexual involvement में involved sexual partners के साथ involved नहीं होना चाहिए ठीक है हाई standards of the moral education should be given to the people ठीक है मोरल समझते हैं मैंने आपको समझाया ना कि हर स्टोरी का एक moral होता है यह पूरा awareness का चाप्टर है हमेशा एक्जाम में इस चाप्टर से question पूछा ही जाएगा क्योंकि जग तक आपको इसका moral नहीं पता है क्योंकि आगे आने वाली जनरेशन में यही आपको help करेंगी कि कैसे आप इन बिमारियों से बचेंगे I hope कि आपको sexually transmitted diseases अच्छी तरीके से जो है समझ में आ गई होंगी In the next lecture we will deal with the population control जो कि एक another very interesting, very important और very very जो है तो आपको खुश करने वाला lecture होगा So next class में आप लोगों के साथ मैं population control के बारे में बात करूंगी तब तक के लिए thank you so much Hello students, welcome to Magnet Brains, मैं हूँ शुप्रातिवारी Last class में हम लोगोंने क्या पढ़ा था वो अच्छी तरीके से याद है ना Morally आप लोगों को अच्छा फील हुआ, थोड़ा कुश तो सीखे ही होंगे ठीक है, at least आपको यह सारी चीजे समझ में आ गई कि किस तरीके से क्या होता है ठीक है, तो sexually transmitted disease है वो, STD है, SSD नहीं है वो, ठीक है तो sexually transmitted disease, okay, it is not SSD, it is STD इते बार बोला, फिर भी नहीं समझ पाए, पर कोई बात नहीं, कोई ही समझ में आया, तुसको मैंने समझा दिया, बाकी लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा Now, next thing, जो इस लेक्चर में, अब आपको पढ़नी है, वो है population control, ठीक है, क्या है ये population control, कभी आपने सोचा, ठीक है कभी आप लोगों को, उन लोगों को देख के थोड़ा अजीब नहीं लगता, जिनके बहुत सारे बच्चे होते हैं आप लोगों के मन में भी तो आप इतने तो अभी इतने बड़े नहीं हुए, पर इतने छोटे भी नहीं है, आपके मन में कभी आता ही होगा कि एक तो मतलब इतना, financially they are not strong, बट इनके इतने सारे बच्चे हैं, ये अपने बच्चों का लालन पालन कैसे करेंगे, पोशन कैसे करेंगे आपके मन में ये सवाल तो हमेशा ही आता होगा और आना भी चाहिए और अगर ऐसा आ रहा है, it means you are mentally and socially fit, ठीक है तो हमको ये देखना है कि population control कैसे करेंगे, इंडिया का population बड़े जा रहा, boom है population का ठीक है, corona भी इतना ज़्यादा फैला हुआ है, पर फिर भी देखे, death rate इंडिया में इतना ज़्यादा नहीं है तो birth rate इंडिया का बहुत ज़्यादा है, ठीक है, पर death rate इतना ज़्यादा नहीं है क्योंकि immune system अच्छा होता है, medical facility तो नहीं अच्छी है कि लोग मरते ही नहीं है मैं यह नहीं कह रही हूँ कि सबको मर जाना चाहिए, पर मैं आपको एक general चीज बता रही हूँ कि यहाँ पर birth rate बहुत ज़्यादा है, तो we need to reduce the birth rate, death rate तो अपने आप जो होगा वो हो गई but we need to reduce the birth rate, this is called as population control, चलो sexually act always has the potential to result in the pregnancy but if she is not ready for it, her health will be adversely affected यहाँ पर मैंने she के बारे में बात किया, यहाँ पर मैंने female के बारे में बात किया है बचो पर यह दोनों के लिए applicable है, कभी भी sexually act में कोई भी partner is not feeling good if he or she is not ready, इन्हें कभी भी involvement नहीं करना चाहिए और सखास कर जो female होती है if she is not ready और अगर वो pregnant हो गई तो आने वाला बच्चा हो सकता है कि unhealthy पैदा हो ill पैदा हो, हो सकता है कि mentally retarded पैदा हो because at the time of the pregnancy she was not feeling good जिसकी वजह से आने वाला जो आ गया बच्चा वो अच्छा स्वस्त पैदा नहीं हुआ तो यह चीज हमेशा याद रखनी चाहिए कि female is not ready for the conception ठीक है नहीं उसको conceive करना है तो उसे कभी भी pressurize नहीं करना चाहिए क्योंकि अगर हमने उसे pressurize किया तो हो सकता है कि आने वाले बच्चे के मांसिक मतलब दिमाग पर असर पड़े या शरीर पर असर पड़े यह चीज अपने को याद रखना है अगर सामने वाला नहीं चाह रहा है तो there are many ways to avoid pregnancy ठीक है so the prevention of pregnancy in the woman is called as contraception इसको आप कहते हैं contraception कुछ लोग इसको contraception भी कहते हैं जो मन करें वो बोलिए तो जिन method का इस्तुमाल हम करते हैं pregnancy को रोकने के लिए उसे हम कहते हैं contraception ठीक है conception is the pregnancy but contraception is the prevention of pregnancy हमेशा या याद रखिएगा कि conception is the pregnancy but contraception is the prevention of pregnancy okay now let's start अब देखिए यहाँ पर this slide क्या कहते ही तो यह समझ में आया कि हमें कभी भी female को force नहीं करना चाहिए कि बच्चे पादा करो क्योंकि पहले के लोगों आपने आपको आपने देखा होगा कि हमेशा उनकी सास बोलती है उनकी 10 लड़किया हो जाएं चलो चलो लड़का पैदा करना अभी तुम्हें तो उसका शारिरी तोर से पहले के लोग ऐसे थे कि desire of sun is the biggest problem of the India desire of sun is the biggest problem of India only मतलब बाकी आप European countries में देखेंगे तो ऐसा नहीं होता तो इसकी वज़े से वो इतनी लड़किया पैदा कर देते हैं फिर जो है वही financial aspect में वो लोग इतने वीक होते हैं कि बच्चों को पाल नहीं पाते हैं ओके तो यह चीज इस नौट रड़ी हमें उसे प्रेश्राइज नहीं करना चाहिए ठीक है तो आप लोगों के लिए family planning जो है population control में हम लोगों को पढ़ना है यह डाइग्राम मैंने आपको यह जो आपकी image है यह पता है क्यों लगाई है क्योंकि बहुत पहले जब मैं चोटी थी तो एक slogan बना गया था बच्चे दो ही अच्छे चाहे लड़का होया लड़की ठीक है यह slogan बनाया गया था और हर जगा जब कभी भी आप government hospitals में जाते हैं ना तो में भी आज भी आपको लिखा हुआ दिख जाएगा कि बच्चे दो ही अच्छे चाहे लड़का होया लड़की इससे कोई फर्क नहीं पढ़ना चाहिए ठीक है चलिए now let's start what is the method of the population control ठीक है देखे सबसे पहले planned control of the population अच्छा इसके बारे में अगा 10 के बच्चों को डीटेल से पढ़ना है तो 12th में यह lectures बहुत अच्छे से हैं ठीक है planned control of population ठीक है planned control of the population by the education people about the advantages of the small family ठीक है हमेशा जो population control plan होनी चाहिए ठीक हमें पता है कि हमें दो ही बच्चे पैदा करना हमें एक ही बच्चा पैदा करना है तो उसके लिए उसे properly education लेना चाहिए जैसे तुम तुम अब जब 11th class में जाओगे तो तुमको हमेशा मेरी आवाज जो है अपने कानों में सुनाई देगी कि madam ने ऐसा बोला था क्योंकि you people are aware ठीक है तुम aware हो चुके हो तुम अभी भी aware हो रहे हो दीरे-दीरे मैं तुम्हें धीरे-दीरे बिल्ट कर रही हूं तो तुम्हीं यह चीज समझ में आएगी कि अगर इससे जादा बच्चे किसी के भी पैदा हो रहे है तो तुम उसको समझाओगे कि बच्चे दो ही अच् देखते हैं अगर आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो आपको पता है कि छोटे फैमली के अड्वांटेज क्या है तो प्लान कर रहे हैं पॉपलेशन कैसे कंट्रोल करें तो सबसे पहले लोगों को एजुकेट करिए आप चाहते कि इंडिया की पॉपलेशन ना बढ़े तो में यह भीाई fake आप कैंख और रिस कर देना चाहीं पर तीक कि इतना मॉड्रेट है इतना चलेगा पर याद करिए पहले कि लोग जो है तो दस साल में सादी कर दिया fedries जाएक बच्च़ा का चाहन में एकperformziehen कि एक समय ऑद extends में परने बच्चे में तस साल में अएक समय के बा family planning करते हैं तो भी हम लोग population को control कर सकते हैं अब हमको family planning के ही methods को पढ़ना है कि किन-किन method से आप population को control कर सकते हैं So let's start पहला method है natural method ठीक है Natural method का मतलब यह है कि इसमें आपको कोई object इस्तमाल नहीं करना है कोई chemical इस्तमाल नहीं करना है इसमें आपको plan करना पड़ेगा कि किस तरीके से हम pregnancy को रोके हैं या किस तरीके से हम आने वाला जो conception है उसको रोक दें It is a natural method, natural method में quick withdrawal होता है Quick withdrawal is the method जिसमें हम during the sexual involvement जब ejaculation होने वाला रहता है उसके just पहले withdrawal कर दें ठीक है बाहर female body के तो इससे क्या होता है कि ejaculation नहीं होता है इसलिए जो है तो pregnancy की कोई chance ही नहीं है It is called as quick withdrawal ठीक है दूसरा है If it is intercourse is safe for a week before and after the menstruation cycle ठीक तो menstruation आने वाला है उसके एक हफते पहले और menstruation आ गया है उसके एक हफते बात तक sexual involvement is very safe इसमें किसी भी प्रकार की pregnancy नहीं होती तो natural method में हम लोगों ने दो चीजे पड़ी एक menstruation के एक हफते पहले और menstruation के एक हफते बात sexual involvement वो safe होता है और एक मैंने आपको बताया quick withdrawal ठीक है मैंने आपको क्या बताया quick withdrawal quick withdrawal में मैंने आपको बताया कि sperm जो होते है या semen जो है में लिए semen जो होता है उसको at the time of the exaculation उसे बाहर विड्रॉल करवा देना ची female body के इंदर नहीं करवाना ची जिससे जब जाएगा है नहीं तो pregnancy का कोई chance ही नहीं है so we have two methods of the natural method by these two method we prevented the pregnancy by naturally ठीक now next thing is a mechanical method ठीक है mechanical method जो होते है उनमें आपको कोई object अप्लाई करना पड़ता है ठीक है mechanical का मतलब भी होता है इसमें men's का involvement हो human being का involvement हो ठीक है तो mechanical method में आपको कोई object इस्तमाल करना पड़ेगा जिससे आप pregnancy को रोख सके जिससे आप semen की entry female body में रोख सके ठीक है it is the condoms जिसमें आप plastic rubber sheet होती है जो की semen का exaculation female body में नहीं होने देती है दूसरी होते है diaphragms यह cervical caps ठीक है यह होता है cervical caps ध्यान से समझेगा यह होता है cervical caps cervical caps को यह actually IUCD का diagram है ध्यान से समझेगा क्योंकि यह बहुत important है और exam में आ भी चुका है तो diaphragm जो होता है cup shape को होता है और इस cup shape को हम लोग vagina के area में फसा देते हैं ठीक है ठीक it is like cup shape ठीक तो यह cup shape जैसे यह है तो यहाँ पर ऐसा cup shape का हम लोग इसको फसा देंगे अब जब semen का exaculation होगा तो वो cup में ही यहीं पर रुख जाएगा cup में collect हो जाएगा उपर नहीं जा पाएगा तो diaphragm is the cup shape rubber का बना हुआ होता है इसको वजाइना में फसा लेते हैं कटोरी जैसा होता है ठीक तो पूरा जो semen होता है उस पर collect हो जाता है और collect क्या होता है वो उपर जाएगा नहीं पाता क्योंकि जो एरिया है वजाइना का वो block हो जाता है ठीक है तो second method is the second mechanical method is the diaphragm और the cervical cap चोकि वजाइना में fit हो जाते हैं और इतने अच्छे से fit होते हैं कि sperm की entry uterus तक हो जाते हैं और अगर entry नहीं हो जाते हैं तो conception conception contraception is the prevention of pregnancy conception is the pregnancy ठीक है तो उसको आप वेजाइना एरिया में इन कप्स को ऐसा फसाते हैं कि कभी भी sperm की entry हो ही नहीं पाएगी और अगर हो ही नहीं पाएगी तो conception का कोई चांस ही नहीं है वहां most important mechanical method है बच्छो IUCD intrauterine contraceptive device यह question NTSC में आ चुका है intrauterine contraceptive device ठीक है intrauterine intra मतलब अंदर uterine मतलब uterus के contraceptive मतलब prevent करेंगे pregnancy को device मतलब यंत्र ठीक तो हमें uterus में एक ऐसा यंत्र लगाना है जिससे किसी भी प्रकार की sperm की entry उपर की और ना हो पाए तो पहली है copper T ठीक है copper T जो है ध्यान से समझिएगा कि copper T क्या होता है यह देखिए copper T T मतलब T shape का होगा और क्योंकि देखिए orange orange color का बना हुआ है इसे यह orange मतलब यह copper का बना होता है ठीक है देखो कैसे फसा हुआ T shape का फसा हुआ है यूट्रस में तो basically यह है LNG IUD मेंली हम लोग यह वाला इस्तुमाल करते है जो की copper का बना होता है पता है क्या करता है सोचो सोचो नहीं सोच पा रहे हैं कोई बात नहीं मैं हूँ ना टेंशन लिले रहा है बिल्कुल ठीक है तो यह uterus में T shape का इस तरीके से फसा रहता है ठीक है अब जब स्पर्म की एंट्री यहां से आती है स्पर्म की एंट्री जब यहां से होती है तो जो copper T device होता है वो copper release करने लगता है और sperm की motility मतलब उसकी speed को कम कर देता है जिससे sperm वहीं मर जाते है और अगर मर भी नहीं पाए क्योंकि उसने uterus की जो दिवार है उसको देखो ब्लॉक कर दिया तो आप उपर जाई नहीं पाऊगे तो copper T copper का बना हुआ T-shape का device जो की uterus पे फस जाता है यह copper release करता है जिससे sperm की motility मतलब किस तरीके से वो चलता है वो दीमे हो जाता है और जैसे ही वो दीमे हुआ यह तो वहीं पर मर जाएगा और यह अगर वो मरा नहीं तो क्योंकि T-shape का इसलिए उसने uterus का जो दिवार है उसको ब्लॉक कर दिया उपर जाई नहीं पाऊगे तो cervical diaphragms क्यों होते हैं जो की वेजायना में फस जाते हैं इस तरीके से कप शेप के होते हैं आपने पूरा वेजायना का एरिया भ्लॉक कर दिया तो जो है तो सीमेन उपर नहीं पाएगा आयोडी में कॉपर टी लगाया टी शेप का होता है कॉपर का बना होता है तो अब आप उपर नहीं जा सकते बताओ कितना एडवांस है साइंस सोचो ठीके तो तुम अगर आगे चलके मैच से साइंस लेने वाले हो मैच से बाइले जी लेने वाले से कोई फर नहीं पढ़ता पर तुम अल्टिमेटली एक smart देश के smart नागरिक बने लोगे और मैं यह नी बोल रही हुँ कि जो इमयनिटी लेगा वो TiStar बनेगा वो और smart बनेगा टीक है तो टेंसन नी लेने अपने आपको ठीक है तो यह याद रखिएगा कि पर बहुत सारे लोगों को ना इससे इरिटेशन हो सकता है बहुत सारे लोग इससे बड़े परिशान होते हैं बहुत सारे लोगों कोई सूट भी करता है बढ़िया रहता है उनको कोई दिक्कत परिशानी नहीं होती पर बहुत सारे लोगों को बहुत problem होती है इससे irritation होने लगेगा जलन मचने लगी कि दर्द होने लगागा तो ऐसा नहीं है कि यह एक बार लग गया तो यह निकल नहीं सकता बच्चो ठीक है यह निकल सकता है इसको आपासानी से remove करवा सकता है temporary method है जब तक किसी female को बच्चा नहीं चाहिए वो IUD, I uterine contraceptive device में इस्तमाल कर सकती है copper T ठीक है now next thing जो आपको देखनी है वो है chemical method ठीक है वेटा chemical method देखिए क्या होती है chemical method में आप लोगों ने बहुत बार बहुत बार contraceptive pills के बारे में सुना हुआ क्योंकि इसके ads भी बहुत जादा आते हैं यह प्रेगा न्यूज और आई पिल यह सब contraceptive pills ही है ठीक है यह क्या करती है कि यह hormone को यह contraceptive pills होती है यह पता है क्या करती है यह ovulation delay कर देती है ovulation delay कर देती मतलब यह ovary को बोलेंगी कि तुम अपना ova fallopian tube को दोई मत delay कर देती है ठीक है क्योंकि delay कर देंगी तो अगर sperm आ भी गया तो वह वहीं पर मर जाएगा अच्छा मर गया तो उसका क्या होगा यह मुझसे किसी ने पूचा था अगर वहीं पर मर गया तो wbc खा लेंगी यह याद रखो है तो वह क्या करती है कि open source को डिले कर देती ओविलेसिंष्ट को करने का मतलब यह है कि अगरWhopin नहीं निकाला है तो अभी मत निकालो जब तक स्परमर्पन जिन्दा है तो तो यह करती हैं हार्मोन पर खेल करती है है काम करती है यह जैसे यह आप खाएंगे तो यह कुछ अलग मेथड करेगी या तो यह स्पम की मोटिलिटी कर देगी मोटिलिटी मतलब स्पीड कम कर देगी तो वहां तक स्पम पहुंची नहीं पाएगा या तो यह अपने याद रखना है अच्छा मैं आपको बता दू सहेली इस दा वन कंट्रेसेप्टिव पिल जो की CDRI Central Drug Research Institute लखनाव में बनाई गए थी यह इंडियन ओरिजन वाली दवाई है ठीक है तो औरल कंट्रेसेप्टिव पिल्स विच इनिबिट दा सिक्रीशन ओफ FSH एंड एलेच फिलिकल स्टिमिलेटिंग हर्वन पढ़ाऊंगी में ने और फेलोपेंट ट्यूमें जाएगा इनिबिटा तो फटिलाइज किससे करोगे तो यह पूरा हॉर्मोन पर काम करते हैं और ओवरी से ओवा तब नहीं निकलेगा जब हॉर्मोन FSH का लेवल कम हो जाएगा तो फॉलिकल स्टिमिलेटिंग हॉर्मोन का लेवल एकदम कम हो ज किलोई हॉर्म को इसाइड़ कंन अचольш छो स्टिम्स देट एकशन होता है क्लिंग आफ किलिंग आफ स्पे तो किलंग आए बात मैं तो यह जो क्रीम नियुम होती है की आफिज केमिकल सलूश जूशन कुछ भी हो सकता है टो जूरिंग सेख्शें इन्वॉल्मेंट ये क्री भी सिखा ली थी तो आई हो कि यह समझ में आया आपको आपको यह समझ में आया कि हमने mechanical method में natural method में quick withdrawal menstruation के एक विक पहले एक विक बात आपको sexual intercourse करना है mechanical method में condom diaphragm IUCDA पढ़ाया मैंने आपको chemical method में मैंने आपको spermicidal creams बताई इसमें बहुत सारी creams होती है और मैंने oral contraceptive pills बताई जिसमें hormone की वज़े से ovulation नहीं हो पाता ovulation मतलब ओवा का निकल कर ovary से fallopian tube में जाना यह नहीं हो पाया जिसकी वज़ा से fertilization ही नहीं हुआ ठीक तो I hope कि यह बात आपको समझ में आ गई होगी तो हमने क्या-क्या सीखा अभी बच्चो हमने सीखा कि किस तरीके से हमने chemical chemical की मदद से contraception किया natural कैसे किया mechanical कैसे किया देखो images दिख रही हैं आपको यह दवाईयों की images है surgical method surgical method में यह है अच्छा यह permanent method है वह method तो temporary हैं जब बच्चा नहीं तो दवाई खालो आयूडी लगवालो ठीक है पर यह method female में surgical method तो permanent वाला होता है male में temporary होता है ठीक है चलिए देखे टूबक्टोमी मतलब टूबक्टोमी का यहां जाही नहीं पाएगा तो फर्टिलाइजेशन होने कोई चांस ही नहीं क्योंकि area of फर्टिलाइजेशन यही है getting my point क्योंकि area of फर्टिलाइजेशन क्या है यही है तो अगर ओवरी ने ओवा निकाल भी दिया तो फर्टिलाइजेशन होगा ही नहीं क्योंकि उस जगह से आपने दोनों को अलग कर दिया है मैंदम उस वोगा क्या होगा WBC ठीक है So WBC will eat them because WBC is always hungry उनको बहुत भूग लगी रहती है ठीक है तुम्हें भी तो भूग ने लग रही है तुम्हें कहा भूग लगेगी भूग तो मुझे लग रही continuously तो मैं बोल रही हूँ ठीक तो इस तरीके से हम लोग अगर काट दे अपनी ट्यूब को कौनसी ट्यूब को फैलोपियन ट्यूब को तो कभी भी वह अंदर नहीं जा पाएगा मतलब इस एरिया पर नहीं आ पाएगा और इस एरिया अपने को ठीक है तो इस तरीके से आप अच्छा यह पर्मानेंट मेथ़ड है इसमें अब कभी भी फैलोपियन ट्यूब को काट के टाई करते हैं वैसे ही होता है वासा डिफरेंशिया को काट के टाई करते हैं वासा डिफरेंशिया बच्छो वासा डिफरेंशिया इस स्पर्म डग जो कि टेस्टीस से निकलती है बाहर स्पर्म को बाहर लेके निकलती है तो देखिए टेस्टीस से बाहर निकल रही है वासा डिफरेंशिया जारी उपर क्यों पर अपने बीच मे काटके ताइ कर दिया दागे से कौन से दागे यह से लो फिंद भागे यह स्पेशल टाइप अव दागा ऐसा नहीं के यह को आजसेक्टोमी तो इसको ओपन करवा कर वापस से जुड़वा सकता है और दूबक्टोमी जिसको और अगर फीमिल ने यह करवा लिया इसको T.T. का उपरेशन किया होता है उनको ना पता हो तुम बढ़ी हैं समझा देना चलो को फृफ्रक्टॉमी उफ्रेक्टॉमी इसन मतलब हम जो जा calidad छाहती है कि ओवरी Maple ि निकाल दो हमको ज्ड़irie में लिए जीवन का. ओवरी में INPECTION हो रहा है। औवरी हीनिकाल दो। औवरी निकाल दिए तो औउवर और एक्तॉमी भी कहते हैं उफ्रेक्तॉमी बहुतार सेम तिंग इसमें और इसको रिमूब कर दिया जाता है कैस्ट्रेशन टेस्टीस को रिमूबल करने की मेथड है ठीक है आई वसमन में तो सर्जिकल वी है फोर मेथेड्स अगर आप फेलोपीन ट्यूब को काट के टाई कर अगर आपने ओर टोमी ऑफ्रेक्तॉमी किया तो ओवरी ही निकल वादी चंटा ही खतम जीवन का तिक है कैस्ट्रेशन करवा दिया टेस्टीस में को इन्फेक्शन हो रहा है उसे निकल दिया तो अच्छा किसी में भी हो सकता गाय बैलों में भी गाय में नहीं बैसों में हो और बैलों में हो सकता है, ठीक, ओके, तो थीज आ रिस सम अफ दे सर्जिकल मेथट, एंड लास्ट वन इस अफ दे स्वेडिकल टर्मिनेशन अफ प्रेगनेंसी और दे अबोशन, जब बच्चा डिफेक्टेड है, सही तरीके से ग्रोथ नहीं हो पारी है, हाट बीट नहीं च बहा जाता है इसको आप डाइलेट एंड कट्रेज मेथड तो इस तरीके से बच्चे को पूरा निकाल दिया जाता है, क्लीन कर दिया जाता है, क्योंकि अब वो सस्टेन नहीं कर सकता, क्योंकि इसलिए इस मेथड को मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी कहते हैं, मेड दियावाई हो के थरू, पर हम क्योंकि सर्जिकल मेथड पढ़ रहे हैं, इसलिए प्रेगनेंसी को सर्जिकली आप बाहर करवा सकते हैं, इसे आप आप बाशन कहते हैं, इनको धियान से पढ़ना है, In the next class, we will deal with the new chapter called as Control and Coordination अब बहुत चारे लोगों के मन में एक क्वेशन होगा मैड़ाम हमारे सिलिबस में नहीं है नहीं है नहीं है अरे नहीं है तो NTSC में आएगा लगातार पढ़ोगे तो पढ़ लोगे आखरी में पढ़ाने जाओंगे तो तुम वीडियो ही नहीं देखोगे And you don't worry, मैं तुमको Heredity and Evolution भी इतने ही Dedication से पढ़ाओंगी तो घबराना नहीं पहले हम Control and Coordination कर लेते हैं तब तक के लिए इन वीडियो को देखते रहें This is all about the reproduction, now reproduction is totally end ये chapter इतना ही था, I hope कि ये पूरा chapter आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा In the next class we will deal with the Control and Coordination उसके बाद मैं आपको Life Process की activities के बारे में भी बताऊंगी तब तक के लिए, stay safe, stay healthy and thank you so much